आज से टीपी अपन स्टार्ट करेंगे और जैसे हिसाब से आप लोगों ने अलग अलग हर वीडियो में यह कहा था पढ़ा दीजिए और नाई पढ़ा दीजिए उस हिसाब से मैं एस्यूम कर रहा हूं कि इन सब्जेक्ट से आपको थोड़ा सा ज्यादा समस्याएं हैं मतलब transfer of property से तो ज्यादा ही समस्या है आपको जीवन में ऐसा आइकूट फिगर आउट आपके इन रिक्वेस्ट को देख के पर अगर आप ने और सब्जेक्ट मेरे साथ पड़े हैं अपने और वीडियो देखे हैं तो शायद थोड़ा भरोसा आपको मेरे उपर हुआ होगा और आज जो मैं कह रहा हूं उस बात पर भरोसा करिएगा दिस इस वन ओफ दी मोस्ट इंट्रेस्टिंग स्टाट्यूट् यह एक ऐसा आक्ट है जो बहुत मज़ेदार है अगर आपने उसका मज़ा लिया तो यह बहुत ही मज़ेदार आपके रोजमर्रा की बातें ही इसमें लिखी हुई है थोड़ी सी लंगवेज जरूर इस तरीके की है जिससे शायद आप थोड़ा घबरा जाते हैं तो उसको क कि दिमाग में काफी फोबिया था बट मैंने सीपीसी जब स्टाइट किया था तब भी मैंने कहा था यार कि इस बन अफ मैं फिवरेट सब्जेट्स नदब बन अफ दी मोस्ट इंट्रेस्टें स्टाटिट्स ऐसा ही ना ट्रांस्वर प्रॉपरिटी आप बड़ा मज़ेद कि हिंदी में तो बहुत खतरनाक है तोटली अग्रेजी में भी बड़ा खतरनाक है यह अंग्रेजी में भी आसान नहीं है थोड़ा सा लैंगवेज वैसी है एक चीज़ जो अगर आप यहां लौ पड़ रहे हैं एक बात आप समझ गयोंगे कि अगर आपने समझ लिया आप लेजिसलेचर कोई लौ बनाता है उसके पीछे एक मनशा होती है उस बात को अगर आपने बहुत अच्छे से कैच कर लिया है किसी भी स्टाट्यूट को पढ़ते समय किसी प्रोविजन को पढ़ते समय किसी पर्टिकलर चाप्टर को पढ़ते समय अगर आपने उसका बेसिक परपस बेसिक जो उद्देश है उसके पीछे अगर उस बात को आपने समझ लिया है तो थोड़ा सा इजी आपके लिए प्रोवेजिन्स को इंटरप्रेट करना हो जाता है ये बात मैं आपको काफी लंबे समय से समझाता आ रहा हूँ अगर आपने थोड़ा सा कंटेक्स समझ लिया न तो फिर आपको उतनी प्रॉब्लम होगी ने तो पहले तो आप मेरी इस बात पर विश्वास कर लीजिए अगर थोड़ा भूत भी भरोसा आपको मेरे उपर हुआ है दर बीच तो आप इस बात को बिलकुल मान सकते हैं कि इस आक्ट के बारे में जिससे थोड़ा सा और जो basic terminology इसमें यूज हुई है उस सब के बारे में एक broad discussion हम लोग करेंगे जिससे थोड़ा सा आपके लिए यह subject पहले easy हो जाए फिर अपने एक एक provision पर उतरेंगे सबसे पहले कुछ चीज़ें transfer of property के बारे में जो आपको समझनी है कि यह act है क्या किस बारे में बात करता है क्यों बनाया गया वो हम कहां से जानते हैं किसी भी statute का उसके preamble से सो अगर आप transfer of property act का preamble भी दिखेंगे तो वहाँ clearly यह लिखा है कि नामी है transfer of property property के transfer में यह deal करेगा यह बात तो आपके समझ में आई रही है transfer of property act किस चीज़ में deal करेगा properties के transfer में अब यहां कई कई तरीके के सवाल उत्पन होते हैं कि इस सबसे पहले तो इस statute को अलग से बनाने की ज़रूरत क्या पड़ी क्या परपस है तो जो preamble TPA का कहता है पहले मैं ब्रीफ में आपको वो बता देता हूं फिर एक एक करके इन चीज़ों को simplify करेंगे तो देखिए यह जो statute बनाया गया इसके force में आने के पहले multiple regulations थे जो properties के transfer को regulate कर रहे थे आज भी है ऐसा नहीं है कि transfer of property act एकलोता act है जो transfer of property को regulate करता है यह सरफ specific एक तरीके के transfer को regulate करता है उसकी बात में अभी करूंगा इस बात को समझना हर property के transfer को regulate TPA नहीं करता इसलिए exhaustive तो नहीं है transfer of property act जब force में आया उसके पहले भी कई सारे regulations थे Bombay regulation, Madras regulation इस तरीके के अलग-अलग regulations थे जो property के transfer को govern कर रहे थे देखिए भई हर चीज़ को regulate करना जरूरी है लोग अपनी property किसी और को दे रहे थे अब उससे disputes arise होते है इसलिए उस चीज़ को regulate करना जरूरी है पहले के जमाने में online transactions नहीं होते थे आज हो रहे है तो उसको regulate करना जरूरी है तो basically transfer of property act का purpose क्या है कि जो properties का आदान प्रदान है एक वेक्ति अपनी property दूसरे को देता है उसको regulate करना है क्योंकि भाई dispute तो होंगे जहां इंसान इंवाल होगा वहां dispute होना inevitable है उसको कोई रोक नहीं सकता तो जहां human being involved हो जाते हैं dispute वहां होते ही होते हैं आप रोज YouTube पे यह बात देखते हैं कि dispute तो होते हैं कभी coaching institutes के बीच में कभी faculty owner के बीच में कभी motivational speakers के बीच में तो dispute एक inevitable truth है आपके और मेरे जीवन का जिससे शायद हम बच नहीं सकते हैं इसलिए property का भी transfer जब होता था तो उससे related dispute जरूर आएंगे बाते आएंगी so basically उस transfer को regulate करने के लिए act है इसके पहले कुछ act से उनको consolidate करने का प्रयास इस statute के थूरू किया गया उनमें जो multiple provisions थे उनको यहां involve करके एक uniformity लाने की कोशिश करीगी क्योंकि वो region wise थे पहले थोड़ा सा regional था अलग region एक territorial region में अलग तरीके का लो दूसरे में अलग इस तरीके की थोड़ी कहानी थी तो एक uniformity लाने के परपस से transfer of property act को लाया गया अब जैसा मैंने आपको बताया that it is not an exhaustive act यह बिलकुल exhaustive नहीं है exhaustive नहीं का मतलब कि सिरफ यह एकमात्र ऐसा statute नहीं है यह इकलौता law नहीं है जो property के transfer को regulate कर रहा है बहुत सारे दूसरे भी है जैसे movable property से related sales of goods act आपने देखा होगा है ना CPC इस चीज को regulate करता है थोड़ा बात contract act भी regulate कर लेता है specific relief भी कर लेता है तो there are multiple laws जो इस बारे में बात करते हैं या इसको regulate करते हैं सो सबसे पहला सवाल जो किसी भी statute के बारे में हमने देखा है चाहे हमने सरे पड़ा हो या कोई और law सबसे पहले हम यह देखते है whether it is exhaustive or not तो it is not consolidate कर रहा है लेकिन हर चीज को नहीं किया है there are still a lot of saving clauses TPA में यह भी बहुत जरूरी है ध्यान रखना कि transfer of property act किन transfers पे applicable नहीं होता है यह basic बात है मैं सबसे पहले आपको समझाना चाहरा हूं उसके बाद अपन statute की तरफ बढ़ेंगे तो basic बात तो यह समझे कि यह बात करता है transfer of property में property के transfer में अब सबसे पहला और obvious सवाल आपके जहन में आना चाहिए कौन सी property transfer of property act property के transfer को deal तो कर रहा है कौन सी property दो तरीके की property basically यहां होती है जो हम जानते है एक हमारी होती है movable और दूसरी property दूसरे तरीके की होती है हमारी immovable property तो सबसे पहले pre का important सवाल यह कि transfer of property act movable property में deal करता है या immovable property tell me the answer yes you are right कि रवी ने कहा है both yes it deals with both कुछ ऐसे provision है जो दोनों को deal करते हैं कुछ ऐसे provisions हैं जो exclusively immovable को इसलिए एक बात समझना it largely और essentially deals with immovable property इसका जो जादा substantive part है वो immovable property में deal करता है but there are certain provisions जो movable पे भी applicable है ऐसे भी provision है transfer of property act में जो movable property को भी govern करते हैं जैसे to start with यह बात clearly पहले ही बता दी गई है कि chapter 2 chapter 2 की अगर मैं बात करूँ तो chapter 2 में section 5 to 37 movable पे भी applicable है सो कौन सा भाई हमारा chapter 2 में जो section 5 to 37 है यह movable property पे भी applicable है अभी हम statute की intricacy में नहीं जा रहे हैं कि क्या provision है पहले basic बात यह समझे कि transfer of property क्योंकि property में deal करता है तो किस तरीके की property में तो दोनो movable immovable दोनों को deal करता है लेकिन जो larger portion है वो immovable को deal करता है largely deals with immovable but there are certain provisions जो movable पे भी applicable है सबसे पहले chapter 2 5 to 37 है यह दोनों पे movable as well as immovable पे भी applicable है वाई देखिए movable पे तो सभी है movable पे भी applicable है यह particular portion इसके बाद अगर अगर अपन बात करें movable पे और कौन सा है तो gift गिफ्ट जो portion है इस act का वो movable पे भी applicable है एक्स्चेंज का जो portion है जो chapter है वो भी दोनों पे applicable है ठीक तो chapter 2 का section 5 to 37 gift exchange ये कुछ ऐसे provisions है जिनके जो movable property में भी deal करते है movable property भी इधर पे cover जिसमें होता है ठीक on the contrary है अपन देखें कि सिर्फ immovable तो कुछ example बता रहा हूं वैसे तो act movable के लिए बट कुछ ऐसी चीज़ है जो सिर्फ immovable पे ही applicable है सिर्फ immovable के बारे में बात हुई है तो जैसा कि chapter 2 का 5 to 37 है इधर आपका 38 से onwards 38 से लेके जो आपके section 53a तक है इसमें 53a तक ये सिर्फ और सिर्फ immovable property पे applicable है फिर आप देखेंगे sale की बात करी गई है तो sale सिर्फ immovable property फिर आप बात करेंगे mortgage तो mortgage सिर्फ immovable property तो इस तरीके से कुछ चीज़े हैं जैसे lease है तो lease भी किस के बारे में बात कर रहा है सिर्फ और सिर्फ immovable के बारे में but there are certain portions जो immovable को भी deal करते हैं तो सबसे पहले जो pre का एक सवाल आपका होता है कि ये act सिर्फ एक तरीके की property में deal करता है या दोनों में so the answer is both and these are some of the provisions to illustrate the same इसके बाद अगला सवाल जो यहां आता है इस act की applicability को लेके वो ये की किस तरीके के transfers की बात होती है क्योंकि देखिए नाम क्या है transfer of property तो अपने property देख लिया किस तरीके की property किस तरीके के transfer तो transfer भी ना अलग-अलग होते है मेजरली transfer को भी दो पार्ट में आप divide कर सकते हैं कौन से हैं वो दो पार्ट transfer के तो एक होता है एक होता है transfer by parties और एक होता है transfer by operation of law तो एक क्या होता है आपका transfer by parties और दूसरा होता है transfer by operation of law यह major classification है so TPA किस में deal करता है that is also an important question so transfer of property किस में deal करता है by party transfer by party में ही सिर्फ सिर्फ यह deal करता है और यह by operation of law जो transfer होते हैं उन में deal नहीं करता है इस बात को जरा समझ लीजे एक technical term भी है yes that's correct जिन लोगोंने comment में बताया है इंटर वीवोस इसको कहते हैं हम transfer इंटर वीवोस यह जो parties के बीच का transfer होता है इसको क्या कहते हैं इंटर वीवोस यह ध्यान रखियेगा term इंटर वीवोस ठीक है तो transfer of property act इंटर वीवोस transfer में deal करता है इंटर वीवोस का मतलब जो parties के द्वारा हो रहे हैं एक वेक्ति दूसरे को property transfer कर रहा है अब operation of law कैसे होता है जहां law यह transfer effect करता है जरा इस बात को समझना जैसे for example will will आप समझते हैं वसीहत जो बनाई जाती है वसीहत में जो transfer है ध्यान से सुनना मेरी बात वसीहत में जो transfer है by operation of law होता है कैसे कि एक जिन्दा व्यक्ति अपनी will लिखता है वो अपनी will में किसी एक व्यक्ति को property assign कर देता है लेकिन वो transfer effect में कब आएगा वो कब valid होगा transfer जब वो व्यक्ति मरेगा जिसकी will है उसकी जैसे ही मौत होती है will अपने आप operational हो जाती है force में आ जाती है जैसे एक अंकल ने अपनी जायदाद एक particular person के नाम अपनी will में लिखी अभी वो effect में नहीं आईगी अभी सिर्फ mention किया है उन्होंने हो सकता है मरने के पहले वो will change कर दे नहीं will बना दे तो अभी वो effect में नहीं आया will में आपका नाम लिखा है जिस बंदे ने will बनाई है वो मर क्या automatically property आपकी हो गई इसको कहते है by operation of law या फिर court आपने देखा होगा court auction में sale कराता है properties जैसे माली जीए decree satisfy करने के लिए CPC में हमने देखा है यह property attach करी जाती है sale करी जाती है वो सब जो transfer है वो कौन कौन कर रहा है court कर रहा है तो वो यहाँ पे cover नहीं होते उस तरीके के transfer transfer of property act deal नहीं करता और यह कौन से होते हैं operation of law से जो होते हैं यहां पर कौन से deal होते हैं जो parties के बीच होते हैं जैसे sale, मेरी एक property थी मैने किसी को बेच दी, lease पे दे दिया, मेरी property थी मैने किराय पे दे दी, मैने property mortgage कर दी, अपनी property मैने गिरवी रख दी, तो एक party, दूसरे party को जो transfer करती है, normally इनमें ही deal करता है हमारा transfer of property act, और ये operations by lodge होते हैं, इनमें deal नहीं करता, इस बात को ध्यान इंटर्विवोस बहुत important है pre के लिए ठीक है कि ये सिर्फ deal करता है दो parties दो living being के बीच that's also correct दो living persons के बीच जो transfer होता है सिर्फ और सिर्फ उसको govern करता है अभी इस living person के बारे में भी बात अपन करेंगे कि ये juristic भी हो सकता है और human being भी हो सकता है लेकिन किन लोगों के बीच transfer हो जैसा मैंने आपको example दिया will का will में क्या होता है मरने के बाद operation में आती है will जिस विक्ति की will है वो मर जाता है उसके बाद वो will operational होती है वो transfer actually होता है इसलिए वो intervivos नहीं है और transfer of property act will पे applicable इसलिए नहीं होता है उस transfer को govern नहीं करता है इसके अलावा ये तो बात हो गई कि किस तरीके की property पर deal करेगा किस तरीके के transfers deal होंगे transfer of property act में इसके बाद अपन बात करते हैं non applicability of TPA over Muslim law ये भी एक important aspect है इस act को पढ़ते समय कि जो Muslim law है उस पे ये applicable कुछ certain portion नहीं होता है वो भी बहुत important सवाल है और वो सारी बातें वेरेक्ट में भी mention है मैं आपको वो भी चीज़े refer करते जाऊंगा कि कहा कहा तो अब अगर अपन relation देखें तो ये भी एक important है TPA का relation with Muslim law so Muslim personal law जो है इसके उपर कई सारे ऐसे provisions है जो applicable नहीं है इसमें सबसे पहले अगर आप section 2 देखेंगे TPA का section 2 में ही ये बात लिखी है कि जो chapter 2 है वो Muslim law पे as such applicable नहीं होगा ध्यान रखना TPA का chapter 2 chapter 2 के regarding chapter 2 of TPA के regarding ये लिखा हुआ है section 2 में कि अगर कोई contradiction होता है chapter 2 में लिखे हुए provision और Muslim personal law में जो लिखा है दोनों में अगर कोई contradiction होता है तो prevail कौन सा करेगा Muslim personal law और TPA वहाँ applicable नहीं होगा अगर difference है दोनों के provisions में किसी particular aspect को लेके तो applicable कौन सा होगा Muslim law होगा ये chapter applicable नहीं होगा same as with gift गिफ्ट अगर आप दिखेंगे तो गिफ्ट जो Muslim law में होता है वो हिबा एक separate उसके लिए personal law में चीज़ दी हुई है और उसको कहते हैं हिबा उससे govern होता है यहाँ जो TPA में separate chapter हमारे पास है gift वो वो चैप्टर Muslim gifts पे applicable नहीं होता Muslim law जिन parties पे applicable होता है उन पे TPA का जो gift chapter है that is chapter 7 कौन सा chapter है chapter 7 यह applicable नहीं होगा और यह बात लिखी है section 129 में this is also a very important question for the prelims examination ध्यान रखिएगा gift non applicable है Muslim law पे यह कहां दिया है section 129 बहुत important pre का सवाल है यह इसको ध्यान रखिएगा चलिए तो यह तो एक general बात हो गई about applicability and non application of transfer of property act कि इस act में किस तरीके के transfer अब देखें बहुत simple सी चीज है कि property के transfer को यह deal कर रहा है दोनों तरीके के transfer यह deal कर रहा है movable भी और immovable property के transfer के बारे में भी यह बात करता है और transfer कौन से intervival living being के बीद जो transfer हो रहे हैं उनकी बात करता है by operation of law जो transfer होते हैं उनको deal TPA generally नहीं करता इस बात को आप ध्यान रखिएगा यह दो-चार pre के important question भी और इस act को समझने के लिए इसके पहले कि अपन इसकी intricacy में जाएं यह basic बाते समझाने चाहिए अब और कुछ basic बाते समझेगा इस particular act यह statute के बारे में एक बहुत important बात यह है कि transfer of property act property की transfer को regulate करता है और जो general principle transfer of property act कन्वे करना चाहता है वो यह एक बात बहुत ध्यान से जुनियेगा कि जो properties especially immovable property तो law का यह कहना है कि भाई it must be it must not be confined in single hand कहने का मतलब एक व्यक्ती की अगर कोई property है तो जनम जनमांतर वो property उसी की रहे इस principle को recognize नहीं करता है law law इसके against है और इसी को कहते है rule against perpetuity कि अंगिनत indefinite समय तक अगर मालिजे जैसे मेरे पास कोई particular piece of land है अब वो अंगिनत सालों तक मेरा ही रहे इस बात को law support नहीं करता और जो आप provisions यहां पढ़ेंगे वो इस principle के against पढ़ेंगे आपको सब कुछ जो हम पूरा transfer of property act पढ़ेंगे वो इसके इर्द गिर्द घुमता है बहुत सारे ऐसे provisions हैं जहां ले दे के बात यह हो रही है कि एक व्यक्ति के पास हमेशा property नहीं रहनी चाहिए law का कहना यह है कि property transfer होती रहनी चाहिए लोगों के बीज उसकी ownership बदलती रहनी चाहिए accumulation नहीं होना चाहिए wealth का यह आप सब जानते हैं constitution में भी आपने पढ़ा होगा है ना कि एक ही हाथ में सारी जो संपदा है वो नहीं आनी चाहिए वो distribute होनी चाहिए वो divide होनी चाहिए वो transfer होती रहनी चाहिए यह interest transfer of property act भी यही चीज चाहता है जो होता है ना कि यह property है इसके बाद हमारे लड़के को मिलेगी फिर उसके लड़के को मिलेगी इस चीज को law बिल्कुल support नहीं करता है और इसके इर्दगेर्द बहुत सारे provisions आपको इस transfer of property act में मिलेंगे ठीक अब अपन ज़रा statute की तरफ आते हैं और कुछ basic बातें जो इस statute में हैं उसको समझना है सबसे पहले तो immovable property के concept को ही समझना है कि immovable property क्या होती है और क्या नहीं होती है क्योंकि जो definition इस act में दी हुई है वो तो बड़ी ही अतरंगी type की definition है और प्री में generally किसी भी state का आप judiciary का problems examination देने जाएंगे तो आप ये देखेंगे कि बहुत सारी ऐसी चीजें आती हैं जो पूछी जाती है क्या ये immovable property है जैसे right of fishing मचली पकड़ने का अधिकार क्या immovable property है अब यहां सवाल यह आता है सब यह कैसे immovable property होगा या हो सकता है उस पूरे concept को अपन समझेंगे इत्मेनान से अभी जड़ा एक बार बेरेट निकाल लीजे तो एक-एक करके अपन उस interpretation clause पर पहुंचते हैं सबसे पहले वेरेट में देखिए section 1 short title और commencement की बात करता है इस आट का commencement भी थोड़ा सा complicated सा है बहुत आसाल नहीं है commencement बस simple सी बात जो crux है वो आप समझ लीजे तो बाकी load आपका अपने आप हड़ जाएगा इस section 1 को अगर आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि state government को power दिया है कि कुछ particular portions हैं जिनकी applicability को वो restrict कर सकते हैं वो ये कर सकते हैं notification से कि ये जो particular portion है इस act का ये applicable हमारे statement नहीं होगा और जैसा कि आप section 1 के अगर third paragraph को देखें तो वहाँ ये बात बताई गई है और कौन-कौन से provision है अगर आप देखेंगे तो section 54 के paragraph 23, section 59, 107, 123 ये basically generally बात करते हैं registration जो भी property के transfers हो रहे हैं उनके registration की अब बात यह है कि आप यहां तो exempt कर रहे हैं उन provisions की applicability को बट हमारे पास registration आक्ट भी है तो घूम फिर के बात यह होती है कि majority of transactions जो है वो सब अब registration से govern होते हैं ये तो जब act implement हुआ था ये तब की कहानी है present situation अगर आप देखेंगे तो TPA is to be read with registration act as well वहां already बताया गया है कि कौन से ऐसे transactions है जो mandatorly registered होने चाहिए कौन से ऐसे transactions है जिनका registration optional है आप कराएं तो भी चलेगा नहीं कराएं तो भी चलेगा तो उसके लिए we have a separate statute तो ये जो exception type की चीज़ें यहां create करी थी इनमें कोई contradiction नहीं है क्योंकि registration act भी similar बात नहीं करता है बस ये इस चीज़ के बारे में यहां है बाकी बहुत जादा questions आपको देखने को generally प्री में नहीं मिलेंगे लेकिन section 2 काफी important है और सबसे important बात section 2 में यही है जो सबसे last में लिखी हुई है जो मैंने आपको बताया Muslim law पे applicability ये बहुत important है ये वाला जो portion है इस इस गिवन अंडर section 2 only section 2 में दिया है और ये gift वाला किदर दिया है ये दिया है आपका section 129 में चीक है ये दिया है 129 तो यह जरूर ध्यान रखिएगा यही बात section 2 में सबसे ज़्यादा important है जो एक्दम last में लिखी हुई है अब अपन आते हैं इस chapter के सबसे important part पे that is section 3 जो की है interpretation clause बहुत important है इदर ये concepts अगर आपने समझ लिए तो आगे यकीन मानिए provision पढ़ना आपके लिए काफी आसान होगा जैसे section 3 में सबसे पहले जो definition दी है वो दी है immovable property तो किस चीज को define किया है सबसे पहले immovable property अब आप देखिए कि immovable property की जो definition transfer of property act में दी है वो बहुत ही अतरंगी सी definition है तो अगर आपको अबेरेक में देखें तो यहां लिखा है immovable property does not include standing timber, growing crop और grass तो यह definition से यह बताती है हमें कि इसमें क्या चीज़े include नहीं होगी क्यों included नहीं है इसका जवाब भी नहीं है standing timber क्यों नहीं है, grass क्यों नहीं है, growing crops क्यों नहीं है इस पूरे concept को लेकिन आपको समझना है, इससे बहुत सारे आपके questions अपने आप solve हो जाएंगे तो जो आप list रटते हैं न, immovable property की, आपने pdf download कर रखा होगा कहीं telegram से, phone में रटने के लिए उसकी जरुरत नहीं पड़ेगी, अगर आप इस concept को समझ लेंगे, कि immovable property होती क्या है अब देखिए, TPA का definition जो हम देख रहे हैं, इसमें तो कुछ बताया नहीं है, तो फिर क्या करें, अब यहां तो definition दी नहीं है ऐसे cases के लिए एक separate statute है, जिसको हम कहते है general clauses act, कौन सा statute है, general clauses act, वहाँ पे definitions ही दी हैं बस वो statute है, किसलिए definitions बताने और definitions देने के लिए ही, उस act में immovable property की definition properly दी है वहाँ बहुत properly इस बात को बताया है, कि एक immovable property क्या होगी, या एक immovable property क्या होती है तो उस definition को और साथ में हमारा जो TPA की definition है, उसको मैं मिला के concluding remark आपको दे रहा हूँ कि एक immovable property होती ही क्या है, अब वहाँ क्या दिया है, यहाँ क्या दिया है, क्योंकि यहाँ पे immovable property को define तो नहीं किया है लेकिन अगर आप देखें अपने बेरेक्ट में, तो जो registered वाली जो definition, अलग-अलग जो definition आप section 3 में देख रहे हैं registered के बाद एक definition दी है, attached to the earth, इस word का मतलब बताया गया है, attached to the earth का मतलब क्या होगा, वो यहाँ बताया है है ना, लेकिन immovable property होगी क्या, यह नहीं बताया, तो उसके लिए कहां जाना पड़ेगा, general clauses act, ठीक है रवी ने जैसा बताया, section 3 का clause 26 वहाँ पे define करता है, विल्कुल ठीक है, और उसका मैं पूरा summarize आपको कर देता हूँ कि immovable property का मतलब क्या होगा, हमें दोनों को combine करके पढ़ना है, general clauses act और यहाँ जो attached to earth की definition दी है, इसको मिला के तो सबसे पहले immovable property जो general clauses act में define है, वहाँ सबसे पहले यह बताया गया है, कि immovable property क्या होगी, तो सबसे पहले land land जो है, जब color change कर लगता हूँ land जो है वो immovable property में आयता, अब एक यहीं समझते भी जाना, land का मतलब क्या होता है, surface of the earth land का मतलब क्या होता है, surface, लेकिन land, सिर्फ land नहीं, land में क्या include होगा, land के उपर जो है वो भी और land के अंदर जो है वो भी, जैसे जो minerals हैं, इसलिए जो coal mine से coal extract करने का अधिकार है, उसको भी हम कहते हैं immovable property, तो land के बिनीत, उसके अंदर और land के उपर जो चीजें हैं, वो भी हमारी किस में आएंगी, immovable property में आएंगी, तो land का मतलब सिर्फ surface नहीं, उसके उपर का जो space है, भाई land के उपर का space है till sky, तो एक reasonable limit तक वो उसी व्यक्ति का होता है, जिसका land है, उसी का अधिकार उस space पे भी होता है, जो land के उपर है, so land का मतलब mere surface नहीं होगा, it also includes things under the land and above the land, ये बात ध्यान रखिएगा regarding the land, इसके बाद दूसरी चीज जो definition में बताई गई है, ये सब कुछ मैं कहां से derive कर रहा हूँ, general clauses, आप इस पर से प्रोविशन ओविजन फिलाल मत देखिया, आप conclusion समझे, और चाहें तो इसको लिखते भी जाहिएगा, तो second चीज जो immovable property में consider करी जाती है, वो है, benefits to arise out of land, this is very important, benefits to arise out of land, land से जो benefits arise हो रहे हैं, वो भी immovable property माने जाते हैं, और एक latent term भी इसके लिए use होता है, profit ये पेंडरे, term है, profit ये प्रेंडरे, this is a term मैं आपको यहां बता दू, and that is very important, ध्यान रखियेगा, profit that is the term, profit ये बहुत important term है, इसका मतलब होता है, benefits to arise, land से जो benefit arise हो रहे हैं, वो भी immovable property माने जाते हैं, for example, देखिये, land से क्या-क्या आप benefit arise कर सकते हैं, land है, land के उपर तलाब है, अब तलाब में अगर आप फेरी चला रहे हैं, आप एक cruise चला रहे हैं, तो वो cruise जो आप चला रहे हैं, वो किस चीज़ पर, देखिये भाई, land का मतलब क्या, land के अंदर की चीज, surface of the earth और land के उपर की चीज, यह सब land में cover होता है, land में अगर एक गड़ा है, गड़े में पानी भरा है, तो that is also an immovable property, that is also an immovable property, ऐसे होता है pond या तलाब, land के उपर होता है तलाब, पानी, और उसमें अगर आप ferry चला रहे हैं, आप ferry चला रहे हैं, मतलब कोई ship चला रहे हैं, कोई नाव चला रहे हैं, एक जगे से दूसरी जगे आप passengers को लेके जाते हैं, तो वो जो कामा कर रहे हैं, ferry चलाने का जो अधिकार है आपका, वो कहां से arise हो रहा है, land से, वो कहां से arise हो रहा है, land से आप directly कमाई वो कर रहे हैं, that is called benefit arising out of land, इसी लिए यहां से वो derive होता है कि right to fisheries भी immovable property है, कैसे हैं, क्योंकि fishing आप कहां कर रहे हैं, तलाब में, नदी में, which is a part of land, और उससे आपक जो अधिकार है, fishing करने का कहां से derive हो रहा है, उस land से, they are considered as benefits to arise out of land, और इसे लिए ऐसी चीज़ें भी immovable property मानी जाती हैं, जैसे tenancy का अधिकार, tenancy या किराय पे रहने का अधिकार, that is also derived from an immovable property, so that right is also considered as an immovable property, क्योंकि आप, अगर किसी का घर आपने किराय पे लिया है, तो वो जो किराय पे रहने का अधिकार है, वो derive कहां से हो रहा है, land से ही arise हो रहा है, इसलिए land से arise होने वाले जितने benefits हैं, वो सब immovable property माने जाते हैं, अभी end में मैं, वो जो लिस्ट आपने PDF की शेयर कहीं से डाउनलोड कर रखी होगी ना, टेलेग्राम पे, उसमें जनरली जो चीज़ें मिंशन होती है, उस पे भी एक discussion, मतलब एक ब्रीफ नजर मैं आपके साथ बारूँगा, तो लेकिन परपस यह है कि आपके समझ में है, कि अगर एक पर से अराइज होने वाला वो benefit है, जैसे एक land पे, जैसे आप देखते हैं सबजी मंडी लगती है, वहां से collection होता है, या माल लीजिए कोई fair land के उपर खाली जमीन पे एक मिला लगा, और वहां जिनको आपने दुकाने अलोट करी, उनसे आप commission या कुछ पैसा चार्ज कर रहे ह है, that is also considered as an immovable property, वो भी आपका अधिकार, वो जो पैसे लेने का आपका अधिकार है लोगों से, that is also an immovable property, because it is also a benefit arising out of land, that is also a benefit arising out of land, निकिता कह रहे हैं वो लिस्ट याद नहीं होती, बटा याद ना करना पड़े, इसलिए आज अपन इदर है, याद करने की ज़रुरत न पड़नी चाहिए, इसलिए अगर आपने इन चीजों को समझ लिया, कि immovable property क्या क्या होती है, तो शायद याद करना नहीं पड़ेगा, है ना, so land और benefits arising out of land, यह immovable property माने जाते हैं, अब यह जो मैं example दे रहा हूं, यही आपक्यों PDF की लिस्ट में लिखे हैं, right of fisheries, right to collect fare, right to collect income from fare, जो मेले वेले लगते हैं, land पे उससे पैसा वेसा आता है, है ना, right to way, बिलकुल संस्कृती, right to way, जित्ते भी easementary rights है, right to way, right to water, यह सब कहां से arise होने, land से arise होने, that's why all these rights are immovable property, इसलिए मैं कहता हूं, concept समझ लिजए, तो आधी समस्या सौल भजाएगी यह याद करन और यह हमेशा याद रहेगा, मतलब concept याद रहता ना, for a longer duration, तो यह, इसको हम कहते हैं, benefits arising out of land, बाकि जो मैंने आपको बताया, mines वगेरा, जो beneath surface होती है, coal mine से coal extract करने का अधिकार, gold mine से gold extract करने का अधिकार, यह सब भी immovable property कहलाते हैं, ठीक है, they are also considered as immovable property, क्योंकि यह derive किस से हो रहे हैं, यह land से derive हो रहे हैं, इसलिए यह consider किये जाते हैं as immovable property, इसके बाद देखिए, जो तीसरी चीज़ है, जो immovable property मानी जाती है, वो है आपकी things attached to earth, तीसरी चीज़ क्या है, वो चीज़े जो earth से attached है, things attached to earth, earth से जो attached चीज़े हैं, वो सब मानी जाएंगी immovable property, अब general clauses act ने तो यह word use कर लिया, things attached to earth, इसका मतलब कहां डूंडें, वहां नहीं दिया, इसका मतलब TPA में दिया है, तो interpretation clause में ही आप एक बार देखिए, जरा attached to earth का meaning बताया है, कि attached to earth का मतलब क्या होगा, तो attached to earth में तीन चीज़ें बिसिकली आपको बताई गई हैं, जैसे rooted in the earth as in the case of trees and shrubs, यह मैं आपके TPA के बेरेक्ट सही देखके बता रहा हूँ, rooted in the earth as in the case of trees and shrubs, तो पेड जो है, जो अंदर rooted होता है, कोई भी ऐसे चीज़ जिसको कड़ा दिया गया है जमीन में, वो भी immovable property मानी जाती है, दूसरा देखिए, rooted in the earth मतलब जड़ से वहीं से पैदा हो रहा है, second है, embedded in the earth as in the case of walls building, embedded मतलब जनको आपने अलग से गड़ा दिया, जैसे कोई electric खंबा गड़ा दिया आपने जमीन में, कोई pole गड़ा दिया, दीवाले खड़ी कर दिया आपने अर्थ पे, यह जो चीज़ें है, यह भी immovable, इसलिए building क्या होती है, immovable property, क्योंकि उसको embody किया जाता है, on the earth, इसी की तरह तीसरी चीज़ है, attached to what is so embedded for the permanent beneficial enjoyment of that to which it is attached, अब एक चीज़ और समझेगा, देखिए, कैसे कहानी बढ़ गड़ गई है, सबसे पहले आया हमारा land, surface, यह है surface, यह तो immovable property है ही, कोई ऐसी चीज़ जो इसमें rooted है, जिसकी जड़ है, और पेड है यह so this is also immovable property, आपने इस surface पे permanently embedded कोई चीज़ कर दी, जिसे building बना दी, अब आप जानते होंगे building के लिए भी क्या किया जाता है, अंदर पहले new खो दी जाती है, उसको properly गड़ाया जाता है, ऐसे करके building खड़ी होती है, है ना, देखा होगा आपने सरीय का add और cement का add, उसमें यह बताते हैं कि इस तरी के जितना आपका new मजबूत होगी, building उतनी मजबूत होगी, तो यह embedded चीज़ें होती है, अब आपने इक दीवाल खड़ी कर दी, इस दीवाल में आपने कोई ऐसी चीज़ लगा दी, जो permanent benefit के लिए use हो रही है, जैसे एक खिलकी, जैसे एक दर्वाजा So, anything which is attached to a thing which is embodied in earth, the wall is embodied in earth और इसमें आपने कोई चीज़ permanently fix कर दी है, enjoyment के लिए, वो भी immovable property में आएगा, जैसे for example, खिलकी दर्वाजे, यह भी immovable property मान लिए जाएंगे, अगर उनको permanently fasten किया गया है, और उसका usage, अब थोड़ा सा यहां पे यह आता है, कि आपका intention क्या है, और किस तरीके से आप उसको use कर रहे हैं, यह बात अभी आगे भी आईगी, अब जैसे मान लिएज़े, एक दर्वाजें की दुकान है, जिसके पास दर्वाजे रखे हुए हैं, जो उसको बेचना है, तो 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 इसमें गड़ा के, तो फिर वो immovable property की तरह, इस्तेमाल हो रहा है, जेक तो this is something, which is, जो C clause है, attached to, what is so embodied, for the permanent beneficial enjoyment of that, to which it is attached, लेकिन एक बात अब यहां पर हमें और कहां से उठानी है, देखिए, जनरल clauses act से हमने बाकी चीज़ें उठाई, ये वाली, लेकिन अब हमारे पस एक चीज़ें हमने कहां से उठाई, things attached to earth, things attached to earth की ये तीनों चीज़ें इसमें आईएंगी, मैं आपको थोड़ा सा mention ही कर देता हूं यहां पर, तक ही आपके लिए easy बजाए, things attached to earth को further divide किया गया, तीन काटेगरी में, anything which is embedded in earth, short में लिख दे रहा हूं मैं, merit में आपके पास है, sorry, rooted पहले, anything which is rooted in earth, फिर embedded in earth, चीक है, और तीसरा इसके बाद, anything attached to so embedded in earth, तो कोई भी ऐसी चीज जो आपने attach कर दी है, for permanent, permanent usage और enjoyment के लिए वो, लेकिन यहां पे एक exception भी है, अब इन चीजों का, जो हम attached to earth की definition, यहां पढ़ रहे हैं section 3 में, इसी section 3 में हमने immovable property की definition भी देखी है, और उसमें क्या लिखा है, immovable property does not include standing timber, growing crop और grass, इसको छोड़के, तो यह जो rooted वाला, जो clause है न, that anything which is rooted in earth, इसके कुछ exceptions हैं, इनको ध्यान रखना बहुत जादा जरूरी है, इसके exceptions क्या है, standing timber, यह immovable नहीं माना जाता, standing timber और crops, फसल जो होती है, और grass, अब जरा समझना, कि इनको क्यों नहीं माना जाता है, चीक, क्या आवाज नहीं आ रही है, क्या, आ रही है, all right, particular किसी student के end पर कोई issue हो सकता है, if I am audible to rest of the people, एक बार भाई, confirm कर दीजे, please, पता चला, मैं आगे बढ़ गया, और फिर बाद में आपने बता है, क्या आवाज नहीं आ रही है, if I am audible to all of you, एक बार confirmation, प्लीज दे दीजे, all right, clear है, all right, all right, अरे गुस्सा मत हो, हमें तुआ रही है, नहीं पिता नहीं लिखा, कोई बात नहीं बढ़ा, there may be some problem on somebody's, it's all right, चलो, so, देखो, इमोबर प्रॉपर्टी में क्या क्या आएगा, land आएगा, land से जो benefit arise हो रहे है, इसमें वो साब आजाएगा, fisheries, ferry, मेले से पैसा collection, सब benefit arising out of land, फिर आजाएगा, things attached to earth में तीन बात है, क्या क्या तीन बात है, rooted, कोई भी चीज जो rooted है, उसके लेकिन तीन exception, अभी इन exceptions में separately आ रहा हूँ, इसके बाद anything which is embedded in earth, और anything attached to so embedded, वो भी आ जाएगा, अब यह जो exception create करे गए हैं ना, rooted वाले के, standing timber, crops और grass, इनको भी अगर आप समझ लेंगे, क्यों immoval property नहीं माना गया है, तो बहुत बड़ा purpose इस act का solve हो जाएगा, purpose समझिये, standing timber उन trees को कहा जाता है, जिनकी लकड़ी इस्तेमाल होती है, लकड़ी किन purposes के लिए हो सकता as a fuel use हो रही हो, या फिर हो सकता है furniture बनाने के लिए, दर्वाजे खड़की बनाने के लिए, इस तरह के जिन पेड़ों को काट दिया जाता है, और फिर इस्तेमाल किया जाता है, बेसिकली उसको हम कहते हैं standing timber, उसको हम क्यों कह रहे हैं, क्योंकि वो land से attached रहते हुए benefit नहीं देते, बात समझना ध्यान से, वो land से attached होते हुए beneficial नहीं है, कटने के बाद उनका जादा usage है, इसलिए उनको immovable property में generally include नहीं किया जाता, जैसे सागोन, आप सबने सुना होगा सागोन की लकड़ी, वो standing timber है, क्योंकि उसका basic इस्तेमाल, वो beneficial कब है, कटने के बाद, जब उसकी chair बनेगी, table बनेगा, तब, तब वो असली काम की बात है, इसलिए उसको immovable property consider नहीं किया जाता, ये ध्यान रखिएगा, इसलिए standing timber अलग किया गया है, same as with crops, crop मतलब फसल, गेहूं गाया, चावल हो गया, अब वो गेहूं का पेड़ काम का नहीं है, जो फसल होगी है, वो जब कटेगी, उसके बाद वो beneficial होगी, फसल कटके बिखती है, लांड से, अब, फेरी का जो अधिकार है, या मचली पकड़ने का, मचली पकड़ने का अधिकार कहां exercise होगा, पॉंड में, मचली जिन्दा है, तब सक मतलब है उसका, वहां से आप right arise कर रहे हैं, वहां से आप मचली पकड़ रहे हैं, इसलिए fisheries का अधिकार आपका immovable property माना जाता है, लेकिन जो standing timber है, वो अपने आप में immovable property नहीं है, क्योंकि वो useful कब है, कटने के बा है, या तो जो animal है, वो उसको खाएंगे, या फिर fuel fuel की तरह भी घास और दूसरे purposes के लिए, उसका भी basic use कब चाली होता है, काटने के बाद, घास को land में attached रहते हुए, वो उतना beneficial नहीं रहता, लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा differentiate करते हैं, standing timber मतलब ऐसे पेड जिनका normally लकड़ी का इस्तेमाल किया जाता है, काटने के बाद, एक होता है, fruit bearing trees, इसी में, fruit bearing trees, fruit bearing trees मतलब फल देने वाले जो पेड़ होते हैं, वो, उनका use कब है, वो फल कब देंगे, जब वो attached to earth रहेंगे, उसको काट दोगी तो फल लगेंगे, क्या उसमें, नहीं, इसल यह वो immovable property में आते हैं, तो there is a case, you can write the name of the case as well, case का नाम लिख लीजिया भाई साहब, standing timber और, sorry, fruit bearing trees के regarding, basically वो है, so the case is, शान्ता बाई versus state of Bombay, के आपके standing timber और fruit bearing trees के बारे में है, शान्ता बाई versus state of Bombay, 1958 का case है, इसमें basically quote ने कहा था, कि जो fruit bearing tree हैं, उनको आप सीधे label मत करिये, कि यह movable होंगे, या immovable property होंगे, देखा जाएगा, कुछ ऐसे भी fruit bearing trees हैं, जिनकी लकड़ी भी इस्तेमाल होती है, जैसे mango trees, आम का जो पेड़ होता है, फल का भी इस्तेमाल क करी जाती है, तो ऐसे trees में देखना पड़ेगा कि उनको जो उगाया गया है, वो किस purpose के लिए किया गया, intention क्या है, उससे determine किया जाएगा, whether it should be considered as movable और immovable, इसलिए शान्ता बाई versus state of Bombay में कहा गया था, कि जो fruit bearing tree हैं, वो थोड़ा सा subjective होगा, वो थोड़ा सा depend करेगा कि क इस purpose के लिए, क्योंकि कुछ ऐसे भी trees है, fruit bearing, जिनकी लकड़ी भी इस्तिमाल होती है, उनको काटने के बाद भी इस्तिमाल किया जाता है, I hope that is clear, तो अब आपके मेरे ख्याल समझ आ गया होगा, कि अगर इन तीन चीज़ों को हटाया है, immovable से, तो क्यों, क्योंकि उनका इ is clear, and that is very very important, कि immovable property होता क्या है, transfer of property act अगर पढ़ रहे हैं, तो this is a very important concept for you, चलिए भाई, इसके बाद आगे बढ़ते हैं, तो definition clause में देखी है, आप ज़रा instrument की definition दी है, plainly यह लिखा है, instrument means a non-testamentary instrument, non-testamentary मतलब, testamentary कौन से होते हैं, will, testamentary instrument कौन सा होता है, will, will के अलावा, instrument है, वो यहाँ instrument माने जाएंगे, TPA में, कहने का मतलब instrument क्या होता है, कोई भी document है, generally वो जिनसे कोई transfer वगेरा हो रहे हैं, उन documents को ही हम instrument कहते हैं, सारे में भी हमने पढ़ा है, cancellation of instrument, rectification of instrument, so TPA के लिए जब word instrument TPA में जब use होगा, तो उसका मतलब क्या होगा, non-testamentary instrument, क्योंकि मैंने आपको बताया, wills पे यह act वैसे भी applicable नहीं है, क्योंकि will में जो property का transfer होता है, वो living being के बीच नहीं होता, वो intervivos नहीं होता, इसलिए धान रखेगा, कि instrument में भी यहाँ will include नहीं करी जाएगी, इसके बाद अगला देखिए, attested, यह बड़ा ही interesting definition है, और pre के सवाल भी बनते हैं, attested का meaning क्या होगा, मैं बता रहा हूँ, जैसा मैंने आपको कहा कि यह act बड़ा ही interesting है, और जैसा कि कोई भी statute होता है, common sense, बस, और कुछ चाहिए ही नहीं लापडने के लिए, common sense, अब आपके रहे सर, वो ही तो नहीं है, हमारे पास, बाकी तो सब है, वो होता, तो फिर ऐसी हालत क्यों हो थी, इस देशी, कि हर कोई यहाँ पर, एक बड़ा ही common चीज मैंने observe परी है, कि भारत में जनता को सब बेफ़पूरी बना रहे हैं, पहले अंगरेज बना रहे थे, फिर politicians बनाने लगे, irrespective of the party affiliation, एक common वो है ना कि नेता तो बेफ़पूर बना रहे हैं, फिर businessmen बेफ़पूर बनाने लगे, फिर motivational speaker बेफ़पूर बनाने लगे, teachers बनाने लगे, तो कही न कहीं सोचने वाली बात ये भी है, कि आप इतने वलनरे भल कैसे हो गए, कि हर कोई आपको बना के चला जा रहा है, that is also to be given a thought, मेरे ख्याल से, कभी इसके बारे में भी जारीएगा, कही न कहीं, उस common sense से हम हट रहे हैं या वो हमारे पास है नहीं या उसकी कम ही हो रही है, इसलिए हर कोई हमें बेफ़पूर बना के चला जा रहा है, किसी दिन मैं भी बना जाओं, हो सकता भी बना रहा हूं, क्या पता है, तो देखिए, attested की जो definition है, पहले इस of property आख पढ़ रहे हैं, किसी भी property का जब transfer होता है, तो वो document के execution से होता है, deed वगेरा होती है, जैसे sale deed हो गई, है ना, sale deed में क्या होगा, मुझे अपनी कोई property किसी दूसरे को बेच नहीं है, तो वो सारी बातें वहाँ पे लिखी होंगी, transfer से related की भईया, कितना consideration मिलेगा, कोई भी इस तरीके का document या instrument जो होता है, उसमें authenticity की जरुरत होती है, basically, एक document है हमारे पास, उसमें दो लोग हैं, एक executor है, और executant है, executant मतलब जिसके favor में वो document execute किया गया, और executor कौन है, जिसने उसे execute किया, दो लोग होते है, sale deed में, अगर मैं घर बेच रहा हूं, तो I am the executor मैं उसे execute कर रहा हूं, executant कौन है, जिसके benefit के लिए basically वो किया जा रहा है, वो sale deed में जो घर जिसको मिलने वाला है, अब ये दोनों parties तो क्या करते हैं, sign करते हैं, तो जैसे माल लीजिये, आप इस बात को समझेगा, माल लीजिये, ये एक document है, और इसको हम क्या कर रहे हैं, execute क कर रहे हैं, तो execute करने के लिए हम basically क्या करेंगे, execute कैसे होगा, कि एक तरफ मैंने अपने sign कर दिये, एक तरफ दूसरी party उसने अपने sign कर दिये, अब ये document इस बात का evidence हो जाएगा, कि हाँ भाई, मैंने अपना घर दूसरे को दिया, लेकिन जब भी ये सवाल उठाया कि क्या ये document genuine है, ये जो कागस का तुकड़ा है, आप dialogue मारते हैं, कि कागस का तुकड़ा आपका future decide नहीं कर सकता है, बड़ा प्यारा meme था इस पर, कि ऐसे dialogue मारता है कोई, कि कागस का तुकड़ा हमारा future decide नहीं करता हो, फिर आगे दिखाया जाता है, कि वो चाय बना रहा है ऐसा एक मीम देखा था मैंने पहले फिर चाय बनाना इस वेरी रॉयल प्रोफेशन दीस देज बन सकते हैं या बड़े बिजनसमेन भी बन सकते हैं बहुत सारे ऐसे बड़े-बड़े ऑंट्रेप्रेनियॉर्स आज की डेट में हैं ठीक है कोई पूछ रहा है वाट इस फ्री प्रैश कॉर्स इस प्रैश कोर्स पैसे फुलेनी रहा बिटा मैं आपसे इसके और पड़ा रहा हूँ दाट इस फ्री प्रैश कोर्स ठीक है चलिए अभी समझते हैं अटेस्टेट यह जादा ज़रूरी है देखो बाई जब भी कोई डॉक हुब जिसके फेवर में ट्रांसवर हो रही के मैं अपना गर दूसरे व्यकृति या जब सवाल हुटे आते हैं एक तो मैं executor एक executant जिसके favor में ये document execute हो रहा है इसके अलावा दो independent witness दो कवार रहेंगे सामने जो इस बात को इस बात को assure करेंगे कि ये मेरे ही sign है और ये जो sign है वो जटी के है जो घर खरीद रहा है इस बात की authenticity के लिए दो witness भी इस document को sign करते हैं जिसे आपने अगर कोई एफट एफट वगेरा बनवाया हो कभी या आप रेंट अग्रमेंट भी जनरली बनवाते हैं तो एक तो landlord एक टिनेंट उसके अलावा witness का कॉलम होता है भर उसमें दिखते हैं दो witness चाहिए होते हैं वो जो पांस सवरों पर देके आप ले जाते हैं कि चलो साइन कर देना वो ही अब वो witness को भी नहीं पता कि वो कितना important है तर उसने तो साइन कर दिये जाके आपने यह बोल दिया कि चलो भाई तो विमल खाले साइन कर दो वो जाके कर दे रहा हो यही काम है उसका रेजिस्ट्र ऑफिस के बाहर witness खड़े हूँ इस बात का प्रूफ है कि यह साइन मैंने किये और यह साइन उस व्यक्ती ने किये जो यहां एक्जेक्यूटेंट है यह परपस है अब कैसे होगा अटेस्टेशन किन-किन तरीकों से हो सकता है कब मान लिया जाएगा आगार आपको परपस समझ आ गया है तो फिर कोई समस्य तो पीमेंट नहीं है इस डेफिनीशन को समझने में तो देखिए सबसे पहले टेस्टेशन किस तरीके सो सकता है डोक्यम्टेश्ट्ट अधर अगर सब्सक्राइब मैंने उस वक्ति के उस witness के सामने ही execute किया मैंने भी और सामने वाली पार्टी ने तो मान लिया जाएगा कि हाँ भई अगर मान लीजिए मैं असक्षम हूं sign करने में या अंगूठा लगाने में मैं अगर सक्षम नहीं हूं और मेरे कहने पर मैं किसी दूसरे वक्ति को लाया हमने यह हुआ कि मैं एक विक्ति लाया मैंने उससे बोला भाई इधर मेरे बहाफ पे तू sign कर दे that will also be considered as valid attestation तीसरे चीज़ यह डॉक्यूमेंट है हमने sign कर दिया उस समय पर विटनेस मौजूद नहीं था उस समय पर विटनेस मौजूद नहीं था अगर मैं खुद यह बात उस वक्ति से कह रहा हूं विटनेस से परसनली कि भाई हां मैंने execute किया इस document को तब भी वह attested माना जाएगा उसके बाद अगर वह इसे attest करता है तो भी validly attested माना जाएगा भले उसने मुझे sign करते देखा नहीं है लेकिन मैंने खुद जब इस बा out regarding the authenticity of its execution इसलिए आप अटेस्टेड की definition अगर TPA में पढ़ेंगे तो यह तीनों बात आपको मिलेंगी या तो उनके सामने execute हो रहा हो या फिर उसके सामने मैं किसी दूसरे वक्ति को direct कर रहा हूं वो execute करे या तीसरी बात कि मैंने execute करके उसको personally acknowledge कर दी यह बात कि हाँ भाई जैसा हिंदी के स्टूडेंट ने का था कि हिंदी और टफ है तो हाँ और हमारी समस्य यह है कि हमेरा अंग्रेजिया की नहीं इसलिए हमारी प्रोविशन समझ आता नहीं है अब मेरे ख्याल से आपको यह समझ आ गया होगा अटेस्टेड की यह तीनों बातें यह तीनों ची यह एक्शनेबल क्लेम नाओ डट इस ओसल्सो इन इंपॉर्टन डिफिनेशन एन इंपॉर्टन का से का गन्सप्ट Алगा यह हैं एक्शनेबल क्लेमट तो जरा समझते हैं यह actionable claim चीज़ क्या है अब देखिए आधी बात तो ना term में होती है जो topic आप पढ़ रहे हैं जो term आप पढ़ रहे हैं देखो भाई actionable का मतलब क्या होता है actionable का मतलब क्या होता है अपने cause of action पढ़ा CPC में cause of action action लेने का cause वो कारण जिसके बदले आप court जा सकें that is cause of action आपका right और उसका किसी ने violation कर दिया that's cause of action उससे आपको अधिकार मिलता उस वेक्ती के against court जाने का ऐसे ही actionable claim मतलब एक ऐसा claim जिसके बदले आप court में action ले पाए जिसको आप court जाके enforce करा पाए ऐसा claim और claim generally किस चीज़ से होगा पैसे से related claim किसी से related होगा generally पैसे से related ठीक actionable claim टर्म से ही समझा रहा है ऐसा claim जिसको आप court में जाके enforce करवा सकते हैं अब देखिए यहां पर भी वही कहानी हो इम्मूवेबल प्रॉपर्टी टाइप की यहां भी आपने टेलेग्राम से पीडिए डाम्लूट करके रखी होगी जो आप याद करने की कोशिश कर रहे होंगे कि यह actionable claim होता है यह actionable claim नहीं होता है ऐसा अगर आप रटने की कोशिश कर रहे हैं तो अगले 10 मिनट मेरी बात ध्यान से सुनिएगा शायद फिर उसके बाद आपको वो रटने की जरूरत ना पड़े यह जो actionable claim की जो definition इस particular act में दी है जरा एक बार उसको पड़ते हैं यह तो जनरल बात मैं आपको बता दी कोई भी ऐसा claim जिसको आप वोट में जाके enforce कर सकते हैं that is actionable कुछ specific feature actionable claim के इस definition में दीए हुए हैं उसको अपन समझते हैं अब देखिए actionable claim एक चीज समझना basically actionable claim जो होता है वो intangible होता है intangible बत मतलब it does not have a physical existence it does not our physical form बाई यह digital board है इस फिजिकल फॉर्म तो आप identify कर सकते हैं कि digital बोर्ड नो कि मेरी position में तो आप यह भी presum कर सकते हैं कि यह मेरा है है यह presumption भी आप कर सकते हैं तो जो चीजें टेंजिबल फॉर्म में हैं उन्सके regarding तो चीजेंड करना इजी है बड़ ऐसी चीज़ है जो इंटेंजिबल है अब मुझे एक व्यक्ति से 5000 रुपए लेना है उसने मुझे से उधार लिये थे अब वो पेबल हो गए अब मुझे उससे वो 5000 वापस लेना है यह देखा नहीं जा सकता कि 5000 वापस लेना है तो इस तरीके का इंटें क्या क्या सबसे पहले लिखा यह देट इन रखना कहीं से भी पैसा लिना है चाहें सर्विस के बदले हो पैसा लेना है मुझे नहीं कि आपने मुझसे 500 लिये थे मुझे 500 वापिस लेना है not just that मैंने आपको पड़ाया आपने अभी तक मेरी फीस नहीं पे करी है that is also a debt ठीक है that is also a debt मैंने आपको services दी आपने पैसे नहीं दिये that is also a debt ये ध्यान रखिएगा so actionable claim means a claim to any debt other than a debt secured by mortgage of immovable property or by hypothecation or pledge of movable property और ये debt कैसा होना चाहिए this is very important debt कैसा होना चाहिए not secured unsecured debt secured नहीं होना चाहिए secure कैसे कैसे कर लेते हैं लोग debt को mortgage के थ्रू mortgage के थ्रू मतलब immovable property आपने गिर्वी रख दी आपने जमीन गिर्वी रखी है मेरे पास और फिर मुझसे आपने 50,000 रुपे उधार लिए क्या ये debt actionable claim क्या लाएगा बिल्कुल नहीं क्या लाएगा because it is secured by mortgage जमीन भी तो आपने मेरे पास गिर्वी रखी है तो जो secured है वो actionable claim नहीं माना जाएगा चाहे वो mortgage से secured हो चाहे वो pledge हो कली contract act में पढ़ा था pledge मतला movable property गिर्वी रख के जब आप करते हैं that's pledge hypothecation that is also related to movable property hypothecation देखे pledge में क्या होता है कि आप वो property की possession ही दूसरे वक्ती को दे देता है जैसे आपने अपनी ज्वेलरी एक ज्वेलरी शॉप पे गिर्वी रख के लोन ले लिया आपने अपना mobile phone किसी को दे के लोन ले लिया hypothecation में क्या होता है property enjoy आप कर रहे हैं बट जब तक आप loan पे नहीं करेंगे it belongs to the other person जैसे गाड़ी का loan आपने लिया फ्रिज आपने EMI पे ले लिया किसी finance company से तो वो पजाज finance से आपने EMI पनवा के फ्रिज ले आए अब वो फ्रिज कैसा है hypothecation पे है अभी वो absolutely आपका नहीं है क्योंकि लोन आपको किसी और ने दे रखा है उसके भरले तो अगर आपका debt secured है तो वो actionable claim नहीं है it should not be secured by either of these methods then only the debt will be considered as actionable claim that is very very important आगे पढ़िये इसके बाद यह तो सिर्फ debt की बात है इसके आगे देखिये so means a claim to any debt other than a debt secured by mortgage of immobile property और by hypothecation और pledge of movable property और तो एनी यह बहुत important है और तो एनी beneficial interest in movable property not in the possession कोई और beneficial interest किस चीज में beneficial interest movable property में movable property का beneficial interest किसे भी movable property में आपका कोई beneficial interest है that is also an actionable claim अभी मैं आ रहा हूं इस पर यह beneficial interest होता क्या इसको भी समझते है आगे पढ़ लेते हैं और to any beneficial interest in movable property not in the possession either actual or constructive of the claimant which the civil court which the civil court recognize as affording grounds for relief whether such debt or beneficial interest be existence, existent, accruing, conditional or contingent. इन तीनों term को भी अपन समझेंगे कि वो interest accruing condition और contingent तीनों में से कोई एक हो सकता है. देखिए अब यह जिस beneficial interest कि अपन बात कर रहे हैं movable property में आपके यह generally possession से derive होता है. क्यों? क्योंकि यहाँ पर बहुत clearly लिखा है ऐसा beneficial, ऐसी movable property में से beneficial interest जो आपकी possession में नहीं है. जो आपकी possession में नहीं है. ना actual possession ना constructive possession. So, ऐसा beneficial interest movable property से arise होने वाला जो movable property आपकी possession में नहीं है. That is very important. तो मान लीजिए मेरी property किसी और के पास कोई ऐसी movable property जो belong मुझे करती है. लेकिन वो किसी दूसरे व्यक्ति की possession में है. उसको तो वो जो benefit है या जो possession का अधिकार है. That is also basically an actionable claim. SRA हमने पढ़ा है. SRA की classes अगर आपने करी हैं तो हमने section 8 पढ़ा है. जहां आप क्या करते हैं? Section 8 में आप property की possession movable property की basically देते हैं. वो है किसी और की possession में, किसी और की possession में लेकिन entitled आप हैं उस property के लिए. That's what section 8 of SRA says. कि वो property है आपकी लेकिन वो है किसी और की possession में. उसे claim करने का भी जो अधिकार है. उससे arise होने वाले benefits जो आपको claim करने का अधिकार है. वो भी actionable claim है. So actionable claim is not just debt. Debt तो है ही किसी भी तरीके का पैसे की recovery. किसी भी तरीके के पैसे की recovery जो की secured ना हूँ. और एक बात और ध्यान रखिएगा. जब तक वो certain नहीं होता. तब तक वो actionable claim में नहीं आता. जैसे for example damages claim करने का अधिकार. देखो भाई. अगर कोई debt है. मैंने आपको services दी है. बदले में मेरी fees थी. मान लिजिए 80,000 रुपीज. आपने course पढ़ लिया. fees पे नहीं करी. That is an actionable claim. क्योंकि वो arise हो चुकी है. वो 80,000 मुझे लेना है आपसे. services दे दी और उससे मुझे पैसा आपसे लेना है. मैंने आपको कोई goods दे दिये. वो पैसा लेना है. या मैंने आपको पैसा ही उधार दे दिया. मैंने आपको 5000 उधार दिये. वो आपसे लेना है. यहाँ पे क्या है? a certain sum of money होगा. a certain मतलब एक निर्दारित पैसा. यहाँ दिये थे. with interest इत्ता लेना है. there is a specified sum. लेकिन कुछ conditions ऐसी होती है. जहाँ आपको पैसा लेना तो है. बट वो specified sum नहीं होता. जैसे mean profit. mean profit लेने का जो अधिकार है. या rent का areas लेने का अधिकार है. वो specified है. इसलिए वो actionable claim. अब अगर आप अपनी list रखेंगे ना जो आपने गया. आपने रह लिया घर में. लेकिन मिरको दिया नहीं. मिरको आपसे पैसा लेना तीन मैंने का. तो तीन मैंने का it fixed amount होगा. जो भी decide हुआ होगा. साथ हज़र, चालिस हज़र, बीस हज़र, पांच हज़र, whatever it is. मैंने आपको services दी, specified amount होगा उसका. इकता मिरको लेना है. So that is actionable claim. लेकिन अगर मुझे damages claim करने हैं किसी वक्ती से. मेरे against कोई taught हुआ है. माल लिजे मेरा किसी ने defamation किया. अब मैं जाके उसके against suit file तो कर सकता हूँ. actionable तो है. और मैं पैसा भी ले सकता हूँ court से. किसी ने मेरे against defamation किया, nuisance किया. मैं जाके damages ले सकता हूँ court से. या माल ल the answer is no. वो generally ascertained sum नहीं होता. वो court के पास जब matter जाता है. वहाँ पर determine होता है आपका amount. इसी लिए इन चीज़ों को आप देखेंगे या आपकी list में किदर देखेंगे? They are not actionable claim. जहां some ascertained नहीं होता. जैसे mean profit का भी होता है. कि adverse possession में थी property. किसी ने जबरजस्ती possession ले रखा थ किसी property का. अब उसमें से कितना पैसा उसने कमाया है? It is to be calculated by the court. इसलिए generally इसको actionable claim में नहीं include किया जाता. लेकिन जो ascertained sum है. कोई भी debt हो या movable property से arise होने वाला interest वो आपका हमेशा माना जाता है या उसको consider किया जाता है as actionable claim. ठीक. So, यह है आपका actionable claim की वो जो list उससे related थोड़े बहुत concept जो अब वैसे तो actionable claim है और means का भी question है और बहुत important concept है इसमें है बहुत कुछ. जैसे अभी हमने debt के concept को detail में समझा है ऐसा ही movable property से जो मैंने कहा ना कि आपकी possession में नहीं है लेकिन आप जिसके लिए entitled है that is also. अब इनकी detailing तो और भी बहुत actionable claim पे पूरा एक chapter है TPM में भी last में और उससे related means के concept भी बनते हैं means के question भी बनते हैं बट हां उस detail में अपन इस crash course में नहीं जा पाएंगे मैं कोशिश यह कर रहा हूं कि यह जो phobia है in terms का बस वो खतम हो जाए एक basic detail और वो जो आपने list बना रखी है जिनक का concept समझ आ रहें इसे movable property में भी हमने इतना discussion कर लिया है कि basic concept आपको समझ आ जाएगा इसे ही same with actionable claim कि आपको एक basic idea लग जाएगा देखके कि यह हो सकता है या नहीं क्योंकि वह claim कैसा होना चाहिए कोड में actionable होना चाहिए और claim का मतलब क्या है वहाँ debt होना चाहिए या movable property से arise होने वाला benefit होना चाहिए जो कि court में actionable हो और ascertain और ascertain sum के बारे में भी मैंने आपको बता दिया है कि जो damages का claim होता है क्योंकि वह ascertained नहीं होता इसके बाद definition में अगला clause देखिए अगली definition देखिए यह बहुत ही interesting और मज़दार definition है जो next है यह है आपकी a person is said to have notice basically किस को define कर रहे है अगले उसमें notice को notice अब पहले तो जैसे attestation का purpose समझा वैसे ही अपन notice का purpose समझेंगे तो आपको समझाएगा कि notice का जो meaning बताया है वो कैसे आ रहा है उसमें क्या बात चल रही है या क्यों है notice का मतलब समझना यह आप definition का जो उपर head लिखा हुआ है inverted comma में अब person is said to have notice कब कहा जाएगा कि इस वक्ति को notice है किसी चीज़ का नोटेस का मतलब knowledge awareness knowledge का notice का मतलब क्या है आपका knowledge knowledge या फिर awareness जानकारी किसी चीज़ की जानकारी होना कहा जाता है कि आपके नोटेस में वो बात थी अब बहुत ही वह common sense आएगा फिर से कि नोटेस का utilization कैसे होगा transfer of property act में अगर उसको समझ लेंगे तो फिर definition को आपको समझने में ज्यादा समस्या नहीं होगी देखिए transfer of property act में क्या होता है कि मान लीजे जब भी property का transfer होता है तो यहां पे जो बेनेफीशरी है जिसके favor में transfer किया गया है अगर उसने consideration दे के property ली है ज्यान से सुनना कई बार free में भी जैसे gift होता है gift free होता है पैसे नहीं देता सामने वाला है न उसमें भी property transfer होती है लेकिन जहां भी beneficiary या transferi पैसे दे के बना है उसके interest को protect करने के लिए कई सारे provisions है जैसे मान लीजे मैंने किसी वक्ती का घर खरीदा किसी वक्ती ने अपना घर मुझे बेचा मैंने consideration दे के उस घर को खरीदा मैंने उसकी प्राइज बेकरी है अब जब यह मैंने तो पैसे दे दिया और उसने transfer भी कर दिया लेकिन बाद में पता चलता है कि मेरा जो property का transfer मेरे favor में हुआ है वो valid नहीं है क्योंकि वो property वो किसी और को already transfer कर चुका था already किसी और की वो property हो गई थी या उसने किसी और को property दे दी थी या मानलीजे मेरे साथ अभी सिरफ contract हुआ है कि वो property मुझे बेचेगा मेरे साथ contract हुआ है लेकिन transfer उसने actually किसी और को कर दी property नाम किसी और के कर दी और contract मेरे साथ कर लिया अब मैंने अगर उसके साथ contract कर रखा ह और मैं जो beneficiary किस तरीके का बन रहा हूं consideration वाला तो कुछ चीजें ऐसी कुछ provisions आपको transfer of property art में मिलेंगे जहां मेरे interest को protect किया गया है मेरे interest को लेकिन कब protect किया गया है दो चीजें जब मैंने consideration furnish किया हो और दूसरा मुझे उस पहले वाले transaction का notice ना हूँ या जो brief चीज जो भी factor हमारे transfer को void declare कर रहा है या unlawful बना रहा है उस बात की मुझे जानकारी नहीं थी basically मैं bonafide purchaser हूँ इसको क्या बोलते है bonafide purchaser मेरी कोई गलती नहीं साथ मेरे को पता ही नहीं था उसके बारे में जब मुझे उस previous transaction के बारे में पता ही नहीं है तो आप मुझसे क्या expect करेंगे आप मुझसे कुछ expect नहीं कर सकते हैं मुझे आपको benefit देना पड़ेगा तो अगर मैंने consideration पे किया है और उस previous transaction की मेरे को जानकारी नहीं है notice में नहीं है वो बात मेरे तब मुझे वो benefit avail करने को दिया जाएगा इसी लिए आपका interpretation clause define करता है the word notice कभी ये कहा जाएगा कि मुझ resume किया जाएगा या कब ये कहा जाएगा कि आपको उस particular बात की जानकारी थी या उस matter का notice था आपको उस transaction के बारे में जानकारी थी या कोई भी और चीज़ जो हमारे transfer को invalid बना रही है उसके बारे में awareness या knowledge था मुझे ये कब कहा जाएगा तो बात समझना सबसे पहले ये दो होता है constructive knowledge Actual और constructive इन दोनों को जरा ध्यान से समझेगा क्योंकि यहीं पर आपके सवाल आएंगे तो देखो भाई अब एक चीज़ ये समझना कि actual मतलब factually आपके पास उससी की जानकरिये जैसे for example मान लेजिए अभी नए criminal law bills पे precedent का assent हो गया है अब ये बात actually आपके notice में आई हूँ आपने कहीं देखा हो आपने कहीं पढ़ा हो तो actually आपको उस बात का notice है कि हाँ यार नए criminal law bills पे assent मिल चुका है अभी force में नहीं आए है लेकिन assent मिल चुका है तो ये चीज़ आपको actually पता हो सकती है इन माध्यमों से एक ये भी चीज़ हम कह सकते हैं कि चलो ठीक है actually आपको पता नहीं चली लेकिन अगर नहीं है तो इसमें आपकी गलती है या तो आपने विलफुली खुद को abstain किया है कि हमको पता ही ना चले आपने पर्मनेंटली यूट्यूब की अप्लिकेशन फोन से अपने हटा दी है विलफुली खुद को abstain कर लिया है कि हमें पता न चल जा है कहीं ये बात इसलिए हमने ऐसी हरकतें करी कि उस बात का notice हमें नहीं मिले जैसे for example एक चीज़ और समझेगा मान लीजिए आप को यह property खरीद रहे हैं अब भाई obviously बात है as a prudent person आपसे क्या expectations हैं कि जब भी आप एक प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं आप उसके बाले में जन्यून इंक्वाइरी करेंगे आप उस और से यह शौर होंगे कि जो ओनर आपको बेच रहा है उसकी प्रॉपर्टी है उसका इंटाइटलमेंट है उस प्रॉपर्टी पर अब माले जिए उस विक्ति ने आपको टाइटल डीड दिखाने के कोशिच में करी लेकिन आपने मना कर दिया कि आरे रहन दो या क्या देखें उसमें तो डाट इस विल्फुल एबस्टेनेंस फ्रॉम यॉर पाइट अब यहां पर अब माले जिए उस टाइटल डीड में यह बात क्लियरली लिखी थी कि वह प्रॉपर्टी अकेले ओन नहीं करता है जो आपको बेच रहा है वह प्रॉपर्टी जॉइंट यह जानकारी तो आपको होनी चाहिए थी यह प्रॉडेंट बोसन इत्ता तो आपको समझना चाहिए था डीड आपके सामने रखी ती आपने खोलके नहीं देखी तो आप यह थोड़ी बहुड़ सकते हैं कि नहीं साम हमको जानकारी निथी इस बात की कोई लेटर आपके प abstinence है ना कि आप उसकी intricacy में नहीं जा रहे हैं उसको आप खुल के पढ़ नहीं रहे हैं या आपका fault है आप वहाँ पर ये plea बाद में नहीं ले पाएंगे कि साब हमें तो notice है नहीं था court वहाँ presume कर लेगा कि आपको notice था आपके सामने title डीड रखी थी और आपने उसको पढ़ा नहीं क्योंकि अगर आप ये willful abstinence क्यों होता है हम जानबूच के हो सकता हमारे फिवर की बात उसमें ना लखियो इसलिए हम उसको पढ़ नहीं रहे हैं और बाद में हम ये पली ले तो हम तो मानेंगे कि वह बात आपके notice में थी ये बात अगर आपको समझ आ गई है तो अब आप इस notice की definition पढ़ेंगे कि कब कब मान लिया जाएगा कि इस बात का notice उस व्यक्ति को है knowledge या awareness उस व्यक्ति को है ये बात आप बड़े अच्छे से समझ पाएंगे इस definition को पढ़ने के बाद अगर आपको ये गनवे हो गया है कि notice का मतलब सिरफ actual नहीं है ये लेकिन आपके सामने डीड रखी तो ये आपने खुद नहीं पड़ी तो ये आपका फॉल्ट है ये आपका खुद का फॉल्ट है कि आपने वो चीज अब्जर्ब नहीं करी I hope you're getting this yes or no समझ मैं आरा constructive notice का मतलब थोड़ा एक बार बता देना भाई येस और नो कर लेते हैं बहुत अच्छा है बहुत अच्छी बात है तन्वीर की आप कर लेते हैं क्राक लेकिन बटा confidence के साथ यही दिक्कत है कि वो confidence रहना चाहिए है ना इसलिए बस एक advice मेरी है question बहुत carefully पढ़ना हमें आता है I believe in you आपको आता है आपको खुद का belief है लेकिन इक पात ध्यान रखना question carefully पढ़ना कई बार ना हम lightly ले रहते हैं question बस ये गलती हमसे ना हो that will be sufficient ideas ठीक है so भाई द आपने खुद अच्छा अब अपन नोटिस की definition पढ़ते हैं थोड़ा सा और आपको clarity पर आजाएगी जो बात मैं आपको समझा रहा था देख यह notice का मतलब क्या है यहां a person is said to have notice of a fact when he actually knows that fact actually आपको पता है उसके बारे में जैसा मैंने कहा कि आपने news में देख लिया आपने यूट्यूब पर देख लिया आपने news paper में पढ़ लिया कि नए जो criminal law amendment bills आए हैं वो प्रेजिडेंट के एसेंड ले चुके हैं तो actually आपके notice में वो बात आ गई आगे लिखा है और or when but for willful abstinence from an inquiry or search which he ought to have made or gross negligence he would have known it अगर आप normal efforts एक genuine एक normal reasonable विक्ती की तरह act करते तो वो बात आपको पता चल जाती actually अभी नहीं पता है लेकिन अगर आप prudent विक्ती की तरह act कर रहे होते हो उस situation में तो वो बात आपके समझ में आ जाती ऐसे cases में भी code presume कर लेगा कि आपको notice था और इसी को हम क्या कहते ह है बिटा constructive constructive notice कम माना जाता है जब आपने willfully खुद को abstain किया willful abstinence और gross negligence दोनों बातों को मैं आपको समझा रहा हूँ विल्फुल abstinence और gross negligence इससे presume क्या होता है आपका constructive knowledge इस वाले paragraph में विल्फुल abstinence मतलब आपके सामने डीड रखी है आपने खोल के पढ़ी नहीं अब पढ़ लेते तो पता चल जाता और कोई भी जनरल प्रुडिंस का अदमी इतना काम करेगा अगर मैं कोई चीज उससे खरीद रहा हूं और मेरे सामने डीड है तो मैं उसको पढ़ूँगा जरूर एक बार कि यह और है कि नह है मैंने यह बात पढ़ी नहीं कि लेकिन मैंने वह बात पढ़ी नहीं तो भी कोट मनेगा की मुझे इस बात का नूटस था कि वह प्रपरटी उस व्यक्ति कि नहीं है के लिए जो मुझे बेच रहा है खोट मान लेगा अशह नहीं है इसी को हम इसलिए कह रहा है कंस्ट्रक्टिव नोटेस क्योंकि यहां पर मेरे बाइस कहा है यह तो आपकी गलती है आप तो आपके काम का है की नहीं, तब तो आप पैसा देंगे, मुझे आप फीस देंगे क्या ऐसे ही, भी आपने ये classes देखी है, इसको देख कि अगर आपको ऐसा लगता है, कि I can further help you in cracking your examination और enhancing your knowledge, तबी ना आप मेरको पैसा दोगे, ऐसे ही थोड़ी मैं आपको कोई gimmick करके लिलूँगा, हाँ, अगर वैसा कुछ किया है, तो constructive notice नहीं माना जाएगा, कि उसने deed willfully दिखाई नहीं, या उसमें कुछ गलत कर दिया, फर जी deed दिखा दी, तब नहीं माना जाएगा कि आ mere carelessness नहीं है, कुछ बड़ा fault है आपके part पे, एक case था इसके regarding उसके facts आप इस बात को बहुत अच्छे से समझेंगे, एक बंदे ने एक bank से loan लिया, और उसने mortgage क्या किया, title deed वाला, अभी mortgage पढ़ेंगे तो आपके समझ में आएगा, अलग अलग तरीके के mortgage होता है, यहाँ प दो लाख रुपे loan ले लिया, बडो लाख रुपे loan ले लिया है, मैंने अभी loan चुकाया नहीं है, और मैंने जाके उस bank को बेपको बनाया, मैंने उन से यह कहा, कि यार देखो जमीन के कागस आपके पास हैं, लेकिन मैं ना उस जमीन को बेचना चाहता हूं, ती कि आपके बस mortgage आपका लूं तो pay हो जाएगा मेरे को ना बेचना है और जो खरीदार है वो यह चाहरा है उसने जमीन तो देख लिए लेकिन वो यह चाहरा है कि एक बार कागस इंस्पेक्ट करना वो चाहरा है तो मैं बैंक वाले को कहता हूं यार कि काम करो मेरे को वो कागस थोड़े द टाइटल पर उस टाइटल डीड पर उस कागस पर जमीन के और मैं वो पेपर लेके वहां से आ जाता हूं यह बोलके कि दो गंटे बाद वापिस कर दूंगा और एक बार मैं वो पेपर लेकर आया वो ले जाके मैंने एक दूसरे बैंक में रख्यों और फिर लोन उठा लिय फिर से मैंने वो मौड गेज करके लोन अब जब लोन रीपे करने की बात आएगी तो यह होगा कि भाया किसका पहले हो या किसको हो तो जिस बैंक ने मेरे को कागस वापस कर दिये हैं उनके पास तो अब कुछ बचा ही नहीं उस लोन को सिक्यार करने का तो क्या वो यहां प सिच्वेशन यह है कि आपका जो लोन है उसकी सिक्यूरिटी के नाम पे सिर्फ एक चीज है आपके पास मेरी जमीन के खागस और आपने उठा के वो मुझे दे दिये बिना लोन रीपे हुए इसको हम क्या कहते हैं इसको हम क्या कहते हैं ग्रॉस नेग्लिजिजिजिजिज सब्सक्राइब कर सकते कोड़ प्रिजिजिजिजिजिजिजिजिजिज और आप नौलइज रिगार्डिंग दिस थेंग और यहाँ नो टस ऑफ दिस पर्टिकलर फिंग आई होग यह गटिटिंग इन्टेस इसके बाद आगे देखी आप इतना ही नहीं है एक तो में भी कुछ बाते बताई गई है आगे का पढ़ लेना मैं आपको ब्रीफ बता दू रजिस्टर इंस्ट्रोमेंट से अगर कोई कोई भी ट्रांजाक्शन हुआ है तो आप बाद में यह नहीं बोल सकते कि साब हमें जानकारी नहीं थी उस ट्रंज अगर कोई भी अब ध्यान रखना रखना रजिस्ट्रेशन आक्ट में क्या है एक बात समझना कुछ ऐसे ट्रंजाक्शन से जिनको मेंडेटरिली बनाया गय जैसे इम्मोवेबल एक्जाम्पल के लिए समझ लेजे अभी तो आपन आगे पढ़ेंगे कोई भी इम्मोवेबल प्रपरटी सो रोपे से उपर कि आप किसी को ट्रंसवर कर रहे हैं तो मेंडेटर लीट शुट भी रेजिस्टर अगर ऐसा रेजिस्ट्रेशन आक्ट में यह वो सिचुएशन से जहां ट्रंसवर के लिए मिंडेटरी कर दिया गया है कि यह ट्रंसवर रेजिस्टर डीड के थ्रू ही होगा अगर कोई ट्रंसवर इस तरीके से मिंडेटरी बनाया गया है फॉर रेजिस्ट्रेशन उस ट्रंसवर का बाद में आप यह नहीं कह सकते क कि हमें उस transaction की जानकारी नहीं है जैसे मान लिजे मैं किसी वक्ती से property खरीद रहा हूं मान लिजे उस property की कीमत 50 लाख रुपए है अब एक already वो same property उसने किसी और को बेज के पैसा ले लिया है और क्योंकि वो transaction भी महेंगा था अगर मैंने उस fact को इग्नोर करके act कर दिया तो बाद मैं ये मैं ये plea नहीं ले सकता कि मुझे notice नहीं था इस बात का कि ये transaction एक already हुआ है previously जहां भी law ने mandatory बनाया है किसी transaction को register optional वाले में ये नहीं है लेकिन जहां mandatory बनाया है कि ये particular transaction registered ही होगा आप ये नहीं बोल सकते कि हमें उस transaction की जानकारी नहीं है ये responsibility आपके उपर law ने डाली है कि जितने भी ऐसा transaction है जो registered instrument के थ्रू ही होने है वहां अगर आप उससे related interest derive कर रहे हैं तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि पहले आप ये चेक करें कि कहीं registered office में ये कोई all transaction पहले तो नहीं हुआ या वो जो व्यक्ति जो आपको बेच रहा है व आप वहां पर ये प्लीट नहीं कर पाएंगे कि साब हमने registration रेस्टर आफिस में जाके चेक नहीं किया इसलिए आप देखते हैं जब भी कोई ऐसा transaction होता है property से related land building इस तरीके का तो वहां due diligence कराना होता है लोग उसके लिए lawyer हायर करते हैं कि आप जमीन खरीद रहा हूं उसक सरा खतानी सब होता है वहां लिखा होता है कौन से जमीन किसके नाम पर आप वो करेंगे आप registry office में एक बार चेक करवाएंगे कि भाईया इस property से related previously कोई transaction हुए है क्या क्योंकि वो transaction तब ही valid जब registered है तो सामने वाले ना अगर किसी को बेची होगी पहले property तो register कराया होगा ब आपकी responsibility है हमने पहले भी यह चीज़ पढ़ी है कि ignorance of law is no excuse it is based on similar principle कि कोई चीज़ जो law ने mandatory register बनाया है जिसका registration होना आप बहाँ यह बिल्कुल complete नहीं कर पाएंगे कि साब हमें इसकी जानकारी में यह आपकी responsibility है to check in such cases इसलिए कोई BSM instrument जिसका registered होना ज़रूरी है उसका notice को माना जाएगा इसके बाद देखी explanation to any person acquiring any immovable property और any share or interest in any such property shall be deemed to have notice of the title if if any of if any of any person who is for the time being in actual possession thereof देखिए यह specifically किसके लिए है immovable property acquire कर रहे हैं या उससे related कोई interest आप acquire कर रहे हैं किस से related immovable property मालेजे यह घर जिसको मुझे खरीदना है कोई व्यक्ति अगर actually इस property की possession में है तो बाद में मैं यह नहीं कह सकता कि साब मुझे पता नहीं था कि इसकी property है या इसका कोई interest है जै transaction चल रहा है एका जो transaction चल रहा है वो बी के साथ आप चाहता है यह घर किसका है यह घर belong करता है वी को इसका owner है जोनर के reverT consumers को आता है यह और उस घर को देखने आता है और जब इस घर को देखने आता है तो तो इस घर की actual possession में है कौन C, C इस घर की actual possession में, वो यहां रह रहा है अपने परिवार के साथ, A आया देख बेख के चला गया, A और B के बीच बाद में transaction हुआ, negotiation complete हुआ और A ने घर खरीद लिया, अब बाद में A यह नहीं बोल सकता, जो भी title, C मुझे नहीं पता किस title से यहा तो कोई ना कोई title तो होगा, SRA में भी हमने यह discuss किया था, अलग-अलग title हो सकते हैं, ownership हो सकती है, इसकी, या फिर possessory title हो सकता है, पाद में अगर यह अपना कोई interest या अपना कोई title claim करेगा, तो A, A बाद में यह नहीं कह पाएगा, कि साब मुझे पता नहीं था, कि इसका भ रखा है, मैं तो भगाऊंगा, इस, बाद में A, यह बात नहीं plead कर सकता, B, sorry, A यह नहीं कह सकता, कि मुझे notice नहीं था, इसके title का, law यहाँ explanation 2 में clearly कहता है, कि अगर कोई व्यक्ति actual possession में है, एक immovable property के, यह बात अगर आपको पता है, कि actual possession किसी के पास है, उस property की, तो यह assume क करेगा court कि आपको उसके title की भी जानकारी है, बाद में आप यह plead नहीं कर सकते हैं, कि साब हमें नहीं पता था, यह किस हैसियत से यहाँ रह रहा है, यह इसका title है, आप इस बात में plead नहीं कर पाएंगे, कि आपको notice नहीं है, that is also a kind of constructive notice only, अगर आपको यह बात पता थी, उस property की actual possession किसी और के पास है, तो मान लिया जाएगा कि आप aware हैं उसके title से भी, कि वो किस हक से इस जमीन पे या इस घर में रह रहा है, आप बाद में इस बात को ignore नहीं कर पाएंगे, that is also a way, that is also a manner in which a person may come across और may notice a fact, यह यह presume कर लिया जाएगा that you are aware of this fact, ठीक, अगला देखिए explanation 3, बहुत simple है, a person shall be deemed to have had notice of any fact, if his agent acquires notice thereof, बहुत simple कि आपका कोई agent है authorized, उसको जितनी बातें पता है, सबका notice आपको भी माना जाएगा, actually भले आपको ना पता हो, लेकिन आपके agent को अगर कोई बात पता है, तो माना जाएगा कि आपके notice में भी वो बात थी, ठीक, जिसको भ fraud या misrepresentation के थुरू आपसे conceal करी छुपाई है information, तब नहीं माना जाएगा आपका notice, otherwise माना जाएगा, अगर agent ने fraud या misrepresentation करके वो बात चुपाई है, तब नहीं माना जाएगा, otherwise ये माना जाएगा कि जितनी जानकारी agent के पास है, वो उन सारी बातों का notice, प्रिंसिपल के पास भी है, तो देखिए भाई, notice को अगर अपन include करें, तो कितनी बातें बताई गई है, कब-कब notice माना जाएगा, जब actual notice हो, जब constructive में एक चीज़ हमने क्या पड़ी, willful abstinence या फिर gross negligence, document registered है, तो माना जाएगा कि transaction की जानकारी है, इसके बाद immovable property से related, actual possession में अगर कोई रखती है, तो माना जाएगा, दूसरा अगर आपके agent को पता है, तो भी माना जाएगा कि आपको notice है, तो इतने तरीके से notice हो सकता है, notice मतलब किसी fact की जानकारी, awareness या knowledge, आपके उपर impute भी किया जा सकता, या तो actually होगा, या फिर आपके उपर impose किया जाएगा उस knowledge को, I hope that is clear, notice का purpose समझ गए, क्योंकि अभी आगे use होगा, वहाँ आप ये प्लीट नहीं कर पाएंगी, सामें तो जानकारी नहीं तीस बात, अगर इन में से इसी category में आप fall कर रहे हैं, तो code will presume कि आपको जानकारी कि बले, actually now, usually you have to be attentive, that's what law says, so ये है आपका notice, क्या पढ़ लिया हमने, attested पढ़ लिया, actionable claim पढ़ लिया, और notice पढ़ लिया, और immovable property समझ लिया, ये basic concepts हैं, इनको अगर आपने एक बर समझ लिया, तो आगे बहुत समस्या नहीं होगी, ये आपको बताया, भाई, means में न सब अपने आप में एक एक question है, notice अपने आप में question है, difference पूछा जाता है, actual notice, constructive notice के बीच, actionable claim, अपने आप में important concept है, cases है, बहुत सारी detail है, बट अभी मैं ये प्रयास कर रहा हूँ कि एक basic जनकारी, आपको in terms की हो जाए, ताकि वो जो एक डर है आपका, वो थोड़ा सा कम हो जाए, या खोशिश करेंगे, खतम हो जाए, अब आते हैं, अपन transfer की तरफ, ये तो कुछ basic terminologies थी, अब सीधे आ जाईए, chapter 2, chapter 2 बात करता है, of transfer of property by act of party, कहने का मतलब किस तरीके के transfer, transfer interviews, act of party से जो transfer होंगे, इसमें भी देखो, अलग-अलग category है, सबसे पहले आप देख रहोंगे, section 5 के उपर एक sub category बनाई गई है, transfer of property, whether movable और immovable, कहने का मतलब ये दोनों पे applicable है, ये किस पे applicable है, movable और immovable दोनों पे, इसलिए यहाँ पे मैंने लिखा था, कि movable property पे chapter 2 में 5 to 37, movable पे भी applicable है, ये आप देखिए, ये जो category है, लिखा है, transfer of property, whether movable और immovable, 37 के बाद आईए, जरा भी एरेक्ट में एक बार, 37 के बाद, 37 के बाद देखिए, 38 के ऊपर B, sub category है, वहाँ लिखा है, transfer of immovable property, 38 onwards, जो इस chapter में provision है, they are applicable only on immovable properties, वही चीज़ हमने यहाँ लिखी है, चलिए, अब आता है, transfer of property, defined, property का जो transfer है, उसकी definition यहाँ पर बताई गई है, कब हम कहेंगे, एक valid transfer of property, और ये क्या होगा भाई, दोनों की बात कर रहा है, movable और immovable, दोनों की बात कर रहा है, कि valid transfer कब होगा, कुछ essentials है, valid transfer के जरा देखते हैं, 5 में, और ये भी बहुत important है, so, देखिए, section 5, transfer of property, defined, in the following sections, transfer of property means an act, by which, पहला essential क्या है, by which a living person conveys property, in present or in future to one or more other living persons, देखिए, essential क्या है, जहाँ पर एक living person, दूसरे living person को transfer कर रहा है, तो transferor कौन है, जो transfer करेगा, that must be a living person, किसके living person की बात चल रही है, transferor, transferor है, जो है, जो property transfer कर रहा है, वो एक living person होना चाहिए, इसलिए will का जो transfer होता है, valid नहीं होता, चाहिए, आप यहाँ पे भी आपके पास मेरे खाले, एक telegram से download करी हुई list होगी, जिसमें आपने लिख रखा होगा, कि यह valid transfer यह valid transfer नहीं है, जैसे partition, क्या partition एक valid transfer है, as per section 5, क्या नहीं है, एक valid transfer partition, family settlement, क्या एक valid transfer है, या नहीं है, concept समझ लेंगे, तो फिर ज़रूरत नहीं पड़ेगे, सेम चीज यहाँ भी लेगे, ठीक है, तो सबसे पहरें देखिए, जो transfer है, वो कौन होना चाहिए, एक living विक्ती होना चाहिए, और यह living विक्ती क्या कर रहा है, दूसरी important चीज लिखिया, living person conveys property, property convey होनी चाहिए, convey का मतलब there should be some act, जिससे party का act होना चाहिए, will में क्या होता है, आप निप्टे अपने आप वो property उसकी होगई, जिसका नाम आपने will में लिखा, आपने कोई act नहीं किया transfer करने के लिए, जिन्दा रहते हुए सिर्फ आपने document बनाया और उससे transfer नहीं हुई है property, अभी आपकी है, क्योंकि उसको कब मिलेगी, जिसका नाम आपने will में लिखा है, आपके मरने के बाद, so उसमें इस तरीगे का transfer नहीं होता, वहाँ पे आपने will बनाई है, the moment you die, automatically the property gets transferred to the other person, लेकिन यहाँ जो word use किया गया है, a living person conveys, convey मतलब वो जिन्दा व्यक्ति कोई act करता है, जिससे property transfer होती है, वो कोई CEO deed बनाएगा, वो gift deed बनाएगा, कुछ ऐसा recognition होगा, एक act होगा, जिससे यह property convey हो रही है, दूसरे को, यहाँ एक बात बहुत important है, जो आपको याद रखनी है, या समझना है, contract of sale जो है, वो transfer of property नहीं होता, ध्यान से सुनना, contract of sale, transfer नहीं होता, जैसे, मैंन और आपने ये contract कर लिया, कि मैं अपनी जमीन आपको बेचूंगा, मैं अपनी जमीन आपके नाम transfer करूंगा, यह transfer नहीं है, यह conveying का act नहीं है, this is merely an agreement कि in future मैं वो property आपको convey करूंगा, भी करी नहीं है, इसलिए sale किस से मानी जाएगी, sale कब मानी जाएगी, sale deed जब बनेगी, उससे sale मानी जाएगी, क्योंकि that document, that act, will create an interest, तब आपका interest create होगा, आज नहीं हुआ, आज हमने सिर्फ contract किया है, कि 15 जनवरी 2024 को मैं अपनी property आपको transfer करूंगा, यह सिर्फ वो भी enforceable है, बट वो सिर्फ एक agreement है, transfer of property नहीं है, वो strictly, transfer कब होगा, जब मैं actually आपके नाम पे registry कर जा दूँगा, यह एक sale deed हम बना लेंगे, that I am transferring my interest in this property to you, that is called convey, convey करना property, इसलिए ध्यान रखना, agreement to sale is different from sale, यह contract to sale is different from sale, इसके बाद देखिए, आगे लिखा है, a living person conveys property in present or in future, present और future जो लिखा है, यह property से related नहीं, conveys related लिखा है, so present और future जो लिखा है, present और future यह property के regarding नहीं है, यह regarding है, इस conveyance के regarding, कि आज ही मैंने, देखिए, इस से related concept अभी आपन डीपीय में पढ़ेंगे, vested interest और contingent interest, कि interest आपका, या तो आज create हो जाएगा, या मैंने एक document बना दिया, जिससे interest आपका, एक निश्चत दिन पर जैसे एक अंकल ने अपनी property, अपने बच्चे के नाम लिख दी, जिसकी उम्र 5 साल है, उन्होंने लिख दिया, जैसे 18 साल का होगा, यह property इसकी हो जाएगी, living person है, वो खुद भी, और बच्चा भी, और उन्होंने लिख दिया, कि जैसे यह 18 साल का होगा, he'll get the interest, so this is a valid transfer लेकिन जो contract है वहाँ है कि मैं आगे चलके transfer करूँगा भी करा नहीं है, यहाँ पर मैंने transfer कर दिया, effect में वो एक later rate पे आ रहा है, that's future, यह future में भी वो impactful हो सकता, या फिर आज से हो जाएगा आपका interest create, तो या तो आपका interest आज से ही create हो जाएगा, या future में, लेकिन वो document clearly interest create क करता, contract सिर्फ इस बात का agreement है दोनों के बीच कि in future में अपना interest property का आपको transfer करूँगा, that is the basic difference between sale and contract to sale, और यहाँ पर क्या दिया गया है, अच्छा ये बात एक ध्यान रखना, ऐसी property जो आपको future में मिलने वाली है, आप उसको transfer नहीं कर सकते हैं, section 6 भी अपन पढ़ेंगे, इसलिए जो present और future word use करेंगे हैं, ये convenience के regarding करेंगे हैं, not in respect of property, property आप वो ही transfer कर सकते हैं, जो आज आपकी है, आगे चलके आपको मिलने वाली है, उसको आप transfer नहीं कर सकते हैं, ये सारी बात section 6 में अभी अपन पढ़ेंगे, आगे देखिए, living person conveys property in present or in future to one or more other living person, किसको दे transfer भी जिन्दा होना चाहिए, living person को दे रहा हो, जो जिन्दा हो, साथ में आगे एक चीज़ और लिखी है, or to himself, और ये जो or to himself, अगर आप देख पारे हों अपने बेरेक में, 1929 के amendment से आया है, TPA में ये amendment बहुत important है, बहुत significant changes करे गए हैं, तो यहां जो लिखा है, or to himself, कहने to himself, अब आपको लगेगा, sir, कि एक वक्ती, अपनी ही property, खुद को कैसे transfer, ठीक है, दूसरे living person तो हम समझ गए, अच्छा, इस living person की कहानी आगे वाली और पढ़ लेते हैं, फिर ये himself, मैं आपको समझाता हूं, आगे देखिए, in this section, living person includes a company or association or body of individual, whether incorporated or not, but nothing herein contained, shall affect any law for the timing, in force, relating to transfer a property to or by companies association body, दिखिए, basically, living person में कौन include माना जाएगा, तो यहाँ पे न, juristic person भी माने जाएगे, कौन, juristic person, juristic person या legal person भी इनको कहते हैं, जैसे, temple में जो idle होता है, temple में जो idle होती है, मूर्ती होती है, वो खुद property possess कर सकती है, एक company जो होती है, वो अपने आप में एक legal entity होती है, वो property possess कर सकती है, एक partnership firm की भी legal entity होती है, तो जो अपने नाम में property possess कर सकते हैं, juristic person जिनको हम कहते हैं, they are also entitled for this transfer of property, वो transfer कर भी सकते हैं, और उनको transfer हो भी सकती है property, ठीक, तो यह ब अपनी प्रापर्टी खुद को अन्गा रहा हूं तो खुद को कसे ट्रणसफर और सब्क कारंगा वाली यह वयक्ति खुद अलग अलग लीगल के पासेटी में एक और लिगल के पासेटी क Totally एक्जाम्पल से समझे माल लीजे मेरे पास आज जितनी भी प्रॉपर्टी है जो मैं ओन करता हूं वैसे मेरे पास कोई प्रॉपर्टी नहीं है सच बात आपको बताऊं तो लेकिन अगर अपने सब प्रिजूम कर लेते हैं कि मेरे पास बहुत सारी जमीने जाएदाते हैं तो अगर मैं उस प्रॉपरिटी को अब I own it मैं उसका owner हूँ मैं क्या करता हूँ एक ट्रस्ट बनाता हूँ चीक प्रॉपर्टी मैं ओन कर रहा हूं लेकिन अब मैं ट्रस्ट क्रीट करता हूँ वो ट्रस्ट का सेपरेट लॉँ है अगर आपने पढ़ रखा है वेले झॉढ़ नई तो उत्ता पंडिक्स में आपको समझा रहा है तो Gef family मैं है Practicar करता हूं जिसका सोल ट्रस्टी में खुद बन जाता हूं ट्रस्ट क्रेंट किया और मैं खुद उसका ट्रस्टी बन गया कार जा हूं अब मैं गया खेए कड़ रओर हो रही है लेकिन मेरी legal capacity बदल गई यहाँ पर मैं इंडिविजुल ओनर था माली जो सक्सेशन में वह प्रपरटी हसल की थी तो आप मैंने जो ट्रांसवर करी है वो प्रपरटी खुद को वहाँ पर आज ट्रस्टी में ओन कर रहा हूं अब जो प्रपरटी मेरे को ट्रांसवर मैंने खुद करी है वो किस कैपासिटी में एक दूसरी legal capacity दूसरी legal capacity कौन सी हो गई ट्रस्टी की तो फिर वो ट्रांसवर हो रही है इस तरीके से जहां legal character अलग-अलग होता है उस चीज को include करने के लिए यह word यहां यूज किया गया है और to himself और यह किस amendment से किया गया है 29 के amendment से so I hope that is clear बात समझ ने सो यह जो खुद के उससे खुद को जो ट्रांसवर करने की बात है वो मैं ट्रांसवर कर रहा हूं खुद को ही लेकिन इना different legal character और इना different legal capacity सो यह ट्रांसवर भी जो होता है आपका valid माना जाएगा बिलकुल जैसे बाकी के ट्रांसवर्स वालेट माने जाते हैं तो यह है आपका transfer of property defined ठीक तो कैसे कैसे transfer हो सकता है living person क्या क्या एसेंच्छन है living person होना चाहिए property convey होनी चाहिए present future दोनों चलेगा और किसको transfer होनी चाहिए living person खुद को भी transfer कर सकते हैं इसके बारे में बात करेंगे लेकिन इसको पढ़ेंगे अगली class में that is tomorrow आज का basic purpose मेरा सिर्फ इतना था कि यह जो basic terminologies है टीपी यह act है क्या उसको आपको समझाना that is यह पूरा जो overview है वो समझना कि टीपी है क्या किस चीज में deal कर रहा है दूसरा फिर यह जो interpretation clause है जो जादा परेशान करता है removal property होती क्या है notice क्या होता है टेस्टेड क्या होता है और actionable claim क्या होता है उसकी basic understanding चाहिए थी transfer कौन से valid होंगे कौन से नहीं होंगे उसकी basic understanding चाहिए थी अब जो चीजें और वो principle ध्यान रखना कि law क्या कहता है कि property किसी एक व्यक्ति के हाथ में हमेशा ना रहे लॉकिस्टी को encourage करता है transfer को encourage करता है और accumulation को discourage करता है इसी पर आगे के principle चलेंगे section 6 अपन पढ़ेंगे कौन सी वो properties हैं जिनको transfer आप नहीं कर सकते and onwards चीजें हैं किस किस तरीके के transfer valid होंगे कौन से नहीं होंगे अन one person ये वो सारी चीजें लेकिन ये basic बातें अगर आपने TPA की समझ ली हैं जिन पर आज हमने discuss किया है तो जैसा मैंने आपको कहा कि आगे जो चीजें हम discuss करने वाले हैं उसमें आपको जादा problem नहीं होगी ज हम लोगोंने start कर दिया है अना कुछ basic बातें समझी हमने transfer of property act से related interpretation clause पढ़ा और section 5 broadly हमने पढ़ा के session में कुछ important discussions हम लोग करने वाले हैं जैसे section 6 से हम start करेंगे तो 6 अपने आप में काफी important है इसके बाद section 13 और 14 बहुत important है transfer to an unborn person, rule against perpetuity और इसके बाद मैं कोशिश करूँगा कि contingent और vested interest भी हम complete करेंगे आज है ना तो 19, 20, 21 उससे related है उन provisions को भी आज हम complete करेंगे तो कुछ conceptual topics हैं ये थोड़े जिनको थोड़ा शांत तेमाक से आपको सुनना और समझना पड़ेगा तो बस एक निवेदन आप सभी से मेरा ये रहेगा रोज की तरह कि जब अपन पढ़ना start करेंगे जब एक topic चल रहा होगा तो बस आप से एक ही निवेदन है कि उसमें please कोई भी ऐसी सवाल अगर आप ना पूछे तो बहुत बहतर होगा कि exam कब होगा exam postponed होगा क्या UP की vacancy कब आईगी राजस्तान की vacancy कब आईगी इन सब चीजों से थोड़ा बचिएगा session के end में पांच मुनट और रुख जाऊँगा फिर आपके इन सारे सवालों के जवाब में दे दूँगा लेकिन in between the session please कोशिश करिएगा कि ना करें उससे बस एक समस्या होती है कि थोड़ा सा distraction हो जाता है तो session चालू होने के बाद खतम होने तक मत करिया उसके पहले गर लीजिए उसके बात कर लीजिए समस्या नहीं है उसमें है ना दुशन ने का है मुफलर इस लूपिंग ग्रेट थैंक्यू सो मच पिताजी का था में मार लाया आज है ना राहूल ने का है यह सब कुछ से किंडरी है तो जो प्राइमरी चीज है वह नॉलेज और उसका कमिनिकेशन वो आपके दिमाग में बल्ब जलना चाहिए चाहे हिंदी में जले चाहे अंग्रेजी में चाहे ओनलाइन जले चाहे ओफलाइन जले बल्ब जलना जरूरी है इसलिए कई बार यह होता है कि हम इन मोड्स के चक्कर में मीडियम के चक्कर में अच्छे चीजों से दूर रह ज कि ठीक है मतलब इन चीजों का फर्क पड़ता है डू अंडरस्टांड मेरे को कोई हिंदी में बात समझाएगा टेकनिकल टर्म यूज करके तो शायद मैं उतना नहीं समझ पाऊंगा लेकिन अगर कॉंसेट मेरे समझ में आ रहा है तो मेरा बहुत काम हो गया फिर मेरे पास कि जो मीडियम है या जो मोड है कि नहीं हम तो ऑन-लाइन में हमको ओन-लाइन समझ नहीं आता हम को तो ऑफ-लाइन आता है न इन सब बतों में बहुत ज्यादा विश्वास मेरा नहीं है अगर कन्वे करने वाला अपनी 100% देखे उस चीज़ को simplify कर रहा है और सुनने वाला अगर ध्यान से सुन रहा है तो ये चीज़ें बहुत बड़ा hindrance create नहीं करती है अब आप साक्षात मेरे सामने बैठ जाईए physically लेकिन दिमाग अगर आपका कहीं और है तो आप offline में भी समझनी पाएंगे और अगर आप पूरे दिमाग को इस्थिर करके मेरी बात सुन रहे हैं तो आप चाहे online सुनिये चाहे offline सुनिये चाहे देखिए चाहे मत देखिए सिरफ सुन लीजिए तो भी बात आप तक पहुँच जाएगी है ना तो ये सब secondary चीज़ें होती है चल ये ख्यायर तो TPA में हमने जो बातें समझी थी तो उसमें हमने ये देखा सबसे पहले कि ये transfer of property act क्यों बनाया गया फिर हमने कुछ basic terminology इससे related पहले तो कुछ basic features देके transfer of property act कि किस तरीके की property में ये deal करता है किस तरीके के transverse में ये deal करता है उसके बाद हमने definition clause interpretation clause पर जब गए तो देखा immovable property कि कौन सी property immovable property होगी कौन सी नहीं होगी actionable claim क्या होता है attested कब माना जाएगा document notice कब माना जाएगा कि किसी वक्ती को इस बात का notice है किसी चीज का notice है ये तमाम बाते हमने interpretation clause में पढ़ी और उसके बाद section 5 भी हमने complete किया था जो define करता है transfer को कि property का transfer क्या हो का और क्या उसके essential conditions हैं इसको हमने section 5 में discuss किया था अब आज जो हम start करने वाले हैं वो है हमारा section 6 और देखिए section 6 जो है ये बात करता है what may be transferred कौन कौन सी वो चीजे हैं वो properties हैं जिनको transfer किया जा सकता है एक transfer कैसा होना चाहिए वो 5 में पढ़ा किन चीजों को आप transfer कर सकते हैं कौन सी ऐसी चीज है जो transferable है ये बात section 6 में बताई गई है और section 6 की structuring या framing अगर आप देखेंगे तो वहाँ लिखा है हर तरीके की property transfer हो सकती है except these कहने का मतलब general rule ये है कि हर तरीके की property transfer हो सकती है except जो यहाँ पे mention और कौन कौन सी नहीं हो सकती उनको दो category में divide किया है उसके लिए section 6 कहता है किसी भी other law में अगर ये लिखा है कि कोई specific nature की property transferable नहीं होगी तो वो transfer नहीं कर सक सकते आप दूसरा अगर TPA में कहीं लिखा है कि ये property transfer नहीं हो सकती तो भी वो transferable नहीं रहेगी general rule ये कि सब कुछ transferable है उसके दो exception किस तरीके से बताता है section 6 पहला ये कि किसी other law में TPA के अलावा किसी दूसरे law में अगर prohibit किया गया है किसी particular property का transfer तो वो property transfer नहीं हो सकती क्यो कि और भी civil laws है जो इसके बारे में बात करते हैं CPC हमारे पास है सारे हमारे पास है तो किसी भी दूसरे law में family laws personal laws बहुत सारी चीज़े govern करते हैं तो किसी other law में अगर prohibit किया गया है कि ये property transfer नहीं होगी तो वो transferable नहीं है या फिर TPA अगर prohibit करता है कि ये property transfer नहीं होगी तो ये particular interest है जो आप transfer नहीं कर सकते that's what section 6 says चली एक बार पढ़ते हैं यहां लिखा है property of any kind may be transferred general rule क्या है कोई भी property transfer हो सकती है लेकिन फिर exception आता है except as otherwise provided by this act as otherwise provided by this act इसका मतलब जो exception है हमारा section 6 का section 6 का जो exception है ये दो parts में divided है एक as per TPA अगर TPA में provided है कि ये particular property आप transfer नहीं कर सकते तो वो transferable नहीं होगी और दूसरा है as per any other law किसी और law के हिसाब से property transferable नहीं है तो उसका भी transfer नहीं हो सकता legally तो ये इन exceptions को basically दो category में divide कर दिया देगे property of any kind may be transferred except as otherwise provided by this act और by any other law for the timing and force तो इस law ने जिनको prohibit कर दिया वो transfer नहीं होंगे किसी दूसरे law में अगर prohibited है तो वो properties transfer नहीं हो सकती अब आगे हमको बताया है section 6 में कि कौनसी वो properties हैं जो as per tpa transferable नहीं होंगी तो सबसे पहले देखिए a बहुत important है ये section preak में तो बिलकुल आता है means का भी बड़ा important है तो वहाँ थोड़ा सा detail में आपको लिखना होता है चीजें बतानी होती है अपने एक overview समझ लेंगे कि ये चीजे हैं क्या सारी कि सारी जो transferable है और क्यों transfer इनका नहीं हो सकता वो भी बात अगर आप समझ लेंगे तो मेरे कहल याद करने में आपको थोड़ी असानी रहेगी ए देखिए the chance of an year apparent succeeding to any state the chance of a relation obtaining a legacy on the death of a kinsman or any other mere possibility of a like nature थोड़ा सभिया अराम से समझेंगे है ना मैंने पहली बताया था किसी जल्दी बाजी में नहीं है प्रयास ये कर रहे हैं समझ के जाना है ठेपी ये पढ़ने आए हो काफी इंतिजार के बाद तो समझ के जाना है इसलिए बहुत दोड़ेंगे नहीं लेकिन ऐसा भी नहीं है कि मेंस की तरह मैं आपको पढ़ा दूँ या foundation की classes की तरह बट पोशेश ये रहेगी कि बात कन भी हो जाए अब देखिए ये जो इसका clause ए है ना ये तीन बातें कर रहा है ठीक एक बात क्या सबसे पहली बात क्या कर रहा है chance of an year apparent इसको ना space succession भी कहते है year apparent and that is also chance इसको क्या कहते है space succession और दूसरा है legacy on the death of kinsmen और तीसरा है like nature इसके जैसे दूसरे transactions like nature तीसरा तो एक clause में तीन बाते बता रहे हैं आपको पहला है chance of an year apparent दूसरा है chance of a relation obtaining a legacy on the death of a kinsmen और तीसरा है any other mere possibility of a like nature सबसे पहला जो है chance of an year apparent इसको हम क्या कहते है space succession space succession का मतलब जहां आपको उमीद है कि succession में यह property आपको मिल जाएगी आपको आपका chance है आप देखिए word में लिखा है chance chance मतलब sure नहीं है तो जोचे surely आपकी है ही नहीं कि आप उस property को transfer कर सकते हैं बताइए जो यह sure ही नहीं है कि आपकी है चीज क्या वो आप transfer कर पाएंगे the answer is no वो transferable नहीं होगी जैसे मालेजिये एक पिता है उनका बेटा है अब उनके बेटे को लगता है कि पापा की property तो अपने कोई मिलनी है succession में लेकिन मिलेगी कब जब अंकल निप्टेंगे तब लड़के को property मिलेगी जैसे अगर आपने मिर्जापूर एक वेब सीरीज थी अगर आपने देखी हो तो उसमें एक भाई साब थे फूल चंतर पाठी उर्फ मुन्ना भाईया वो हमेशा यही सोचते रहते थे कि उनके पिताजी कब निप्टेंगे और मिर्जापूर के king वो कब बनेंगे क्योंकि वो king कब बनेंगे जब पिताजी निप्टेंगे succession कब होगा जब कालीन भाईया निप्टेंगे तब मुन्ना भाईया मिर्जापूर के राजा बनेंगे वो प्रापर्टी उनको मिलेगी that is space succession अब क्या मुणना भाईया कालीन भाईया के जिन्दा रहते हुए property transfer किसी और को कर सकते है जो उनको succession में मिलने का chance है the answer is no बहुत अब्वेसी चीज है जो चीज आच आपकी है ही नहीं उसको आप transfer कैसे कर दोगे हाँ, उनके निपटने के बाद जब आपकी हो जाईगी तब आप transfer कल लेना तो कोई chance year apparent का या space succession इसको कहते है कि succession में कोई property आपको मिल सकती है मिलने वाली है, उसको आप transfer नहीं कर पाएंगे, I hope that is clear, जब तक मिल नहीं गई है, तब तक transfer आप नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि ये subjective चीज है, कैसे? कि भाईया पता चला, कालिंग भाईया के निपटने के पहले मुन्ना भाईया ही निपट गए जैसा कि मेरे कहल शायद if I am not wrong season 2 में हुआ था, मुन्ना भाईया पहले निपट गए, कालिंग भाईया जिन्दा है तो जब वो property आपको मिलनी ही उनके मरने के बाद थी, तो वो आप transfer कैसे कर देंगे? संभवी नहीं है इसलिए इस चीज को prohibit करता है हमारा section 6 सबसे पहले so इसको हम कहते हैं space succession second देखिए जो legacy वाली बात है kinsman की death के बाद जो legacy मिलती है, ये basically related होता है आपका will से थोड़ा connected चीज, कि जैसे मान लेजिए, एक भाई साहब है एक अंकल है, उन्होंने अपनी will में अपने successor का नाम लिख दिया उन्होंने will में लिख दिया कि भाईया तुम हमारे successor हो, अब आप चानते हैं कि ये चीज operation में कब आती है इसलिए TPA generally उनको govern नहीं करता, क्यों? क्योंकि वो operation में कब आती है, वेक्ती के मरने के बाद जिस वेक्ती ने वसियत बनाई है जिस वेक्ती ने will बनाई है वो भले लिख दे आज कि मेरी property इस particular बंदे को जाएगी, जैसे मान लेजिए कालीन बहिया ने वसियत बना दी, अपने जिन्दा रहते हुए will में लिख दिया, कि मेरी सारी कि सारी property मिलेगी किसको मुन्ना भीया को मरने के बाद, लेकिन वो मिलेगी कब मरने के बाद, अब जिन्दा रहते हुए अभी कालीन भीया भी जिन्दा है, विल में उन्होंने बिल्कुल लिख दिया है कि मेरी सारी कि सारी प्रॉपर्टी किसकी होगी मेरे मरने के बाद, मुन्ना भीया की, क्या मुन्ना भीया ये प्रॉपर्टी अभी किसी को transfer कर सकते हैं, the answer is no, क्योंकि ये भी possibility है, कैसे possibility है, एक संभावना ये है, क्योंकि will का अगर आप law पढ़ेंगे तो आप समझेंगे कि मरने के पहले जो आखरी वसीहत व्यक्ति बना के जाता है, वो मानी जाती है, उसकी असली will, आज तो उन्होंने लिख दिया है मुन्ना भीया के लिए, क्या पता, पांट साल बाद मरने के पहले, आज से पांट साल बाद उनका opinion change हो जाए, आपने देखा होगा, अगर आपने वो web series देखी है, कालिन महिया के एक सुपत्र और existence में आ जाते हैं, बाद में उनका मन पलड़ गया, कि नहीं यार, इसको नहीं देना है, द जिस वक्ति को beneficiary बना दिया था, उसके पास अभी interest derive नहीं हुआ है, इसलिए वो transfer, क्योंकि जो चीज आपकी नहीं है, वो आप transfer कर ही नहीं सकते, तो ये होता है legacy in case of death of kinsmen, I hope you are getting this, एक अंकल है, उन्होंने अपने लड़के के favor में पूरी property लिख दी मरने के पहले, अपनी will में लिख दिया, कि भाई मेरी सारी property जो है वो इस वक्ति मेरे लड़के को मिल जाएगी, अब अंकल ने जैसे ये वसिहत बना दी लड़का खुश, अगले दिन से उसने पूछ नहीं बन कर दिया पापा को, तो कि पापा में उसका इतना interest था कि property मिल जाए, पापा ने will ब दुनिया में हर आदमी हमबल है, अदरवाइस तो इस दुनिया में हर आदमी हिमानदार है, असली पहचान किसी के व्यक्तित्र की तब है, जब उसको कुछ मिलेगे, है ना, जैसे कई बार मैं कहता हूं कि जो students, during preparation, जिस तरीके के होते हैं, और selection list में जब वो PDF में नाम लेते हैं, सब के साथ नहीं होता है, बट होता है, बहुत से students के साथ, कि वो जो preparation के दौरान होते हैं, वो एकदम flip हो जाते हैं, PDF में नाम देखने के बार, जैसे आज आज आप मुझ से कह रहे हैं, जब मैं कॉन्ट्राइट पढ़ा रहा था, तो आपने का सार TPA पढ़ा द नहीं है वो, क्योंकि अभी वाले exam में वो नहीं आएगा बेटा, अभी जो exam देने जा रहे हो, वो यह देना, अपने पास भरपूर समय होगा, अभी implementation की date decide होगी, exams decide करेंगे कि कौन सा वाला पूछना है, उसके पहले इतमिनान से पूरा पढ़ा दूँगा, तो बात यह है कि अभी तो आप यह कह रहे हैं कि सर यह भी पढ़ा दो, जिस दिन PDF में नाम देख लिया आपने final selection के, उस दिन शायद मैं आपको याद नहीं रहूंगा, और ऐसी चीजें ना हूँ, इसलिए यह provision यहां दिया है, कि will मैं आज तो नाम लिख दिया, लेकिन जैसे ही नाम लि अपनी तैयारी ही, ऐसा देखने को पाया जाता है, तो यहां पर यह चीज इसलिए mention है, कि अगर will कौन सी valid होती है, आखरी वाली, लड़के के नाम पे पापा ने will में सब लिख दिया है, लेकिन अगर लड़के ने रंग दिखा दिये जल्दी ही अपने, तो हो सकता है कर सकते, क्योंकि वो आपकी है नहीं अभी, और इसके अलावा जो तीसरी चीज यहां आप देख रहे हैं, कि अब दो examples तो आपको बता दिये गए हैं, तीसरा बोलता है like nature, इसे तरीके कि और जितनी चीज़े हैं, जो संभावनाओं पे based हैं, possibility पे based हैं कि आपकी हो सकती है, ऐसे interest को आप transfer नहीं कर सकते, जैसे यह कोई salary जो आपको future में मिल सकती है, देखिए दो चीज़े होती है, एक तो already accrue हो गई है, पेवल बाद में हैं, वो आप transfer कर सकते हैं, लेकिन ऐसी चीज़ जो accrue ही नहीं हुई है, इसका मतलब क्या होता है, जैसे मान लिजे आप कहीं पर नौकरी कर रहे हैं, और मान लिजे आपने December पूरा मंथ जॉब करी, 1st December से 31 December तक आपने नौकरी करी, लेकिन आपकी जो salary, वो salary है किस period की, इस period की, 1 December से 31 December जो आपने काम किया, लेकिन ये salary आपको payable कब होगी, 15, अगले महीने की 15 तारिक, अगले महीने की 15 तारिक मतलब पंदरा जन्वरी, payable है 15 जन्वरी को है, आपके खाते में आई की 15 को, लेकिन 1 से 31 आपने काम किया है, तो salary आपकी बन गई, इसको कहते हैं, accrue हो गई salary, आपने receive भले ही नहीं करी है, अच्छुली, लेकिन आपने कमा ली है वो salary क्योंकि 1 December से 31 December आपने काम कर लिया है, now it is to be paid on 15th Jan, ऐसी चीज़ को आप transfer कर सकते हैं, लेकिन आप ऐसी चीज़ transfer नहीं कर सकते हैं, जो अभी तक आपके पास आई नहीं है, तो यह कि अभी हमारी नौकरी है, फरवरी की salary मैं आपको transfer कर दूँ, यह मैं नहीं कर सकता, क्योंकि उसका अभी मैंने काम ही नहीं किया है, I hope मैं देखिए, मैर राइट ओफ रिएंट्री फॉर ब्रीच ओफ र कंडिशन सब्सेक्वेंट केंनोट बी ट्रांसवर्ट तो एनीवन एक्सेप्ट दी ओनव ओफ दी प्रॉपर्टी अफेक्टेट देरभाई, यह जो सेकेंड चीज है यहां, सेक्शन सिक्स का जो बी पार होता है, जैसे माली उची है, एक लैंडलॉड सहाब है, इनका ये घर है, ये घर इन्होंने किराय पे दे रखा है, किसको? बी को, बी को किराय पे दे रखा है, विदा कंडिशन, कि भईया, इधर पे कोई कमर्शल एक्टिविटे नहीं होना चाहिए, तुमको घर किस लिए दिया, रहने के लिए दिया है, इसलिए तुम यहाँ पे कोई कमर्शल दुकान नहीं खोल सकते, और ये भी उन्होंने कहा है, दुकान खोली तो वापिस ले लिए जाएगा तुरंट घर आपसे, अब मालने जीए, ये वेक्ति कोई कमर्शल एक्टिविटी करता है, दुका एल यहाँ, ये री एंट्री का राइट कि अगर भी दुकान खोले तो तुम उक्योपाइ कर लेना घर, ये ट्रांसवरेबल इंट्रेस्ट नहीं है, लैंडलोड ये चीज सी को नहीं दे सकता कि अगर ये कंडेशन का ब्रीच करे तो तुम री एंट्री कर लेना, बिना पड़ेगा कि फिर तुम टेनेंट हो जाओगे, तो तुम्हें री एंट्री का अधिकार मिलेगा, कि किरायदार फिर तुम बन जाओगे, ऐसा प्रॉपर्टी में कोई दूसरा जब वो इंट्रेस्ट देगा, उसके साथ री एंट्री का राइट ट्रांसवर हो सकता है, मेर राइट, मेर वर्ड यूस किया, मेर मतलाव सिर्फ वो, सिर्फ री एंट्री का अधिकार आप नहीं दे सकते, हाँ, कोई और इंट्रेस्ट अगर आप साथ में दे रहे हैं, then it is fine, then it is fine, फिर आप रिएंट्री का अधिकार दे दीजिये, लेकिन सिर्फ रिएंट्री का अध अधिकार आप किसी दूसरे विक्ति को ट्रांसवर नहीं कर सकते और बहुत सिंपल सी बात एक समझना इसके पीछे लॉजिक कि भाया जब में इंट्रेस्ट ही कुछ नहीं दिया आपने तो सिर्फ आप इंट्री काधिकार कैसे देंगे ऐसे बहुत सारी चीज़ें कि में बात तो प्रॉपर्टी में इंट्रेस्ट किये ना इस एंसलेरी चीज़ से कैसे काम चलेगा जैसे एक एक एक्जांपल जिस बात को समझी है कि आप जब एक यूट्यूब लाइफ देखते हैं और अगर मैंने कोई पीडिएफ यहां यूज कर रखी है अपने लाइफ में तो आप कहते हैं ना सर वो पीडिएफ टेलेग्राम पर डलवा देना तो यह तो बिल्कुल य अभी आगे लौ में आप पढ़ेंगे कि जहां पे मेन प्रापर्टी आप ट्रांसवर अगर आपसलूटली किसी को ट्रांसवर कर रहे हैं तो उसके साथ की चीज़ें भी उसके पास जाएंगी उसको आप प्रवेट नहीं कर सकते तो मैं अगर आपको यूट्यूब और अगर और मैं PDF यहां पे चलाड़ा हूं तो आप मिरसे बिल्कुल कहते हैं कि सर टेलेगराम पे PDF अवेलेबल करा देना लेकर मैं कहँं की सिर्फ PDF देख लो और समj Av Sachled है नहीं मैंने क्या है तो वो बहुत काम की है? क्या वो बहुत काम की नहीं है Same as here कि आपने कोई दूसरा interest नहीं दिया लेकिन सर्फ re-entry का अधिकार आप किसी को transfer नहीं कर पाएंगे, इसी की तरह C देखिए, an easement cannot be transferred apart from the dominant heritage, शिर्फ easement, easement क्या होता है, ancillary right, property से related, right to way, right to air, right to light, right to water, यह सब क्या होते हैं, easementry, अब इसको भी समझिएगा, तो mere re-entry भी आप transfer नहीं कर सकते हैं, और सिर्फ आप easementry right भी transfer नहीं कर सकते, easementry right अगर आपको transfer करना है, तो किस के साथ करेंगे, dominant heritage के साथ, मतलब जो original property है उसके साथ, इसको इस बात से समझेगा, एक example के साथ, मान लीजिये, यह घर है किसका, A का, A का यह घर है, main road है यह, जिससे आना जाना होता है, अब इधर पे एक land है, piece of land यह जो है, यह जो piece of land है, this belongs to B, यह piece of land किसका है, B का, और A का घर है वो, अब क्या है, कि A का एक easementry right है, इस पे right to way, यह जो रास्ता है, यह जो रास्ता है, main सडक से, जो A के घर को जोड़ता है, आने जाने के लिए, इस रास्ते का इस्तेमाल करता है, और वो उसका easementry right है, अब यह कैसे होता है, limitation में अब यह पनने पड़ा है, prescription से मिल जाता है, वो सारी बातें अलग है, तो आप यह समझेए कि इसके पास right है, यह, as a matter of right, इसी हो के इतना easementry right, कि land किसी और की property पे जो इस तरीके का अधिकार आपका होता है, ancillary, लेकिन यह किस से connected होता है, एक immovable property से connected जैसे इसका घर, एका घर है, अब वहां तक पहुचने के लिए उसको right to way मिला हुआ है, क्या A बिना घर transfer करे, अपना यह right to way transfer कर स सकता है, the answer is no, बिना dominant heritage transfer करे, यह easementry right वो transfer नहीं कर सकता, कि भाया आने जाने के लिए तु यह रास्ता तू भी इस्तिमाल कर ले, क्योंकि मेरा है, यह right to way मित्यको transfer कर रहा हूँ, it is not transferable, आप बात समझे, परपस ही कोई fulfill नहीं हो रहा, क्योंकि रास्ता क्यों इस्तिमाल हो dominant heritage transfer नहीं कर रहा है, तो दूसरा कुछ, आप transfer नहीं कर सकते, ठीक, that is C, D, देखिए, all interest in property restricted in its enjoyment to the owner personally cannot be transferred by him, अब कई बार ना interest transfer किया जाता है, property में किसी वेक्ति को personally, personally का मतलब यहां पर, enjoyment to the owner personally का मतलब, क्योंकि उसके personal qualification पे based हैं, कोई चीज हैं, उसके personal benefit के लिए transfer करी गई हैं, तो ऐसी चीज़ों को वो owner किसी दूसरे वेक्ति को transfer नहीं कर पाएगा, जैसे मान लीजे मुझे इस platform पे पढ़ाने का अधिकार इसलिए दिया गया है, क्योंकि मुझे शायद पढ़ाना आता है, मेरे पास वो expression है, इसलिए मुझे अधिकार दिया गया, इस अधिकार को मैं किसी और को transfer नहीं कर सकता, because ये मुझे क्यों मिला है, depending on some personal qualification या personal skill पे based ये मेरे को मिला है, कई बार आप देखते हैं, religious offices जो होते हैं, या trust के जो offices होते हैं, वहाँ पे एक बंदे, जैसे मान लीजे एक मठ में मठादीश किसी को बनाया गया है, तो वो उसकी personal skill या personal individual enjoyment के लिए, क्योंकि उसके पास वो इसके area के गाओं की देखभाल करनी है, इसलिए उसको एक घर दे दिया गया रहने के लिए, servant quarter type का, अब वो उसको क्यों मिला है, अपने personal enjoyment के लिए, क्योंकि भाई तिरको वहाँ रहना है, तुझे वहाँ देखभाल करनी है, इसलिए तिरको वो अधिकार वहाँ रहने का, वहाँ रहने का अधिकार तुझे दूसरे को transfer नहीं कर सकता, क्योंकि वो तुम्हें personally enjoy करने के लिए मिला है, ठीक, this is D, इसके बाद double D जो है, amendment के थुरू add हुआ है, अब वो amendment के अलग कहानी है, यार कि maintenance जो court provide करता था और parties contract करके करती थी, उसमें अपन नहीं जा रहे है, brief to future maintenance, in whatsoever manner arising, secured or determined, cannot be transferred, future maintenance का अधिकार transfer नहीं हो सकता, जैसे मैंने कहा न, अभी आपको समझाया, मैंने एक पिछले illustration में, कि जो like nature वाली बात थी, ए में, कि salary जो अभी accrue ही नहीं हुई है, मैं कमाऊंगा बाद में, तब मुझे मिलेगी, वो मैं transfer नहीं कर सकता, ठीक, वैसे ही future maintenance का right में transfer नहीं कर सकता, कि मुझे एक साल बाद maintenance उस समय का, आने वाले period का मुझे maintenance मिलने वाला है, या मिलेगा, उसे में transfer नहीं कर सकता, logic बिलकुल simple और वही same है, कि जो चीज आज exist नहीं कर रही है, या जिस पे आज आपका अधिकार नहीं है, उस चीज को आप transfer नहीं कर transfer, सिर्फ suit file करने का अधिकार आप किसी को transfer नहीं कर सकते, सिर्फ suit file करने का अधिकार, जैसे हमने ये देखा न, कि मेर right to re-entry आप transfer नहीं कर सकते, easementry right आप transfer नहीं कर सकते, बिना dominant heritage के, वैसे ही सिर्फ suit करने का अधिकार आप transfer नहीं कर सकते, जैसे मान लीजे, मेरे और आपक अब इसमें ये भी है कि कोई अगर का ब्रीच करेगा तो दूसरी पार्टी जो अग्रीवड़ पार्टी होगी वो दूसरे को स्यू करेगी उसके एगन सूट फाइल करेगी तो बिना अगर आप सिर्फ कोट जाने का अधिकार दूसरे को ट्रंसवर कर सकते हैं? अगर मैंने वो अधिकार उसको दे दिया है तो in case of breach वो फाइल करेगा लेकिन फीस लेने का अधिकार मैंने उसको नहीं दिया है फीस तो मैं ही लूँगा लेकिन अगर आप फीस नहीं दे पाते हैं तो breach of contract जो आप कर रहे हैं उसके बदले में सूट फाइल करने का राइट क्या मैं ट्रंसवर कर सकता हूँ? अगर कल को अगर ऐसा हो जा तो court तुम चले जाना तिस राइट तो स्यू मेरली दिस राइट तो स्यू कें नॉट बी ट्रंसवर अंडर इस आट इसके बाद देखिए सरकारी ओफ इस बी ट्रंसवर नहीं कर सकते और नहीं उसकी सिलरे आप box कर सकते हैं but ईस जासे परसणनल इंजॉएमेंट वाला था न कि जूडिशिरी का उअगर आपने किया है तो आपके पास अधिकार है उस पॉजीशन को occupy करने का उस पॉजीशन पर बैठने का जुडिशन magistrate बनने का उस right को आप किसी और को transfer नहीं कर सकते वो public office आप किसी और को transfer नहीं कर सकते विधायक जी चुनाव जीते विधायक बने अब वो right किसी को transfer नहीं कर सकते है ना तो उससे डराइव होने वाली salary कि बन तो हम गाएं salary इनके account में डाल देना जैसे माली जी आप यहां पढ़ रहे हैं या foundation course के enrolled बच्चे हैं आपने बढ़िया law पढ़ा आपका एक्जाम भी क्राक हुआ वहां जाके भी आपको लग रहा है कि यह जो पड़ा था काम आ रहा है तो क्या हम ऐसा कर सकते हैं कि आप क्योंकि आप लोग की बड़ी expectations भी होती है मैंने देखा है सब सब्सक्राइब करना चाह रहे हैं और अगर आप मुझे यह कहते हैं कि सर हमें तो बस एकजाम निकल वा तो सेलरी आपके अकाउंट में करवा देंगे हम ट्रांसवार हम नहीं लेंगे पैसे क्योंकि हम तो इमंदार व्यक्ति हैं हम पैसे के बिना काम करेंगे तो जो हमारी सेलरी आईगी महीं नहीं की वह आपके अकाउंट में पहले ही मतब यह चीज़ आपके पास पैसा आगया फिर आप दुनिया भर में बाट दीजिए लेकिन वह सेलरी लेने का अधिकार कि आप ट्रांसवर कर सकते हैं नहीं यह नहीं हो सकते हैं कि आप सेलरी ना ले और सेलरी सिधे मेरे पास आए यह ट्रांसवर नहीं होगा तो सरकारी ओफिस की सेलरी या वो पोजिशन ट्रांसवरेबल नहीं होगी इसके बाद देखिए जी स्टाइपेंड अलाउट टो मिल के लोगों को मिलते हैं वो भी ट्रांसफरेबल नहीं होते क्योंकि उनके पर्सनल इंजॉइमेंट के लिए चीज़ें दी जाती है जैसे आप देखते हैं अब किसी को पता चल जाए कि यार इसके आँ कोई केंटीन से समान पूरा महल लग सरी तरह है तो इसके बाद देखिए नेक्स्ट एच नो ट्रांसफर कान बी मेड इन सो फार आज अपोस्ट तु दी नेचर ऑग दी इंट्रेस्ट अफेट देर बाई और और फॉर अन अनलॉफुल अब्जेक्ट और कंसिडरेशन विदिन दी मीनिंग आफ सेक्षन 23 देखिए भाई अगर आपने कोई ऐसा ट्रांसफर किया है जिसका कंसिडरेशन या अबजेक्ट अनलॉफुल है तो जैसे वो कॉन्ट्राक्ट वैलिड नहीं होता वो जैसे वो अग्रिमेंट वालिड नहीं होता वो अग्र To the N Mini तो जो इंट्रस्ठ आप ट्रांसवर कर रहरे हैं। उसके चर के अपॉज्ड है, अगर वो ट्रांसवर, तो वो भी वैलिड नहीं होगा, ये जनरली होता है जो मैंने आपको अभी चीज़ें बताएं। रिलीजियोस नेजर की जो चीज़ें हैं। religious purposes के लिए अगर कोई चीज दी गई है कोई property किसी को मिली है तो वो आप transfer नहीं करेंगे because it will be against the nature मैंने एक मंदिर को आइडल को कोई कुछ दान दिया होता है ना लोग दान कर देते हैं सोने का मुकोट सोने का त्रशूल अब that property cannot be transferred क्योंकि उसका nature क्या था वो उस religious purposes के लिए थी अब भले ही वो possess कौन कर रहा है आइडल is capable of possessing property हमने section 5 में भी देखा था कि temple में जो आइडल होती है it can possess property in its own name but जो उस purposes के लिए जब transfer करी जाएगी तो उसका जो महत्व है वो सिर्व रिलिजियस महत्व है उसको आप transfer नहीं कर सकते दूसरे विक्ती को इसके बाद देखिए आई nothing in this section shall be deemed to authorize a tenant having an untransferable right of occupancy the farmer of any state in respect of which default has been made in paying revenue or the lessee of any state under the management of a court or ward कि अब यह कुछ specific nature के interest है जो create करे गए है limited विक्ती के लिए या किसी constraint से वो बाद है तो ऐसे interest को वो transfer नहीं कर सकते जैसे एक है tenant having an untransferable right of occupancy कहने का मतला मैंने अपनी building किसी को किराय पे दी और बोलके दिया कि भाईया subletting नहीं होगी तुम किसी दूसरे को किराय पे नहीं रखोगे तो ऐसा वेक्ती अपना interest transfer नहीं करेगा पहला दूसरा जो यहां लिखा है कि government को revenue पे करने वाली जगे है और अगर आपने पे नहीं किया इस वजह से आपको बार कर दिया गया है तो भी आप transfer नहीं कर पाएंगे यह जो second चीज है ना the farmer of an estate in respect of which default has been made in paying revenue एक जमीन थी अब भाई आप जानते है agricultural जमीन जो होती है वहां से भी revenue पे होना होता है authorities को सरकार को अगर वो revenue पे नहीं हुआ है तो उसका जो interest है वो आप transfer नहीं कर पाएंगे उसको भी prohibit कर दिया गया और same way में ऐसी property जो court या ward के management में है उसको आप transfer नहीं कर सकते क्योंकि अभी उसमें further actions होने है आप जानते हैं कि आगर सरकार को revenue नहीं मिला जमीन से तो जमीन जब्त हो जाएगी आगे चल गयो जब तब होगी जब आपके पास रहेगी आपको अगर यह अधिकार दे दिया कि आप वो property जमीन किसी को transfer कर दो तो फिर जिस वेक्ति नहीं खरी दी उसका तो कोई दोश नह जाना था वो आपकी तरफ से जाना था आपने नहीं दिया तो आपसे ही जबती होनी चाहिए ना आपने पता चला consideration लेकर किसी और को टिका दी तो फिर तो वो व्यक्ति जबर जस्ति फस जाएगा इसलिए ऐसे ऐसी conditions में भी restriction लगाया जा चुका है लगाया जा सकता है इसके बाद देखिए जरा 7 section 7 तो यह हो गया भाई 6 यह उन transactions की बात चल रही है उन interest की बात चल रही है या इस तरीके की property की बात चल रही थी section 6 में जो transferable नहीं होगी जिसको एक वेक्ती दूसरे वेक्ती को transfer नहीं कर सकता है I hope that is clear section 7 देखिए बहुत ही simple छोटा सा section है that is persons competent to transfer कौन वेक्ती competent है transfer करने के लिए property एक property अगर transfer की जानी है तो कौन वेक्ती है जो यह काम कर सकता है कौन property transfer करने के लिए competent है तो उसके लिए देखिए every person competent to contract यह बहुत important underline कर लीजे competent to contract तो एक वेक्ती जो contract करने के लिए competent है वो property भी transfer कर सकता है कौन्ट्राक करने के लिए competent कौन होता है section 11 पड़ा है Indian contract act का हमने section 11 कहता है ऐसा वेक्ती जो major हो sound mind हो और otherwise disqualified ना हो loss से तो वो contract में इंटर हो सकता है ऐसा वेक्ती property भी transfer कर सकता है बशरते वो authorized होना चाहिए उस property को transfer करने के लिए अब जैसे major तो मैं भी हूँ मैं person of sound mind भी हूँ मेरे कहल आप सबका यह विश्वास होगा कि I am a person of sound mind है ना और major भी मैं हूँ और मैं disqualified भी नहीं हूँ लेकिन क्या मैं कोई भी property transfer कर सकता हूँ क्या यह building जो मैंने किराय पे ले रखी है क्या यह मैं transfer कर सकता हूँ क्या बगल वाली building में किसी को transfer कर सकता हूँ एट picture आई थी ना भी शेक बच्चन और रानी मुखर जी की ताज महल बेज़ देते हैं major है sound mind है लेकिन क्या कोई भी property transfer कर सकते है the answer is no जिसको transfer करने के लिए तो आप owner हो या authorized हो transfer करने के लिए वो ही आप कर सकते हैं वो भी seven में लिखा है so आगे क्या लिखा है every person competent to contract and entitled to transferable property उस property के लिए जिसको आप transfer करना चाह रहे हैं उसके लिए आप entitled होने चाहिए या फिर आप authorized होने चाहिए और authorized to dispose of transferable property not his own आपकी नहीं है तो आप authorized होने चाह दिया कि वह यह तू बेज देना sorry so that person can sale less property चीक तो क्या क्या जरूरी है property transfer करने के लिए contract mentor होने के लिए competent होना चाहिए और property आप की होनी चाहिए या फिर आप authorized होना चाहिए आगे लिखा है is competent to transfer such property either holy or in part and either absolutely or conditionally in the circumstances to the extent and in the manner allowed and prescribed by law of other time being in force ठीक lock against नहीं होना चाहिए transfer आप competent होने चाहिए contract mentor होने के लिए उस property को transfer करने के लिए बहुत simple सा section है section number याद रखिएगा और यह जो eligibility criteria है transferer बनने के this is also very important इसके बाद आईए section 8 section 8 is also important operation of transfer transfer operation में कैसे आएगा और क्या चीज़े होंगी इन बातों को basically section 8 बताता है काफी important है और जैसा कि आप में से कई student कह रहे थे कि सर cases भी बताएंगे क्या या बताते जाईएगा तो बटा जहां बहुत important है वहां मैं बिलकुल case बताऊंगा लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा टीपीए अगर आप पढ़ रहे हैं और judiciary exam के point of view से पढ़ रहे हैं प्रिलिम्स वगेरा निकालने के लिए तो मेरी एक बात ध्यान रखिएगा टीपीए अगर आप देखेंगे तो टीपीए में आप देखेंगे कि शायद case loss से जादा उतने ही या फिर शायद उससे जादा important है अलग-अलग doctrines है इसमें तो transfer of property act में बहुत सारी doctrines है वो बहुत important है कौनसी doctrine कि section से related है उसका मतलब क्या होता है यह सबसे related प्रीमे सवाल आपको बिलकुल मिलेंगे आप किसी भी state judiciary के previous year question उठा लीजे वो questions आपको जरूर मिलेंगे तो मैं प्रयास यह करूँगा कि उनको जरूर आपको साथ साथ कबर कराता चलूं और section 8 से related एक doctrine है वो आप लिख भी सकते हैं the accessory follows the principle क्या है the accessory follows the principle यह लिख लिजिए section 8 के साथ ही the accessory follows the principle ठीक है तो accessory principle को follow करती है कहने का मतलब जब मैं आपने property transfer कर दी है तो उससे related ancillary right भी transfer हो जाएंगे आपने अगर एक property किसी व्यक्ति को transfer की है तो उससे attached right जो है वो भी उसके पास जाएंगे कुछ illustration section 8 में ही बताए गए है कि क्या चीज आपने transfer करी है तो सांत में क्या transfer होगा या मान लिया जाएगा इस बात को section 8 बताता है जैसे section 6 में हमने पढ़ा कि mere right to sue आप transfer नहीं कर सकते सिरफ easement का अधिकार आप transfer नहीं कर सकते तो section 8 यह बताता है कि जहां आपने main property transfer कर दी वहां बाग की चीज़ा साथ जाएंगे उसको फिर आप नहीं रोकेंगे इस तरीके की बात section 8 करता और इसके आगे जो अपन पढ़ेंगे अभी 10, 11, 12 वो भी इसरेली इंपलाइड, a transfer of property passes forthwith to the transferee, जिस समय आप interest transfer कर रहें, property transfer कर रहें, forthwith मतलब immediately उससे attached right भी सामने वाले को मिल जाते हैं, so a transfer of property passes forthwith to the transferee, all interest which the transferer is then capable of passing in the property and in the legal incidence thereof. तो जब आप एक property को किसी दूसरे को transfer करते हैं, तो उसमें जितने भी अधिकार transferable हैं आपके part पे, वो सारे के सारे दूसरे के पास चले जाते हैं, transfer के पास चले जाते हैं, जैसा देखिए कुछ incidents बताएं, such incidents include, whether the property, where the property is land, जहां आपने कोई piece of land किसी को transfer किया, the easements annex there too, the rents and profits thereof accruing after the transfer, and all things attached to the earth. तो अर्थ से अगर आपने किसी व्यक्ति को, यह piece of land अगर आपने किसी व्यक्ति को बेच दिया, तो इसके साथ आपने क्या-क्या transfer कर दिया, easementary right, मान लेजिए, यह land है, जो की A का है, और इस land तक पहुँचने के लिए, बीच में एक land पढ़ता है, जो B का है, और A का इस पे easementary right है, right to way, जो अभी मैंने बताया, तो हमने यह पढ़ा section 6 में, कि A सिर्फ यह easementary right transfer नहीं कर सकता, लेकिन अगर A ने यह land किसी को transfer कर दिया, C को transfer कर दिया, तो साथ में क्या transfer होगा, easementary right भी साथ में transfer हो जाएगा, तो land जहां आप transfer करते हैं, easementary right transfer होंगे, इसके अलावा कोई भी rent या profit जो future में transfer के बाद arise होगा, वो किसको transfer होगा, C को, देखिए, अगर expressly parties ने कुछ contrary agree किया है, तब वो होगा, मान लिजे कोई contrary agreement किया है, तो वो valid हो सकता है, अगर वो as per law valid है, तो, इसलिए 8 की पहली line में लेका है, unless a different intention is expressed, कोई द कि आपने अगर land transfer किया है, तो easementary right भी, और उसके बाद transfer की date, जिस भी दिन transfer हो रहा है, उसके बाद जो भी profit या rent इस land से मिलेगा, वो सब किसको transfer हो गया, C को transfer हो गया, जनरल बात ये रहेगी, इसलिए इस section 8 को क्या कहते है, the accessory follows the principle, principle क्या है, ये main property, और accessory क्या है, easementary right या से arise होने वाले profits और rent, so वो accessories किसको follow करते हैं, principle को, अगर land जा रहा है दूसरे के पास, तो accessories भी साथ में जाएगी, इसके बाद देखिए, and where the property is machinery attached to earth, अगर कोई machinery जो जमीन से attached है, ऐसी machinery अगर आप transfer कर रहे हैं, तो जो movable parts हैं, वो भी transfer किये जाएंगे, the movable parts thereof, तो अगर कोई ऐसी machinery जो earth में attached है, वो आप किसी व्यक्ति को transfer कर रहे हैं, तो उसके साथ जितनी movable parts हैं, उस machinery के, उसके functioning के, वो सारे के सारे भी transfer होंगे, ऐसे ही आगे लिखा है, and where the property is a house, the easements annex there to, the rent there of accruing after the transfer, and the locks, keys, bars, doors, windows, and all other things provided for the permanent use therewith, घर किसी को transfer किया है, तो यह नहीं कर सकते हैं, दरवाजा नहीं किया, खड़की नहीं किया, जितनी चीज़ें annexed हैं for permanent enjoyment, वो सब transfer होती है, generally, हाँ, आपने कोई contrary agreement कर लिया है, parties ने अपनी सहमती से, तो वो valid हो सकता है, लेकिन अगर, ऐसा कोई contrary agreement आपने नहीं किया है, तो घ घर के साथ जितनी चीज़ें permanently attached है, permanent beneficial enjoyment के लिए उस घर के वो सारी की सारी चीज़ें transfer होती है, कहने का मतलब यह है, आप इसी किसी व्यक्ति को अगर अपनी car transfer कर रहे हैं, तो यह नहीं कहेंगे, चक्के नहीं देंगे, टायर नहीं देंगे, टायर हमारे, तुमारे ऐसा नह होता, generally, contrary agreement है, तो बात अलग है, generally ऐसानी होगा, आपने किसी car transfer करी है, तो steering भी जाएगा, seed भी जाएगी, tire भी जाएगा, सब जाएगा, ठीक, आगे देखिए, and where the properties are debt or other actionable, the security is there of, debt है अगर, जो कि secured है, जैसे मान लीजिए, मैंने किसी व्यक्ति को 5,00,000 रुपे उधार द वो debt में transfer कर रहा हूँ, तो उसके साथ जो security रखी गई है मेरे पास, वो भी साथ में जाएगी, ठीक, and where the properties, money or other property, yielding income, the interest, और income there of accruing after the transfer, पैसा अगर मैं transfer कर रहा हूँ, तो transfer होने के बाद, उस पैसे पे जो interest मिलने वाला है, वो भी किसका होगा, transfer का, जिसको मैंने transfer करा है पैसा, उससे related interest भी बाद में, transfer के बाद जो accru होगा, उसके बाद जो आएगा, या create होगा, वो interest भी transfer होगा, तो basic सी बात यह है कि अगर main property आप transfer कर रहे हैं, तो ancillary चीजें भी साथ में transfer मनी जाती है, that's what section 8, operation of transfer, doctrine कौन सी है, the necessary follows the principle, so that is very important, इसके बाद आईए section 9, oral transfer की बा केता है कि कोई भी property का transfer, oral भी हो सकता है, जब तक law से prohibited ना हो, अब देखिए, law में कुछ specific तरीके की properties या कुछ specific transactions के लिए necessary requirements बना दी है, कि ये तो writing में होना चाहिए, ये तो registered ही होना चाहिए, आगर ऐसी कोई specific requirement नहीं है, in that case, transfer जो है, वो oral भी हो सकता है, section 9 ये बात बताता है, section number का question यहां से पूछा जाता है, भाई, a transfer of property may be made without writing in every case in which a writing is not expressly required by law, जहां writing expressly required नहीं है, law ने mandatorily लिख, ये बात नहीं बताई है कि ऐसा transfer तो लिखिती होगा, अगर ये बात mandatorily नहीं बताई गई है, law की तरफ से mandate नहीं है, कि इस particular transaction को लिखित में होना जरूरी है, ऐ वैसे कि इसमें आप oral transaction भी कर सकते हैं, that section 9 और pre के लिए section number बहुत ज़्यादा important है, अब आते हैं अपन section 10, अब देखो section 10, 11, 12, ये जो तीनों section है, थोड़ा सा बात समझना, थोड़ा सा concept अगर पहले समझ लोगे, तो जैसा मैंने आप से काता है, टीपी है बहुत इंटरस् मैंने कल ही आप से, जैसे अच्छा, दुशन ने एक example पूछा है, oral transfer का, तो जैसे मानलेजिए, अभी आगे आपन पढ़ेंगे, दुशन दर टीपीय में ही, यहाँ पे आपको लिखा में लिखा कि कोई भी immovable property, जिसकी value या transaction value 100 रुपे से ज़्यादा है, वो writing में होना चा है ना, जैसे law ने लिख दिया है कि 100 या उससे उपर की property transfer मान लीजिए, कहीं लिखा है कि 100 रुपे उससे ज़्यादा की value की property transfer करना लिखित में होना जरूरी है transaction, तो उससे कम की आप oral में कर सकते हैं, movable property आप verbally कर सकते हैं, अगर mandated requirement नहीं है, writing में होना ही की, ठीक है, section 10 आप किसी वेक्ति को property transfer करते हैं, अगर आप उसमें 17 तरीके की condition लगा दें, कोई भी ऐसी condition लगा दें, देखिए क्या होता है, जब आप ownership, specially किसकी बात करते हैं अपन, जब आप किसी वेक्ति को ownership देते हैं, तो वो ownership absolute nature की हुनी चाहिए, absolute से मतलब आप उसमें ifs and buts नहीं ल सुनिया भर की condition लगा, यह वो understood है, है ना, कि गाड़े तेज नहीं चलाओगे, यह नहीं करोगे, modification नहीं करोगे, इसमें, वो बात वाजिव लगती है, समझ में आता है, लेकिन अगर मैंने आप से car खरीद ली, if I am becoming the owner of that car, तो भाईया, then it should be left with me only, at my disposal, मैं उस गाड़ी मे चल इस पर भगाऊ, it should be my right, who are you to interfere with that, कली मैंने आपको बताया था कि transfer of property act का एक मकसद ये भी है, कि कोई भी वेक्ति एक property को indefinite time तक control ना करे, अब अगर आपने मुझे absolutely transfer कर दी है property, absolute transfer करने का मतलब मुझे आपने owner अगर बना दिया है, तो let me handle that property my way, अब आप थोड़ी बत हुआ, वो property आप मेरे disposal पे होनी चाहिए, वजब बात है कि नहीं, बस इनी बातों को 10-11-12 बताता है, कि ऐसी कोई conditions आप नहीं लगाएंगे, जब आप property transfer कर रहे हैं किसी दूसरे व्यक्ति को, तो इस तरीके की conditions आप नहीं लगा सकते, उसमें से एक important condition की बात हमारा section 10 करता ह section 10 क्या कहता है, alienation करने का power आप withhold नहीं कर सकते, condition, restraining, alienation, alienation का मतलब क्या होता है, alienation का मतलब होता है, to dispose off, alienation का मतलब to dispose off, आगे further transfer करना, आपने में को property transfer करी, with a condition, absolutely, और transfer कैसा होना चाहिए, अगर absolute, absolute कब होता है, जब आप ownership transfer करते हैं, आप मुझे gift के थो भी ownership transfer कर सकते हैं, आप sale के थो भी ownership transfer कर सकते हैं, बात इसकी नहीं है कि medium क्या है, हाँ, ownership transfer होनी चाहिए, absolute transfer वो होना चाहिए, अगर आप absolutely मुझे कोई चीज transfer कर रहे हैं, तो फिर आप यह control नहीं कर पाएंगे कि मैं उस property का क्या करूंगा, आगे मैं किसी को बेच हूँ या मैं उसमें आग लगा दूँ, यह आपका matter नहीं होना चाहिए, that's what section 10 says, पढ़ते हैं इसको, where property is transferred, subject to a condition or limitation, absolutely restraining the transfery, absolutely restraining the transfery or any person claiming under him from parting with or disposing of his interest in the property, the condition or limitation is void, except in the case of a lease, where the condition is for the benefit of the lesser or those claiming under him, देखिए, बात समझेगा, कि जब भी आप कोई interest property का transfer कर रहे हैं, जब भी आप कोई property transfer कर रहे हैं, आप उसमें ये condition impose नहीं कर सकते, कौन सी? Absolute restraint नहीं लगा सकते, alienation पे, alienation पे आप क्या नहीं लगा सकते? Absolute restraint नहीं लगा सकते, absolute restraint नहीं लगा सकते, मतलब आप completely prohibit नहीं कर सकते, उस property से part होने के लिए, या dispose off करने के लिए, अब 10 में एक बात आप और समझेंगे, कि यहाँ पे ये जो हमें बोला गया है, कि आप absolute restraint नहीं लगा सकते, तो क्या partial restraint लगा सकते हैं, जैसे आपने मुझे अपनी कोई property transfer करी, आपने घर मुझे transfer करा, और आप अगर ये condition लगाते हैं, कि उस घर को मैं बेची नहीं सकता किसी को, तो वो condition void होगी, अंडर section 10, वो condition void होगी, ये ध्यान रखना, ये भी बहुत important है, section 10 का, दोस्ट पर अभी में आता हूँ, तो अगर आप मुझे कोई घर transfer कर रहे हैं, और उस पर आप मुझे absolutely restraint करते हैं, alienation, कि आपने तो मुझे घर transfer कर दिया, लेकिन आपने मेरे उपर ये restraint लगा दिया, और ये absolute कब होगा, जब restraint यह है कि मैं किसी को भी ये घर transfer नहीं कर सकता अगर ये restraint आपने मेरे उपर लगा दिया है तो ये जो restraint है ये जो condition है आपकी ये void होगी transaction void नहीं होगा property का जो आपने अपना घर मुझे transfer किया है जिसमें एक condition आपने ये लगाई है कि मैं इसको किसी और को transfer नहीं कर सकता सिर्फ ये condition void होगी वो लेकिन transfer जो है वो valid होगा जो आपने मुझे घर transfer और ये मान लिया जाएगा as if you have transferred the house to me without any such condition ये impact होता है section 10 का अब एक सवाल यहाँ ये आता है कि क्या partial restraint लगाया जा सकता है जैसे for example आपने कई जगे देखा होगा कि एक society में अगर आप घर purchase कर रहे हैं तो वहाँ ये condition होती है कि इस घर को आप इस community के अलावा दूसरे community के वेक्ति को नहीं बेचेंगे normally आप देखेंगे ना जो defense say related colonies जैसे कुछ defense के retired लोग वोग नहीं होते वो अपनी एक colony separate बनाते हैं और उसमें वो घर उनी लोग को बेचते हैं जो defense है retired है और जो भी वेक्ति वहाँ घर खरीद रहा है वो उसके उपर ये condition भी लगाते हैं आपने देखा होगा वो उसके उपर ये condition भी लगाते हैं तो ये absolute restraint नहीं है तो क्या ये partial restraint valid होगा क्या ये partial restraint valid होगा दुशन का एक doubt is then why people give property saying that you can enjoy it in your lifetime and later it will go to उस पे आ रहे हैं दुशन वो बेटा अलग तरीखे का transfer ही होता है उसमें आप property transfer नहीं करते उससे related limited interest transfer करते हैं आप complete interest दुशन जिसकी आप बात कर रहे हो वो complete interest transfer नहीं होता वो interest अब ऐसे तो इसको ऐसे समझो कि property किराये पे भी तो देते हैं किराये पे देने का मतलब ये थोड़ी कि तुम बेच दोगे हमने तुम जब limited interest दिया है तो तुम limited ही transfer करोगे लेकिन हमने जब absolute interest दिया है उस पे हम ऐसी alienation को prohibit नहीं कर सकते और partial जो होता है बिलकुल ठीक है अभिशेक partial जो restraint है वो valid हो सकता है partial restraint valid होता है क्योंकि section 10 में expressly word use है absolute restraint कौनसा शब्द use है absolute restraint completely आप restraint नहीं कर सकते partial restraint valid होता है that's section 10 आचा इसका proviso भी बड़ा मज़यदार है बड़ा ही interesting proviso है आप उसको देखिये जरा हमने ये कहा कि आप जब किसी व्यक्ति को absolute interest create कर रहे है transfer कर रहे है property तो आप उस व्यक्ति पे ये condition साथ में impose नहीं कर सकते कि वो व्यक्ति इस property को alienate नहीं कर सकता और आप कैसा restraint नहीं लगा सकते absolute restraint नहीं लगा सकते उस व्यक्ति के right पे property को dispose of करने के उसको आप absolutely restrict नहीं कर सकते हैं पार्शली कर सकते हैं इसके exception दिये हैं प्रवाईजों में प्रवाईजों पढ़िये जरा इसमें लिखा है provided that property may be transferred to or for the benefit of a woman not being a Hindu मौमदन बुद्धिस्ट इनको छोड़ के not being a Hindu मौमदन बुद्धिस्ट so that she shall not have power during her marriage to transfer or charge the same or her beneficial interest therein प्रवाईजों क्या कह रहा है यह प्रवाईजों कह रहा है कि अगर Hindu और Muslim और बुद्धिस्ट महिलाओं को छोड़ के किसी और महिला को अगर property किसी married woman को property transfer करी गई है तो उसके उपर आप यह condition impose कर सकते है प्रवाईजों का मतलब क्या है exception section 10 का general rule यह है कि जब आप property किसी व्यक्ति को transfer कर रहा है तो आप उसके उपर absolute restraint नहीं लगा सकते alienation का कि वो व्यक्ति इसे further transfer नहीं कर सकता यह condition आप उसपे impose नहीं कर सकते अगर करते हैं तो वो condition valid नहीं होगी that's what section 10 says प्रवाईजों क्या कह रहा है Hindu, Maumadam, Buddhas छोड़के बचा कौन? जनरली उस जमाने की बात करें Christian woman क्योंकि Hindu और Maumadam law में यह separately है already यह personal law में mention है कि married woman को जब आप कोई property transfer कर रहे है तो उसके उपर यह restraint लगाया जा सकता है कि आप अपनी property किसी को भी transfer नहीं करेंगे यह वहाँ personal law में already valid है इसलिए यह exception कर दिया गया है बाकि जो बची married महिलाएं है उन पे भी a restriction by the virtue of this proviso लगाया जा सकता है कि आप अपनी property किसी और को transfer नहीं करेंगे अब आपको लगेगा कि यह क्या है ऐसा क्यों की आ गया भाई क्या purpose है ऐसा कि married woman को जब कोई property transfer करी जा रही है उसके उपर हम condition impose कर रहे है कि तुम इसको alienate नहीं कर सकते किसी दूसरे को नहीं दे सकते इसका कारण यह हुआ करता था उस point of time पे कि married woman को जब property कोई दी जाती थी वो इस purpose के लिए कि उसके सोग दुख में वो property काम आए भया शादी करके वो एक दूसरी family में जा रही है तो वहाँ अगर उसे कुछ समस्या होती है तो कुछ property उसके पास रहे और उससे यह right आपने छीन लिया property transfer करते समय है यह कि आप किसी और को transfer नहीं करोगे ताकि वो जीवन परहंत उसके पास ही रहे ताकि बुरे समय में वो उसे इस्तेमाल कर पाए अगर यह condition इंपोज नहीं करी जाती तो basic purpose नहीं यह उसको property दी है मान लिजिए उसके family ने कुछ तो यह जो husband है यह क्या करते दो-चार selfie लेते Instagram पे upload करते my loving wife और बदले में उससे कहते कि अब अपनी जो property है वो transfer कर दो हमको और महिलाएं थोड़ी सी जादा इस तरीके की consider करी जाती है by nature में पर करी जाती थी आज की बात अपनी कर रहे हैं बहुत पुरान आक्ट इसलिए बता रहा हूँ उस समय का exception है तब ऐसा consider होता था कि जल्दी influence हो जाती है husband से तो कहीं husband बहला पुसला के वो जो property जो उसके भले के लिए उसको दी गई थी वो ये transfer ना करा ले इस purpose के लिए basically ये provision लगाया गया था कि भाईया ये ना हो कि इसके भले के लिए हम इसको property दे रहे हैं लेकिन ये वाजा के husband को transfer कर दे और बाद में ये फिर वो इखाली हात हो जाए कि कुछ इसके पास ना बचे इसी लिए provision में लिखा है कि married महिला को अगर आप property दे रहे हैं तो वहाँ आप ये condition लगा सकते हैं और हिंदू बुद्धिस मुस्लिम को यहां से हटाया क्यों है क्योंकि वो personal law में anyways उनका ये condition के साथ transfer करना allowed होता है दुशेंद हद नहीं है बटा ये उस समय की बात है आप बात तो समझो 1882 का आक्ट अपन पढ़ रहे हैं 2023 अलग है आज ऐसा नहीं होता कि husband इतने अराम से influence कर लें है ना आजकल तो उल्टा ही हो जाता है तो आब की बात अपन नहीं कर रहे हैं जैसे कई बार मैंने अपनी वाइफ शायद आप उन्हें जानते हैं पूजामन जो YouTube चानल पर भी कभी कभी दिखती हैं बट बाकी सारा मेंस और content वाला portion वो सारा दिखती हैं तो कई बार मैं उनसे कहता हूं कि यार तुमारा जो bank account है उसको अपन joint करा लेते हैं मेरा भी नाम उसमें joint करा लो तो अब वो जमाना नहीं रहा भाई अब 2023 हा गया है तुरंट मुझे reply मिलता है कि पहले जो एलेक का account है उसमें मुझे add करा हूँ तो मैं अपने में कराऊंगी तो फिर मैं कहता हूँ मैडम रहन दो बड़ी मुश्किल से थोड़ा बद गुजारा मेरा हो रहा है उसको भी मैं joint कर दूँगा तो मेरे पास क्या वच्छेगा है ना तो अब वो पिस्तिती शायद नहीं है पहले थी तो पहले की women थोड़ी जादा vulnerable थी आज नहीं है आज empowered है अब तो पूरुषों को empowerment की जरुरत है और वो भी तब जब आपकी वीवी law background की हो तो तो आपको empowerment की जरुरत है फिर तो यह जो प्रोवाईजो है बिसिकली उस purpose को फुलफिल करने के लिए बनाया गया था चलिए 11 पे आजाईए अब section 11 restriction repugnant to interest created that is also important section 11 और कुछ similar बात ही section 11 भी कहता है section 11 देखिये restriction repugnant to interest created similar कहानी आगे भी चलेगी जैसी पहले चल रही थी कुछ वैसी ही कहानी आगे भी चलेगी यह आपनों के reaction देखके मुझे लग रहा है आपको लग रहा है में मजाक कर रहा हूं seriously आपको ऐसा लगता होगा that I am the founder of this platform so I only own this मैं आपको बता दूँ मैं सिर्फ एक faculty हूं इस organization को चलाने वाले लोग अलगी हैं जो इसे चला रहे हैं और जिनोंने मुझे schedule बना के दे दिया है कि YouTube पे आपको इतनी lecture लेना है आपको यह करना है क्योंकि हम तो बहुत टाइम से चला रहे थे लेकिन क्या हो रहा था पड़ा हम पहले भी बढ़िया रहे थे लेकिन क्योंकि हम यह नहीं बता रहे थे स्ट्राटेजी टु इसलिए थोड़ा से रीच नहीं हो पा रहा था तो आजकल मुझे एकदम साइड कर दिया गया है इस organization में मेरे को सिर्फ इतनी importance मेरी बची है कि मुझे पढ़ना है और पढ़ाना है बाकि सब अपने हाथ से निकल गया है भाई 11 देखिए restriction repugnant to interest created ये भी उसी तरीके की बात है कि जब आप एक property किसी वेक्ती को वो जो मैंने आपसे कहा था था अभी तो हमने पढ़ा कि आप alienation का right withhold नहीं कर सकते 11 के रहा है आप manner नहीं बता सकते कि property कैसे इस्तेमाल करनी है 11 वो बता रहा है जो मैंने अभी आपको कहा कि आपने में को property transfer तो कर दी लेकिन आप हमें यह नहीं बताएंगे कि हम उसका इस्तेमाल कैसे करेंगे कैसे उसे enjoy करना है उस पे आप conditions impose नहीं करेंगे मैं एक piece of land किसी नहीं है इस पे आप सिर्फ और सिर्फ खेती करेंगे और कुछ नहीं यह condition में impose नहीं कर सकता या मैं यह नहीं बोल सकता कि इसमें आप सिर्फ सबजी होगाएंगे यह चावल आप नहीं होगा सकते इस condition के साथ मैं absolute transfer नहीं कर सकता क्योंकि बात वही है जब आप owner बना रहे ह हैं तो let that person handle the property आप हमेशा control नहीं कर सकते किसी property को यह basic idea है इस पूरे स्टाट्यूट का या transfer of property का ठीक है अब आप ट्रेक पर आगए है नहीं पत नहीं रहे कि पूचा हाँ बिलकुल सही है आप बिलकुल सही कह रहे है क्योंकि यह सब अब जो आप देख रहे हैं बदलाव यह सब इन चीज़ों की देन हैं है ना क्योंकि पड़ा तो अपन पांस साल से रहे थे लेकिन समस्यावाई है कि आपको जो चाहिए शायद वो अलग चीज़ है तो आप वो भी मिल रही है आपको अप्सिल्यूट इंट्रेस्ट क्रियेट अगर किया है एप्सिल्यूट इंट्रेस्ट माने ओनर्शिप ओनर्शिप अगर आप किसी व्यक्ति को प्रॉपर्टी की दे रहे हैं तो फिर आप उसको यह नहीं बता सकते कि इसको यूज कैसे करना है इसको इन जॉए कैसे करना है यह सारी बातें आप बिलकुल उसे डारेक्ट या इं इंपोज नहीं कर सकते उस ट्रांसवर के सांथ चीक है समझ ये जरा आगे की कहानी और वेर आना ट्रांसवर और एंटरेस्ट अट्रेस्ट आरेक्ट आप सच इंट्रेस्ट शाल भी अपलईड और इंजॉएड बाई हिम इन पर्टिकॉलर मैनर आप यह ॉन्हीं बता सकते कि कैसे enjoy करना है या इस particular manner में enjoy करना है he shall be entitled to receive and dispose of such interest as if there were no such direction अगर आपने उस transfer में कोई direction दिये भी है आपने ग्यान दिया भी है कि ऐसे इसको ऐसे इस्तिमाल करना the person is not bound by that वो transfer valid होगा लेकिन आपने जो direction दिया है कि इसको कैसे इस्तिमाल करना है वो direction valid नहीं होगा और माना जाएगा जैसे वो transfer बिना उस direction या बिना उस condition के transfer किया गया है ये उसका impact होगा I hope that is clear अब भाईया एक exception है उसको ज़रा और समझे लिजिए section 11 के बहुत important है exception अब हम ये कह रहे हैं कि जब हम एक property transfer करते हैं तो हम उसके उपर ये restriction impose नहीं कर सकते कि किस manner में आपको उस property को इस्तेमाल करना है अगर transfer कैसा है absolute है absolute interest अगर आपने transfer कर दिया है चाहे gift किया हो चाहे sale किया हो whatever it is लेकिन अगर आपने absolute interest अगर transfer कर दिया है तो आप manner नहीं बताएंगे कि कैसे enjoy करना है लेकिन इसका एक exception आगे लिखा है second paragraph में उसको पढ़िए where any such direction has been made in respect of one piece of immovable property किस की बात चल रही है immovable property की in respect of one piece of immovable property for the purpose of securing the beneficial enjoyment of another piece of such property nothing in this section shall be deemed to affect any right which the transferer may have to enforce such direction or any remedy which he may have in respect of a breach thereof समझे अगर आप कोई immovable property दूसरे वक्ति को transfer कर रहे हैं absolute interest create कर रहे हैं और वो property part में दे रहे हैं अगर general rule क्या है कि जब भी आप कोई भी property किसी वक्ति को transfer कर रहे हैं absolute interest अगर transfer कर रहे हैं तो आप उसको यह नहीं बताएंगे कि उस property को कैसे इस्तिमाल करना है लेकिन अगर वो property immovable property है और immovable property कैसी immovable property भी ऐसी जो part में हैं जैसे मान लीजिए यह यह piece of land है इसमें एक घर बना हुआ है यह घर है और यह garden है उस घर का तो इस piece of land के दो paths है एडजिसेंट लैंड है एक यह और एक यह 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 यहाँ पे घर है यहाँ पे यह रहता है जिसकी यह पूरी जमीन है और यह घर है किसकी है एक यह अब अगर मान लीजिए ए अपनी property का एक portion अपनी इस immovable property का एक portion किसी दूसरे को transfer करता है absolute interest transfer करता है अगर ए यह property बी को sale करता है कौनसी land बी को क्या sale कर रहा है यह land यह piece of land तो A, B के उपर कुछ restrictions लगा सकता है जो A के transferor के beneficial enjoyment से related हो क्योंकि यह portion और किसके benefit के लिए transferor के किसी तीसरे विक्ति के नहीं क्योंकि एक portion जो immovable property का है it is the portion of the transferor तो इस portion के beneficial enjoyment के लिए अगर जरूरी है कोई condition impose करना तो वो लगाई जा सकती है जैसे इस transfer में A, B को बोल सकता है कि भईया इस land पे अगर तुम कोई construction करो तो वो ऐसा होना चाहिए जिससे मेरा right of air and light obstruct नहूं इस condition के साथ A, B का absolute interest create कर सकता है as an exception general rule तो यह है कि जब आपने piece of land B को wedge दिया तो अब उसको जैसे इस्तेमाल करना वो करेगा that's one thing उसी का exception अपन second paragraph में पढ़ रहे हैं वो यह conditions क्या है exception अगर आपको use करना है तो कि जो transferor है एक portion वो अपने beneficial enjoyment के लिए use कर रहा है और उसके beneficial enjoyment के लिए condition लगाना ज़रूरी है जैसे A ने ये condition impose की कि अगर आप इस land पे कुछ construction करते हैं तो उसमें ये ध्यान रखना है कि इसका जो अधिकार है air और light का वो obstruct ना हो इस condition के साथ अगर A ये land transfer कर रहा है absolutely किसको B को तो ये condition valid मानी जाएगी ये void नहीं होगी that is an exception to section 11 और इसको restrictive covenant के नाम से जाना जाता है case बहुत important है इस particular चीज का case का नाम बता सकता है आप में से खोई restrictive covenant बोला जाता है इसको क्या बोला जाता है transfer with restrictive covenant restrictive covenant मतलब हमने आपके उपर थोड़े से restrictions लगा के साथ में transfer किया है that's very correct अभिशेक तल्क वर्सस मोक से that's a case बहुत important है यह यह जो doctrine of restrictive covenant का principle है इस case में बताया गया था ठीक है इसलिए यह important है so this case is important regarding this ठीक है that is important आया भाई समझ में section 11 general rule होगा कि आप manner restrict नहीं कर सकते enjoyment का अगर absolute interest create कर रहे हैं किसी दूसरे का but that is an exception और exceptions की necessary conditions भी मैंने आपको बता दी हैं राहुल जी का सवाल है आपने एक्जाम दिया है कभी civil judge का जी राहुल जी विलकुल दिया है लेकिन बात यह है कि I was an UPSC aspirant immediately after my graduation 2013 में मैंने भी एचिव से law complete किया and I was a civil services aspirant में judiciary aspirant नहीं था and I have given my attempt there उसके अलावा मैंने जागवक एक्जाम दिये but I couldn't succeed civil judge मैंने कभी बहुत interest के साथ तैयरी पहले तो नहीं की थी बाद में फिर मुझे लगा थोड़ा क्योंकि law की तरफ काफी जादा inclination है मेरा law पढ़ने में काफी इंट्रेस्ट था मुझे जिसा आप देख पा रहे हैं इसलिए सारे सब्जेक्ट में पढ़ाता हूं कि मुझे बहुत इंट्रेस्ट है लओ पढ़ने और पढ़ने में तो वापस जब मुझे यह रियलाइज हुआ कि मेरा इंट्रेस्ट आक्चुली लौ ही जादा है राधर देन एकॉनमी साइन्स और बाकी चीजें तो फिर मैंने लौ और जादा पढ़ना चालू कि और अब्विसली आप जब लौ पढ़ते हैं तो जुडिश्री को आप सामने रखते हैं बट मैंने बहुत सीरियसली नहीं दिय इसलिए इस इंस्टिट्यूट में भी मेरे उपर एप्लिकेबल होती है और इसलिए आप जानते हैं कि इस इंस्टिट्यूट की डिरेक्टर पूजा मनम है क्योंकि वह बहुत सीरियस जुडिशरी आस्परेंट रही है और शी क्वालिफाइड MPCJ जे अस वेल वेटिंग ल जो खाम्याजा है वो मुझे हमेशा बतना पड़ता है ना हाँ दुष्यां दिये बाद मुझे बहुत जल्दी रियलाइज हो गई थी कि पढ़ाना ही है मुझे एक वो होता है कि भाई आप मने कुछ डिसाइड किया वो नहीं हुआ तो आपने वो दूसरा ऑप्शन कर लिय बट टीचिंग वोज नोट आइडिंट स्टाइड टीचिंग इन दाट मैना मैंने विलिंगली यह डिसाइड किया था कि आइल बी अमिंटर मैं दोजार अठारा से जुडीशरी पढ़ा रहा हूं दोजार तेरा के बाद सी क्लाट एस्परेंट्स को पढ़ा रहा हूं दस- इसलिए मैं आपसे कहता हूं कि आप लोग भी कोशिश करिए अपने इंटरेस्ट को जरूर पहचानिए और उसकी तरफ काम करिए तो आप खुछ भी रहते हैं और आपका परफॉर्मेंस भी वो बात बोलता है खुद फिर कि आपने ये काम चूज किया है ठीक है सो दाट इस सेक्शन 11 इसके बाद बात करते हैं सेक्शन 12 कुछ ऐसा ही है सेक्शन 12 भी अब 12 भी यह कहता है कि अगर आप प्रॉपर्टी किसी को ट्रांसवर कर रहे हैं तो उस पे ये कंडिशन आप मतलगाईए देखिए सेक्शन 10 ने क्या बताया कि जब आप किसी को सेक्शन 12 केता है कि अगर आपने किसी वक्ति को प्रॉपर्टी ट्रांसवर करी है तो आप उसके उपर ये कंडिशन इंपोज नहीं करेंगे कि in case of he becoming an insolvent की future में अगर वो insolvent हो गया तो ये transfer fail हो जाएगा ये condition आप नहीं लगा सकते तो इसका एक exception भी है उसकी बात करेंगे लेकिन that is very important which you need to understand कि जब एक property किसी वक्ति को transfer करी जा रही है एक property जब दूसरे को आप transfer कर रहे हैं तो आप transfer के insolvent होने की condition में ये मतब जब आप transfer कर रहे है तब आप ये condition impose नहीं कर सकते कि अगर कल को वो insolvent हो गया, तो यह transfer खतम हो जाएगा, यह condition आप impose नहीं कर सकता है, अभी reason भी समझेंगे, तो थोड़ी picture जादा clear होगी आपकी, देखिए, आपका वो interest जो हम आज आपको create करके दे रहे हैं, वो खतम हो जाएगा, किस condition में, on his becoming insolvent, उसके insolvent होने की condition में, वो जो interest हम आज create कर रहे हैं, वो खतम हो जाएगा, और endeavoring to transfer और dispose of the same, या फिर अगर वो alienation attempt करता है, जो property मैंने आज किसी को transfer करी है, अगर मैं उस पे ये condition लगा दूँ, कि future में अगर तुम किसी को transfer करना attempt करते हो, तो तुम्हारा interest इस property से खतम हो जाएगा, ये condition invalid होगी, या फिर मैं किसी को property transfer करते समय, उस पे ये condition लगाता हूँ, कि अगर तुम कल को insolvent हो गए, तो property में तुम्हारा interest खतम हो जाएगा, वो property वापस मेरी हो जाएगी, तो ये condition भी valid नहीं होगी, दोनों condition, attempt of alienation, जो head note में लिखा है, head note क्या कहता है, condition making interest determinable on insolvency और attempted alienation, कि आप अगर transfer करने का attempt करेंगे, तो आपका interest खतम हो जाएगा, ये condition भी invalid है, अगर मैंने transfer किया है विदा condition, कि कल को अगर आप insolvent हो गए, तो आपका interest हो जाएगा property में, this condition is also invalid, तो फर्स्ट पराग such condition or limitation is void, ध्यान रखना, 10, 11, 12, तीनों में, transaction invalid नहीं होता, वो condition invalid होती है, that is also an important point to be remembered, अब इसका भी एक exception है, देखिये लिखा है, nothing in this section applies to a condition in a lease for the benefit of the lesser or those claiming under him, Lease के case में आप ये, क्योंकि देखो, section 12 ने absolute interest create करने की बात नहीं करी, जैसे 11 में तो clearly लिखा था, कि 11 कहाँ applicable है, जहाँ आप किसी वक्ती का property में absolute interest create कर रहे हैं, but 12 उसकी बात नहीं कर रहा है, हर तरीके के interest के लिए बात कर रहा है, इसलिए एक exception बता दिया है, कि lease में ये condition applicable नहीं होगे, बहुत obvious सी चीज़े, आप थोड़ा logic समझना अगी, अगर मैं किसी को property lease पे दे रहा हूँ, और उसमें मैंने ये condition लगाई है, कि भाया, अगर आप insolvent हो गए, तो lease वही terminate हो जाएगी, तो वो मेरा interest solve करने के लिए, क्योंकि मैंने lease पे दी है, तो किराया लू अच्छा, जब आप transfer करते हैं property, और उसके उपर अगर ये condition लगाते हैं, कि तुम insolvent हो गए, तो ये interest seize, तुमारा interest seize हो जाएगा, ये permissible क्यों नहीं है, तो एक logic तो वो है, कि भाई, जब आप ownership दे रहे हैं किसी व्यक्ति को, तो फिर पूरी दो, फिर उससे क्या मतलब कि वो क्या हो रहा है, उसके साथ आगया, वो क्या कर रहा है अप उस तरीके से दो, लेकर एक जो major logic इसके पीछे है, वो है इस व्यक्ति के, जो insolvent हो रहा है, उस व्यक्ति के creditors के interest को secure करना, थोड़ा सा बात समझना इसको, जैसे माल लिजिए, A को, sorry, A ने B को एक property transfer करी, एक बड़ा सा piece of land, जिस पर एक बहुत बड़ी सी कोठी है, ये कोठी और एक बड़ा सा piece of land, A ने transfer कर दिया किसको, B को, माल लिजिए, absolute transfer है, owner बना दिया, sale कर दिया, माल लिजिए, इसको, ठीक, अब बात सुनना ज़रा, एक मिनट मेरी, अगर इसने sale कर दिया, B को, और साथ मे condition ये लगाई है, कि भाईया, कल को अगर तुम insolvent हो गए, अगर तुम कल को insolvent हो गए, तो ये जो transfer है, ये invalid हो जाएगा, या तुम्हारा interest इस property में seize हो जाएगा, तुम्हारा interest नहीं बचेगा, अगर ये condition लग गई, तुम माल लिजिए, कि B जो है, अगर इसके कोई creditors है, क्रेडिटर समझते हैं न, जन्होंने इसको उधार दे रखा है, अब जो क्रेडिटर है, उन्होंने B को उधार क्या देख के रखा है, क्या रहे, इस जमीन है, जायदाद है, ठीक है, पैसा दे देते हैं, वापिस नहीं करेगा, तो यहां से वसूल लेंगे अपन, court कराने, इसके नाम पे जमीने हैं, इसके नाम पे घर है, दे दो पैसा, कल को नहीं लोटाएगा, तो वसूल लेंगे, लेकिन इन गरीबों को थोड़ी पता है, कि इस बंदे को जो property transfer हुई है, वो इस condition के साथ हुई है, कि कल को अगर इसकी नहीं रहेगी, इससे किसका interest effect इस विश्वास पे इनों ने दिया है, लेकिन यहां property transfer करने वाले ने पहले ही condition impose कर दी थी, यह property transfer तो हो रही है, लेकिन अगर तुम्हारा interest हो जाएगा, इसलिए section 12 कहता है, कि इस तरीके की जो condition होगी, यह condition valid नहीं होगी, I hope you are getting this, I hope this is clear, दुशन्द का एक doubt है कि 10 और 12 overlapping नहीं है इस तरीके से उस अंतर को समझना दुशन्द, section 10 जो है वो बात कर रहा है कि अगर आपने उस पे condition लगाई है, कि आप alienate नहीं कर पाएंगे, interest आपका ही रहेगा, property आपकी ही रहेगी, लेकिन आप उस property को कभी भी किसी और को transfer नहीं कर पाएंगे, absolutely, इस condition के साथ आपने आज transfer कर दिया है, मतलब उसका तो interest हो गया हमेशा के लिए property में, बस वो restricted है कि किसी और को बेच नहीं सकता, 12 क्या कह रहा है, कि हम आपको transfer तो कर रहे हैं, लेकिन यह transfer ही conditional है, कैसे कि अगर तुम insolvent हो गए, या तुमने बेचने की कोशिश करी, तो तुमारा interest ही seize हो जाएगा इस property से, section 10 में interest seize नहीं होता, transfer तो हो गई है property, बस आप इसको कभी बेच नहीं पाएंगे, अगर आप बेचेंगे तो मैं आपके again suit file कर लूँगा, ऐसी condition आप लगा के बेच रहें, तो वो condition ही invalid है, आप बात समझ रहें, और यहाँ हम क्या कह रहे हैं, कि अगर तुमने बेचने के कोशिश करी, तो तुमारा interest इस property में सही seize हो जाएगा, तुम खुद ही इसके उनर नहीं रहोगे, यह condition लगा के अगर मैं आपको बेच रहा हूँ, तो valid नहीं है, actually एक बात और ध्यान रखना, यह आप समझेंगे, अभी दुशन जब अपन conditional transfer with condition पढ़ेंगे न, conditional transfer, ऐसा आप कर सकते हैं, आप किसी वक्ती का interest create कर सकते हैं property में, with a condition subsequent, कि future में अगर तुमने ऐसा नहीं किया, तो इस property से तुमारा interest tease हो जाएगा, इस तरीके के transactions valid होते हैं, section 31 और 32 आप देखेंगे, तो यह अधिकार आपको देते हैं, और एक बात ध्यान रखना, आप चाहें बेरट में लिख लीजिए, section 12 is an exception, section 12 is an exception to section 31 and 32, यह बात ध्यान रखना थोड़ी से ज़्यादा समझ में आईगी, जब conditional transfer की तरफ जाएंगे, section 12 लेकिन इसका exception है, क्योंकि आगे provisions यह allow करते हैं, कि आप एक subsequent condition लगाके transfer कर सकते हैं, कि आप यह बोल सकते हैं, कि अगर यह चीज नहीं हुई या आपने नहीं करी, तो आपका interest सीज हो जाएगा, यह आप आगे चलके अभी आपन पढ़ेंगे, कि आप यह कर सकते हैं, लेकिन उन condition subsequent में यह condition नहीं हो सकती, insolvency cannot be that condition, and attempted alienation cannot be that condition, इसके अलावा कोई और condition लगाके अगर आप transfer कर रहे हैं, तो वो transfer valid होगा, ठीक है, so that is the difference between the two, यह भी conditional पर जाएंगे, तब actually आपको doubt होगा, कि अच्छा सर पहले तो अपन ने पढ़ाए कि ownership दे रहा हो तो पूरी दो, तो ownership तो पूरी देते हैं, बट वो पूरी ownership is subject to a condition, यह होते हैं आपके conditional transfer, अभी उस पर जाएंगे, तो और अच्छे से और इत्मिनान से उस बात को मैं आपको समझा पाऊंगा, ठीक है, फिलाल sorted है अभी का game, 10 और 12 का difference है, 10 में आप सीदे-सीदे यह condition लगा देते हैं, कि आप alienate कर ही नहीं सकते, ले 12 में क्या है, आपका interest ही subjective है, कि अगर आपने बेचने की कोशिच की, तो आपका interest ही हो जाएगा, that's what 12 says, conditional transfer से related है, ठीक है, तो यह हो गया आपका 10, 11, 12, जहां आप conditions या restrictions impose करते हैं, किसी वेक्ति को property transfer करते समय, तो वो conditions valid या वाजव नहीं मानी जाती है, इस चीज को ध्यान रखिएगा, अब अपन एक दूसरी चीज की तरफ बढ़ रहे हैं, section 13-14, जो बात करता है, transfer to unborn person, और 14 बात करता है, rule against perpetuity, बहुत important concepts है, देखो वाई, अब मैंने आपको पहले भी बताया है, चाहे वो specific relief हो, चाहे वो limitation act हो, चाहे वो contract हो, है ना, या चाहे CPC हो, अब CPC भ 16 गंटे में complete किया है, और आप खुद जानते हैं कि ये ऐसे-ऐसे subjects और इतने-इतने concept इन में है, contract अपनने, मेरे खाल, 3 गंटे के 4 lecture में, 10-12 गंटे में complete कर लिया, इस YouTube sessions में, तो वो हमारी एक limitation है, है ना, इस लिए, इस way में अपन इसको कर रहे हैं, बट फिर भी कोशिश म बाते समझ आए, पूरी-पूरी, आप बैरेट उठाके पढ़ें, तो ऐसा ना हो कि सिर्फ इसे निकले, वही सेम काम अपन 13-14 में भी करेंगे, लेकिन आपको ये बात मैं बता दूं कि अनबॉन अकेला, समझाने में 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 2-2 गंटे की 2 class लगती है, फाउंडेशन ब contingent interest का भी properly हो जाए, that I'll try from my side, तो अब देखिए, समझ ये जरा section 13-14, पहले overview पूरी कहानी के माध्यम से समझ लीजे, फिर अपन provision पे जाएंगे, देखिए, हमने पहले ही इस act के बारे में जो बात करी है, transfer of property act की जो हमने बात की है, तो हमने ये देखा, कि transfer of property act जो है, वो transfer intervivos को deal करता है, intervivos transfer का मतलब दो living party के बीच, party द्वारा transfer और दो living being के बीच का transfer, जिन्दा व्यक्तियों के बीच जो transfer है, उसको govern करता है, transfer of property act, अब हम transfer किसको करने की बात कर रहे हैं, एक ऐसे व्यक्ति को जो पैदा नहीं हुआ, unborn व्यक्ति को क्या आप कर सकते हैं, तो general answer अगर आपसे मैं expect करूं इस सवाल का, तो आप कहेंगे sir नहीं, क्योंकि आप नहीं तो यह पड़ाया है, it is, it deals with intervivos transfer, जीवित व्यक्तियों के बीच के transfer की बात करता है, जो व्यक्ति जीवित नहीं है, उसको तो आप transfer कर ही नहीं सकते, that's what intervivos mean, तो फिर हम unborn को कैसे कर रह जना, a child who is in the mother's womb, वो transfer ही बन सकता है valid, as per transfer of property art, a child who has begotten, जो गर्भ में आ गया है, mother के, वो entitled है, property में interest hold करने के लिए, उसके favor में आप interest create कर सकते हैं, हाँ, उसको मिलता कब है, interest पैदा होने पे, लेकिन interest create किया जाता है, उसके लिए, लेकिन हम बात कर रहे हैं, unborn person की, who has not yet begotten, अभी तक वो गर्भ में भी नहीं आया है, कोई ऐसा person, जो in future आ सकता है, existence में पैदा हो सकता है, उसको अगर हमें property transfer करनी है, तो कैसे करेंगे, इस बात को section 13 बताता है, उसके अभी मैं आपको rules बताता हूँ, फिर section 14 बात करता है, rule against perpetuity, अब देखिए, आप एक बात समझेगा, मतलब थोड़ा logic समझना इस पूरे act का, और interviews transfer से deal करने का, कि जीवित वेक्तियों के बीच अगर हम transfer validate कर रहे हैं, transfer of property act में, इसका मतलब हम उस purpose को fulfill कर रहे हैं, जिसकी कल हमने बात की थी, कि एक वेक्ति indefinite time तक property को control नहीं करे जो बच्चा हाज एक साल का, एक दिन हुआ पैदा हुए, दो दिन हुए, वो ज्यादा से ज्यादा कितना जीएगा, 60, 70, 90, 100 साल, 100 साल, तो जिस environment और जिस हालत में हम लोग जी रहे हैं, अब तो वैसे भी वो जो life expectancy होती हो, बड़ी कम हो गई है, मुझे नहीं लगता, 60, 70 स्यादा उम्र है हम लोगों की, तो अगर दो living being के बीच transfer हो रहा है property का, तो जो transfer है, मैं अगर किसी वक्ती को transfer कर रहा हूं, तो maximum किते दिन तक मैं उस चीज़ को control कर सकता हूं, या उस पे मेरा अधिकार हो सकता है, अगले कुछ 60-70 साल, maximum not beyond that, इस से जाधा property control होने ही सकती, तो ये एक बात आप थोड़ी समझिएगा, कि living persons के बीच जब हमने बात की, तो तो already वो चीज़ हो रही है, लेकिन हम अगर किसी वक्ती को authorize कर रहे हैं, कि आप एक unborn के favor में भी transfer कर सकते हैं, जो वक्ती पैदा ही नहीं हुआ, तो फिर तो ये कुछ भी हो सकता है, जैसे मा लड़का अभी मान लिजे 25 साल का है, जिसकी शादी भी नहीं हुई है, उन्होंने property transfer करते हुए ये कहा, या वो property transfer करना चाहते हैं, कि भाई हमारा जो लड़का है, इसकी शादी होगी, और इसका जो बच्चा होगा, हम उसको property देना चाह रहे हैं, आज ही हम transfer करना चाह रह हैं, और ऐसे लड़के के जो बच्चा पैदा होगा, उसके favor में transfer करना अंकल चाह रहे हैं, चलो हमने अगर ये भी permit कर दिया, इन some or the other way, कि चलो भाई उसको कर दो, अंकल करें नहीं उसको भी नहीं, लड़के का जो दी बच्चा पैदा होगा, उसके बच्चे के बच्चे को हम transfer करेंगे, अब ऐसे तो भाई ये फिर indefinite time तक चला जाएगा, इसकी कोई समय सीमा नहीं रहेगी, अंकल ही control कर रहे हैं property को for an indefinite period, which is against the basic principle of this law, तो ऐसे case में, rule against perpetuity या section 14, एक समय सीमा निर्धारित करता है, कि आप किस हद तक property को control कर सकते हैं, इस बात की limitation बताता है section 14, 14 जादा समझ में तब आएगा, जब तेरा समझेंगे, तो एक overview लेकिन आपको मैंने बताया है, अब आईए ज़रा section 13, section 13 क्या validate कर रहा है, ऐसे person के favor में transaction को validate कर रहा है, जो existence में आया ही नहीं है, जो अभी पैदा ही नहीं हुआ, ऐसे बच्चे के favor में भी transaction को validate कर रहा है, section 13, तो उसको समझते हैं, कि वो किन conditions के साथ valid माना जाता है, section 13 देखिए, where on a transfer of property, an interest therein is created for the benefit of a person not in existence, ऐसे person के benefit के लिए आप interest, या ऐसे person के benefit में आप interest create कर रहे हैं, जो अभी तक पैदा ही नहीं हुआ, at the date of the transfer, transfer जब आप कर रहे हैं, उस समय वो वक्ति existence में ही नहीं है, जिस समय आप property transfer कर रहे हैं, किसी वक्ति के favor में, वो आज तक existence में, अभी वो existence में है ही नहीं, आगे लिखा है, subject to a prior interest created by the same transfer, यह essential condition है, क्या है, subject to a prior interest created by the same transfer, the interest created for the benefit of such person shall not take effect unless it extends to the whole of the remaining interest of the transferer in the property, अब बात समझना, आप जब किसी वक्ति का interest create करते हैं, प्रॉपर्टी में, तो एक बात समझना, वो interest create करने का मतलब, सिर्फ और सिर्फ ownership नहीं होता, इंट्रेस्ट का मतलब, सिर्फ और सिर्फ ownership नहीं होता, भाई, जो possessory title है, या tenant का जो अधिकार है, that is also an entitlement, that is also an interest, लेसी का जो अधिकार है, प्रॉपर्टी यूज करने का, लीज के दौरान, या एक tenant का, किरायदार का जो अधिकार है, प्रॉपर्टी यूज करने का, उसके rent agreement के दौरान, that is also an interest, ownership is not the only interest in property, there are several interests, जैसे tenancy, lease, ऐसा ही एक interest होता है, life interest, क्या होता है, life interest, life interest मतलब आपने एक व्यक्ति को प्रॉपर्टी की possession और enjoyment का अधिकार दे दिया है, till that person is alive, till that person is alive, जब तक जिन्दा है, तब तक, आप interest उसे दे सकते हैं, क्या, क्या interest होता है इसमें, possession का, enjoyment का, लेकिन उस व्यक्ति के पास बेचने का अधिकार नहीं है, वो property को dispose of नहीं कर सकता, अब आप कहेंगे सर, section 11 में हमने पड़ा है, कि आप manner नहीं बताएंगे, या section 10 में हमने पड़ा है, कि आप alienate करने से नहीं रोक सकते, इसलिए मैंने बार-बार 11 और 10 में कहा था, कि वहाँ जो आप interest create कर रहे हैं, या जो transfer आप कर रहे हैं, वो क्या absolute interest, वहाँ आप क्या कर रहे हैं, section 11 में भी आप देखेंगे, बहुत clearly लिखा है, आप क्या कर रहे हैं, absolute interest transfer कर रहे हैं, लेकिन जहाँ आपने interest ही limited transfer किया है, भाई वहाँ पे तो बहुत clear है ना, कि उतना ही अधिकार है उस वक्ती के पास, आपने एक property गिराय पे दी है, तो वक्ती बेच थोड़ी देगा उसको, क्योंकि आपने उसका, भाई, section 6 भी हमने पड़ा, 6 से हमें क्या समझ माया, कि जितना अधिकार आपका है, आप उतना ही transfer करेंगे, उकाद से ज्यादा transfer नहीं कर सकते, जो अधिकार आपका ही नहीं है, वो थोड़ी आप transfer कर दो, तो alienation का अधिकार आपके पास तब आएगा, जब वो property आप absolutely उन करेंगे, तब ही तो आप alienate कर सकते हैं, otherwise तो कर ही नहीं सकते, section 11 भी जो हम बात कर रहे हैं, कि आपके enjoy करने के manner को हम restrict नहीं कर सकते, वो तब ना जब absolute interest create किया हो आपका, अगर आपका interest ही restricted है, मैंने आपको property create किया मैंने आपका, absolute interest का मतलब होता है, owner बना देना, ownership मैंने वो transfer नहीं करी, मैंने आपको lease पे दिया, खिराय पे दिया है मैंने घर, और मैंने बोला है, आप दुकान नहीं खोल सकते, इधर तो नहीं खोल सकते, उसको आप बिलकुल regulate कर सकते हैं, ऐसे condition में आप regulate कर सकते है लेकिन अगर absolute transfer कर रहे हैं, वहां regulate नहीं करेंगे, तो ownership में absolute transfer होता है, लेकिन जो life interest होता है, it is not an absolute interest, life interest का मतलब क्या होता है, बात समझना, सिर्फ possession का, enjoyment का अधिकार है, till you are alive, इसके बाद ये property किसी ultimate beneficiary को जानी है, आपका हक नहीं है उस property पे, जैसे for example, अब समझना, यहीं unborn वाली चीज भी आपकी शुरू हो रही है basically, माल लिजिये, ए इस piece of land को own करते हैं, जमीन है इनकी, इन्होंने क्या किया, एक life interest क्रियेट किया, एक व्यक्ति का, बी का क्या क्रियेट किया, इन्होंने life interest, इस land पे, अब life interest का क्या मतलब होगा, we can have possession of the land, we can use this land, और यह basically एक guardian या trustee की तरह देखभाल करेगा इस जमीन की, यह जमीन इसकी है नहीं, इसकी है नहीं से मेरा मतलब, बी की death होने के बाद, life interest है उसका सिरफ, इसका मतलब कब तक interest है उसका, जिन्दा रहने तक, बी की death के बाद, यह property वापस कहा जाएगी, बी की death के बाद, यह property वापस A को मिल जाएगी, और जहां आप absolute ownership create करते हैं, अगर A ने, अगर A ने यह land B को बेच दिया है, sale कर दिया है, ऐसे case में, B के मरने के बाद, यह property किसको मिलती, B के legal representative को, yes or no, जो successor होते हैं, वो inherit कर लेते, कैसे inherit कर लेते, क्योंकि absolutely property B की हो गई थी, अगर A ने, B को property sale करी होती, absolute interest create होता, absolute interest का मितलब इनके मरने के बाद property किसके पास जाएगी, इनके LR के पास, succession में वो आगे बढ़ती जाएगी, लेकिन जहां यह interest, life interest है, इसके मरने के बाद उस LR के पास नहीं जाएगी, because the interest is limited, जो create किया गया है, वो एक limited interest create किया गया है, इसलिए property वापिस किदर आईगी, that's a limited interest, I hope you are getting this, अब तेरा एक बार फिर पढ़िये, where on a transfer of property and interest therein is created for the benefit of a person not in existence at the rate of the transfer, यह जो लिखा है ना, subject to a prior interest created by the same transaction, sorry, same transfer, एक prior interest आप create करते हैं, ultimately वो उस person के पास जानी है, जो अभी पैदा ही नहीं हुआ, लेकिन यह आप कैसे कर सकते हैं, क्योंकि हमने पढ़ा है कि transfer of property act में जो transfer है, वो दो living persons के बीच, और अब माल लेजिए, एक को अपना यह जो piece of land है, limited interest यह life interest समझ गए ना भाई, तो अपना आगे बढ़ रहे हैं, छीक है, अब माल लेजिए, एका जो यह piece of land है, यह जो जमीन है, एका यह कहना है, कि साब यह property मुझे किसको देनी है, अपने हुने वाले पोते को, मेरा जो बच्चा है, उसके बेटे को मैं देना चाहता हूँ, लेकिन अभी लड़के की शादी नहीं हुए, या उसका अभी child born हुआ ही नहीं है, और A चाहता है उसको transfer करना, किसको transfer करना, तो उसको मैं लिख देता हूँ, यहाँ, UC, C को transfer करना है, एक इसको transfer करना चाहता है, C को, जो कि इनका grandson हुगा, लेकिन C अभी क्या है, इसको मैं represent कर रहा हूँ, UC से, UC मतलब still not born, unborn child, किसको transfer करना चाहता है, एक unborn child के favor में, एक इस property को transfer करना चाहता है, और हमारा act कहता है, कि living being के बीच transfer होगा, section 5 साब से, तो उसके लिए section 13, एक situation create करता है, वो क्या कहता है, आपको transfer करना, unborn को कर लेजिए, लेकिन यह कैसे transfer होगा, it will be subject to a prior interest created, same transfer, same deed जो आप बनाएंगे, कि भाई मेरी यह जो जमीन है, मेरे पोते को मिलेगी, जो अभी पैदा नहीं हुआ, अभी existence में नहीं आया, ultimate beneficiary, पोता रहेगा, लेकिन आप ऐसे directly transfer नहीं कर सकते, क्योंकि वो जिन्दा नहीं है, ऐसे में आप क्या करेंगे, prior interest create करेंगे, और यह prior interest क्या होगा, life interest, यह क्या कर सकता है, यह के पास यह opportunity है, यह जो है, यह property में, बी का, एक कोई भी living विक्ती का, कोई भी ऐसा विक्ती जो जिन्दा है at the date of transfer, उसका क्या करेगा, life interest create करेगा, और ultimate beneficiary किसको बनाएगा, unborn child को, life interest का मतलब आप समझ गए, जब तक यह विक्ती जिन्दा है, तब तक, है property इसकी, land, enjoy कर सकता है, possess कर सकता है, देख भाल करेगा property की, लेकिन, क्या यह absolutely own करता है, the answer is no, इसके मरने के बाद के, इसके legal years के पास जाएगी, the answer is no, अब क्यूंकि अंकल है, वैसे तो अंकल का ही हक होता, इसके मरने के बाद, लेकिन अंकल ने यह transfer किसको कर दी है, unborn child को, अपने ऐसे पोते को, जो भी existence में है ही नहीं, section 13 कहता है, यह transaction valid है, in favor of an unborn child, कब यह valid होगा, दो conditions है, पहली condition यहां fulfill होती हुई है, पहली condition आपको अभी समझा रहा हूँ, पहली condition क्या है, unborn को अगर आपको transfer करना है, तो आपको एक prior interest create करना पड़ेगा, क्योंकि भाईया, transfer आप, आज की date में, अगर आप transfer करना चाहते हैं, तो जो transfer है, वो living होना चाहिए, जिन्दा विक्ति, लेकिन आप ultimately चाहते है, beneficiary बनाना, ऐसे विक्ति को, जो existence में नहीं है, तो लॉन ने उसका रास्ता दे दिया, कर सकते हैं, कैसे करेंगे, पहले आप एक limited interest create कर दीजिए, एक living विक्ति के favor में, जिसको हम कहते हैं, life interest, क्योंकि इसका सिर्फ life interest है, life interest है मतलब, जब तक जिन्दा है, वस जब तक, उसके बाद किदर पहुचेगी property, जब पहुच जाहिए, किदर, property इदर आजए, I hope you are getting this, तो 13 कहता है, एक prior interest create करके, आप ये transfer कर सकते हैं, दूसरी condition, जो section 13 लगाता है, वो बहुत ज़ादा important है, दूसरी condition, देखिए section 13 में, जो section 13 कहता है, where on a transfer of property and interest therein is created, for the benefit, अब आप follow करिये language को तो समझ आएगा, where on a transfer of property and interest therein is created, for the benefit of a person, कौन है वो person यहाँ, you see, for the benefit of a person, not in existence, at the date of the transfer, subject to a prior interest created, subject to a prior interest created by the same transfer, the interest created for the benefit of such person, किसके benefit के लिए, इसके लिए जो आपने interest create किया है, उसके लिए आगे एक बात लिखी है, shall not take effect, unless it extends to the whole of the remaining interest of the transferer on the property, that is the most important essential of 13, 13 के दो essential सबसे major है, पहला क्या, अगर आपको, अगर आपको किसी unborn विक्ति के favor में property transfer करनी है, तो दो बातें आपको fulfill करनी पढ़ेंगी, पहली एक prior interest आपको create करना पढ़ेगा, किसी living person के favor में, दूसरा, जो ultimate beneficiary है, जिसको actually property मिलनी है, इसको आपको absolute interest देना पढ़ेगा, वो सारा interest जो transferer के पास है, वो पूरा का पूरा transfer करेंगे, आप unborn विक्ति के favor में limited interest transfer नहीं कर सकते, और इसलिए मैंने आपसे कहा था, कि अंकल जीवन अंगिनत समय के लिए property control नहीं कर सकते, अब अगर इसी की जगे, अब इसी में एक चीज और समझना, अगर अंकल ये कहते, कि भाईया life, और देखिए life interest जितने चाहे create कर ले, अंकल के पास ये freedom है, life interest ये जितने चाहे create कर दे, ये हो सकता है, ये कर दे कि B का life interest, B के life interest के बाद ये पहुँच जाए किस के पास, D के पास, और D का भी क्या कर दिया है इन्होंने, life interest, D के बाद E के पास पहुचे, लेकिन ultimate beneficiary कौन है, Unborn person, अब इस Unborn person को आप limited interest transfer नहीं कर सकते, अंकल ये नहीं बोल सकते, कि भाई, एक living being भी, इसका life interest मैंने create कर दिया, Unborn का भी life interest, जो अभी existence में नहीं आया है, पुता, उसका भी सिरफ life interest रहेगा, और इसके मरने के बाद, किसी दूसरे Unborn को ये property चली जाएगी, ये अंकल नहीं कर सकते, this is prohibited under section 13, कहां prohibit हो रहा है, last की दो line, ये जो लिखा है, shall not take effect unless it extends to the whole of the remaining interest of the transferor, इनका पूरा interest जो बचा है, पूरा का पूरा आपको transfer करना पड़ेगा Unborn को, अब आप उसमें अपने लिए बचा नहीं सकते, जैसे यहां जो आपने transfer किया, इसमें आपने कौन सा interest transfer किया, limited, life interest बोले तो, limited interest, एक limited interest ही आपने transfer किया है, यह आप कर सकते हैं, लेकिन जो Unborn है, उसके favor में आप limited interest transfer नहीं करेंगे, इसको आपको absolute interest देना है, कि भाईया यह पैदा होते ही, इसकी हो जाएगी property, अब property इसके disposal पे है, property में आग लगा दे, बेज दे, कुछ भी कर दे, किसी और को transfer कर दे, अंकल का control खतम, that's what section 13 says, 14, इसी में थोड़ा सा extension और देता, अभी उसकी बात करते हैं, पहले एक बार जारा comment में बता दो, yes or no, 13 समझ आया कि नहीं, unborn के favor में भी transfer हो सकता है, दो conditions fulfill करनी पड़ेंगी, एक prior interest create करना पड़ेगा, और unborn के उखो जो interest आप transfer कर रहे हैं, that'll be an absolute interest, वो limited नहीं कर सकते, अंकल ये नहीं कर सकते, कि unborn का भी life interest, इसके मरने के बाद अगले के पास life interest या absolute, ये अंकल नहीं कर सकते, अगर समझ आ गया है, yes लिख के बता दीजिए comment में, तो मैं 14 add-on कर दूं इसी में, इसी से connected है, section 14 भी, चलिए, अब, alright, तो 14 बात करता है हमारा, section 14, जो हमारा बात करता है, rule against perpetuity, perpetuity को prohibit करता है, section 14, तो इसको जड़ा समझते हैं, एक अभिशेक का doubt है, मैं वह लिए, sir, what if unborn child come in existence after, हाँ, इस सब पर मैं आ रहा हूं, अभिशेक, 14 में मैं आपके सारे यह वाले, खतम कर दूंगा, क्योंकि आपने देखा कि इसका life interest create हुआ है, बी का, अगर यह पहले मर गया उस child के पैदा होने से, तो बहुत obvious दी बात है, property किसके पास आईगी, A के पास, who is the transferer, A, who is the owner, A, इसको जो life interest मिला है, life interest के बाद unborn के पास जाना है, इसके लिए यह mandatory requirement है, that the unborn should come into existence before his death, क्योंकि इसके मरने पर, भाई देखिए, एक बात ध्यान रखना, जो property है, वो property कभी भी बिना किसी के ओन करे नहीं रह सकती, यह एक important factor, property से related आपको समझना पड़ेगा, कि जो property होती है, वो ऐसी हालत में बिलकुल sustain नहीं कर सकती, या रह नहीं सकती, जहाँ पर उसे कोई, एक particular point of time पर उसका कोई माईवाप ना हो, ऐसी स्थिती नहीं बन सकती property के साथ, और इसे लिए यह बात बिलकुल clearly बताई गई है, कि unbond को भी जो अपने देखो, इस पूरे तेरा के concept पे ही वो बात है, इस तेरा के अंदर ही वो बात पूरी है, कि हम अगर unbond के favor में transfer कर रहे हैं, तो भी हमने अभी जब तक ये बन्दा existence में नहीं आएगा, तब तक भी तो इस property का, क्योंकि देखिए, जब ये बन्दा किसी और का interest create कर रहा है, absolute interest, इसका मतलब इसका interest खतम हो रहा है property से, yes or no, आप बताईए, कि ये वक्ति अगर अपना पूरा interest unbond के favor में transfer करने का मतलब, मुझसे चीज हटके आप पास आगे, that's what it means, मुझसे चीज हटेगी और आपके पास आएगी, तो भाईया आप वो खाली vacuum में तो नहीं रह सकती चीज, अभी इसलिए हमने क्या करा, बी का interest create कर, कि ये माई बाप होंगे उस property के तब तक, लेकिन माल लिजिए, जिसके favor में ultimate beneficiary जिसको बनाया है, वो अभी existence में आया है नहीं, और बी पहले निपड़ गए, तो ये property will come back to this person, क्योंकि इसने life interest create किया था, अगर बी के favor में absolute interest हो जाता, तो फिर आप unmon को तो देते ही नहीं, और बी के favor में अगर आप absolute interest create कर देते, तो बी के मरने के बाद ये property बी के legal years को मिलती, लेकिन क्योंकि यहाँ पर life interest create जिया है, इसके मरने के बाद the property comes back to A, I hope Abhishek I have answered your question, तो वापस उसके पास आ जाएगी, आप देखिए, section 14 की जो अपन बात कर रहे हैं, कि भाई section 14, rule against perpetuity को बता रहा है, तो अभी तो हमने कहा कि इसके favor में आप absolute interest create करेंगे, लेकिन ये जो चीज है absolute interest create करने वाली, ये बहुत strict ना हो जाएगे, अंकल को control करना है, अंकल के उपर restriction लगाये जाने जरूरी है, कि वो indefinite period तक अपनी property control ना करें, लेकिन थोड़ा सा relaxation section 14 देता है, 13 ने तो restrict क्या कर दिया, कि आप unborn के favor में कर दो, बस absolute interest transfer करोगे, उसके बाद मतलब नहीं है, 14 अंकल को ये permission देता है, section 14 इन अंकल को ये permission देता है, कि आप जो है अपनी property में multiple life interest create करते रही है, उससे हमें कोई समस्या नहीं है, क्योंकि life interest किसके favor में आप कर रहे हैं, जो जिन्दा है, और कोई विक्ति अगर आज जिन्दा है, तो एक limited समय तक उसकी आयू है, बहुत से बहुत और हर आदमी जो आज की डेट में जिन्दा है, उसको 100 साल के अंदर मन नहीं है, तो इस से दाद आप वैसे भी 25 life interest create कर लीजे, कि B के मरने के बाद, C, C के मरने के बाद, D, E, F, G, H, जितने भी, लेकिन हर वो वैक्ति कौन है, आज की डेट में जीवित है, जीवित है मतलग max to max, यह सब के सब कितने साल जीएंगे अगले, मुश्किल से 100 साल, not more than that, तो यह चीज तो sorted है, कि 14 केता है, चलो अब life interest जितने चाहे कर लो, लेकिन जहाँ आप कब तक interest को limit कर सकते हैं, living वैक्ति के एक favor में, कितने भी living वैक्ति के favor में, आप life interest कर सकते हैं, और उसके बाद 13 आपको permit करता है, unborn के favor में भी कर सकते हैं, लेकिन absolute interest transfer करना है unborn को, और यह कहता है section 14, कि आप ये भी impose कर सकते हैं, कि ये जो आपका interest create होगा in favor of unborn, वो कब create होगा, when he'll attain majority, या फिर जब ये वक्ति 18 साल की I.U. का हो जाएगा, तब इसको मिलेगी, ये भी आप कर सकते हैं, आप बिलकुल ये भी कर सकते हैं, ये power कौन देरा, 14 देरा है, 14 आपसल्यूटली आपको indefinite period, तक अपनी property को control करने के अधिकार से बचाता है, रूखता है, लेकिन क्या freedom देता है, कि life and trust आप जितने चाहे create करते रहें, unborn के favor में जब आपने कर दिया, उस पे आप क्या condition impose कर सकते हैं, कि ये unborn जब 18 का होगा, तब इसका interest create होगा, तब इसको ये property मिलेगी, ये condition आप impose बिलकुल कर सकते हैं, लेकिन अगर uncle ने माल लीजी एक transfer की deed बनाई, उसमें उन्होंने life interest create किया B का, और उसमें ये लिख दिया, कि B का life interest है, और इसके बाद जो ultimate beneficiary है, वो C होगा, जो कि अभी existence में नहीं है, और इसको जो interest मिलेगा, इसके 25 साल के होने पे मिलेगा, कब मिलेगा, वेन ही लटीन दी इज आफ 25 ये इस इंवालेड, ये अलाउट नहीं है, अठारा साल के बाद आप उसके interest creation को postpone नहीं कर सकते, कब तक postpone कर सकते हैं, जब तक ये unborn व्यक्ति major ना हो जाए, अठारा साल का ना हो जाए, उसके बाद आप postpone अगर कर रहे हैं, तो वो valid नहीं है, and that's how this rule against perpetuity restricts a person from controlling the property for an indefinite period, I hope you got this, अब जरा एक बार language पढ़ लेते हैं, तो पूरा समझ आ जाएगा, 14 देखिए जरा, वेरिक्ट में, 14 says, no transfer of property can operate to create an interest, which is to take effect after the lifetime of one or more persons living at the date of such transfer, जित्ते लोग जिन्दा हैं, उनका आप life interest create करते रही है, उसके बाद की कहानी क्या है, and the, देखो, अगर आप 14 दंग से पढ़ें, तो जो starting language है, वो है, no transfer of property can operate to create an interest, which is to take effect after the lifetime of one or more person living at the date of such transfer, and the minority of some person who shall be in existence at the expiration of that period, and to whom if he attains full age, the interest created is to belong, कहने का मतलब 14 ये समझाना हमको चाहरा है, कि अगर कोई भी इस तरीके का transfer होता है, जिसमें interest जो create हो रहा है, वो आप कैसे कर रहे हैं, कि आपने जीवित व्यक्तियों का life interest create किया, और साथ में आपने ये कर दिया, कि जो unborn person है, जो अभी existence में नहीं आया है, उसके major होने के बाद की, अगर आपने कोई date रखी है, उस transfer को operational होने के लिए, तो ऐसा transfer valid नहीं होगा, अगर आपने transfer में ये condition डाली है, या आपने किसी property के transfer को operate तब आप करवाना चाह रहे हैं, कब life interest खतम होने के बाद, unborn person के पैदा होके major होने के बाद, अगर आप उसे operational करा रहे हैं, तो ऐसा transfer valid नहीं होगा, ये transfer invalid होगा, इसका मतलब क्या हुआ, कि आप maximum कब तक postpone कर सकते हैं, transfer के operation को, तो जब तक life interest है तब तक, unborn के 18 साल के होने तक, जैसे ये unborn 18 का होगा, अब ये interest इसको मिलना चाहिए, अगर आपने deed में ये लिख दिया, कि भई या B का हम life interest create कर रहे हैं, ultimate beneficiary हमारा C होगा, जो अभी पैदा नहीं हुआ है, और ये transfer operate होगा, या इसको property मिलेगी कब, जब ये, इसका interest create, अच्छा, अभी कुछ और बाते हैं, उसको भी समझेगा, इसलिए थोड़ा सा terms पे, careful running की ज़रूरत है हमें, कि B का तो life interest create किया है, एक unborn व्यक्ति के favor में interest, लेकिन आप ये कह रहे हैं, इसका interest कब create होगा, जब ये 19 साल का होगा, क्योंकि आप क्या कर सकते हैं, till the age of majority, आप इस operation को postpone कर सकते हैं, आप ये बोल सकते हैं, कि life interest create होगा, B का, इसके बात जो unborn है, वो जैसे ही 18 साल का होगा, property उसकी हो जाएगी, that is valid, इसके beyond अगर आपने, इस transaction को operational बनाया, in that case, this transaction will not be valid, ये बिल्कुल वैलिड नहीं होगा, I hope you got this, अब जड़ा एक बार, yes लिखके बता दो भाई, अगर समझा आ गया हो तो, तो फिर कुछ intricacies की अपन और बात करेंगे, consequences की, मतब थोड़ा सा अगर ये बैठ रहा है, बेजे में तो, कुछ दो-चार पॉइंट सा और थोड़े टेक्निकल हैं उसकी बात करें, तो मज़ा आए कुछ, बताओ भाई, आया, yes, no, कुछ, बताइए, yes, clear, all right, चलिए, so, this is 13 and 14, 13 और 14 बिसिकली क्या कर रहे हैं, 13 अनबाउन को ट्रांसवर करने का अधिकार दे रहा है, with certain conditions, क्या conditions हैं, कि अनबाउन को आपको ट्रांसवर करना है, तो आपको एक prior interest create करना पड़ेगा, और वो जो prior interest आप create कर रहे हैं, उसके बाद जब अनबाउन के पास property जाएगी, उसका interest जब arise होगा, तो वो interest absolute होना चाहिए, वो limited interest आप नहीं कर सकते, यह 13 कहता है, 14 कहता है, कि भाईया ठीक है, आपने अनबाउन के favor में जो ट्रांसवर किया है, उसको भी आप postpone कर सकते हैं, till his majority, जब तक यह अनबाउन 18 का ना हो जाए, तो तक इसका interest क्रेट नहीं होगा, यह आप कर सकते हैं, 18 के beyond आप यह नहीं कर सकते, that's rule against perpetuity, which is given under section 14, अब एक सवाल और अभी शायद किसी ने, अभिशेक ने शायद यह question किया था था न, कि सर, जिसके favor में life interest create हुआ है, अगर यह पहले मर जाए, वो बच्चा पैदा ही ना हूँ, तो फिर क्या होगा, तो भाई, property इधर आ जाएगी बापस, अब एक सवाल मेरा आप से है, कि अंकल ने transfer किया life interest, और इन्होंने बोला, कि यह जो unborn है, इसको कब मिलेगी property, जब यह 18 का होगा, यह completely valid as per 14, कि इसको इसका interest कब create होगा, 18 का होगा जब, तो 18 का जब तक यह नहीं हो रहा है बच्चा, तब तक इसका कैसे interest है, क्योंकि transfer तो आज ही हो गया, transfer तो तब हो गया, जब यह पैदा भी नहीं होगा है, transfer तो आज ही हो गया, बात समझ रहे हैं, अंकल ने unborn के favor में, property transfer आज ही कर दी है, लेकिन वो interest effect में कब आएगा, when he'll become major, when he'll attain the age of majority, तब उसका interest create होगा, तो फिर अभी उसका क्या interest है property में, जब तक यह बच्चा, अभी 18 साल का new उपाया लेकिन, और अंकल ने बहुत clearly यह लिखाए, कि आपका interest upgrade हो जाएगा, जब आप 18 के हो जाएगे, तो अभी इस बच्चे का interest कैसा है, यहां से एक important concept arise होता है, अब देखिए यह जो interest है ना, इसको भी यह ध्यान रखना है, आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन भूलना मत नहीं, तो सब हचपच हो जाएगा जो पढ़ा है, देखो अब एक बात समझना, जब भी property में interest creation की बात होती है, तो यह जो property में आप interest create करते हैं, इसका अलग-अलग grounds पे classification होता है, एक तो हमने क्या पढ़ा, absolute interest, absolute का opposite क्या होता है, partial interest, absolute माने पूरी तरीके से आपने उनर बना दिया, partial माने limited interest, partial यह इसको क्या बोलते हैं अपन, limited interest, life interest create कर दिया, tenancy आपने दे दी, license दे दिया, यह सब भी property में interest है, लेकिन यह सब limited है, तो interest एक तो यह classification है, या तो absolute होगा या फिर, partial है limited होगा, ऐसे ही, वो interest कब accrue होगा, कब arise होगा, इस ground पे भी, इन interest को दो पार्ट में, property में create होने वाले interest को, depending on the date of its accrual, दो पार्ट में divide किया गया है, one is vested interest, वन इस vested interest, and the other is contingent interest, यह कब arise होते हैं, उसके ground पे classification है, vested और contingent, अब समझेगा, vested interest वो होता है, जो immediately effect में आ जाए, interest west होने का मतलब, आज वो effect में आ जा, that's vested interest, contingent interest का मतलब, कि it will come into existence, on the happening of some uncertain, contingent का मतलब समझते हैं, इंडियन कॉन्ट्राक्ट के section 31 में भी पड़ा था ना, contingent contract, contingent का मतलब ही होता है, which is dependent on something which is not certain, if it is dependent on something which is certain, वो contingent नहीं, वो contingent नहीं है, so if a thing is dependent on something which is not certain, that's contingent, so contingent interest कब अराईज होगा, कब अक्रिय होगा, कब फोर्स में आएगा, तो वो तब आएगा, जब वो contingent event हो जाए या ना हो, जिस भी condition पे वो बेस्ट है, vested interest क्या है, effect में आ गया, that's vested, कि आज से आपकों इंट्रेस चालो, that's vested interest, I hope you're getting the difference, अब समझना है एक बात, तो vested, देखिए, अगर मान लीजिए, एक विक्ती ने अपनी property, दूसरे के favor में transfer करी है, और कोई समय नहीं बताया, interest vested होने का, या create होने का, कोई समय नहीं बताया, उन्होंने बस लिख दिया, कि मेरे ये ये property, transfer मैं कर रहा हूँ, भीको, sale deed बना दी, अमाली जी gift deed बना दी, और clearly लिख दिया, कि भाईया ये property तुम्हारी है, अगर सिर्फ ये लिखा है, कोई specific time नहीं बताया, interest vested होने का, तो interest कब vested हो जाता है, immediately, इसको कहते हैं vested interest, immediately हो जाता है, अगर आपने कुछ mention नहीं किया है, तो वो vested interest ही create किया है, वो immediately impact में आ जाएगा, ये effect में आएगा, लेकिन अगर आपने कोई condition डाल दी है, जैसे for example, माल लिजीए, ये जो है, ये piece of land है, एका, इस इस पीस आफ लांड, और बी जो है, he owns a house, एक घर है, जो कि इसका है, बी का ये घर है, ठीक, एका ये land है, बी का घर है, ए ने ये land transfer किया है, in favor of B, लेकिन ए ने deed में लिखा है, कि ये land में आपको transfer करता हूं, इस शर्त पे, या ये land आपका हो जाएगा, अगर आप अपना ये घर, a ने क्या लिखा है, कि ये land आपको मैं दे रहा हूं, subject to a condition, या ये land आपका हो जाएगा, अगर आप अपना ये घर, किसको बेच देंगे, c को, c को बेच देंगे, a ने transfer कैसे किया, with this condition किया, कि अगर, b अपना घर, c को transfer करेगा, तो ये land किसका हो जाएगा, b का, that is contingent, अब ये दोनों संभाव नहें हैं, b अपना घर transfer करे, यहाँ ठीक है, party के control में है, इससे कोई फरक नहीं पड़ता, but it is conditional, it is contingent, कि b अगर c के favor में, इस घर को transfer करेगा, कभी इस land में, b का interest create होगा, b का interest जो है, it is subjected to this condition, and hence, b का जो interest है, वो कैसा है, contingent है, कैसा interest है, contingent interest, अब आईए ज़रा, 19-20 को एक बार पढ़ते हैं, तो और आपके समझ आएगा, जैसे मान लिजे, एक और समझी, a ने कहा, कि भाईया, ये जो piece of land है, ये किसको मिल जाएगा, b को, on his attaining, क्या लिख दिया भाई साब ने, कि ये जो land है, ये b को मिल जाएगा, on his attaining, the age of 25, unborn नहीं है, वो जिन्दा है, तो अभी पिछले वाले से, confused मत होना, कि वहाँ आपने 18 बताया, वो unborn के लिए, ये जिन्दा व्यक्ती है b, आज ही जिन्दा है ये, जब transfer हो रहा है, a ने क्या लिखा, this land is transferred to b, on his attaining, the age of 25, जब ये 25 का होगा, तो इसको मिलेगा, क्या ये contingent है, बताएए, yes or no, क्या ये contingent है, कि ये land में, b का interest का create होगा, जब वो 25 का हो, is it contingent, yes or no, ये प्री में भी सवाल आता है, कि किसी particular age का होने पे, अगर हमने interest create करने की बात करी है, तो वो vested है, कि vested है मतलब आज से ही चालू हो गया, contingent है माने, जब वो age attend कर लेगा, उसका impact भी आपको बताता हूँ, तो एक difference और आपके समझ आएगा, vested और contingent के बीच का, बताओ भई, contingent है क्या, कि नहीं है contingent, चलिए, 19 पढ़िए ज़रा, तो थोड़ा और शायद समझ में है, 19 और 21, दोनों में बात करे गई है, 19 vested को deal करता है, 21 deal करता है, contingent को, ठीक, दोश्यन्द कह रहा है contingent नहीं है, अच्छा, दोश्यन्द अगर यह 20 साल की उमर में मर जाता है, मान लिजे, at present B is 18, at present B is 18, और transfer किस condition के साथ, मतलब, transfer क्या हुआ है, कि 25 का हो जाएगा, तो इसका interest क्रेट हो जाएगा, what if he dies at 18, what if he dies at 18, चलिए, 19 पढ़ते हैं जरा, section 19, vested interest, where on a transfer of property, an interest therein is created, in favor of a person, underline कर लेजिए, without specifying the time, when it is to take effect, अगर आपने एक transfer किया है, दूसरे व्यक्ति के favor में, बिनाट समय specify किये, आपने specify नहीं किया है, कि ये transaction कब effect में आएगा, तो वो transaction या वो interest कैसा होगा, vested interest, जो अभी मैंने आपको बताया था, इदर, कि अगर आपने, समय specify नहीं किया है, तो interest कैसा होगा, vested, so देखिए, in the time when it is to take effect, और, sorry, और in terms specifying that, it is to take effect, forthwith, या फिर आपने क्या, या तो आपने specify ही नहीं किया, तो भी vested interest, या आपने किया है, कि it is to take effect, forthwith, forthwith का मतलब क्या होता है, immediate, forthwith का मतलब क्या होता है, immediate, अभी ही, या अगर आपने specify किया है, तो भी vested interest है, so आगे देखिए, without specifying the time, when it is to take effect, और in the terms specifying that, it is to take effect, forthwith, और, या फिर, और, on the happening of an event, और, on the happening of an event, which must happen, which must happen, such interest is vested, unless a contrary intention appears, from the terms of the transfer, यह line भी बहुत important है, unless a contrary intention appears, from the terms of the transfer, अगर parties का intention देखा जाना है, literal language, अगर कुछ कह रही है, लेकिन parties का intention, कुछ और प्रतीत हो रहा है, पूरा document पढ़के, तो जो पूरा document है, transfer का, उसको पढ़के, जो interest प्रतीत होता है, parties का, वो ही मानने होगा, उससे decide होगा, कि interest vested था, या contingent, अब जैसा मैंने कहा, कि भाई देखो, vested और contingent interest भी न, बड़ा लंबा है discussion, cases है, जिसमें यह कहा गया है, कि literally, या एक particular clause को नहीं देखना है, court को जब यह determine करना है, कि जो transfer में, जो interest create किया गया है, वो vested है या contingent, तो आपको overall document को analyze करके, parties के intention को ultimate करना, वो सब कहानी अलाग है, भी फिलहाल उसमें नहीं जाएंगे, एक overview जानिए आप, तो इसको समझेए ज़रा, जो 19 में, तीन बातें कहीं गई हैं, कब-कब interest vested होगा, पहला, अगर आपने कोई समय specify नहीं किया, तो interest vested है, दूसरा, अगर आपने ये clearly specify कर दिया है, कि अभी ही interest आपका effect में आ जाएगा, immediately, forthwith, तो interest vested है, तीसरा, अगर आपने interest create किया है, on the happening of certain event, which is certain, which must happen, जो होना ही है, that is also vested interest, जैसे, आज मैंने एक property, transfer कर दी B के नाम पे, और मैंने लिख दिया, that it is to take effect on 1st of January 2024, अगर मैंने ये लिख दिया, अपने deed में, कि I am transferring my interest in this property to B, which will take effect on 1st of January 2024, अब आप बताईये, ये जो interest effect में आने वाला है, ये एक event के happening पे है, एक तारिक को होना है, एक तारिक आने पे ये effect में आना है, क्या एक तारिक आना certain है, क्या it must happen, कि 1st January 2024 आएगा ही, पताईये, बहुत सिंपल लॉजिक से अपन इस बात को समझेंगे, वेस्टेड और कंटेंजेंट, अगर ये लिखा है, कि एक जन्वरी 2024 को, this is to take effect, क्या कहेंगे आप इसे, is it vested, बताईये, is it vested interest, क्योंकि हमने इसको, कभ effect में ला रहे हैं, on the happening of a future event, कि एक तारिक आएगी, तभी effect में आएगा, आपको ये decide करना है, whether this event is certain or not, it must happen or not, जो 19 में लिखा है, तेका है रहा, on the happening of an event, which must happen, such interest is vested, तो भाईया, येस, एक जन्वरी तो अना ही है, चाहे आप new year मनाएं, या ना मनाएं, चाहे आप का, अगले साल, judicial selection हो या ना हो, साल तो बदलेगा, date तो change होगी, मैं अगर सुबह एक deed बना रहा हूं, कि शाम को ये properties की हो जाएगी, तो शाम तो होगी, या छे बजएगा time लेका है, तो छे तो बजएगे है, वो तो inevitable है, it must happen, it must happen, तो ये interest कैसा हो जाएगा, vested, अभी ही effect में आ किया है, ये, ये जो interest है, ये अगर मैं कह रहा हूं, कि एक तारिक को effect में आएगा, तो ये किसी भी event के होने पे, अगर मैंने interest create किया है, और वो event कैसा है, वो event अगर certain है, वो event अगर certain है, तो जो मैंने interest create किया है, वो effect में तो एक तारिक को आएगा, that is correct, एक जनवरी मैंने लिखा है, तो एक जनवरी को effect में आएगा, लेकिन ये interest कैसा है vested interest, कैसा interest है vested, अगर हम ये कह रहे हैं, अब इसी में जो मेरा सवाल था, अगर हम ये कह रहे हैं, कि मैं अपनी property एक ऐसे बच्चे के favor में transfer कर रहा हूं, जिसकी उम्र आज 18 साल है, और deed में मैंने लिखा है, कि this interest is to take effect when he attains the age of 25 years, आज वो 18 साल का है, और मैंने लिखा है, that this transaction is to take effect when he attains the age of 25 years, अब बताईए जरा, इस इट जो interest create कर रहा हूं मैं, ये contingent है या vested interest है, कैसा interest है ये, ये vested है या contingent, व्यक्ति के 25 साल का होने पे, interest effect में आना है, is it vested or contingent, tell me, कि राधिका का कहना है contingent, नंदिनी का कहना है contingent, what about others, और लोग बताएं भाई, वो व्यक्ति 25 साल का होगा, certain है कि uncertain है, बताईए, contingent event है, या it must happen, कि जो पैदा हुआ है, वो 25 साल का हो गई, is it like that, क्या यह ऐसा event है, जिसको आप कहेंगे, that it must happen, answer is no, यह subjective, 18 का है, हो सकता, 19, 20 पेट अपक जाए, कोई certainty नहीं है, 25 साल की यह रटेन करेगा, कोई certainty नहीं है, it is contingency, so the interest which is created on such terms is contingent interest, it is contingent interest, तो भईया, ध्यान रखियेगा, किसी particular date अगर आपने बताई है, तब तो वो vested interest create किया है, लेकिन अगर आपने age बताई है, तो वो conditional है, वो contingent है, दुशंत का एक डाउट है, सर वोट हापन से vested interest is created, can that person having vested interest use that property of exercise, any legal right, example transfer, take place on, देखो भाई, vested interest, जब आप vested कर रहे हैं, effect में वो तभी आएगा, effect में तभी आएगा मतलब, इसका मतलब यह, कि उस वेक्ति की property तभी होगी, और जब तक आपकी हुई नहीं है, आप उस property को deal नहीं कर सकते, हाँ, यह भी ज़रूर किया, यह ज़रूर किया जा सकता है, कि interest आपने west कर दिया, लेकिन enjoyment postpone कर दिया, अगर आपने, ध्यान से जुनना मेरी बात, अगर आपने किसी वेक्ति के favor में property transfer तो कर दी है, लेकिन उसके enjoyment को postpone कर दिया है, तो इसका मतलब वो interest contingent नहीं होगा, वो vested ही रहेगा, वो interest vested ही रहेगा, आपने सिर्फ क्या किया है, enjoyment postpone कर दिया है, जैसे, एक person जो कि आज 18 साल का है, उसके favor में मैंने property transfer करी है, which is to take effect on 1st January 2024, but the property will be available to him for possession and enjoyment on 1st January 2025, मैंने क्या कहा, the transfer is to take effect on 1st January 2024, but the person जिसको मैं transfer कर रहा हूँ, will take the possession and he'll be able to enjoy the property from 1st of January 2025, तो क्या interest vested नहीं रहा, न, वो vested, है, वो interest vest एक तारिक कोई हो गया, आप देखिए, west होने का मतलब क्या हुआ, interest vest हो गया मतलब, इस बात को समझना, interest vest होने का मतलब यह है, कि अगर माल लीजिए, मैंने यह कर दिया, यह जो land transfer किया है, तो अंकल जी ने यह जो land transfer किया है, किसको हमारे, बी को जो इन्होंने land transfer कर दिया है, इन्होंने क्या कहा, कि this transfer is to take effect on 1st January, 1st January 24, ठीक है, but he'll get the land to enjoy and to have the possession on, possession कब दे रहे हैं हम, possession को इन्होंने क्या किया, postpone कर दिया, कि भाईया, possession, या फिर enjoyment, सुनको कब मिलेगा, property का, 1st January 25, 2015, 25 को मिलेगा, I hope that is clear, अब समझना बात इदर, अब है काम की बात अपने, basically vested और contingent के effect की बात कर रहे हैं, interest vest आपने कब कर दिया, क्योंकि हमने date दी है, इसलिए vested interest है, because it must happen, so ये क्या हो गया, vested interest, interest vest हो गया, कब हो गया, 1st January 2024, अब अगर मान लिजिये, अब दिमाग लगाना जरा, अगर मान लिजिये, 1st of July 24, 1st July 24 को, if B dies, if B dies, D की अगर death हो जाती है, 1st July 2024 को, अभी उसको possession और enjoyment नहीं मिला था, कब मिलना था, 25 जनवरी, लेकिन interest vest कब हो गया, 1st July 2024, 1st July 2024 को अगर A, B मर गया, बताईए property किसके पास जाएगे, बहुत सारे confusion आपके बस इधर ही खतम होंगे, इस impact से, contingent और vested का difference, basically, जानना चाह रहे हैं, अब जरा बताईए, एक जुलाई 2024 को, एक जनवरी 2024 को interest vest हो गया, लेकिन एक जुलाई 2024 को B की मरती हो जाती है, ये property, ये land किसके पास जाएगा, ये land किसके पास जाएगा, बताईए, किसके पास जाएगा भाई, ये अभिशेक, वो ही answer करना चाह रहा था, जो तुमने question लिखा है बेटा, ये तो impact की बात अपन कर रहे हैं, अब ये property, अगर एक जुलाई को, 2024 को B की death हो गई ना बेटा, तो ये land जाएगा, LR के पास, किसके B के LR के पास, क्यों, vested interest का मतलब, it has come into effect, vested interest का क्या मतलब, क्योंकि vested interest की जो definition है, 19 में क्या कहती है, अगर आपने कोई समय निर्धारित नहीं किया है, तो interest vested है, अगर आपने लिखा है, it is to come into effect, forthwith, forthwith मतलब immediately, इसका मतलब vested interest, immediately force में आता है, तो एक जनवरी को अगर interest west होना था, तो अब ये west हो गया, है, हो गया मतलब you are the owner of the property, अब अगर आप मर गये 6 मेने बाद, भले ही enjoyment और possession नहीं मिला है, लेकिन अगर B की मृत्ति हो गई, तो property किसको transfer होगी, इसके legal representative को, अब एक बात और समझना यहीं पे, मान लीजिए, date नहीं लिखी अंकल ने, transfer की, अंकल ने क्या बोला, कि मान लीजिए, ये व्यक्ति, मान लीजिए, B जो है, आज की rate में, इसकी IU है 18 साल, 18 years का ये है, अंकल ने क्या बोला, A ने, कि ये जो land मिलना है, किसको B को, B को जो ये land मिलना है, जो interest create होना है B का, वो कब होना है, When he'll attain the age of 25 years, ठीक है, अंकल ने क्या बोला, When he is to attain, When he'll attain the age of 25, तब interest इसका create होगा, यहाँ इस interest को बेटा, क्या बोल रहे है अपन, क्योंकि ऐसे event के happening पे है, जो की, जो की certain नहीं है, 25 का हो, इसको इसको ये property मिलनी है, 25 का होगा, तब इसका interest create होगा, अगर 25 का होने पे interest create होना, इसका मतलब कैसा है, contingent interest, अब contingent interest का क्या मतलब, अब बात समझना, ये contingent vested कब बनेगा, वेन ही लटेन दी इज ऑफ 25, अभी जो interest create होगा है, आज से, अंकल ने तो transfer आज ही कर दिया, आज क्या date है, 28 दिसंबर 2023 को अंकल ने property transfer कर दी है, B को with a condition कि B का interest कब create होगा, when he'll attain 25, तो अभी इसका interest कैसा है, contingent, ये vested में कब बदल जाएगा, once he attains the age of 25, जैसे भी 25 साल का होगा, इस interest will be converted from contingent to vested interest, 25 का होने के बाद 26 की उम्र में अगर ये मरता है, तो property किसको मिलेगी, B के legal representatives को, लेकिन अगर मान लीजिए, अभी वाठारा का है, 23 साल की उम्र में, B dies, 23 साल की उम्र में, अगर B मर जाता है, then this property will not go to his LR, क्यों, क्योंकि interest कैसा है अभी, contingent है, best कब होगा, vested interest कब बनेगा, when he'll attain the age of 25, तो contingent interest transferable नहीं होता, उसको आप transfer नहीं, जो आपका अभी है नहीं कैसे transfer कर दोगए, ठाड़ा आना आईए, so, अगर 23 साल की उम्र में, ये मर जाता है, तो अब आपका सवाल होगा, अब property का owner कोन रहेगा, अंकल ने तो आज interest किसका बनाया, B का, कैसा, contingent, किस बात पर contingent की 25 का हो जाएगा, तो property में interest इसका हो जाएगा, लेकिन मर गया 23 में, now the property comes back to A, और अगर A भी मर चुका है तब तर, तो it will go to A's LR, किसके पास जाहेगी बिटा, A के legal रहे, तो कि अभी property किसकी हो गए, अगर ये 23 साल की उमर में मर गया, तो property किसकी वापस interest किसका है, actually अभी भी A का ही है, वो interest actually effect में B का जो आना है, वो कब आना है, when he let in the age of 23, तो अभी interest किसका, A का ही है, इसका सिरफ कैसा interest क्रेट हुआ है, contingent, वेस्टेट नहीं, अगर वेस्ट हो जाता, तो इनका interest seize हो जाता, और इस बंदे का interest चालू हो जाता, वेस्टेट नहीं, चीक, और ये काम कब होगा, जब ये 25 का होगा, इसलिए अगर 23 साल की उमर में ये मर गया, तो property किसकी है, A की, A का ही पास रहेगी, या फिर A मर गया है, तो A के legal representatives को मिलेगी, I hope you are getting this, लेकिन अगर 25 की इज अटेंड कर ली, 25 की इज अटेंड मतला, वेस्टेड हो गया interest, अब 26 में अगर ये मरता है, if he dies at the age of 26, now the property will go to the LR of B, I hope that is clear, उफ, बताईए भाई, बताईए, इस इट क्लिया, दुशन्त का एक और डाउट है, कि अगर मैंने आज वेस्टेड इंटरेस्ट क्रेट किया, विचिस टू टेक एफेक्ट आफ्टर बनियर, लेकिन स्पेसिफाइड डेट पे, तो क्या बीच में मैं कैंसल कर सकता हूँ, यह होता है, सबसिक्वेंट के होने या ना होने पे, आप इसको सब्जेक्ट कर सकते हैं, दुशन्त, उसकी अपन बिटा भी बात करेंगे, कंडिशन प्रिसिदेंट और सबसिक्वेंट आप लगा सकते हैं, ट्रांस्वर पे, उसकी अपन भी बात करेंगे, वहाँ ये बात आपकी क्लियर हो जाएगी है, वहाँ इस चीज़ को में डील करूँगा, बताओ भाई ये, बताओ फटाक से, यह आया, समझ नहीं आया, विस्टड और कंटेंजेंट, तो अब थोड़ा आगे का भी पढ़ने, 19 में फिर पढ़ना है, लांग्वेज और 21 को भी हमको पढ़ना है, उसका exception बहुत important है, बेसिकली एज वाले का जो confusion है, वो उसके exception से हो जाता है, फोड़ा सा उसके exception की तरह, क्योंकि ट्रीट नहीं करते हैं, इसलिए समस्या होती है, वो भी मैं clear करता हूँ आपका, यह आया नहीं आया, यह लिखके बता दो एक बार, तो बढ़ जाओं आगे, इतना आया, contingent, vested, specified date है, तो vested है, age है तो, contingent है, impact क्या होगा, that's also clear, चलो, अब आते हैं 19 के letter portion पे, 19 में आगे बढ़ेंगे, तो यह सारी बातें समझ में आ जाएंगी, 19 का आगे बढ़ी है, a vested interest is not defeated, second पारा पढ़ रहा हूँ 19 का, a vested interest is not defeated, by death of the transfery, before he obtains possession, यह बात समझ में आ गई, अगर interest vested create हो गया है, तो भले ही आपको possession ना मिली हो, इस बात से आपका interest खतम नहीं होगा, defeat नहीं हो सकता, vested interest का मतलब जो effect में आ चुका है, अब वो defeat नहीं हो सकता आपकी death से, यह बात अभी मैंने आपको समझाई थी, कि अगर एक जनवरी दोहजार चौबीस को interest transfer होना था B को, तो एक जनवरी दोहजार चौबीस अगर आ गई है, इसके बाद B मरता भी है, तो property इसके पास जाएगी इसके LR के पास, उसका interest seized नहीं होगा because of his death, वो concept अपन ने समझ लिया, आगे explanation पढ़िये, explanation कहता है, an intention that an interest shall not be vested, is not to be inferred, merely from a provision whereby the enjoyment thereof is postponed, सिर्फ इसलिए कि property के enjoyment को थोड़ा postpone कर दिया है, आप ये conclude नहीं कर लेंगे, कि interest vested नहीं है, सिर्फ इस बात से, कि enjoyment या possession postpone कर दी गई है, इससे आप ये conclude नहीं करेंगे, कि interest vested नहीं है, वो बात भी मैंने आपको बताए ही न, कि हमने अगर ये कहा, that the interest is to take effect on 1st January 2024, और ये लिखाए कि the property will be available for possession and enjoyment, only on 1st January 25, तो भले ही possession या enjoyment आप postpone कर दीजिए, interest vested अभी है, इसका मतलब ये नहीं होगी, interest vested नहीं है, interest vested ही रहेगा, possession enjoyment आप postpone कर सकते हैं, so, an intention that an interest shall not be vested is not to be inferred merely from a provision, whereby the enjoyment thereof is postponed, और whereby a prior interest in the same property is given, और reserved to some other person, just because, कि एक prior interest आपने create कर दिया है, इसका मतलब ये नहीं कि आपका interest vested नहीं है, इस आपने क्योंकि एक prior interest create कर दिया है, इसका ये बिलकुल मतलब नहीं है, कि vested interest आप create नहीं कर सकते, चीक, आगे देखिए, और whereby income arising from the property is directed to be accumulated until the time of enjoyment arrives, और from a provision that if a particular event shall happen, the interest shall pass to another person, अगर आपने ये condition भी लगा दी है, कि on the happening of certain event, interest किसी और के पास चले जाएगा, इससे भी वो interest contingent नहीं बनेगा, अभी तो वो vested ही है, वो interest कैसा है, वो interest vested interest ही माना जाएगा, just because कि आपने उसमें ये condition लगा दी है, कि enjoyment बाद में मिलेगा, possession बाद में मिलेगी, या अभी जो properties से income arise हो रही है, वो accumulate होगी to a certain duration, कि जब तक आपको enjoyment नहीं मिल रहा, क्योंकि एक जनवरी 2025 को आपको possession और enjoyment मिलेगी, तो तब तक जो इससे income हो रही है, उसको एकटा कर लिया जाएगा, accumulate कर लिया जाएगा, इन सारे provision से आप ये conclude नहीं करेंगे, कि जो interest है, वो vested नहीं है, ठीक, इसके बाद 21 पर आईए, फिर 20 पढ़ेंगे, 21 देखिए, contingent interest, where on a transfer of property and interest therein is created in favor of a person to take effect only, on the happening of a specified uncertain event, क्या लिखा है, interest कैसे कब effect में आना है, on the happening of a specified uncertain event, और if a specified uncertain event shall not happen, किसी uncertain event के हुने या ना हुने पर dependent है, अगर आपका transfer, ऐसे case में, such person thereby acquires a contingent interest in the property, तो ऐसा विक्ति कैसा interest acquire करता है, contingent interest acquire करता है, जो यहाँ हमने देखा ना, कि कब property में interest create होगा, जब यह 25 का होगा, तो 25 का होना या ना होना is uncertain, है ना, ऐसे में अभी जो interest create हुआ है, बीका वो कैसा interest create हुआ है, contingent interest create हुआ है, क्योंकि हमने क्या depend किया था, कि तुम 25 के हो जाओगे, तो तुमारा interest create हो जाएगा, तो जैसे 25 के हो जाओगे, यह contingent interest किसमें बदलेगा, वेस्टेड में बदल जाएगा, और वाइसे वर्सा होगा, जहाँ non happening पे रखा है आपने, non happening पे भी dependent रख सकते हैं, आप transfer को, है ना, कि अगर यह चीज नहीं हुई, तो आपको property मिलेगी, तो जिस दिन वो नहीं होगा, उस दिन interest vested हो जाएगा, ठीक, इसके बाद exception देखिए ज़रा, यह बहुत important है, क्या लिखा है, exception, explanation नहीं है, क्या है, exception है, तो देखिए, where under a transfer of property, a person becomes entitled to an interest therein, upon attaining a particular age, आपने क्या condition डाली है, कि एक person को property में interest कब मिलना है, on attaining a particular age, and the transferer also gives to him, absolutely the income to arise from such interest, before he reaches that age, अगर आपने यह कर दिया, कि भाई ठीक है, आपने यह कहा कि interest तो इसका तब create होगा, when he'll attain a particular age, that is 25, लेकिन आपने आज से ही यह साथ में, transferer ने क्या किया, interest creation तो on attaining particular age किया, लेकिन इसमें साथ में यह कर दिया, कि आज से ही इस land की जो भी income है, ध्यान से सुनना, अगर आपने यह कर दिया, कि इस land से जो भी income arise हो रही है, वो आज से ही इसको belong करेगी, वो सब accumulate होके, इसको मिलेगी, इसका interest वेस्ट तो कब होगा, when he'll attain the age of 25, लेकिन अभी यह 18 साल का है, अगले 7 साल लगेंगे 25 का होने में, इस 7 साल में इस land से, जो भी income या profits arise हो रहे हैं, वो सब के सब इसको दिये जाने हैं, अगर यह प्रावधान आपने रख दिया है, transfer में, in that case, the interest which is created in favor of B, will become vested, कभी यह vested में हो जाएगा, कभी यह vested हो जाएगा, जब आपने भले, क्योंकि देखिए, जब आप एक age निरधारित करते हैं, तो generally interest कैसा होता है, contingent, इसलिए इसको exception में लिखा है, 21 के, exception कैसे आप create कर रहे हैं, कि ठीक है, आपने एक age पे बोला है, interest create होगा, तो होना तो वो contingent चाहिए था, लेकिन as an exception, हम यह rule बना रहे हैं, कि अगर आपने, interest create तो एक particular age पे होना लिखा है, लेकिन साथ में यह mention कर दिया है, deed में, कि भाया इस land की जो यह property की, जो income rise हो रही है, वो आपकी ही होगी, इस duration की भी, in that case, the interest which is created in favor of B, is vested, आगे देखिये लिखा है exception में, where under a transfer of property, a person becomes entitled to an interest therein, upon attaining a particular age, and the transferor also gives to him, absolutely, the income to arise from such interest, before he reaches that age, पचीज का होने के पहले जो income rise हो रही है, वो आपने absolutely इसको दे दी, और directs the income, और so much thereof, as may be necessary to be applied for his benefit, या तो इसको दे दी वो income, या इसके benefit के लिए, use करने का direction दे दिया, ऐसे किस में आगे लिखा है, such interest is not contingent, तो ऐसा interest contingent नहीं माना जाएगा, और बैटा contingent नहीं माना जाएगा, तो interest कैसा माना जाएगा, अब आप इससे ही अंदाजा लगा लिजिये, कि मैंने क्यों कहा, कि age पे अगर interest effect में आना है, तो वो contingent होता है, क्योंकि यह जो accept, यह हमने किस तरीके से पढ़ा 21 में, as an exception, exception मतलब general rule का अपबाद, तो general rule क्या है, कि अगर आपने यह mention किया है, that the interest is to take effect on attaining a particular age, it is contingent, लेकिन अगर, transferer ने यह बोल दिया है, कि यह age attain करने के पहले, भी जो income हो रहे, जब तक यह age attain नहीं कर रहा, इस बीच में जो income 7 साल में, इस land से arise हो रही है, it will also belong to be, ऐसे किस में यह interest अब, contingent नहीं रहा, और contingent नहीं रहा का मतलग, कैसा हो गया, vested हो गया, I hope you're getting this, अब interest contingent नहीं है, vested, vested मतलब immediately effect में आ गया है, यह बात समझाई की नहीं, exception, अब इस, बैसे तो, मैंने आपको पहले बता दिया, बहुत लंबा चोड़ा concept, vested और contingent का, but I'm trying my best, कि कम समय में और कम, बातें बोल के कैसे, clarity दी जाए, I'm trying my best for that, थोड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि बहुत सारे discussions होते हैं, बहुत सारे cases हैं, contingent, vested में बहुत कुछ है, मतलब मैं बता रहा हूँ ना, मैं को चार गंटे चाहिए, contingent और vested सर्फ समझाने के लिए, बट अपने पास, थोड़ी सी समय का constraint है, क्योंकि हम pre के लिए, crash course कर रहे हैं, ठीक, सो देखिए, exception की तरह इसलिए, इसको लिखा है, 21 में, that is contingent and vested, अब यहीं से, मेरा एक सवाल था, जो मैंने आपका शुरू किया था, इस unborn के case में, जहां से मैंने इस discussion को बीच में लाया, वपस उस पे आते हैं, कि यह जो unborn person है, मैंने कहा, अगर मान लिजिए, transferer यह कहता है, ए अगर यह कहता है, कि मैं यह property, मैं B का life interest create कर रहा हूँ, उसके बाद, किसका interest create होना है, एक unborn का, लेकिन वो interest कब create होना है, when he will attain the age of, when he will attain the age of 18, क्योंकि इस से ज़्याद आप postpone कर नहीं सकते, आज पर section 14, वापस आ रहे हैं अपन 1314 पे, तो अगर हम यह कह रहे हैं, कि भाई, life interest create हो रहा है property में, और हमने कहा, unborn will be the ultimate beneficiary, and his interest will be created, on his attaining age of 18, 18 साल, क्योंकि 19 नहीं लिख सकते, otherwise आज पर 14, वो invalid हो जाएगा, तो आपने क्या कहा, 18 कहुने पर effect में आएगा, तो यह विक्ति पैदा हो गया, यह बच्चा, अब देखो, अगर यह मर गया, जिसका life interest है, अगर यह मर गया, और यह unborn child, अभी तक existence में नहीं आया, तब तो property वापिस, एक पास आ गई, यह sorted, लेकिन मैं कह रहा हूँ, इसके existence में रहते, यह विक्ति पैदा हो गया, लेकिन इसका interest कब create होगा, when he'll attain the age of 18, अगर डीड में यह लिखा है, कि एक विक्ति का life interest, और unborn का interest effect में आएगा, on his attaining the age of 18 years, तो जब तक यह बच्चा 18 साल का नहीं होता, तब तक interest कैसा होगा, कैसा interest कहलाएगा, yes, अभी शेक, contingent कहलाएगा, बिल्कुल सही, जब तक यह बच्चा 18 साल का नहीं होगा, तब तक उसका interest कैसा है, या contingent क्यों, अभी तो बड़ा 21 में, if the interest is to take effect, on the happening of an uncertain event, जिसका होना जरूरी नहीं है, तो ऐसे case में, जो interest है, वो कैसा है contingent, वो interest कैसा है contingent, लेकिन यह तब होगा, जब यह condition A impose करे, कि this interest is to take effect, when he attends the age of 18, अगर simply, इस बात को भी समझना, अगर simply A ने, यह transaction किया है, कि भाई, लाइफ इंट्रेस्ट क्रियेट किया B का, और इसके लाइफ इंट्रेस्ट के बाद, C is the ultimate beneficiary, और आपने इसको postpone नहीं किया, till he attends the age of 18, आपने यह नहीं किया, आपने क्या किया, क्योंकि वो बच्चा अभी existence में नहीं है, तो as worth 18 आप यह काम कैसे कर सकते हैं, एक prior interest क्रियेट करके, तो आपने क्या किया, B का prior interest क्रियेट किया, और आपने कहा, unborn के existence में आके, आते ही उसका, या फिर आपने सिर्फ यह कहा, कि life interest B का, और ultimate beneficiary unborn को बना दिया, कोई time specify नहीं किया, तो बेटा, अभी अपनने 19 पड़ा है, अब बताईए, जब आपने time specify नहीं किया, तो B का interest कैसा होगा, सॉरी, C का interest कैसा होगा, तो 19 कहता है, जहाँ specify नहीं किया, बहाँ vested, लेकिन ये थोड़ी situation अलग है, ये situation क्या है, unborn है, पैदा ही नहीं हुआ, इसको deal करने के लिए, section 20 लिखा है, section 20 पड़िये जरा, when unborn person acquires vested interest on transfer, for his benefit, unborn person का interest, कब transfer होता है, कब vest होता है, इसके बारे में बताया है, तो इसमें देखे लिखा है, where on a transfer of property, an interest therein is created, for the benefit of a person, not then living, जो अभी living रही है, उसके favor में, आपने interest create किया है, उसके benefit के लिए, आपने interest create किया है, he acquires, underline कर लेजिए, he acquires upon his birth, तो interest vest कब हो जाता है, unborn person का, on taking birth, लेकिन आगे क्या लिखा है, unless, unless a contrary intention appears, from the terms of the transfer, अगर कोई contrary intention नहीं है, तो बर्थ पे इसका interest vest होगा, कब होगा इसका vest interest, बर्थ पे, और बर्थ पे कब, जब कोई contrary intention नहीं है, अगर मानलीजिए, A नहीं ये लिखा है, कि B का life interest create कर रहा हूं, प्रपर्टी में, इसके बाद ये प्रपर्टी जानी है, unborn के बाद, लेकिन इसका interest effect में आएगा, on his attaining, the age of 18, अगर ये लिखा है A ने, तो यहां से वो contrary intention, अपियर हो रहा है, हमें transferor का, कि भईया, इसकी बर्थ पे interest west नहीं होना है, कब होना है, जब ये 18 का होगा, हाँ, 19 तो आप लिखी नहीं सकते, उसको दो 14 ने prohibit कर दिया, आप 19 नहीं लिख पाएंगे, 18 तक आप ये काम कर सकते, लेकिन वो भी कब होगा, जब आपने ये लिखा है, जब आपने का intention अपियर हो रहा है, कि इसके major होने पर interest create होना है, अगर ये बात आपने mention नहीं करी, ऐसा कोई intention अपियर नहीं हो रहा transfer से, in that case इसका interest west कब हो जाएगा, on taking birth पैदा होते हैं, तो A ने अगर merely B का life interest transfer किया है, और ultimate beneficiary C को बनाया है, जो अभी existence में नहीं है, ऐसे case में C का interest west कब हो जाएगा, जैसे ही पैदा होगा इसका vested interest, अब भले ये तीन साल की उमर में मर जाए, property कि इसको मिलेगी, इसके legal representative को, क्यों क्योंकि पैदा होते हैं interest west हो गया था, लेकिन अगर A नहीं ये condition डाली है, बी का life interest create किया, unborn के लिए बोला, interest इसका effect में आएगा, on his attaining the age of 18, ऐसे में अगर ये बच्चा दो साल की उमर में मर गया, तो इसके legal representative को नहीं मिलेगी property, क्यों क्योंकि उस case में इसका interest अभी contingent है, vested कब होगा, 18 का होने पर, लेकिन अगर ये condition नहीं डाली गई है, तो पैदा होते ही interest, best हो जाएगा, unborn person का, that's the conclusion of 13, 14, 19, 20 and 21, वाचो प्रोविजन साथ पढ़े जाते हैं, I hope you are getting this, पूरा सर्कल समझ आया भाईया, क्या चल रहा है, क्या क्या प्रोविजन पढ़ डाले हमने इस कहानी में, वाच्चे प्रोविजन पढ़ लिया है पनने बिटा इदर, क्या क्या पढ़ लिया, इदर पढ़ लिया हमने section 13, साथ में पढ़ लिया हमने 14, फिर हमने पढ़ लिया 19, फिर हमने पढ़ लिया 20 और हमने पढ़ लिया 21 सब पढ़ लिया है I hope I was able to convey the concept to you all अब को बीच के प्रोविजन बच रहा है 15-16 भी है थोड़े ज़्यादा टेक्निकल है बट बहुत इंपोर्टेंट नहीं नाम बस आपको बता देता हूं पढ़ते हैं अपन उसको भी लेकिन वह लंबा खेल हो जाएगा आज नहीं करा पाऊंगा केस का नाम बता देता हूं वो ध्यान रखना गिरजेश दत्त वर्सेश दत्त दीन बहुत इंपोर्टेंट है गिरजेश दत्त वर्सेश दत्त दीन सेक्शन 16 का कॉंसेट ही इसमें प्रपर्ली बताया गया है बट आज ने डील करूंगा क्योंकि जनरली एग्जाम में चल पुछा जाता है ना चलिए 15-16 फिलाल चोड़ते हैं गिरजेश दत्त वर्सेश दत्त दीन का केस बस याद रखिएगा इससे रिलेटेड आप चाहें तो खुद से पढ़ना तो पढ़िएगा थोड़ा सा कंप्लेक्स है उसमें यह है कि अन्मॉन जो पैदा होता है उसमें अपने condition डाल दी उसमें son के लिए absolute interest, daughter के लिए unborn के लिए absolute नहीं किया तो coat ने कहा बएया वो valid नहीं है और subsequent transfer valid नहीं है बट अभी उसको समझने का समय नहीं है चलिए इसके बाद आते हैं अपन सीधे आजाए 17 अज़ा 17 से पहले 18 देख लिए 17 मैं बाद में बताता हूं प related provision section 18 क्या कहता है एक्सेप्शन क्रीट करता है 18 सेक्शन 18 कहता है transfer in perpetuity for benefit of public transfer in perpetuity for benefit of public आप perpetual transfer भी अगर कर रहे हैं अगर वो public benefit के लिए है तो वो related होगा तो हमारा जो यह हमारा यह जो 14 है यह किसकी बात करता है perpetuity की perpetuity और उसको prohibit करता है हमारा section 18 क्या करता है इसका exception create कर रहा है 15 16 का भी exception है लेकिन क्योंकि अपन ने उसको छोड़ा है तो फिलहाल छोड़ दीजिए 14 में हम कहते हैं कि perpetuity तक आप control property नहीं करेंगे indefinite time तक आप property control नहीं करेंगे इसलिए 14 ने एक limit बता दी है कब तक कि भाईया unbond को भी आप transfer कर सकते हैं उसके 18 का होने तक आप यह कर सकते हैं कि transaction effect में ने आएगा लेकिन उसके बाद ने यह general rule है 14 में इसका exception है 18 18 कहता है public interest में अगर आप property deal कर रहे हैं तो उस पे perpetuity applicable नहीं होगा indefinite time तक कर सकते हैं उसे control देखिए 18 में लिखा है the restrictions in section 14 16 and 17 shall not apply in the case of a transfer of property for the benefit of the public property का transfer कहां किया है आपने property आपने transfer करी है for the benefit of the public in the advancement of religion knowledge commerce health safety और इनी अधर object beneficial to mankind यह सब terms भी याद कर लेना अपरी में ऐसे सवाल भी पूछ लेता है religion knowledge commerce health safety in public interest के लिए अगर आपने मैं लीजे मेरे पास एक building थी मैंने उसको कोई trust बना दिया free education के लिए है ना तो knowledge का हो गया या religious कोई trust बना के मैंने उसको transfer कर दिया उसको perpetuity तक हम control कर सकते हैं क्योंकि वह public और religious development commerce health safety इन चीज़ों के लिए किया है तो वहां control कर सकते हैं कि वह purpose forfeit ना हो अगर वहां आप control नहीं करेंगे तो बंदा फिर उसको personal usage में ले लेगा बेजबाद देगा उसको prevent करने के लिए यह exception create किया गया है perpetuity का जिसको हम कहते हैं section 80 जो इसको ध्यान रखिएगा अब आईए जरा 17 पर इसके बाद 17 में भी एक थोड़ी interesting कहानी है अभी हम बात कर रहे थे property के interest creation को control करने की 17 किस चीज़ की बात कर रहा है कि जो income arise हो रही है property से property से जो income arise हो रही है उसके accumulation पे कुछ prohibitions लगा रहे हैं जैसे माल लीजिए एक land है या फिर एक ये building है commercial complex है किराय पे जाता है बढ़िया किराया मिलता है अब उससे जो profit या income arise हो रही है क्या arise हो रहा है profit या फिर income अगर arise हो रही है इस income का accumulation accumulation मतलब उसको इखटा करना income को accumulate करना मेरी property है transfer कर दी हमने क्या पढ़ा property जब आपने transfer कर दी हमने क्या पढ़ा section 8 में अगर ये immovable property मैंने transfer कर दी land building मैंने transfer कर दिया तो इससे जो भी income arise हो रही है क्या पढ़ा है हमने इससे जो भी income arise हो रही है वो income किसको बिलॉंग करेगी transfer को बिलॉंग करेगी transfer को बिलॉंग करेगी वो transfer होगी यह हमने पढ़ा है section 8 में लेकिन हम 17 as an exception पढ़ रहे हैं सतरा उसका exception है सतरा कहता है कि इससे जो income arise हो रही है इसका accumulation आप कर सकते हैं in certain condition and up to a certain duration duration बता है कि कब तक आप accumulate कर सकते हैं income को पहला और एक तो duration की condition impose करेगा और उसके exception भी बताएगा कि वो condition कहां valid नहीं है उससे जादा भी आप accumulate कर सकते हैं 17 क्या करेगा पहले तो हमें वो duration देगा कि कब तक आप एक property से होने वाली income को accumulate कर सकते हैं पहला काम सतरा यह करेगा दू कि कब आप उससे जादा भी accumulate कर सकते हैं इस duration के exception भी बताएगा 17 तो देखिए ज़रा यहां लिखा हुआ है where the terms of a transfer of property direct that आप property का transfer कर रहा है उसमें आपने term क्या डाल रखा है so where the terms of a transfer of property direct that the income arising from the property the income arising from the property shall be accumulated either wholly or in part during a period longer than जहां आपने accumulation इस period से ज्यादा रखा है वो valid नहीं होगा क्या है period सबसे पहले longer than first the life of the transferer जिसने माली जी एक ही विल्डिंग है जिसने transfer किया जो भी transfer कर रहा है उसकी life तक accumulate होगा कि जब तक यह जिन्दा रहेगा जब तक इस property का जो income है वो accumulate होगा यह allowed है दूसरा और भी a period of 18 years from the date of transfer या फिर जिस दिन transfer किया उससे 18 साल क्या क्या है life of transferer या फिर 18 years जो भी longer हो जो भी longer हो तब तक accumulate कर सकते हैं आगे क्या लिखा है a period of 18 years from the date of the transfer such directions shall save as herein provided be void to the extent to which the period during which the accumulation is directed exceeds the longer of the aforesaid period इन दोनों में से जो भी longer हो 18 साल जादा हो तो 18 या फिर इसकी उम्र जादा हो transferer की जो भी longer period होगा तब तक accumulate हो सकता है आगे लिखा है उसके आगे का accumulation का जो direction होगा वो void है आप सिरफ इस duration तक accumulate करेंगे उससे जादा का accumulation का direction अगर आपने दिया है तो वो होगा void जैसे अपनने परफिचुटी में पढ़ा ना कि आप interest की investing या उसके effect में आने को कब तक टाल सकते हैं कब तक postpone कर सकते हैं तो unbond के 18 साल के होने तक ऐसे ही जो income arise हो रही है उसको आप accumulate कब तक कर सकते हैं transfer से 18 साल या फिर transfer के जिन्दा रहने तक उसकी life तक आप accumulate कर सकते हैं उसके बाद आप accumulate नहीं कर पाएंगे आगे देखिए लिखा है and at the end of such last mentioned period the property and the income thereof shall be disposed of as if the period during which the accumulation has been directed to be made had elapsed उसके बाल यह accumulation नहीं होगा dispose of ऐसे हो जाएगा जैसे जो भी direction है कि इस थरीकिया कुछ direction नहीं हुआ जो transfer का impact है उसे साबसे dispose of होगा इसका जो subsection 2 है यह अब इसके exception बता रहा है मैंने आपसे क्या कहता 17 एक तो हमें duration देगा तो duration यह मिल गई कब तक accumulation होगा और इस duration के आप exception बताएंगे कि इससे जादा भी कब accumulate कर सकते हैं वो situations देखिए this section shall not affect any direction for accumulation for the purpose of इन purposes के लिए अगर accumulation आप कर रहे हैं तो यह section apply नहीं होगा यह वाली duration की condition applicable नहीं होगी लिखा है the payment of the debts of the transferor or any other person taking any interest under the transferor अगर मालीजे transfer के debt के payment के लिए transferor जो है इस property का यह जो transfer कर रहा है अगर इसके कुछ debt पे होने हैं उधार उधार है पैसा देना है वापस लोगों को उसके लिए accumulation है तो इस duration से जादा भी हो सकता इसके मरने के बाद भी profit को accumulate कर सकते हैं क्योंकि debt चुकाना है भाया मैंने अभी पहले भी एक कहानी बताई ना कि creditor ने तो क्या देख के पैसा दे दिया इसको कि जमीन जायदाद है अब यह मर गया interest खतम तो फिर ऐसे केस में उन creditors का क्या होगा तो अगर यह condition रखी गई है debt के payment के लिए अगर accumulation रखा गया है इस एक के debt के payment के लिए अगर accumulation किया गया है तो वो इस duration के बाद भी valid होगा भी देखिए the provision of portion for children और remote issue of the transfer or of any other person taking any interest under the transfer यह basically बात करता है maintenance की चाइल्ड या दूसरे issues को maintenance provide करने के लिए अगर accumulation है तो इस duration से जादा भी accumulation valid होगा थर्ड the preservation और maintenance of the property transferred अगर कुछ income आपने accumulate करी है उस property को maintain करने के लिए इसके रख रखाव के लिए तो वो इस duration से जादा भी accumulation valid होगा क्योंकि property तो existence में रहेगी न और property का maintain रहना तो जरूरी है तो वो जो income rise हो रही है अगर उसको accumulate किया जा रहा है उसका portion for the purpose of maintaining this property वो इस duration के बाद भी allowed और valid होगा and such direction may be made accordingly I hope this is clear तो यह है हमारा section सत्रा accumulation से related direction general direction यह है कि इससे ज्यादा accumulate नहीं कर सकते income को तीन exception है जहां इससे ज्यादा भी accumulate कर सकते है क्या है वो exception पहला जहां इसके debt पे होने है वो दूसरा अगर maintenance के लिए जाना है पैसा transferer को जन्हें maintain करने की responsibility है उसके लिए जाना है तो तीसरा property के preservation के लिए वहां इस duration से ज्यादा भी accumulate कर सकते हैं that's all about और तिल section 21 कि इसा भाई यह अपना आ गए किस पर आ गए है कि 21 अपना आ गए क्या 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 important बात हैं डिसकस हमने कर ली इसमें क्या क्या important बात हैं डिसकस कर ली कि पहला important discussion हमारा था अन्बॉन के favor में एक तो 6 था अपने अपने important है कि कौन से transfer नहीं हो सकते कौन से interest यह कौन सी चीजें transfer नहीं हो सकते फिर अन्बॉन हमने किया बहुत important perpetuity बहुत important साथ में पढ़ा vested contingent बहुत important accumulation दस ग्यारा बारा important है प्री में साब आता है मेरा purpose था थोड़ा सा अगर section याद कर रहे हैं तो समझ भी आए तो I hope वह purpose हमारा fulfill हो गया है पुशकर का कहना है कि सर फोर्थ exception section 18 हो सकता है क्या बेटा 18 तो अपने आप में exception है वो तो perpetuity कई देखो 17 is 17 only deals with income 17 का restriction क्या है it only deals with income whereas 18 तो कह रहा है आप पूरी property control कर सकते हैं not just income आप पूरी property control कर सकते हैं तो वो तो विलकुल है चलिए भाई so that's about some important topics तब तक क्या करना है अगर वीडियो like ने किया है तो वो कर देना है चैनल subscribe ने किया है तो वो कर देना है bell icon press ने किया है तो वो कर देना है और कम से कम कम से कम अपने जैसे दस जुडिसरी एस्परेंट्स के साथ इस वीडियो को शेयर कर देना है तो कि इतना मतलबी हो ना अच्छी बात नहीं है कि आके सब पढ़े जा रहे हो कुछ तो बटा अपनी भी जिम्मेदारी का एहसास करिए और यह काम करते जाएए चलिए था जो हमने पहले कर लिया था इसके आगे से आज हमारा डिसकेशन स्टार्ट होना है और जो सेक्शन 25 है विगनिंग है यह कंडिशनल ट्रांसवर से हो रही है so let me tell you let me first give you a brief idea about this concept कंडिशनल ट्रांसवर यह होता क्या है क्योंकि अभी तक आप बहुत सारे प्रोविजन्स पढ़ते आए हमने section 10 पढ़ा है कि अगर आपने एक ट्रांसवर किया है property का और उसमें यह condition लगा दिये कि जिस वक्ति को आपने property transfer करी है वो उस property को alienate नहीं कर पाएगा dispose of नहीं कर पाएगा तो ऐसी condition void होती है section 11 में हमने पढ़ा है जहां ध्यान देना section 11 में हमने पढ़ा है जहां absolutely आप property में interest create करते हैं absolute transfer करते हैं वहां आप उस property के enjoyment पे कोई restriction नहीं लगा सकते आपने अपना घर absolutely किसी दूसरे वक्ति को transfer कर दिया है तो उसके enjoyment को आप restrict नहीं कर सकते ऐसा section 11 ने आपको बताया था लेकिन section 11 deals with absolute transfer so देखिए on that ground के किस nature का transfer है transfer को दो parts में divide किया जाता है समझना transfer of property जो है ये दो तरीके का होता है this is very important concept अगर आगले 10 मिनट अपने मेरी बात ध्यान से सुन ली तो ये जो conditional transfer के जितने provision है सब आपको समझ आ जाएंगे तो जो transfer है ये दो तरीके का होता है एक हमारा transfer होता है absolute transfer जिसमें आप कोई restriction कोई condition कोई limitation basically prescribe नहीं करते absolute मतलब there is no condition there are no ifs and buts in the transfer ये मेरी property थी मैंने उठा के आपको transfer कर दी खटम that is absolute transfer on the contrary absolute के अलावा एक transfer होता है जिसको हम कहते है conditional ये बात समझना आपको बहुत जरूरी है कि conditional transfer भी वैसे ही valid होता है जैसे absolute transfer valid होते हैं the only difference is कि ये absolute है वो conditional है दोनों को authorize करता है transfer of property act क्योंकि अभी आपको हो सकता है by chance ये confusion आये जब हम conditions पढ़ेंगे कि ये condition लगाई वो condition लगाई तो conditional जो transfer है ये valid तो है but they are subject to restrictions जो हम पहले पढ़ चुके हैं 10, 11, 12 वो सब जो restrictions हैं ये जो conditional transfer है they are subject to that इसका मतलब जो condition आप impose कर रहे हैं transfer पे वो उन provisions के contravention में नहीं होना चाहिए क्याने का मतलब आप अगर ये condition लगा के किसी को property transfer कर रहे हैं कि आप उसको alienate नहीं कर पाएंगे तो वो condition void होगी as per section 10 हाँ लेकिन अगर 10, 11, 12 जो अदर हमने provision पढ़े आपकी condition अगर उन में से किसी एक में fall नहीं कर रहे हैं तो वो absolutely valid है ऐसा conditional transfer भी absolutely valid होता है अब एक बात और समझना एदर कि ये जो conditional transfer है इसमें जो condition होती है इसमें क्या होती है जो आपकी condition conditional transfer का मतलब क्या है it is subject to some condition condition fulfill होना जरूरी है conditional transfer का मतलब ही होता है जब आपने property transfer करी है with certain condition अब ये जो condition है न ये तीन तरीके की conditions हो सकती है जिस पे transaction depend करता है तो सबसे पहली condition होती है condition precedent का मतलब होता है जो transfer के पहले accomplish होनी चाहिए एक condition जो fulfill होगी तो transfer होगा interest west होगा दूसरी party का उसको हम कहते है condition precedent precedent मतलब जिसको पहले fulfill करना है तब वो transfer effective माना जाएगा otherwise वो transfer effective माना नहीं जाएगा जैसे मान लीजिए मैंने आपको अपनी कोई property transfer करी है with a condition की आपको 10,000 रुपे मेरे account में advance डालने है तो वो transfer तभी effective माना जाएगा जब आप 10,000 रुपे डाल देंगे that is condition precedent की जो पहले fulfill होनी है तब मेरा interest divest होके आप तक पहुँचेगा आपका interest effect में कब आएगा या आपका interest west कब होगा जब ये condition fulfill होगी ऐसी condition जहाँ impose होती है उसको कहते है condition precedent एक होती है condition subsequent या subsequent condition subsequent मतलब जो बाद में transfer के बाद transfer हो गया अब इन दोनों में अगर आपने difference समझ लिए condition precedent और condition subsequent का major outlook क्या है purpose क्या है overview क्या है अगर आपने ये बात समझ लिना तो believe me जो conditional transfer से related provision है उनको समझने में बहुत समस्या नहीं होगी condition precedent का मतलब होता है पहले condition आपको fulfill करनी है तो वो transfer effective माना जाएगा subsequent condition या condition subsequent वो होती है जहाँ transfer तो कर दिया मैंने property आपको transfer कर दी आपका interest west हो चुका है अब एक condition लगी है कि अगर वो fulfill नहीं हुई तो जो आपका interest west हो गया है वो divest हो जाएगा देखिए दो term use होते हैं interest एक तो west होना तो vested interest अपना अल्रेडी पढ़ी चुके हैं है ना और एक होता है divest divest मतलब interest seize हो जाना जो interest आपका property में create हो गया था वो अफसी हो गया हतम हो गया इसलिए ध्यान रखना condition precedent वो होती है जो fulfill होगी तो आपका interest arise होगा आपका interest effect में आएगा और condition subsequent ऐसी होती है कि माल लीजिए मैंने आपको अपना घर transfer कर दिया या मैंने आपको किराय पे दे दी property आज से अपना interest चालू मतलब आपका interest create हो गया effect में आगया उस property में लेकिन मैंने कहा कि अगले तीन मैने के अंदर अगर आपने घर occupy नहीं किया then your interest will be divested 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 मतलब खत हो गया तो ऐसी condition को कहते है condition subsequent तो कि transfer आजी हो गया है वो effect में आ गया है अब आगर आपने उस condition को comply नहीं किया तो जो interest आपका create हो चुका है जो interest आपका arise हो चुका वो खतम हो जाएगा वो interest आपका खतम हो जाएगा अगर आपने ये condition fulfill नहीं करी तो मैंने आपको घर transfer कर दिया मैंने आपको घर बेज दिया मैंने आपको घर gift दिया और फिर हमने ये रखा उसमें एक condition कि MPCJ pre clear होना चाहिए देखिए अगर मैंने आज ही आपको अपना घर transfer कर दिया तो आपका interest west हो गया create हो गया यहां interest west हो जाता है contingent नहीं होता क्योंकि transfer हो गया transfer मैंने कर दी है property आज आपको बस मैंने वो जो transfer है that transfer is subject to a conditional इसलिए उसको conditional transfer कह रहा है contingent नहीं conditional क्यों कह रहा है अपन subsequent condition पर dependent है आज आपका interest मेरे घर में create हो चुका है लेकिन अगर आपका MPCJ clear नहीं हुआ तो आपका interest क्या होगा वापस मेरे पास आएगा अभी आपका create हो चुका है आपका interest divest हो जाएगा seize हो जाएगा या खतम हो जाएगा उस property से तो condition subsequent क्या होती है जिसमें interest already create हो गया लेकिन on the happening of this event और non happening of this event जिस पे वो dependent है on that condition जिस पे वो dependent है आपका जो interest है वो divest हो जाएगा खतम हो जाएगा अब मैंने जब transfer of property act पढ़ाना आपको start किया था तभी मैंने आपको बताया था law favors vesting of interest law does not favors divesting vesting of interest मतलब मैंने आपको बताया था कि transfer of property act का जो basic crux है या जो purpose है law का जो idea है वो यह है कि property transfer होते रहनी चाहिए एक ही वेक्ती के हाथ में possession नहीं रहनी चाहिए इसी से related rules हमने पहले भी पढ़े rule against perpetuity का मतलब क्या है यही तो perpetuity का rule against perpetuity का मतलब है कि for indefinite period एक वेक्ती के हाथ में property का control या property में interest एक ही वेक्ती का नहीं रहना चाहिए इस लिए law क्या favor करता है ध्यान से सुनना मेरी बात law favor करता है vesting of interest और law किस चीज को favor नहीं करता है divesting इसको बहुत ज्यादा favor नहीं करता तो यह allowed है TPA में condition subsequent लेकिन इसको law favor नहीं करता law क्या था एक बार आपने किसी का interest rate कर दिया तो रहने दोस्कों वापिस नहीं आएगा जल्दी वापिस नहीं आएगा इसलिए आप जब provision अभी पढ़ेंगे conditional transfer के तो आप यह बात समझेंगे कि जो condition precedent है जो पहले fulfill होनी है transfer के उसका compliance strict होना जरूरी नहीं है ध्यान से सुनना मेरी बात जो condition precedent है इसका strict compliance जरूरी नहीं है यह जरूरी नहीं है कि जो condition precedent है वो exactly follow हो या strictly follow हो substantially भी आपने अगर fulfill कर दी है requirement तो भी मान लिया जाएगा कि आपने condition completely fulfill कर दी इसके लिए जरा barret निकाल लेजिए तो आप इस बात को समझते जाएंगे section 26 देखिए fulfillment of condition precedent 25 देख लीजिए पहले conditional transfer की एक transfer subject to condition हो सकता है बस 25 यह कहता है वो condition ऐसी नहीं होनी चाहिए जो impossible हो या फिर against law हो या किसी वक्ति को injury पहुँचाने वाली हो यह बिलकुल वैसा ही है जैसे contract act में हमने पढ़ा है न कि object और consideration unlawful नहीं होना चाहिए ठीक वैसे ही जिस जो condition आप impose कर रहे हैं चाहे condition precedent या condition subsequent it should not be unlawful it should not be impossible और यहां से pre के question आते है 25 के illustration से question आते है illustration बहुत important है section 25 के illustration यह देखिए a lets a farm to be on condition that he shall walk a hundred miles in an hour एक घंटे में 100 miles चलेगा तो transfer माना जाएगा transfer होगा a lets a farm to be इस condition पे वो उसको किराय पे दे रहा है farm की 100 miles उसको चलना पड़ेगा एक घंटे में this is impossible इसलिए यह lease जो है वो वॉइड है वो transfer valid नहीं माना जाएगा बस यही बाद 25 बताता है कि impossible condition पे बेजनी होना चीए unlawful condition पे बेजनी होना चीए injury पहुंचाने वाला उस पे बेजनी होना चीए इनो इलस्ट्रेशन चारों इलस्ट्रेशन बहुत important है प्री में यह पूछे जाते है इसके बाद 26 देखिए fulfillment of condition precedent की बात कर रहा है जो मैं आपको बता रहा था कि जो condition precedent है अगर वो substantially भी follow हो गई है substantially मतलब एक major portion अगर आपने उसका comply कर दिया है तो मान लिया जाएगा that you have complied the condition लेकिन subsequent में ऐसा नहीं होगा subsequent condition strictly follow होनी चाहिए और ऐसा क्यों है इसका reason समझ लेंगे तो meaning बड़े आराम से समझ में आएगा reason समझेए मैं आपको पहले कहा law किस चीज़ को favor करता है westing और condition precedent से हो क्या रहा है interest west होगा ये condition अगर fulfill होगी comply होगी तब ही मैंने जो transfer किया है वो effect में आएगा ये कहती है condition precedent इसलिए law कहता है कि जो condition precedent है जिस condition के fulfillment पे वो transfer depend करता है अगर वो substantially भी हो गई है तो हम मान लेंगे कि fully comply कर लिया है और interest west हो जाएगा दूसरे transfer ही में लेकिन subsequent के साथ क्या होता है कि मैंने आज एक transfer कर दिया है इसलिए law कहता है कि वो जो condition precedent है जब तक वो strictly follow नहीं होगी हम मानिंगे नहीं कि comply हुई है और interest जाएबस होगा नहीं उसको strictly या literally follow होना चाहिए या comply होना चाहिए 26 के illustration देखिए you will understand this जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ यहां लिखा है where the terms of a transfer of property impose a condition to be fulfilled before a person can take an interest in the property the condition shall be deemed to have been fulfilled the condition shall be deemed to have been fulfilled if it has been substantially complied with अगर आपने substantial compliance भी कर दिया है condition precedent का तो मान लिया जाएगा as if you have complied the condition जैसे illustration a देखिए यहां लिखा है a transfers 5000 to be on condition that he shall marry with the consent of c d and e एक transfer हो रहा है जिसमें 5000 रुपे transfer होने है b को इस condition के साथ कि b अगर शादी करता है किसके consent से c d और e तीन लोगों के consent obtain करने की बात करी गई है c d और e के consent से अगर b शादी करेगा तो यह transfer effect में आएगा that is condition precedent क्योंकि आप यह condition follow करेंगे तो property transfer होगी आपका interest west होगा तो law कहता है अगर आपने substantially भी comply कर लिया ना तो भी मान लेंगे जैसे आगे लिखा है देखिए e dies condition तो यह थी कि तीनों का consent चाहिए लेकिन e मर जाता है ऐसे case में वो करता क्या है e dies b marries with the consent of c and d b is deemed to have fulfilled the condition क्योंकि a मर चुका है b ने अगर इन नोनों के consent लेके शादी कर ली तो भी मान लिया जाएगा as if he has complied the condition लेना किन का consent था तीन का अगर दो का भी ले लिया इस situation में where e is dead तो भी मान लिया जाएगा that he has substantially complied with the condition अब strict या literal compliance तो नहीं हुआ है क्योंकि e का consent तो उसमें नहीं है और e मर चुका है पहली मर गया वो consent इसने नहीं लिया तो अगर देखा जाए तो strict compliance तो नहीं है तो इसका मतलब क्या सामने वाली party का interest vest नहीं होगा लो कहता है नहीं हम मान लेंगे क्यों हो गया क्योंकि substantially comply उसने कर लिया है ऐसा क्यों है क्योंकि law favors vesting of interest and law does not favor divesting of interest इसलिए 26 कहता है substantial compliance है तो मान लिया जाएगा कि you have fulfilled भी illustration बता रहा है कि अगर एक दमी नहीं है तब नहीं मानेंगे इसके बाद सीधे आईए 29 पर 26 के साथ देखिए 29 29 कहता है fulfillment of condition subsequent यहाँ पर क्या लेका है an ulterior disposition of the kind contemplated by the last preceding section cannot take effect unless the condition is क्या लेका है condition is strictly fulfilled 26 कह रहा है substantially fulfill कर दीजिए मान लिया जाएगा और 29 कह रहा है strictly fulfilled होनी चाहिए अगर strict fulfillment नहीं है तो माना नहीं जाएगा कि condition fulfill हुई है क्योंकि इस पर dependent क्या है divesting होनी है interest की interest खतम होना है create already हो गया है but it is dependent on a subsequent condition इसका भी illustration देखिए ज़रा यहाँ लिखा है a transfers रुपीज 500 to b to be paid to him on his attaining his majority or marrying a जो है वो 500 रुपे transfer कर रहा है b को किस condition के साथ कि यह transfer तो कर दिया है transfers to b to be paid to him on his attaining majority attain करने पे मिलेंगे 500 या फिर शादी करने पे मिलेंगे और साथ में proviso क्या है वो मिल तो जाएंगे शादी करने पे या majority attain करने पे लेकिन एक condition है उसमें with proviso that if b dies as minor or marries without c's consent अगर b minor रहते हुए ही मर जाता है या फिर बिना c के consent के अगर शादी कर लेता है then the 500 रुपी शाल गो टू d ऐसे case में वो कहां चले जाएंगे d के पास इसी को कहते हैं हम condition subsequent देखिए समझ यह simple सी बात है मान लीजिए a ने a ने अपना घर transfer किया b को transfer कर दिया है लेकिन एक condition लगा दी है कि अगले तीन मैने में अगर तुमने अपना जो घर तुमारे पास है जैसे मान लीजिए a जो है यह मान लीजिए एक घर transfer कर रहा है ठीक है a house किसको transfer कर दिया b को लेकिन उसने condition लगाई है कि इस transfer के तीन मैने के अंदर तुम्हारे पास जो land है ये तुम डोनेट कर दोगे अगर तुमने तीन मैने में ये land डोनेट नहीं किया transfer के बाद ऐसे case में ये जो house है ये किस के पास चले जाएगा? C के पास वो किस के पास चले जाएगा? C के पास इसको अपन कहते है condition subsequent A ने घर transfer आज ही कर दिया है लेकिन एक condition लगाई है कि transfer के तीन मैने के अंदर B के पास अपना जो जमीन है वो वो डोनेट करेगा अगर उसने वो नहीं किया तो ये जो घर B को transfer हुआ है ये कहाँ चला जाएगा? किस के पास चला जाएगा? C के पास इसका मतलब B का interest जो create already हो चुका है ये interest क्या हो जाएगा? divest हो जाएगा, खतम हो जाएगा या seize हो जाएगा? और मैंने क्या कहा? law does not favor this, divesting को law favor नहीं करता इसलिए law कहता है अगर कोई ऐसी condition लगाई है तो वो strictly comply होना चाहिए उसका substantial compliance माइने नहीं रखेगा और illustration देखिए जो यहाँ लिखा है ये जो अभी मैंने पढ़ा अगर बिना C के consent के उसने शादी कर ली या माइनर की तरह ही उसकी death हो गई तो वो जो 500 रुपे A ने B को transfer करे हैं वो किस के पास चले जाएंगे? D के पास चले जाएंगे आगे होता है B marries when only 17 years of age without C's consent अब यहाँ पर B ने शादी कैसे कर ली? बिना C के consent के शादी कर ली है So the transfer to D takes effect इसका मतलब उस condition का compliance नहीं हुआ क्योंकि condition को fulfill नहीं किया B ने जो interest उसका west हुआ था property में 500 रुपे में वो divest होके किस के पास चले जाएगा? D के पास क्यों? क्योंकि उसने शादी कर ली है बिना C के consent के So basically 29 आपको यह बताना चाता है कि strict compliance होना चाहिए जैसे हमने 26 में substantial compliance को भी allow किया है कि तीन की permission चाहिए थी एक की ले ली आप सारी दो की ले ली एक की नहीं ली तो अगर यह condition precedent है तो मान लिया जाएगा fulfillment मैं कहा रहा हूँ आप same illustrate same condition आप रख लीजए as condition subsequent कि मान लिजिए A ने B को पैसे transfer कर दिये हैं और बोला है कि अगर तुम इन तीनों की permission से शादी नहीं करोगे तो यह 500 रुपे किसी और के पास चले जाएंगे ऐसे case में अगर वो व्यक्ति से same illustration अपन लेते हैं तो आपको थोड़ा बेतर शाहिद समझ मैं C, D और E तीनों के consent से आपको शादी करनी थी लेकिन पैसा हमने आज ही transfer कर दिया पैसा आज transfer कर दिया उस पे condition subsequent लगा दी कि भाईया पैसा तो तुमारा हो गया लेकिन यह ध्यान रखना कि जब भी शादी करोगे इन तीनों का consent ले लेना पहले क्योंकि 29 यह कहता है कि condition subsequent जो है उसका strict compliance होना चाहिए और strict compliance कब होगा जब तीनों का consent होगा और अगर सिरफ दो का लिया है तो यह substantial compliance है और condition subsequent को fulfilled नहीं माना जाता अगर आपने सिरफ और सिरफ एक substantial compliance किया है तो और ऐसा क्यों है वो reason समझ लोगे तो फिर आपको confusion नहीं होगा क्योंकि law favor करता है wasting of interest लेकिन divesting को law favor नहीं करता that's the logic behind it और यह पूरा actually crux है इस पूरे conditional transfer का बहुत सारी और भी technical चीज़ें इसमें है जिनको फिलहाल तो अपन डील नहीं करेंगे बट section 27 देख लीजे उसके सामने लिख लीजे एक doctrine पे based है अब वो यह होता है कि पहले condition लगाई थी एक दूसरी condition लगाई है पहले बाली void हो तो दूसरी force में आई यह ने उस तरीके के कई सारे चीजे हैं इदर दो-तीन provisions भी हैं उससे related खेर उस detail में मैं नहीं जाऊंगा प्री के लिए उतना ज़्यादा important नहीं है concept मेरे खाल आपको अगर यह समझ आ गया condition precedent और condition subsequent का तो बहुत हद तक आप इन provisions को बड़े आराम से समझ पाएंगे 27 याद रखिएगा doctrine of acceleration की बात करता है 27 किसी से related है doctrine of acceleration अब वो acceleration कैसे होता है क्या होता है उसकी कहानी कभी और अपन समझेंगे फिलहाल जो important है वो इसको समझ ये कि ये जो condition precedent का fulfillment कब माना जाएगा और subsequent का कब subsequent condition है तो strictly fulfill होनी चाहिए condition precedent है तो substantial compliance है fulfillment भी चल जाएगा उसका reason भी मेरे खाल आपको समझ में आ गया कि बनते हैं तो ये है आपका basically conditional transfer इसी में section 31 mark करिये 31 is also important section 31 is also very important इसके illustration basically ये जो B illustration है that is very important दुशन ने illustration और मांगा है ये एक बार B देख लो तो you will get it की condition subsequent कैसे होती है so illustration B देखिये 31 का ये प्रीमे आता भी है question A transfers a farm to B provided that if B shall not go to England within 3 years after the date of the transfer his interest in the farm shall seize B does not go to England within the term prescribed his interest in the farm seizes A ने B को एक farm transfer कर दिया है आज ही लेकिन उस पे condition लगाई है कि अगले 3 साल के अंदर अगर तुम इंगला नहीं गया तो तुमारा interest जो create हुआ इस farm में वो seize हो जाएगा अब अगर B अगले 3 साल में England नहीं जाता है तो उसका जो interest create हुआ था वो seize हो जाएगा या divest हो जाएगा ये है condition subsequent ठीक? अगर वो condition subsequent fulfill नहीं हुए तो आपका जो interest create हुआ है property में वो खतम हो जाएगा वो seize हो जाएगा substantial compliance और strict compliance का क्या मतलब है simple इस illustration से समझ ये जो 26 में दिया है कि अगर A ने B को कुछ पैसे transfer पहले तो देखिए condition precedent कि भाईया A ने B से का है कि तेरो को 500 रोपे transfer करूँगा लेकिन एक शर्त है कि शादी करने के पहले इन तीनों का consent obtain करना है अब B जो है इन तीनों का consent obtain करके शादी कर लेता है तो strictly उसने compliance कर लिया condition का 500 रोपे के लिए वो entitled है लेकिन 26 कहता है अगर strict compliance नहीं भी किया है और substantial compliance कर लिया है substantial मतलब एक majority portion आपने compliance कर लिया है तो भी मान लिया जाएगा कि आपने condition फुल्फिल कर लिए ऐसे case में B अगर सिरफ इन दोनों का consent लेके भी शादी कर लेता है in a situation where E is dead अगर इन दोनों का consent लेके भी शादी करता है तो भी वो entitled होगा उस 500 रोपे के लिए because it is condition precedent पहले condition फुल्फिल करना है फिर transfer होगा क्योंकि law क्या कहता है वेस्टिंग को favor करता है कि एक वेक्ति से दूसरे को transfer होनी चाहिए property इस चीज़ को favor करता है law इसी लिए condition precedent का substantial compliance sufficient होता है लेकिन on the contrary अगर माली जीए condition subsequent है same condition आप रखके देखिए तो आपको बहतर समझाएगा कि इन तीनों का consent obtain करके ही शादी करनी है पैसा आज ही transfer होगे आपको 500 रुपे आपको मिल गए है अब एक condition है कि जब भी आप शादी करोगे इन तीनों का consent लेना है अगर इनके बिना consent के शादी करी तो वो 500 रुपे में आपका interest seize हो जाएगा और वो किसी और को मिल जाएगा ऐसे मैं अगर वो वेक्ती सर्फ दो के consent से शादी करता है तीसरे का obtain नहीं करता तो this is a substantial compliance but not a strict compliance और section 29 कहता है कि जो subsequent condition है उसका strict compliance होना चाहिए इसलिए यहाँ पे strict compliance नहीं है it is merely a substantial compliance इसलिए condition subsequent fulfilled नहीं मानी जाएगी I hope now it is clear yes all right all right all right all right प्रशान को के नहीं कुछ doubt ही कि सर आपके crash course में इतना समझ आ गया foundation course में तो अरे नहीं भाईया high court judge मुझ नहीं लेकिन हाँ law का ग्यानपन बिटा foundation में फिर क्या होता है न अब जिसे conditional transfer ही मैं दो एक दिन में पढ़ाता हूं फिर अब बहुत सारी चीज़ है न अभी 27 की आपको पूरी कहानी समझनी acceleration कैसे आ रहा है वो साब है और बहुत easy है मैं बता रहा हूं इतना interesting subject है न transfer of property act शायद आप मेरी बात को अभी believe नहीं करेंगे थोड़ा सा समय जादा चाहिए थोड़ा सांती से समझाता हूं मैं slow आदमी है अपन मेरा बहुत मतब मेरा जो interest है और मेरा जो बहुत basic nature है वो यह rapid वाला नहीं है जो आजकल आपको चाहिए न fast food fast knowledge यह rapid यह सब मेरा interest नहीं है अब a slow person आराम से चीज़ें करना पसंदे मुझे भी जीवन में और इसलिए मुझे थोड़ा सा पढ़ाना भी वैसा ही पसंदे लेकिन अभी यह crash course का purpose थोड़ा fast है एकता मैसा भी नहीं है इसलिए अपन की प्रोविजन उलाते जाएंगे बट इतना है बस की थोड़ा आपके समझ आए तो यह है आपकी condition precedent, condition subsequent और इसको अपन कैसा transfer को बोलते हैं तो इसको बेटा अपन बोलते हैं conditional transfer एक तो होता आपका absolute transfer और दूसरा होता है conditional transfer अब यही सारे provision 30, 31, 32, 33, 34 यह सब उसी से related हैं यह उसका basic concept है बाकी फिर उसके आस-पास कई सारे provision है अब अपन आगे बढ़ते हैं अपने अगले section की तरफ that is section 35 doctrine of election बहुत important concept है concept समझ लिजे फिर provision देखेंगे इसका भी जो major concept है वो आपको मैं समझाऊंगा doctrine of election का उसमें दो exception बग्यारा भी है कुछ बहुत सारे उस पर अपन नहीं जाएंगे basic concept समझ लिजे election का जो primary question बनते हैं उन सबको थोड़ा सा समझ लेते हैं तो देखिए पहले concept समझ लिजे doctrine of election basically होता क्या है जैसे मान लिजिए मेरी कोई property है उस property को बेचने का प्रयास किसी दूसरे व्यक्ति ने कर दिया है इसे लिए section 35 की पहली line में लिखा है where a person professes to transfer property which he has no right to transfer अब election अगर आपको समझना है तो पहले ये समझ जिएगा कि इसमें एक ऐसा वेक्ति transfer नहीं किये उसने property word क्या use है when a person professes to transfer when a person professes to transfer transfer नहीं किया है क्या लिखा है when a person professes to transfer professes to transfer का मतलब होता है for example contract कर लिया आपने आपने अभी transfer नहीं किया है लेकिन आपने contract कर लिया है कि मैं दूँगा तुम्हें मैं transfer कर दूँगा property और कौन वेक्ति कर रहा है है ये contract जो खुद entitled ही नहीं है उस property को transfer करने के लिए एसा विक्ति जब प्रोफस करता है transfer नहीं है please understand contract अलग होता है किसी चीज़ को transfer करने को transfer अलग होता है sale deed से sale मानी जाती है effective contract of sale से नहीं मैंने सिर्फ contract कर लिया कि मैं अपनी property आपको 15 जनवरी को transfer करूँगा तो ये merely profess है सिर्फ हमने contract किया agreement किया कि मैं property transfer करूँगा भी करी नहीं है और जिस दिन मैंने अपनी property आपके नाम लिखती that is actually transfer so यहाँ 35 में होता क्या है एक ऐसा वेक्ति जो उस property को transfer करने के लिए entitled नहीं है that person professes to transfer such a property to another अब देखिए यह जो वेक्ति है जो यह transfer profess कर रहा है वो खुद तो authorize है नहीं real owner इधर पे कोई और ही है तो अब एक चीज़ समझेगा इस election की doctrine में यहाँ पे ना तीन लोग है कौन-कौन है तो एक तो आपका है यह transfer transferer जो कि खुद authorize ही नहीं है transfer करने के लिए और यह भाई क्या कर रहा है प्रोफेस कर रहे है एक agreement कर रहे है किसी दूजरे वक्ती के साथ क्या रही है प्रोपर्टी हम तुमको देंगे transfer करेंगे जैसे भी वो gift भी हो सकता है without consideration भी हो सकता है with consideration भी हो सकता है तो यह transfer किसको करेंगे बहुत obvious सी बात है transfer को होगा यह transfer actually property है क्योंकि यह profess तो कोई और ही कर रहा इसलिए transferer यहाँ अलग है एक owner है जो real owner है उस property का और एक है आपका transfer ही यह तीन लोग है अब section 35 यह कहता है कि जब भी ऐसा कोई transferer जो खुद entitled नहीं है property transfer करने के लिए if he professes to transfer a property and by the same document जो agreement इसने किया जिसमें यह एक property which was owned by this owner मालीजे इसका एक piece of land था और यह land वो किसको transfer करने की बात करता है यह transferer यह बात करता है transferi को देने की ठीक लेकिन है नहीं उसका owner का है by the same agreement transferer ने क्या लिख दिया कि भाया यह घर तुमको transfer हो जाएगा बशरते तुमें बदले में कुछ consideration देना यह हमालीजे without consideration gift भी दिया लेकिन by the same agreement यह transferer क्या करता है इस बात को ध्यान से सुनना property तो यह transfer इसे कर रहा है साथ में एक benefit साथ में एक benefit transfer कर रहा है किसको owner को owner को क्या कर रहा है benefit क्योंकि भाया property तो actually इसकी है न वो land तो actually इसका है न तो इस भाई ने जब यह contract किया property transfer करने काब हो सकता है बदले में transfer इसे कुछ पैसे ले रहा हो या फिर gift कर रहा हो लेकिन actual owner तो यह है property तो इस वेक्ती की है तो यह क्या करता है transferer by the same document by the same agreement यह क्या करता है कुछ benefit भी confer करता है किस पे इस owner पे जैसे माल लीजे इसने कहा भाया यह agreement में कर रहा हूं transfer के साथ कि land तिरको transfer करेंगे और owner को अपन क्या देंगे 5 lakh रूप 5 lakh रूपीज आपको मिलेंगे as a benefit अब देखिए बात समझना आपके जहन में यह आ रहा होगा सवाल कि sir यह तो owner है यह नहीं तो transfer के से कर रहा है तो transfer नहीं कर रहा उसने profess किया है, contract किया है यह transfer valid तभी होगा जब इसका sanction मिलेगा किसका? इस owner का तो अब जब इस agreement से देखिए, agreement से दो चीज़े होई transfer होना है property, transfer ही को और owner को भी एक benefit मिलना है पांच अलाक रुपे अब doctrine of election यह section 35 कहता है कि यह जो owner है इसके पास दो option होंगे, इसलिए इसको पन कहता है doctrine of election because the owner has to elect क्या elect करना है जरा इसको समझ यह owner को elect क्या करना है owner को दो में से एक चीज़ elect करनी है, क्या या तो वो benefit चूज कर ले जो मिला है, तो फिर property छोड़ दे या फिर अपनी property चूज कर ले, कि भाईया तुम तो contract करा है property का, लेकिन तुमारी है नहीं property, तो हम नहीं छोड़ेंगे अपनी property, हम land रखेंगे यह पांच अलाग, अब एक बात समझना, क्या यह उनर यह कर सकता है कि यह पांच अलाग का benefit, क्योंकि इसने contract तो करी लिया, इसके साथ की भाईया, benefit confer कर रहा है अपन पांच अलाग का, क्या यह उनर दोनों रख सकता है, कि यह जो पांच अलाग मिल रहा है वो भी और property भी, तो यह equity के against बात हो जाएगी हो जाएगी कि नहीं, क्योंकि यह पांच अलाग आपको हम क्यों दे रहे थे, क्योंकि आपका land हम इसको transfer कर रहाने की बात कर रहे थे, इसलिए आपको पांच अलाग दे रहे थे, अब आप दुनों तो नहीं रख सकते, जो benefit confer हुआ है और अगर आप benefit रख रहे हैं, तो आपको property relinquish करनी पड़ेगी, आप दुनों नहीं ले सकते, एक agreement में दो चीज़े हैं, आपकी property किसी और को transfer करनी की बात है, और आपको benefit देने की बात है, बेसिकली यह doctrine जो based है, जिससे pre के questions भी बनते हैं, अगर यह concept समझ आ गया तो फिर जादा कुछ नहीं है, फिर simple सी चीज है, लेकिन एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा यहाँ पर, जो एक terminology या phrase यूज होता है, उसको चाहें तो आप लिख लिजे, no one can approbate and reprobate at the same time, इससे भी pre के question आते हैं, no one can approbate and reprobate at the same time, कहने का मतलब, आप एक read में से, या एक agreement में से, अपने benefit की चीज़ चूज कर लें, और जो आपके interest के against है, उसको set aside कर दें, ऐसा नहीं होगा, या तो आपको दोनों मानना है, कुछ नहीं मानना है, कहने का मतलब, जो benefit कर रही है, अगर आप वो मान रहे हैं, तो फिर दूसरी चीज़ आप give up नहीं कर सकते, इसलिए अगर आप benefit ले रहे हैं, तो आपको जो दूसरा term है कि property उसको transfer होगी, उसके लिए भी consent देना पड़ेगा, या नहीं आप बोलेंगे कि नहीं साब property, हमारी property दो हम रखेंगे, और हम ये benefit भी लेंगे इस पे बेस्ट है, बेसिकली आपका ये पूरा doctrine of election का concept, and that is the whole concept basically, of election, I hope you are getting this, तो ये जरूर ध्यान रखियेगा, ये जो sentence मने आपको लेखवा है, no one can approbate and reprobate at the same time, this is very important, this reflects the doctrine of election, अब देखिये doctrine of election का जो later part है, first paragraph के बाद जितनी चीज़ है, first paragraph में यही चीज़ लिखी, एक बाद रीड भी कर लेता है, यहां लेखा है, where a person professes to transfer property which he has no right to transfer, and as part of the same transaction confers any benefit on the owner of the property same transaction से वो क्या कर रहा है, कुछ benefit भी confer कर रहा है, owner के उपर, such owner must elect, either to confirm such transfer, या तो वो transfer confirm करे, मतलब property छोड़ दे, or to descend from it, या तो फिर इस transfer को acknowledge या अप्रूब ना करे, और अगर इस transfer को आप acknowledge नहीं कर रहे हैं, तो यह benefit आपको relinquish करना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा, and in the later case वही बात आगे लिखी है, and in the later case he shall relinquish the benefit so conferred, अगर आप इस transaction को approve नहीं कर रहे हैं, तो benefit आपको छोड़ना पड़ेगा, and the benefit so relinquish shall revert to the transferer or his representative as if it had been not disposed of, और यह जो prize money है, या जो benefit जो आप first paragraph के बाद लिखा है subject nevertheless उसको थोड़ा शान दिमाग से सुनिएगा, दो बातें इसमें हैं, अब ये तो election की बात हो गई कि आपको elect करना है, इसमें जो एक चीज है, अब आगे जो subject nevertheless जो बता रहे हैं, वो बता रहे हैं, is disappointed transfery के right, किसके right? is disappointed transfery मान लीजिए, owner ने क्या elect किया? owner ने elect किया, भईया, हम तो property रखेंगे, तुम benefit ले जाओ, अपना हमको नहीं चाहिए हमें तो हमारा land चाहिए, हम तो property रखेंगे, ये benefit उसने relinquish कर दिया, तो देखिए, benefit जो relinquish कर दिया ये किस के पास गया? transferer के पास, owner के पास क्या चला गया? property इधर पर गरीब बचा कौन? ये transfery, इस transferer ने, जो entitled नहीं है, property transfer करने के लिए, उसने अगर profess किया है, contract किया है agreement किया है, transfery के साथ तो he is the only one who is not getting anything out of the agreement भई, इसको वापिस मिल गया अपना benefit उसको वापिस मिल गई property अगर उसने property चूज किया in that case इसको करीब को अपन बोलते हैं disappointed transfery क्या बोलते हैं? disappointed transfery और इसके right आगे दिये गए है, इस disappointed transfery के, आप क्योंकि owner ने क्या elect किया? property elect कर ली अगर, तो इसको कुछ नहीं मिला, ऐसे case में आगे जो paragraph है, वो कहते हैं कि इसको भाईया, compensation मिलेगा, इसको क्या मिलेगा? compensation हर उस case में compensation मिलेगा, जहां ये transfery for consideration था कैसा था? for consideration, free में नहीं था ये transfer, मतलब ये जो transferor है ये जो land, इसको transfer करने का contract किया था, बदले में ये इससे consideration ले रहा में इसको compensation मिलेगा transfery को, और वो compensation कितना होगा? value of the land, इसकी value, इसका जित्ती price है, या value है, वो इस transfery को as compensation मिलेगी, इसी में एक situation और ये दी है कि मान लीजे, gratitude as transfer था, ये जो contract था ये gratitude as था, gratitude as मतलब free gift था मान लो, transferor ने gift करने का agreement किया था ये तरको मैं दूँगा, as gift ये property जो उसकी नहीं, लेकिन owner ने property चूज कर ली, तो अब इसको gift नहीं मिला, ऐसे case में compensate करने के लिए generally, generally transferor entitled नहीं होगा compensate करने के लिए, क्यों नहीं होगा? क्योंकि free contract था कोई consideration उसके लिए, gratitude था basically, gift कर रहा था वो क्योंकि इसलिए gratitude था, तो भाई, gratitude transfer था तो कोई compensation का सवाल वैसे थी नहीं उठता, लेकिन यहाँ condition लगी है कि मान लिजिए, before he could elect, owner elect करे property या benefit, इसके पहले अगर ये transferor की death हो जाती है अगर इसकी death हो जाती है या ये otherwise incapable हो जाता है transfer करने के लिए तो इसके जो representatives है ना LR है ना, legal representatives उनको इसे compensate करना पड़ेगा बात समझना इदर थोड़ा ध्यान से अगर मान लिजिए, देखिए दो condition होंगी अगर ये जो profess कर रहा था transfer, ये with consideration है पैसे वाला है, तब तो हर case में he is entitled for compensation जो उस property की value है उतने compensation के लिए विक्ती liable होगा, हर उस case में जहां consideration होना था जहां consideration नहीं था gratitude transfer था, अब इसका थोड़ा सा logic समझोगे न, तो मेरे कहल से concept समझने में आपको थोड़ी आसानी होगी logic basically इसका ये है कि माली इस transferer ने अगर gift करना था, transfery को ये gift करना चाहता था, इसका मतलब ये कुछ benefit इसको देना चाहता था अब इसके पहले कि ये उनर elect करता benefit या property दोनों में से कुछ एक इसने election अभी किया नहीं है और उसके पहले ये वेक्ती मर गया, या otherwise disable हो गया property transfer करने के लिए तो इसका जो intention था, वो क्या था इसको कुछ देना था, transfery को कुछ वो देना चाहता था, वो property देना चाहता था, या फिर एक ये भी हो सकता है कि property नहीं, तोकि वो gift कर रहा था, तो एक ये भी चीज हो सकती है कि property नहीं देना चाहता है, तो हो सकता कुछ benefit देता, इसी लिए यहाँ LR को compel किया गया इसकी, इसकी death के बाद, अगर election के पहले इसकी death हो जाती है, तो compel किया गया है कि भाईया, इस disappointed transfery को, भले वो without consideration था, उस case में भी, जितनी value है उस land की उतना मिलेगा, क्यों क्यों क्योंकि हमने क्या कहा, अगर यह वे owner बाद में जाके property elect कर लेता है, तो यह benefit किस के पास जाता है, transferor के पास, लेकिन transferor तो मरी चुका है, हम कौन सा case देख रहा है, जहाँ transferor की death हो गई है, तो यह benefit किस के पास जाता, transferor लेकिन transferor की death हो गई है, मतलब benefit किसके पास जा रहा है, जहाँ से सुनना, अगर इसकी death हो गई है, मतलब benefit किसको मिलेगा, LR को, तो इन LR को अब इसे compensation तो इस LR को अब compensation देना पड़ेगा, इस transferor को, क्योंकि इस transferor का intention था, इसको कुछ देने का, that's the logic, यह पूरा वो crux है, इस पूरे concept का, अगर यह subsequent वाला नहीं भी समझ आया है, तो बाद में इस वीडियो के live complete होने के बाद एक बार दुबारा इसको चला के देखिएगा और ध्यान से language पढ़िएगा, अगर logic समझ गए हैं, तो शायद आप उस ताकि आप कोई चीज़ें याद हो पाएं कि क्या है election, कौन से section में है, क्या option होते हैं, that is the basic idea, ठीक इसके बाद देखिए यह तो होगई election की बाद, इसके बाद 36 और 37 जो हैं, यह बात करते हैं apportionment की, कि यह जब भी कोई property का transfer होता है, उसमें apportionment कैसे होगा, देखिए समझेगा इस apportionment की कहानी को, 36 और 37 दो तरीके के apportionment की बात करते हैं, जैसे कि section 36 है यह time के हिसाब से apportionment की बात करता है जैसे मान लेजिए, एक खर है जैसे मान लेजिए A ने एक घर transfer किया है B को, that is the house यह house A ने B को transfer कर दिया और यह house जो transfer हुआ है, वो month के mid में हुआ, जैसे मान लेजिए यह transfer हुआ है 15th को 15th of January को यह transfer हुआ है B को अब मान लेजिए, इस घर में अगर एक किराइदार रहता था C was the tenant जो की rent पे करता था कितना, मान लेजिए महिने का यह 200 रुपए rent देता था तो अब January month का जो rent होगा जो income होगी, यह apportionment किसकी है, income की बात चल रही है जो भी payment होना है, property से related तो मान लेजिए, 200 रुपए C किराया देता था, तो A को कितना मिलेगा, B को कितना मिलेगा January month का, क्यों? क्योंकि को effect हुआ, 16 से यह घर किसका हो गया B का हो गया है, तो बहुत obvious और logical और prudence की बात है, कि 15 दिन का किराया इसको, that is 100 और 15 दिन का किराया, इसको that is 100, ऐसे उस payment का apportionment होना चाहिए, यह logic कहता है आपका, same बात 36 भी कहता है, ठीक, कि अगर 15 जनवरी को यह transfer हुआ है, तो 16 से यह entitled हो गया, 15 तक के लिए यह entitled, तो 100 रोपे इसको बिलॉंग करेंगे 100 रोपे इसको बिलॉंग करेंगे, बस that's what 36 says ऐसे ही ऐसे ही है आपका section 37 37 भी apportionment की ही बात करता है, लेकिन share किसका कितना है, उसके बारे में यह बात करता है जैसे मान लिजिए, किसी property को acquire किया गया है, अपन similar लेते हैं कि एक piece of land है यह एक piece of land है, इस property को A और B ने acquire किया है, मान लिजिए और A का जो share है, वो 75% है और इस land में B का जो share है, वो कितना है, 25% तो जो income इस से arise हो रही है, उसका apportionment कैसा होगा, बहुत simple सी बात है A will get 75 and B will get 25 of that payment जो भी receive हो रहा है, तो यह share के basis पे बात करता है, यह time के basis पे कि कब एक नया transfer ही आया, यह basically apportionment of benefit की या उससे payments या income जो arise हो रहे हैं, उसकी बात करते हैं, section 36 37, पस यह ही बात यहाँ पर बताई गई है apportionment से related, section number याद रखिएगा prelims में आता है, concept भी थोड़ा बहुत आप समझ गए हैं, I hope इसके बाद आजाईए important provision है हमारा 40 थोड़ा बहुत important है उसको mark कर लीजे, restrictive या negative covenant भी इसको कहते हैं जैसा कि हमने 11 में already पढ़ रखा है, कि अगर आपने किसी वक्ती को property absolutely transfer कर दी है और उस पे कोई restrictive covenant लगाया है कोई condition लगाई है कि आपको इस manner में ही enjoy करनी है, property या use करनी है, वो valid नहीं होता, लेकिन उसका एक exception पढ़ा है आपने 11 में ही, कि अगर transferer जो है, उसने एक portion retain किया है और उसके portion के immovable property के case में, अगर उसने एक portion retain किया है और उस portion के beneficial enjoyment के लिए, उसने condition impose करी है, तो वो valid होती है 40, उसी के continuation में ये बताता है, कि वो condition, subsequent transfer पे भी imposed मानी जाएगी with certain condition जैसे, एक मेरा, जो मैंने आपको 11 में illustration बताया था न, कि मान लीजिए, ये पूरा piece of land है, और इसमें let's say, इतना portion belong करता है, transferer को, यहाँ पे उसका घर है, और ये पूरा land है खाली, ये land उसने किसी और को बेचा, तो जब भी उसने ये land किसी और को बेचा, तो उसने क्या condition impose कर दी, कि भाईया, इधर पर कोई भी building का construction करोगे, तो ये ध्यान रखना, कि जो right to light और air है मेरा, वो constraint ना हो, वो restrict ना हो, ये condition valid होती है, ये हमने section 11 के exception में पड़ा है, अब 40 कहता है, ये condition subsequent transfer पे भी impose होगी, कहने का मतलब, अभी मानलो, उसने B को बेचा, ये land B अगर आगे चलके ये land C को बेचता है, तो C will also be bound by such condition notice notice होना चाहिए, वो conditions है, बस simple logic ये है इसके बाद आईये 41 41 is also very important चली, अब बात करते हैं, अपन section 41 की ostensible owner, बहुत important है pre के लिए भी, वैसे तो means का अभी question है, basic concept समझने की कोशिश हम करेंगे, so section 41 जो की बात करता है ostensible owner की इसमें एक बात समझना ये जो ostensible owner हम जिसको कह रहे हैं न ये basically actual owner नहीं होता, यहाँ पे real owner कोई और है और ostensible owner कोई और होता है, पहले इसके कुछ थोड़ा सा overview ले लिजे तो आपको concept फिर जादा बहतर तरीके से समझाएगा तो एक वेक्ति हमारे पास कौन है real owner है, जिसका जो actually property में interest रखता है, जिसका interest है और दूसरा हम जिसको ostensible owner कह रहे हैं ये जो हमारा ostensible owner है basically ये बेनामीदार कहलाता है क्या कहलाता है ये, बेनामीदार क्योंकि आपका जो section 41 है now it is subject to a statute, एक statute से subject है, आपका ये मैं आपको उसका पूरा concept अभी brief में समझा देता हूं, तो थोड़ा सा बहतर तरीके से आप इस पूरे ostensible owner के concept को मेरे खाल समझ पाएंगे but वो समझना बहुत जरूरी है क्योंकि now this provision section 41 is subject to that legislation आप चाहें तो उस Act का नाम भी लिख लेजिए मैं आपको नाम बता देता हूं उस Act का so the name of the Act is the Benami Transaction Prohibition of the Right to Recovery Property Act 1988 मतब वो ब्राकेट में है आप बस इतना लिख लेजे Benami Transactions Act 1988 कौन सा Act है? Benami Transactions Act 1988 now this provision is subject to that particular statute basically वो statute क्या बात करता है? Benami Transactions के बारे में बात करता है मैं आपको बताता हूं क्या होता है Benami Transactions क्यूं होते हैं और क्या इसका Impact है? उस पूरे Impact को अपन समझेंगे तो पहले तो एक बात समझीए कि एक तो यहां पर होता है आपका real owner और जो दूसरा person यहां scene में आएगा वो होता है हमारा बेनामीदार कहते हैं उसे क्या कहते हैं? बेनामीदार या यही आपका है कौन ostensible owner बेनामीदार देखिए भाई मेरे ख्याल शायद आपने सुन रखा हो Common Paralence में बेनामी ट्रंजक्शन प्रॉपर्टीज के बेनामी ट्रंजक्शन बेनामी ट्रंजक्शन का मतलब आपने Judiciary Crack कर लिया with flying colors बढ़िया rank के साथ उसके बाद क्योंकि आपने Judiciary Objective याद करके Crack किया है कि इसका तो B होता है इसका तो C होता है और भर पूर motivation के वीडियोज और strategy के वीडियोज देखके अगर आपने Judiciary Crack करा है तो शायद हो सकता है दोनमर का पैसा बना रहे हैं और अब आपको properties खरीदनी है उसकी तो आप क्या करेंगे खुद के नाम पे तो लेंगे नहीं है ना नहीं तो vigilance वाले अगले दिन घर पर तूट पड़ेंगे तो आप क्या करेंगे अपने किसी रिष्टेदार के नाम पे अपने पेरेंट्स के नाम पे अपने वाइफ के नाम पे ऐसे आप property खरीदेंगे इनको कहते हैं बेनामी transactions यहां real owner कौन है आप है पैसा कौन देरा property खरीदने का आप दे रहे लेकिन वो property किसके नाम पे आप खरीद रहे हैं बेनामी दार के नाम पे क्योंकि actually intention यह नहीं है कि आपको उसको benefit करना है या आपको उसको owner बनाना है आपने पिताजी के नाम पे मम्मी के नाम पे दादी के नाम पे दादा के नाम पे property बस इसलिए ले लिए कि है तो अपनी आप अभी क्योंकि vigilance का छापा ना पड़ जा इस चक्कर में आपने किसी और के नाम पे वो property ले ली है दोस्त के नाम पे ले ली अडोसी पडोसी के नाम पे ले ली इस तरीके की जो चीजें होती थी इसको prohibit करने के लिए statute है जो मैंने आपको बताया बेनामी transaction act 1988 और इसमें क्या लिखा है इसमें लिखा है कि अगर property किसी विक्ति के नाम पे registered है कहने का मतलब इस बेनामी दार के नाम पे अगर property है official documents में गर इस विक्ति का नाम लिखा है तो कोई भी दूसरा विक्ति including this person कोई भी दूसरा विक्ति इसके entitlement को challenge नहीं कर सकता law में क्या लिख दिया statute में क्या लिख दिया कोई suit या proceeding file नहीं करेगा कोई भी विक्ति ऐसे विक्ति के entitlement को challenge करने के लिए जिसका नाम है document में अब भले ही इस real owner ने खरीदा इस purpose से था कि मेरे को property रहे, मेरे पास रहे या मेरे को मिले, लेकिन उसने क्या किया था एक बेनामी transaction किसी और के नाम में तो actually अभी ये बेनामी दार ही real owner बन जाएगा. इस practice को रोकने के लिए basically ये किया गया था, लेकिन इस act में भी इसके certain exceptions हैं, कुछ exceptions हैं, जैसे joint Hindu family, अब उसमें जो manager होता है, जो करता होता है, वो खरीदा property, किसी और के नाम में या खुद के नाम में, but it belongs to the whole family, उस तरीकी की जो चीज़े हैं, उसको exception में रखा है, दूसरा ए इंडियन सोसाइटी में, हमारे custom में ये होता है, कि कोई भी auspicious चीज़ आप लेते हैं, तो generally ये है, कि किसी female के नाम से लेते हैं, husband को कोई property लेना होता है, तो वो generally wife के नाम से लेता है, वो जो concept है कि wife लक्षमी होती है, या बेटी जो होती है, daughter को लक्षमी consider किया जाता है, उ उसको exempt किया गया है, कि अगर वो चीज़ है, then it is fine, उस तरीके के transactions है, और अब, it is all, it all depends on proving the things, so उस तरीके के transactions को यहाँ, इस act में भी exempt किया गया है already, कि भाई, अगर किसी father ने अपनी minor daughter के नाम पे property खरी दिया, तो real owner वही रहेगा, real owner रहेगा का मतलब, जो transfer करने का अधिक रहेगा property को, वो किसका रहेगा, real owner का, बे नामी person का नहीं, भले, और इसी बे नामी को अपन क्या कहते हैं, ostensible owner under 41, इसी को आप क्या कहते हैं, ostensible owner कहते हैं, वो actual owner नहीं होता, अब यह हो सकता है कि document में नाम उसका हो, या फिर यह नहीं, तो भी देखने में यह लगता है, कि इस तरीके की चीज़ है, कि कोई भी यह perception बनाएगा, कि हाँ properties के, though that person is not a real owner, ऐसे owner को हम कहते हैं, ostensible owner, और 41 तो बहुत छोटी बात करता है, मैं आपको थोड़ा से larger perspective बता रहा हूं, इस चीज़ का, 41 तो merely यह कहता है, कि अगर किसी ऐसे वक्ती ने, किसी भी, कौन से, ostensible owner न किसी भी, ostensible owner ने, अगर कोई transfer किया है, to a transfery property, इसने transfer कर दी है, to a transfery, instead of real owner, और अगर यह काम, इस real owner के, ध्यान रखना, अगर यह काम, इस real owner के express or implied consent से हुआ है, in that case, the transaction is valid, transfery के पास, अधिकार आ जाएगा, that's what 41 says, एक बार पढ़ ले जा, तो आगे मैं आपको इस पा और थोड़ा सा concept बदाता हूं, where with the consent expressed or implied of the persons interested in immovable property, a person is the ostensible owner of such property, and transfers the same for consideration, कैसे transfer किया, क्या के transferer was not authorized to make it, अब इस, क्योंकि इस बेनामीदार ने, या इस ostensible owner ने वो transfer किया है, इसी लिए, ये transfer voidable नहीं होगा, voidable को किसके part पे होना चाहिए था, real owner के, क्योंकि real owner तो ये है, बट इसका तो interest था ही नहीं transfer करने में, बेच किस ने दिया, किसी ostensible owner ने उसको बेचा है, तो इसके पास basically अधिकार होना चाहिए था, इस transaction को cancel करने का, लेकिन इसके पास ये अधिकार नहीं होगा, ये transaction या transfer voidable नहीं होगा, अगर ये काम कैसे हुआ है, consent से, इसलिए लिखा है, where with the consent, express or implied, of the persons interested in immovable property, या person is the ostensible owner, ostensible owner ने इसके, implied a express consent से अगर property transfer कर दी है, तो वो transfer voidable नहीं होगा, आगे लिखा है, provided that the transferee after taking reasonable care to ascertain that the transferer had power to make the transfer has acted in good faith, बशरते, ये जो transferee है, जिसको भी properties ostensible owner ने transfer करी है, जो transferee है, जिसको property transfer करी गई है, उसने good faith में act किया हो, ऐसे case में, ये transaction जो है, ये transaction voidable नहीं माना जाएगा, but जैसा मैंने कहा, now 41 is subject to the another act, that is, बेनामी transaction act, और वहाँ कह दिया गया है, कि भाईया, जो actual, आपने अगर किसी को बेनामी दार बना दिया है, actual owner, अगर आपने उसके नाम पे property अगर खरीदी है, तो वो ही actual owner बन जाता है, that's what actually that act says, तो फिर आपका वैसे ही कोई अधिकार नहीं रहा, तो आप वैसे भी इस transfer को cancel नहीं करा पाऊगे, आपके part पे voidable न कि भाईफ के नाम पे खरीदी है, अब ये पता कैसे चलेगा, प्रूफ कैसे होगा, उसके multiple factors, multiple judgments में court ने बताए हैं कि consideration किसने पे किया है, और ये जो transfer हो रहा है, वो किस consideration के साथ हो रहा है, तो ये सारे circumstances court को देखने, मान लीजे, एक husband ने अपनी hard earned money से एक property खरीदी, लेकि just to follow the customer ritual कि wife के नाम पे खरीदना था, इसका मतलब ये नहीं कि wife real owner बन जाएगे, that intention is to be drawn from the facts and circumstances of the individual case, और ऐसे case में wife entitled नहीं है, बेनामीदार जरूर है, लेकिन वो entitled नहीं है property transfer करने के लिए, बट अगर किसी bonafide transfer को property transfer हो गई है, तो इसका right भी protect होगा, ऐसे case में voidable ये transaction नहीं माना जाएगा, चीक, so that's ostensible owner, that is section 41, इसके बाद सीधे आजाएए 43 पे, transfer by unauthorized person who subsequently acquires interest in property transfer, देखिए 43 basically क्या बात करता है, कि अभी आप entitled नहीं है, एक property खरीदने के लिए, sorry, बेचने के लिए, so section 43, ऐसे person की बात कर रहा है, जिसने जब contract किया property transfer करने का, तब तो वो entitled नहीं था, लेकिन subsequently वो interest derive कर लेता है, जैसे space succession होता है, कि जो son है, वो father की property उसके जिन्दा रहते बेच देता है, जबकि succession में मिलने वाली, अभी तो मिलने नहीं वाली, अगर उसने contract कर लिया property बेचन का, तो जब तक contract valid रहता है, अगर उस बीच में ये unauthorized वेक्ती कोई interest derive कर लेता है, in that case, he is bound to transfer that property to the transferee, जैसे मान लीजिये, A ने B को property transfer करने का contract तो कर लिया, तो he was not entitled, जिस land की बात चल रही थी, transfer करने की, वो इसका था नहीं, बढ़ा संभावना थी कि मिल जाएगा, बट हमने पड़ा है, transfer valid कब होता है, जब actual जो property आपकी हो चुकी है, आप उसको अगर transfer कर रहे हैं, तब वो valid है, otherwise वो valid नहीं है, तो अभी तो A authorized नहीं है, transfer करने के लिए इस land को, ऐसा unauthorized वेक्ती, अगर represent करता है, खुद को capable of that transfer, और property को अगर transfer करता है, so in that case, अभी तो इसने जो transfer किया, वो actually valid नहीं है B को, लेकिन subsequently, if he acquires an interest in this land, मान लिजे, आगे चलके succession में properties को मिल जाती है, so now we can compel, we can compel A कि भाईया, अब तु actually मुझे वो property दे, क्योंकि तुने में को बेवकूफ बना के ये represent तो किया था, कि ये property मेरी है, ये represent करके तुने मेरे को transfer किया था, और अब अगर तुने interest बाद में acquire कर लिया उस property में, तो B जो है ये compel कर सकता है A को, इसको हम कहते हैं, लिख लीजिए 43 के साथ, feeding the grant by stopel, बहुत important है, feeding the grant by stopel, इस doctrine का मतलब इदर पे जरा समझ लीजिए, तो आपको ये याद रहेगी हमेशा, feeding the grant by stopel, देखिए stopel आप समझते हैं, अगर आपने किसी वक्ती के सामने कोई representation किया, और उस representation पर बिलीफ करके दूसरी party ने अगर कोई act कर दिया है, so now you cannot back out from that representation, और the other party can compel you to fulfill that representation, that's what the rule of stopel says, ये जो हमने लिखा, feeding the grant by stopel, actually A ने क्या किया था, property grant करी थी B को, transfer कर रहे हैं मतलब आप, grant कर रहे हैं, ठीक, अब हम इस grant को feed कर रहे हैं, इसका मतलब उसको actually force मिला रहे हैं कैसे, with the help of stopel, क्योंकि आपने खुद को represent किया था, that you are authorized to transfer this property, और अब आप उस legal capacity में आ गए हैं, जहाँ आप transfer कर सकते हैं, तो अब आपको transfer करना पड़ेगा, और क्यों, with the help of the rule of stopel, stopel के rule के help से आपको हम compel कर रहे हैं, इसलिए इस doctrine को क्या कहते हैं, feeding the grant, जो property आप grant कर रहे थे, उसको ह रहे हैं, उसको हम comply कर रहे हैं, with the help of stopel, इसलिए इसको कहते हैं, feeding the grant by stopel, आपके उपर stopel apply हो रहा है, क्योंकि पहले आपने represent किया था, कि आप authorized हैं, उस property को transfer करने के, so that is 43, और इसको stopel by deed भी कहते हैं, stopel by deed मतलब क्योंकि आपने transfer किया था, एक representation किया था, deed में कि भईया मैं authorized हूँ, तो अब आपके उपर वो implement किया जाएगा, इसलिए इसको stopel by deed भी कहते हैं, और इसको कहते हैं, feeding the grant by stopel, that is section 43, इसके बाद देखिए, 44 से लेके, 47, 48 तक जो provision है, वो co-owners की बात कर रहे हैं, co-transferers की, या co-transferries की, जैसे, contract act में हमने देखा था न, performance of joint right और devolution of joint right, joint liability, उसी तरीके की कुछ चीज इधर है, मैं आपको basic concept पूरा बता दे रहा हूँ, उसके बाद आप provision पढ़ेंगे, तो आपको समझ में आ जाएंगे, तो देखिए, यह जो provision आगे start हो रहे हैं, यह basically बात यह कर रहे हैं, कि जहां मन लीजे, जो property transfer हो रही है, जिन लोगों को, जो लोग property खरीद रहे हैं, मन लीजे, A जो है, अपना piece of land बेच रहा है, किसको, B और C को, B और C इसके owner बनने हैं, और यह तो land transfer कर रहा है, और B और C क्या कर रहे हैं, A को एक consideration दे रहे हैं, यह जो consideration है, जहां से सुनना बात, अगर यह consideration जो pay हो रहा है, यह एक common fund से हो रहा है, किस चीज़ से हो रहा है, एक common fund से pay हो रहा है, तो जो property इस consideration के बदले मिलेगी, उसमें B और C का कितना share होगा, तो एक चीज़ तो यह कि, जब यह खरीद रहे होंगे, यह आपस में इन दोनों ने जो agreement किया है, कि भाया हमारे पैसे एकटे जो हमने किये हैं, उससे हम यह property खरीद रहे हैं, तो किस के पास क्या share जाएगा, अगर expressly वो चीज़ decide हुई है, तो वो prevail करेगी, अगर ऐसा कोई express decide नहीं हुआ, in that case यहाँ जो rules हैं, वो follow होंगे, और बिल्कुल prudence पे based है, logic पे based है, reason पे based है, बड़े आराम से आपको समझ मैंगे, अगर मान लीजिए, यह जो consideration, property transfer हुई, land पूरा का पूरा, यहाँ बन इस एका fund था, मान लीजिए, इसमें, let's say, 10 लाख रुपे थे, इन दोनों ने अपना common fund बना रखा था, 10 लाख, लेकिन इसमें किसने कित्ते डाले थे, तो इस 10 लाख में, 10 लाख में मान लीजिए, 6 लाख A ने डाले, sorry, 6 लाख B ने डाले थे, और 4 लाख किसने डाले थे, C ने डाले थे, ठीक, मान लीजिए, इस proportion में, इन दोनों ने इस fund में contribute किया था, total 10 लाख थे, और इसमें से consideration पे हुआ है, कितना पे हुआ है, तो अगर अपन मान लें, कि भाई साब, 6 लाख रुपे पे हुए, land का consideration किता था, 6 लाख उस fund से पे हुआ है, तो अब भाई, ज 6 इस तो 4, यही proportion में property भी इन दोनों को बिलॉंग करेगी, क्योंकि जिस fund से पैसा पे हो रहा है, उसमें जो proportion इन दोनों का है, 10 लाख रुपे घटे किये थे, मान लीजिए, साड़े 7 लाख B के थे, और बाकी के बचे हुए, साड़े 5 लाख रुपे C ने दिये थे, तो 75% fund में किसका था, B का था, 25% C का था, तो लाइंड में भी सेम होगा, 75% लाइंड B का होगा, 25% लाइंड C का होगा, I hope that is clear, is it clear, यह समझ आ रहा है भाई, देखो, अगर एक common fund इन दोनों का है, B C का, जिससे consideration पे हो रहा है, तो जो property transfer होगी, उसमें इन दोनों का क्या interest होगा, यह इस पर depend करेगा कि उस fund का constitution कैसा है, उसमें कित्ता किसने contribute किया है, जितना contribute किया है, accordingly ही इस property में भी interest आपका होगा, माल लेजिए इस fund में 75, चलिए इस figure को थोड़ा सा में easy कर लेता हूँ, माल लेजिए इस fund में 75% पैसा किसने डाला, B ने डाला है, और C ने डाला है 25% तो land जो आएगा, उस land में भी same proportion में यह दोनों की ownership होगी, 25% land किसका होगा, C का और 75% B का, क्योंकि जहां से consideration पे हुआ है, उसमें वो contribution accordingly इन दोनों का था, so that is one thing जो आप इन provisions को पढ़के समझेंगे, और ऐसा ही होता है जब property transfer होती है, तो consideration किसको कितना मिलेगा, माल लिजिए property जब transfer हो रही है, तो consideration किसको कितना मिलेगा, अब यहां पे क्या है, खरीदने वाले जो थे, वो multiple लोग थे, इसी का उल्टा कर लिजिए, बेचने वाल माल लिजिए, यह land है, A और B का यह land है, और यहां पे दोनों का share जो है, वो कैसा है, तो इस share को भी अपनवाई कर लेते हैं कि A का है, 25% share, और इस land में B का share है 75%, इसका एक portion यह sale कर रहे हैं, यह total land belong किसको करता है, A और B को belong करता है, इस land का एक portion यह sale कर रहे हैं किसको C को, माल लिजिए, land का आधा portion यह बेच रहे हैं किसको C को, तो अब अगर माल लिजिए, express कुछ नहीं लिखा है, तो किसका किता जाएगा, तो इस 25% का भी आधा जाएगा, बात समझना, 25% का भी आधा जाएगा, और 75% का भी आधा portion C के पास जाएगा और C जो भी consideration दे रहा है वहाँ से जो भी इस land के बदले consideration दे रहा है वो इन दोनों में कैसे divide होगा जो proportion इनका land में 25% consideration A के पास आएगा और 75% consideration B के पास जाएगा जब property का एक portion पूरा land नहीं बेच रहे मान लीचे इनके पास let's say इनके पास 12 एकड जमीन थी चीख अब इस 12 एकड में से 55% किसका है B का है और बाकी 25% A का है और बेचनी इनको कितनी है 6 एकड तो दोनों का जो respective proportion है उसका आधा और इसका भी आधा transfer होगा plus whatever consideration they are receiving जो भी consideration मान लीजे consideration यहां से जो आ रहा है 10 लाख रुपे आ रहा है तो 10 लाख में से B को मिलेंगे 7.5 लाख और बाकी बचे 5 लाख किसको मिलेंगे? हमारे A को मिलेंगे. That's how the consideration will be divided and that's how the portion will go. अब इनी आसान बातों को बहुत जादा थोड़ी सी complicated अंग्रेजी में यहां लिखा गया है. इसलिए मैं रिखाल थोड़ा समझने और प्रब्लम होती है. 44, 45, 46 आप पढ़ेंगे. तो concept पूरा का पूरा बस ही है. जो कि बिलकुल reason और prudence पे based है. इसलिए ज़्यादा घबराईएगा मत. बहुत simple और logical बात है. I hope this is clear. समझ माया भाई? Yes, समझ माया? हाँ, बिलकुल co-owner बिलकुल भाई है दुश्यादा. दो लोग मिलके उन कर रहे हैं इस property को. पूरा जो land है दोनों मिलके उन कर रहे हैं A और B. लेकिन दोनों का proportion है अपना-पना. एक का 75, एक का 25. इसके बाद आजाईए 51. माग कर लिजे प्रिलिम्स के लिए दो कोई concept नहीं है 51 में. लेकिन एक बात समझेगा improvements made by bona fide holder under defective title. देखो होता क्या है इसमें? यह जो section है. Section 51. कहानी सुन लिजे, बाकि आप खुदी समझ लेंगे. 51 में यह होता है कि एक bona fide transferi है. property किसी वक्ती को transfer हुई है. उसने तो good faith में लिए है. उसे लगता है कि भाईया transfer valid है. उसने good faith में वो transfer किया. उसको मिला. जैसे माल लेजिए A ने अपना एक piece of land बेज दिया. किसको? B को एक piece of land बेज दिया है. अब B is a bona fide transferi. good faith में लिया है इसने. और good faith में लिया है. इसका मतलब what he believes that he has a good title over the property. इसको लगता भईया आप नहीं है. क्योंकि हमने तो लिया है good faith में लिया है. लेकिन actually माल लिजे किसी reason से इसने जो transfer किया है. इसमें कुछ टाइटल रखता है. जैसे कि C माल लिजे land actually था C का. और इसने बिना इसको बताया या इसको बिना पता चले आपको transfer करवा दिया है. false है वो deed या वो deed ही नकली. लेकिन आपकी तरफ से good faith आपने reasonable care ली थी और आपको लगता है कि आप owner है इस land के. अब B ने अगर इस land पे कोई improvement कर लिए. अंडर a bonafide belief कि भाईया land मेरा है अगर B ने इस land पे कोई improvements कर लिए. जैसे माल लिजे खाली agricultural land था. इसने फसल उगा दी कोई. अब फसल उगा दी तो बाद में सी आएगा जिसका better title है जो की actually entitled है land के लिए वो क्या बोलेगा B को? एब भाईया जमीन खाली कर. अब जमीन खाली तो करवा लेंगे लेकिन इसने जो crops यहां पे लगा दी है वो किसको belong करेंगी? तो उसके लिए आपका 51 ये कहता है कि या तो C, B को price पे करे किस चीज की जो भी improvements वहां हुए है या मान लेजी इसने कोई construction करा दिया था इस land पे. तो C के पास क्या option है? या तो price पे करे उस improvement की और land रख ले या फिर इस land की जो भी market value है जो भी market value इस पे B को ये land sale कर दे transfer कर दे. दोनों में से कोई एक option है क्योंकि भाई ये भी bonafide है. ये इसने भी जो act किया good faith में किया उसकी भी गलती नहीं है. तो equity होगी basically दोनों के साथ. equity क्या होगी कि भाईया देखो तुमने भी तुमारी भी गलती नहीं है तुमने इस land पे कुछ improvements कर दी है और इसकी भी गलती नहीं है. तो इसको option दिया जाएगा कि भाई या तो तु प्राइस पे कर दे उन improvements की या फिर तु एक काम कर कि ये land up उसी को बेज दे जो भी market value है उस पे. That's what 51 says. इसके बाद देखिए 52. Transfer of property pending suit relating there to इसको कहते हैं list pendants and that is also important 52 talks about list pendants ये ध्यान रखिएगा काफी important है list pendants list pendants list pendants का basic मतलब होता है list का मतलब होता है litigation और pendants का मतलब होता है pending या ongoing माल लीजे किसी property से related litigation pending है court में suit या proceeding चल रही है किसी property से related तो ऐसी property को अगर एक party जिन भी दो parties के बीच वो proceeding चल रही है दोनों में से कोई भी party अगर उस property को किसी तीसरे वक्ति को transfer करती है तो section 52 ये कहता है कि ऐसे case में वो जो transfer है या वो जो interest आपने third वक्ति का create किया है it will be subject it will be subject to the decision of this it will be subject to the decision या फिर decree it will be subject to the decree by the court जो भी decree आएगी उस पर depend करेगा जो interest create हुआ है जैसे माल लिजिये for example A और B के बीच एक land को लेके dispute चल रहा है कि कौन इसके लिए actually entitled है इस बीच B जो है ये इस property को transfer कर देता है C को B ने C को ये property transfer कर दी बाद में जब judgment आया और judgment अगर B के favor में ही होता है कि हाँ भी this land belongs to you तो इस transaction पर कोई impact नहीं होगा ध्यान से सुनना अगर B के favor में आता है तो इस transaction पर कोई impact नहीं होगा वो valid होगा though it was done during the pendency of the suit तब भी ये valid होगा लेकिन अगर मान लीजे इस suit का judgment A के favor में आता है और court के देता है कि इसका कोई हक नहीं है जमीन पर ये जो land है A को belong करती है in that case this transfer will be cancelled वो transfer valid नहीं माना जाएगा तो basically 52 को अगर आपको समझना है तो ये समझिएगा कि list pendence की जो doctrine है वो ये कहती है अगर during the pendency of a suit और proceeding आपने property में कोई interest create किया है तो वो interest subject होगा किस चीज से उस suit की decrease इससे subject होगा ऐसा नहीं कि वो हर case में void होगा ऐसा नहीं है but it will be subject to the decision of the court ये सबसे important बात है about section 52 52 का मतलब ये नहीं होता है कि वो transaction valid नहीं होगा but उल्टा ये होता है that it will be subject to the decree of the court अब देखिए पढ़ते हैं कुछ essentials है ये suit collusive नहीं होना चाहिए A और B के बीच में जो proceeding है वो collusive नहीं होना collusive मतलब मिली भगत नहीं होनी चाहिए malafide proceeding नहीं होनी चाहिए सिर्फ इसलिए उनने एक suit दुनोंने फाइल कर दिया या B ने एक suit फाइल कर दिया ताकि उस दौरान B C को property transfer करेगा और इसका interest effect हो जाए अगर ऐसा पता चलता है कि suit collusive था B ने with malafide intention या suit file किया था फिर C को transfer किया है in that case list pendants applicable नहीं होगा so देखिए 52 केता है within the limits of India excluding the state of Jammu Kashmir or established beyond such limit by the central government or of any suit or proceedings which is not collusive that is very important this is co underline कर लीजए list pendants का एक essential है which is not collusive and in which any right to immovable properties directly and specifically in and in which any right to immovable properties direct and specifically in question the property cannot be transferred क्या लेखा है the property cannot be transferred or otherwise dealt with by any party to the suit or proceeding so as to affect क्या लेखा है आप कोई transfer नहीं करेंगे या otherwise deal नहीं करेंगे property में कैसा transfer या कैसा deal नहीं करना है तो उसके लिए आगे लेखा है by any party to the suit or proceeding so as यह बहुत important है so as to affect the right of any other party there to under any decree or order which may be made there in आपको कोई ऐसा transfer नहीं करना है जिससे दूसरी party का right impact हो अगर उसके favor में decree या order आता है तो इसलिए मैंने आप से कहा कि यह जो transfer है जो during the pendency of the suit किया गया है यह हमेशा invalid नहीं होगा but it will be subject to the decision of the court and that is the most important thing which you must remember about list pendence or section 52 interview में भी कई बार यह सवाल पूछा जाता है कि list pendence के दौरान अगर कोई transaction हुआ है तो क्या वो invalid है क्या वो void है completely void है so the answer is no ठीक it is just subject to the decree अब जो भी decree आएगी उससे subject है वो होगा party का interest impact नहीं करेंगे explanation में बताया है कि suit instituted कब माना जाएगा proceeding institute कब मानी जाएगी तो plant file करने में file मतलब accept हो जाए by the court वहां से suit started माना जाता है execution तक माना जाएगी पोरी proceeding ठीक इसके बाद आएए 53 next is section 53 so 53 talks about fraudulent transfer अब समझना है fraudulent transfer का मतलब क्या है क्यों हम इसको fraudulent transfer कह रहे हैं और इसका क्या impact होगा अब ये भी ना थोड़ा सा subjective होता है मतलब fact and circumstances देख की समझना पड़ेगा कि fraudulent है या नी जैसे 41 में अपने देखा न ostensible owner बिनामी transaction है या नी हो सकता है party ने actually किया हो जैसे हमेने आपको rituals वगरा बता है उसके अंडर ऐसे ही 53 में भी ना fact and circumstances देखने पड़ेंगे particular case के तब उसको हम कहेंगे कि वो fraudulent है या नी देखिए होता क्या है इसमें कि मान लिजे एक person है जिसके पास कुछ property है let's say a है इसके पास एक piece of land है इसके पास एक घर भी है ये property है इसकी अब हुआ ये की मान लिजे एक के against एक decree pass हो गई एक के against क्या हुआ एक decree pass हो गई so जिसके against decree pass होती है उसको अपन क्या बुलते है judgment data yes or no CPC पड़ा है न वहिया जिसके against decree pass होती है उसको हम क्या बुलते है judgment data ठीक और जिसके favor में decree है वो कौन है decree holder और या तो उनको हम creditor भी बोल सकते हैं क्योंकि उनको out of decree कुछ लेना होगा इससे मान लिजे money decree है तो जिसके favor में decree आई है उसको हम क्या बूल सकते है creditor या मान लिजे otherwise creditor है कि इसने just for the sake of just for the sake of defeating the interest of the creditors इनका नुकसान करने के purpose से अगर ये व्यक्ती ये property C को transfer करता है ए ने अगर कोई transfer किया with the purpose or intention of defrauding his creditors ऐसे case में ये transaction है या ये जो transfer है इसको हम क्या बोलते है fraudulent transfer इसको क्या बोलते है fraudulent transfer क्योंकि इसका purpose क्या है malafide intention है देखो भाई obvious सी बात है अगर decrease के against आ गई है तो decree execute करने के लिए court क्या करेगा property attach करेगा property attach करके decree execute होगी पैसा दिया जाएगा creditors को इस भाई ने क्या किया तो रंट उठा के property C को transfer कर दी तो ऐसे transfer को अपन जनरली बोलते है fraudulent अब ये fraudulent था या नहीं ये बहुत सारे factors पर depend करेगा जैसे मान लिजे इसने without consideration C को transfer करी है या बड़े ही कम consideration में करी है और ऐसे point of time पर करी है 53 में ही ये बात लिखी है कि सिर्फ इस बात से कि ये जो transfer है ये creditors transfer है creditors मतलब without consideration है हम ये conclude नहीं कर सकते कि ये fraudulent है इसका मतलब ये है कि सिर्फ अगर बिना consideration के transfer हो इसका मतलब ये नहीं है कि हमेशा वो fraudulent होगा overall parties का intention देखना पड़ेगा circumstances देखनी पड़ेंगी उससे conclude होगा कि इसका intention क्या था अगर इसका intention creditors को defraud करना था या किसी subsequent transfer के interest को affect करना इसका purpose था in that case ये transfer fraudulent माना जाएगा subsequent transfer मतलब इसने property पहले इसको transfer कर दियो और same property उठागे किसी तीसरे वेक्ति को भी दे दी तो अब इसका तो अधिकार हो गया क्योंकि इसके नाम पे होगा ये property तो ज़िए subsequent transfer ये उसका interest impact करने के लिए उसने ये transaction किया है ऐसे cases में भी इस transaction को क्या करते है fraudulent transfer तो देखिए 53 के provisions अब पढ़ते हैं यहां लिखा है every transfer of immovable property made with intent to defeat or delay the creditors किसके interest को defeated delay करने के लिए creditors को of the transferer shall be voidable at the option of any creditor so defeated तो ये जो transfer इसने किया है इसका impact क्या होगा ये जो fraudulent transfer किया है this transfer is voidable voidable मतलब the creditor can get a decree in his favor कि इस transfer को cancel declare कर दिया जाए voidable मतलब आप उसको set aside करवा सकते हैं कौन creditor क्यों क्योंकि इस transfer को क्यों की आ गया था उनके interest को impact करने के लिए समझ गए कैसे interest impact हो रहा है creditors का क्योंकि भाईया जो decrease satisfy होती है जो इनका debt चुकाया जाता है इस property से चुकाया जाता भाई ने property transfer कर दी दूसरे को ठाके बोला आप ले लो पैसे हमसे कैसे ले सकते हो है ना so that's why it is fraudulent transfer और fraudulent transfer का impact क्या होता है it is voidable at the option of the creditor I hope this is clear similar बात subsection 2 में लिखी है subsequent transfer के लिए जो मैंने अभी आपको बताया so that is the impact of fraudulent transfer अब जैसा मैंने आपको कहा भाई है तो यह बहुत बड़े-बड़े concept और यह अपने आप में mains के separate provisions भी है है ना तो वैसे तो आपको इने बाद में detail में भी पढ़ने की जरूरत है अभी तो मैं आपको basic एक clarity दे रहा हूँ ताकि आपके समझ में आए कि यह चीजे हैं क्या अगला है हमारा section 53A जिसको हम कहते है part performance अब देखिए part performance के concept को भी मैं आपको थोड़ा हिंदी में समझा देता हूँ उसके बाद अपन उसके provision की तरफ बढ़ेंगे जैसे मान लीजे A ने क्या किया अपनी एक property transfer करी B को B को transfer करी है मान लीजे कोई legal formalities complete नहीं हुई उसमें transfer तो इस भाई ने property कर दी मान लीजे इसने written contract किया B के सांद दुनोंने sign भी किया है मान लीजे sufficiently stamped भी है लेकिन क्या हुआ वो deed registered नहीं है A ने क्या किया register नहीं कराया तो कोई legal defect है उस transfer में लेकिन ये transfer किया है A ने और इसके बदले B जो है ये क्या कर चुका है मान लीजे जिस घर की बात चल रही थी so this was the house जिसको transfer किया है A ने भी को B ने इस house की possession ले ली है क्या ले लिया है possession भी ले ली in lieu of this transfer in lieu of this transfer B ने possession भी हासिल कर ली है और actually convey भी हुई है property लेकिन कुछ legal defect है जैसे मान लेजे registered ये नहीं है अब ऐसे case में अगर मान लेजे A later on आंके कहता है B से कि भाईया तू ये property खाली कर तो ये possession खाली कर क्यों क्योंकि property मेरी है तेरी नहीं है B कहता है साब आपने तो हमको transfer करी है लेकिन उसमें तो legal defect है अब क्योंकि इसमें कोई legal defect है अब क्योंकि यहाँ एक legal defect है तो ये legally valid transfer तो अपन बोल नहीं सकते हैं इसको बोल सकते हैं क्या? नहीं न क्योंकि जो legal formality थी वो गड़बड थी तो ये legal transfer तो नहीं है लेकिन actually intention तो इसका था ही ये तो bonaford व्यक्ती है और इसने तो इस belief में possession भी हासिल कर ली है movable property अगर है तो उसने क्या किया है possession भी हासिल कर ली है घर की in lieu of this only ये बातें अगर भी proof कर देता है court में अगर भी court में ये सारी बातें proof कर देता है कि साब इनने contract तो किया था आप देको register नहीं कराया तो हम मान रहा है legal defect है लेकिन in lieu of this transfery मैंने वो possession भी हासिल करी है मैं वहाँ रहा हूँ और अभी आ के हमको भगा रहे हैं या निकाल रहे हैं यहां से so this is basically a defense for such a transfery इस तरीके के transfery के लिए 53A एक defense का काम करता है अब देखिए जरा 53A पढ़ते हैं where any person contracts to transfer for consideration any immovable property by writing signed by him essential आप लिखते जाहिए तुरन part performance के क्या क्या है contract होना चाहिए जो मैंने कहा कैसा return contract होना चाहिए so conditions क्या क्या है transfer कैसा होना चाहिए consideration के साथ होना चाहिए return contract होना चाहिए दोनों के sign होने चाहिए और on his behalf from which the terms necessary to constitute the transfer can be ascertained with reasonable certainty इस तरीके का document होना चाहिए जिसससे ascertain किया जा सके कि हाँ भईया transfer की बात होई है आगे लिखा है and the transfery has in part performance of the contract contract के part performance में एक part perform करने के लिए उसने क्या किया है taken possession of the property or any part thereof or the transfery being already in possession continues in possession in part performance of the contract and has done some act in furtherance of the contract अब क्या हुआ है कि contract हो गया है written और उस contract in lieu of that contract भी ने possession भी हासिल कर ली है और ये transfer कैसा हो रहा था consideration के साथ हो रहा था तो ऐसे case में क्योंकि देखो मैंने आपको कहा था contract property transfer करने का अलग होता है और transfer of property अलग होता है transfer का होता है जब registry हो जाएगी सामने वाले के नाम की तब और उसके पहले सिरफ contract है कि मैं अपनी property आपको transfer करूँगा 15 जनवरी को that is merely a contract तो contract हो गया है writing में signed है और possession भी हसिल कर ली है transferi में ऐसे case में इस transferi के interest को protect करने के लिए 53A बनाया गया है और वो कहता है कि भाईया अब तुमारे इस entitlement को ये बना challenge नहीं करेगा इसके interest को basically protect किया गया है लेकिन ये essential fulfill होने चाहिए कि possession ले लिए और ये जो second paragraph में लिखा है न है कि आगर ये already possession में था मान लिजिए ये किरायदार था कोई contract अभी नहीं हुआ बी जो था किरायद से रह रह रहा था या मान लिजिए ये इसने पैसा उधार दिया था और ये property इसके बाद mortgage थी इसलिए वो रह रह रहा था किसी भी अधिकार से वो उस property की possession already ले चुका था पहले लेकिन अभी owner नहीं था ना contract हुआ था मान लिजिए as a tenant is घर में रह रह रहा था और फिर इन दोनों के बीच ये contract हो गया कि भाई ये property में ते को बेचूंगा बेचने का contract हो गया return में है, sign हो गए दोनों party के अब इस बंदे के पास तो already possession है तो हम ये थोड़ी कहेंगे कि in lieu of that contract तुमने possession हासिल करिए in lieu of that contract आप क्या कर रहे है उस possession को continue कर रहे है and in furtherance अगर आपने कोई act ऐसे किस में आप in furtherance कोई act करेंगे जहां आप possession में थे ही नहीं वहां आप in lieu of that contract possession हासिल करते हैं ये essential अगर fulfill होता है तो आगे ये provision कहता है then notwithstanding that where there is an instrument of transfer that the transfer has not been completed इस तीज़ को ध्यान से देखना जो लिखा है that the transfer has not been completed in the manner prescribed there for by the law for the time being enforced the transferor और ये क्या कह रहे है कि भले ही actual जो legal formalities है वो complete ना हुई हूँ लेकिन आपके बीच में written contract है and in lieu of that contract आपने possession हासिल कर ली है घर की अब भले ही जो exact जो legal compliance है जैसे मैंने कहा कि registered होना चाहिए वो नहीं है मान लेजिए so यहां लिका है the transferor और any person claiming under him shall be debat from enforcing against the transferor and persons claiming under him any right in respect of the property of which the transferor has taken or continued in possession other than a right expressly provided by the term of the contract ऐसे किसमें अगर ये contract हो गया है और इसने in lieu of that contract possession हासिल कर ली है अब भले ही transfer में कोई legal defect हो ये जो बंदा है इसके entitlement को challenge नहीं कर पाएगा ये protection basically B को दी गई है या इस तरीके के transfer को part performance में दी गई है लेकिन essentials क्या क्या है return contract होना चाहिए signed होना चाहिए possession हासिल कर ली हो बंदे ने in lieu of that contract ये essential है consideration के साथ होना चाहिए immovable property का contract कैसे होना चाहिए consideration के साथ होना चाहिए that is also an important और last जो provisor में लिखा है that is also important provided that nothing in this section shall affect the rights of a transfer for consideration who has no notice of the contract और of the part performance thereof ये एक third party के या जो bona fide purchaser होता है उसके interest को protect किया गया है देखिए part performance में तो इस वक्ती की बात चल रही है जिसने possession हासिल कर लिए और जिसके favor में क्या है एक contract है क्या है contract और मैंने कहा contract में और transfer में difference होता है a ने contract तो इसके साथ कर लिया इसने possession भी ले ली इसके बाद a जाके यह property c के नाम पे क्या कर देता है transfer अगर यह property इसने c को बेच दी c अगर यहाँ पे bona fide purchaser है न bona fide purchaser का मतलब इसके पास notice नहीं था इस बात का कि a ओल्रेडी एक contract b के साथ कर चुका है हमने जो definition में notice की पूरी definition पढ़ी थी न constructive notice क्या होता है actual notice क्या होता है वो इसलिए पढ़ी थी क्योंकि अगर इसको benefit लेना है भले contract हो गया possession ले लिए इसका right impact नहीं होगा अगर यह बंदा court में जाके proof कर देता है कि साथ ठीक है इनका contract था उसने possession भी ले ली थी लेकिन यह बेची तो इसने मुझे और मैंने बदले में consideration दिया यह जो transaction है consideration वाला है और इसके पास notice नहीं था इस contract का अब आपने पढ़ा है कि notice कैसे कैसे होता है और कैसे कैसे नहीं होता तो इसको यह भी proof करना पड़ेगा कि कोई constructive notice भी नहीं था मेरे पास तब इसको benefit मिलेगा और उस बंदे को निकाल दिया जाएगा और C को वहाँ place कर दिया जाएगा लेकिन यह जो C है इसको कई चीजें proof करनी है तो यह basically third party का right है bona fide purchaser के right को भी protect किया गया है provision में बट जो main provision है part performance का वो किसके benefit के लिए है इस वेक्ति के benefit के लिए तो कि इसके साथ contract हुआ है and in view of that contract उसने possession हसल कर ली है अब यहाँ पे इस वेक्ति को बार कर दिया गया है कि आप उसके entitlement को challenge नहीं कर सकते that's basically 53A and that's how we have completed the general principles of transfer of property property transfer करने के जितने भी general principle है वो सब हमने complete कर लिए है और यह था आपका chapter 2 और आप जानते हैं कि chapter 2 और momadan law के किसी provision में अगर कोई contradiction होता है तो कौन सा prevail करेगा ज़रा comment box में बता दीजे तो आगे बढ़ते हैं अगर मान लीजे momadan law और chapter 2 of TPA के बीच कोई conflict है किसी provision में तो कौन सा prevail करेगा बताओ भाई momadan law prevail करेगा chapter 2 का वो provision prevail करेगा TPA का बढ़ा था ना भाई यह तो starting में TPA के पहले lecture में momadan law yes इसलिए हमने यह यह भी कई बार आपसे पूछा जाता है प्रिलिम्स में कि क्या chapter 2 momadan law पे applicable है तो दा आंसर इस no क्योंकि कोई भी contradiction आएगा तो prevail कौन सा करेगा momadan law prevail करेगा so these are the general principles regarding transfer of property अब जैसे अपनने contract पढ़ा था ना कि contract के general principle और फिर कुछ special contracts ऐसे ही अब आगे हम specific transfers की बात करने अभी हम general बात कर रहे थे transfer of property किसी भी तरीके का transfer अब कुछ specific kinds of transfer है जैसे sale के through interest transfer होता है lease के through interest transfer होता है property में mortgage के through interest transfer होता है gift के through interest transfer होता है तो ऐसे specific variance को अब हम पढ़ने जा रहे हैं अभी तक हम क्या पढ़ रहे थे बेटा general बाते हैं लेकिन यहां contract act की तरह नहीं है कि special contract से pre में कम question आते हैं और general से जादा यहां general से भी उतनी question आते हैं जितने special variant से आते हैं या special transfer या specific transfer से आते हैं लेकिन अगर आपने यह basic बाते हैं general transfers के बारे में समझ ली हैं तो believe me अब आगे का portion बहुत मुश्किल नहीं है अगर आपको besting of interest समझ आ गया है contingent interest, conditional transfer यह basic बाते हैं अगर आपके जहन में bad गई हैं ना तो अब आगे की जो journey है वो आसान है आगे की चीज़े हैं आराम से समझ आएंगे तो देखिए chapter 3 जो है it talks about sale of immovable property हमने यह भी देखा था कि क्या TPA movable property पे applicable है या immovable पे तो कुछ portion दोनों पे applicable है कुछ portion specifically सिरफ किस पे applicable है तो कुछ portion सिरफ और सिरफ immovable property पे applicable है and one of such portion is sale sale और mortgage सिरफ immovable property की है whereas gift और exchange की अगर अपन बात करेंगे lease भी immovable property की है लेकिन gift और exchange जो है वो दोनों के बात करता है movable और immovable और जो sale हम पढ़ रहे हैं साथ में exchange भी इसी में पढ़ लेंगे क्योंकि दोनों से एक प्री का question आता है अभी बताता हूं क्या है सो देखिए सबसे पहले देखते हैं अपन sale और sale हम कौन सी deal कर रहे हैं ध्यान रखना जो TPA में हम जो sale की बात कर रहे हैं sale की जो बात कर रहे हैं यह हम बात कर रहे हैं दोनों सोरी सिरफ और सिरफ immovable property की immovable property लेकिन जो हम पढ़ेंगे exchange exchange क्या होगा तो exchange दोनों का deal कर दोनों में deal करता है movable as well as immovable तोनों की बात करता है तोनों को साथ में मैं क्यों लिख रहा हूँ अभी आपको बताता है देखे 54 देखिए सबसे पहले chapter 3 में sale defined sale को define किया है यहां लिखा है sale is a transfer of ownership sale में क्या transfer होता है किस तरीके का interest transfer होता है ownership transfer होती है सीदे इसलिए यह absolute तरीके का transfer माना जाता है sale is a transfer of ownership and in exchange for a price paid or promised और part paid and part promised sale में क्या होता है property और property के बदले एक price that's what sale is property और property के बदले में एक price that is sale ठीक so sale is a transfer of ownership in exchange of a price paid या तो pay हो चुकी है या pay करना है या promise किया है pay करेंगे हर तरीके का तीनों तरीके का consideration यहां हो सकता है अब sale how made भी important है इसका immovable property से related है बहुत important है आगे लिखा है such transfer in the case of tangible immovable property tangible मतलब which has a physical form so tangible immovable property के अगर sale है 100 रुपे या उससे जादा की immovable property के अगर sale है tangible तो और in the case of a reversion of other intangible thing can be made underline कर लीजे can be made only by a registered instrument so भाया यह question प्री में आता है 100 रुपे या उससे उपर की immovable property अगर sale करनी है तो किस तरीके के document से sale मनी जाएगी return या फिर registered तो ध्यान रखिएगा registered होना चाहिए sale document अगर 100 रुपे या उससे जादा की immovable property का है अगर 100 रुपे से कम की immovable property का है तो वो merely delivery से भी हो सकता है लेकिन 100 रुपे से जादा की value की immovable property अगर है आज की date में 100 के उपर ही होती है सब है ना तो वो कैसे होगी registered instrument registered deed होगी तभी वो मानने मानी जाएगी valid या legal मानी जाएगी otherwise not अब इसी में आगे देखिए contract of sale भी लिखा है यह बात मैं आपको TPA की पहली क्लास से समझाते आ रहा हूँ कि sale अलग है और contract to sale अलग है sale कैसे होगी registered deed के थू ही होगी जब आप actually transfer कर देंगे property में interest और contract merely क्या होता है कि in terms पे मैं transfer करूँगा आपको in future that is contract of sale यह एक दोनों में difference होता है अब इसके बात देखिए sale में rights and liabilities है buyer seller के बहुत ही common sense की बाते हैं जो मैं आपको बिल्कुल नहीं पढ़ाऊंगा आना वो आपको खुद पढ़नी है एक section इसका आपन और पढ़ेंगे 56 marshalling by subsequent purchaser बट पहले जरा मैं जो एक difference यहां समझाना चाहरा था वो समझ लीजे देखिए sale specifically किसकी बात कर रही है immovable property की और sale हम किन transactions को बोलते हैं जहां एक party property transfer करती है बदले में दूसरी party price देती है उसको हम बोलते है sale whereas exchange दोनों में हो सकता है movable, immovable दोनों property के exchange होता है और exchange में क्या होता है exchange में ना property के बदले property होती है बार्टर टाइप की चीज़ बार्टर समझता है ना property के बदले property मैंने आपको mobile phone देखे आपसे आपका laptop ले लिया that is exchange that is exchange मैंने अपनी जमीन आपको देखे आपसे बदले में घर ले लिया that is exchange अब ज़रा exchange के provisions पे भी आ जाईए साथ में खतम कर लेते हैं sale के exchange आगे दिया है section 118 निकालिये बेरेट में ज़रा एक question आता है prelims में जो मेरे को आपको यहाँ clarify करना इसलिए दोनों को साथ रख रहा हूं chapter 6 निकालिये of exchange, 118 exchange की definition section का number, section number सीदे-सीदे pre में आता है exchange कौन से section में defined है और होता क्या है, दोनों चीज़े नहीं रख नहीं है देखिए when two persons mutually transfer the ownership of one thing for the ownership of another एक चीज़ की ownership के बदले में दूसरी चीज़ की ownership neither thing or both things being money only neither thing or both the things being money या तो दोनों money नहीं है जो transfer और दोनों property है तो भी exchange है या फिर दोनों money है वो भी exchange है जैसे रुपे के बदले में डॉलर डॉलर के बदले में रुफीज है ना यूरो के बदले में डॉलर इस तरीगे की चीज़ नोट्स के बदले में coin that is also an exchange जहां दोनों तरफ से money का exchange हो रहा है that is also exchange लेकिन अगर किसी चीज के बदले में पैसा दिया जा रहा है तो वो क्या है sale है किसी property किसी चीज के बदले में अगर price पैसा मैंने आपको mobile दिया आपसे 10,000 लिये that is not exchange that is sale लेकिन मैंने अपना mobile देके आपसे आपका tab ले लिया तो that will be exchange property के बदले property या मैंने आपको dollar देके रुपए ले लिये आपसे that is also exchange I hope this is clear yes or no आप एक सवाल आता है कि मान लीजिये प्री में ये मद्धपरदेश में भी पूछा गया है दूसरे states में भी और important है मान लीजिये कि आपके पास एक phone है एक phone मेरे पास है मैंने अपना phone आपको दिया और आपका phone मैंने लिया लेकिन आप रहीश लोग हैं आपके पास महंगा phone है मैं हूँ एक गरीब वक्ती तो मेरा बड़ा normal सा ordinary phone है मैंने आपको वो दिया आपसे थोड़ा सा महंगा phone लिया अब आपने कहा सर यह तो आपने हमको बना दिया कि हमारा महंगा phone आपने ले लिया सस्ता हमको आप हमको जो दे रहो वो सस्ता है है ना तो फिर आप मेरे उपर allocation लगाएंगे कि आप तो motivation strategy वाले वालों की तरह ही हो गाए है या आप भी हमें बना रहे हैं तो फिर मैं कहता हूँ भाईया इसा करो यार चलो phone तो तुम ले लो बदले पाँच हजार नगत ले लो दस हजार नगत भी ले लो तो इस transaction में क्या हुआ मैंने आप से आपकी property ली बदले में मैंने अपनी property ली लेकिन क्योंकि मेरी property की value कम थी तो उसको compensate करने के लिए मैंने कुछ amount of money कुछ price भी आपको दे दिया पाँच हजार या दस हजार भी दे दिया अब बताईये इस transaction को आप sale कहेंगे या exchange that is a very important question for the prelims examination बताओ sale होगा exchange होगा आपका phone मैंने लिया बदले में मैंने आपको अपना phone दिया साथ में 5000 नगत दिया क्योंकि मेरा phone दस्ता था is it exchange or sale? that is an important question बाकी लोग को क्या लगता है? happy new year निकी and thank you so much yes so ऐसे transaction को बेटा exchange माना जाता है ध्यान रखना just because कि जो चीज मैंने आपको दी है उसकी value कम है उसको compensate करने के लिए एक sum of money या amount मैंने उसमें attach कर दिया है इस वज़े से वो transaction sale नहीं बनेगा it will still remain an exchange only उसे सिर्फ exchange ही माना जाएगा वो sale नहीं बनता ठीक वो sale नहीं माना जाएगा just because कि कुछ price attach हो गई है ये बात ध्यान रखना भाई ये बहुत important concept है मदब question है ये आता है बहुती frequently ये सवाल exchange क्योंकि exchange में ज़्यादा कुछ पूछने के लिए है नहीं देखो दो-चार सवाल बनते है chapter का number पूछा जा सकता है section पूछा जा सकता है किस में defined है और ये illustration बहुत important है section कुछ और भी important है जैसे 119 पढ़ लीजे right of party deprived of thing received in exchange मतलब आपने में को phone दिया मैंने आपको phone दिया आपने जो दिया वो नकली iPhone दे दिया मुझे Chinese तो मैं आपसे compensation ले सकता हूँ या मेरी चीज जो मैंने आपको दिये right of sale में वही exchange में भी है दोनों parties के 121 section number mark कर लीजे प्री में सवाल आता है exchange of money के section में दिया है section number पुझा आता है तो money का जब भी exchange होता है दोनों party ये undertaking लेती है ये implied है कि आप उसकी genuineness की guarantee ले रहे हैं अगर आप मुझे dollar दे रहे हैं on an exchange of money each party thereby warrants the genuineness of the money given by him हर party उसकी genuineness को warrant करती है या guarantee उस चीज की देती है इसलिए exchange में कोई ऐसा concept नहीं है कुछ नहीं है बस only thing was this जो मैं आपको बताई sales है जो differentiate करने वाला एक सवाल है ना प्रीम है बाकि mains का question भी ये बनता है कि sales और exchange में difference क्या है तो फिर multiple चीज़ें आपको लिखनी होती है चलिए वापस आजाए ये sales पे sales पे वापस आजाओ तो देखो 54 हमने पढ़ लिया 55 पूरे rights और obligations बताते है buyer और seller के बहुत ही prudence की बात है common sense की बात है वो पढ़ दियेगा कि जो buyer है उसको पैसा देना है seller है उसको सही चीज़ देनी है कोई defect है तो बताना है बस इस तरीकी की बाते है 56 is an important section 56 देखिए marshaling होता क्या है marshaling ये समझ लिजिए क्योंकि अभी mortgage में भी ये बात हमें पढ़नी है 56 बात करता है marshaling by subsequent purchaser ऐसा ही mortgage में पढ़ेंगे marshaling of securities marshaling होती ही क्या उसको समझ लेंगे तो फिर दोनो concept clear हो जाएंगे marshaling by subsequent purchaser जो concept है उसकी ज़रा एक बार language पढ़िये तो फिर मैं आपको विद इलस्ट्रेशन उस concept को समझाता हूँ यहां लेका है if the owner of two or more properties if the owner of two or more properties mortgages them to one person and then sells one or more of the properties to another person the buyer is in the absence of a contract to the contrary entitled to have the mortgage debt satisfied out of the property or properties not sold to him so far as the same will extend but not so to prejudice the rights of the mortgagee or persons claiming under him or any other person देखिये समझ यहां जारा इस concept को marshaling का होता क्या है A ने मान लीजिए एक bank से loan लिया A ने bank से क्या किया loan लिया और bank के पास क्या करा अपनी property mortgage करी ठिक तो bank से इस वक्ती ने मान लीजिए एक करोड का loan लिया एक करोड का loan लिया बदले में इसने दो properties यहां पे गिरवी रखी क्योंकि भईया आप देखिए जो भी collateral रखवाता है ना bank वो हमेशा आपके loan की value से ज़्यादा रखवाता है क्योंकि बिखते समय यह लफडा नहीं होना चाहिए कि सस्तेम बिख रही पता चला loan का amount पे नहीं हो रहा तो ऐसा जनरली कोड नहीं करता अब मान लेजिए कि bank के पास जो गिरवी property रखी है उसमें एक piece of land है this piece of land is of value 1.5 CR देख करोड का land है और इसने घर भी रखा है गिरवी साथ में bank ने दो collateral रखवाए थे इससे और यह घर है मान लेजिए 2 CR का 2 करोड का घर और देख करोड का कि जमीन रखके bank ने एक करोड का loan किसको दिया अब A ने क्या किया भाई आभी तो mortgage है mortgage में एक limited interest create होता है debt के satisfaction का interest होता है bank का bank की नहीं होगी वो mortgage property bank का सिरफ interest कितना है एक करोड का जितना ने loan दिया है property से एक करोड रुपर वसूल सकते हैं बाकी सब किसको बापिस मिलेगा A को तो A ने क्या किया sale हो सकती है उस property को sale A कर सकता है अब माल लिजे A ने अगर ये piece of land ये piece of land अगर A ने बेच दिया है C को ये कौन है subsequent purchaser कौन है ये ये है subsequent purchaser ठीक है subsequent purchaser पहले mortgage करी property उसके बाद एक वक्ति को बेच दी तो C कौन है subsequent purchaser अब marshaling का जो rule 56 में दिया है ये कहता है C has an option C ने अगर ये property खरीद लिया देड़ करोड का land तो C के पास option है कि C जो है वो bank को compel कर सकता है कि भाई आपका जो debt है न एक करोड का वो आप किस से वसूलो इस property से आपके पास दो property है दो करोड वैलियो उस घर की आप एक काम करिए उससे वसूल लीजी अपना loan मेरी जो property मैंने खरीदी है इसको आप free from incumbrances कर लीजीए देखिए भाई जब भी आप property transfer करते हैं तो उसमें जो liabilities rights के साथ जो liabilities attach होती है वो भी transfer होती है तो अगर mortgage जो कोई property अगर आपने खरीदी है तो वो liability भी आपके सिर आएगी ही तो यहाँ यह जो purchaser है इसको क्या अधिकार देता है 56 कि भाईया अगर दो इस तरीके की properties हैं तो आप क्या बोल सकते हैं बैंक को कि भाईय साब आप एक काम करिए घर से निकालिए इसको free कर दीजे यह मैंने खरीग लिया है यह कर सकता है लेकिन अगर मान लीजिए अब इसी में थोड़ा सा change करते हैं मान लीजिए कि बैंक का जो loan है loan की value है 2CR 2 करोड का loan लिया था एने और बदले में एक देड़ करोड का लैंड गिर भी रखाता है दो करोड का घर टोटल साले तीन करोड की property बैंक ने रखवाई थी mortgage में और loan कितना उड़ा है इसने 2 करोड का ऐसे में C ने अगर यह देड़ करोड का plot खरीदा है तो आप बताइए common sense है सब कुछ आप बताइए क्या C बैंक को compel कर सकता है कि भाई यह वाली property छोड़ दो देड़ करोड की मेरी नई अगर मान लिजे ऐसी situation है कि debt satisfy नहीं होगा चलिए इसको मान लिखते हैं अपन 2.5 CR अगर मान लिजे धाई करोड का loan लिया है किसने ए ने ठीक और इस वेक्ति ने land खरीदा है देड़ करोड वाला क्या यह वेक्ति बैंक को आप बोल सकता है कि भाई तुम घर से loan चोका ले ना इसको free कर दो जो land खरीदा है यहाँ पर marshaling यह नहीं कर पाएगा क्यों क्योंकि bank का interest जो है वो prejudice हो जाएगा तो इतना फाइदा हम आपको नहीं देंगे bank का interest आप prejudice नहीं करेंगे क्योंकि पहले गिरवी रखी गई थी property तो उसका interest prejudice नहीं किया जा सकता हाँ जहां ऐसी संभावना है कि उसके interest को effect किये बिना आप ये काम करवा सकते हैं वहां कर लिजे अगर एक करोड का लोन है तो ठीक है bank से आप ये बोल सकते हैं कि आप इससे satisfy करिये अपना लोन इसको छोड़ दीजे लेकिन अगर लोन ही धाई करोड का है जो remaining property उससे पे नहीं हो सकता ऐसे case में marshalling allowed नहीं होगी that's what marshalling is क्योंकि पहले interest किसका create हुआ है bank का I hope that is clear I hope this is clear समझा गया भाई marshalling ये है marshalling by subsequent purchaser की property पहले mortgage करी गई उसके बाद एक विक्ती को बेच दी गई ठीक चलिए next आते हैं अब ये हो गया आपका marshalling इसके बाद बात करता है mortgage की chapter 4 देखिए mortgage is also very important concept लेकिन pre में न limited question बनते हैं और उतना समझने के लिए जो जरूरी है वो मैं आपको जरूर समझाऊंगा उन concept को से mortgage का general idea मेरे खेल आपके पास है mortgage किसमें deal कर रहा है immovable property clearly लिखा है of mortgages of immovable property and charges तो mortgage और charge के बारे में यहां बात है देखिए mortgage होता क्या है basically immovable property को गिरवी रखना घर जमीन गिरवी रखना आपने loan ले लिया that is mortgage as security जब आप property को रखते हैं इसमें भी एक interest create होता है किसका उस व्यक्ति का जिसने loan दिया अब देखिए mortgage में parties कौन-कौन होते हैं पहले तो उसको समझ लिजे और उनके क्या-क्या अधिकार हैं उसको पहले दर समझ लिजे प्रोविजन पर अपन बाद में आएंगे तो देखिए जैसे अभी मैंने आपको एक्जाम्पल दिया ए ने क्या किया भईया ए ने ले लिया है loan ए ने अपनी property रखी गिरवी किसके पास bank के पास B के पास B कौन है एक bank bank के पास इनने क्या करा property अपनी गिरवी रखी इसने property रख दी let's say a piece of land रख दिया जमीन एक घर रख दिया अपना ये जमीन और घर गिरवी रख के इसने क्या किया भईया loan ले लिया 5 करोड का 5 करोड का loan ले लिया है bank से अब बताईए इसमें mortgage और mortgage कौन है that is also important to understand the further concepts तो भई mortgage वो वेक्ती है जिसके पास property रखी गई है bank is the mortgage mortgage बहुत simple simple concept है यार कुछ ऐसा इसमें है नहीं ये जो है वो कौन है मौट गेजर मौट गेजर जिसने property गिरवी रखी जिसने property ट्रांसवर करी वो transferor होता है जो property transfer करता है किसी दूसरे का interest create करता है वो transferor होता है वैसे ही ये वेक्ती है mortgager और वो क्या है transfery होता है जिसका interest create किया जाता है उसको transfery कहते है तो इसको हम यहां कह रहे है mortgagy और जो पैसा लिया गया है जो यह लिया गया है loan इसको क्या कहते है इसको mortgage money कहते है देखिए 58 a mortgage is the transfer of an interest in specific immovable property for the purpose of underline कर लिजे securing the payment of money advance जो पैसा लिया है अपने उधार उसको secure करने के लिए interest transfer करते हैं or to be advanced by way of loan an existing or future debt already loan लिया था अब property गिरवी रखिए या property गिरवी करके अब loan लेंगे दोनों mortgage है और the performance of an engagement which may give rise to a pecuniary liability या कोई भी ऐसी performance जो pecuniary से पैसे की liability arise हो the transferer is called a mortgager जिसने property transfer करी है bank को गिरवी रखी वो mortgager है the transfery या mortgaging the principal money and interest of which payment is secured for the time being are called the mortgage money तो mortgage money क्या है 5 करोड जो loan का amount है principal amount है इसके अलावा जो interest है वो भी mortgage money में include होता है मतलब total जो देंदारी है जतना पैसा bank को इसे वापिस करना है वो पूरा मिलाके mortgage money माना जाता है अब इसके अलग-अलग काइंड्स है काइंड्स पे जानने के पहले rights and liabilities समझ लिजे mortgager और mortgaging के अब आप देखेंगे आगे जरा आईए section 60 के ऊपर देखिए एक subheading लिखिए rights and liabilities of mortgager मौड-गेजर और mortgaging की rights and liabilities बहुत सारी है उसमें से सर्फ जो important provision है वो मैं थोड़े आपके साथ discuss करूँगा लेकिन जो सबसे major rights हैं इन दोनों के mortgager और mortgaging के वो right है right of redemption और right of foreclosure उनको जरा समझे लेता हैं फिर आगे बढ़ता है so देखिए mortgager जो वेक्ति है जिसने अपनी property गिरवी रखके bank से loan लिया है अगर जानते सुनना मेरी बात अगर इस वेक्ति ने 5 करोड़ों का loan लिया है और साथ में इसको कोजे के interest पे करना है loan इसका जैसे ही due हो जाता है माल लेजे loan due हो रहा है इसका 15 जनवरी 2024 due होने का मतला भई आप pay करना है payment होनी चाहिए आपकी complaint तो जब आपका loan pay करने का समय आता है अगर ये वेक्ति A successfully loan pay कर देता है A अगर mortgager successfully loan pay कर देता है तो एका क्या अधिकार है ये property वापस ले लेगा bank से yes or no property वापस ले लेगा क्यों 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 रखी है आपने गिरवी as a security देखा भाई जब mortgage का transfer होता है तो bank का कितना interest create हुआ absolute interest create नहीं हुआ property में bank का bank का कितना interest create हुआ mortgage money की जो value है जितनी mortgage money है उतना interest create हुआ है 5 करोड प्लस interest भले उन दोनों की value मिला के 12 करोड हो उस जमीन और घर की लेकिन bank का कितना interest है mortgage का कितना interest है जो mortgage money है mortgage money बोले तो जो loan लिया प्लस interest मान लिजिये ये total मिला के 7 करोड रुपे हो रहा है तो उसका उतना interest है bank का इस से जादा नहीं है चिक तो अगर एक loan due होने पे payment का समय आने पे अगर successfully payment करता है तो एका क्या अधिकार है property वापिस लेने का इस अधिकार को हम कहते है right of redemption क्या कहते है right of redemption वो अपनी property redeem करेगा वापस लेना मतलब redeem करना चिक तो ए जो है वो अपनी property वापस लेगा mortgage जो है उसके पास किस चीज का अधिकार होता है अपनी property वापस लेने का इसलिए आप देखिए जो subheading अभी में आपको पढ़ाई rights and liabilities of mortgage इसमें 60 में कौन सा अधिकार दिया है right of mortgage to redeem किसमें दिया है section 60 में दिया है mortgage अधिकार है अपनी property को redeem करने का कब arise होगा यह अधिकार जब loan pay कर देगा बल्कुल common sense की बाते हैं कोई इसमें ऐसी अधुद वात नहीं लिखिया कोई भारी concept नहीं है basic basic चीज हैं वो मैं आपको सारी बताते जारा हूँ अब इसमें आती तो और भी मतब अब इसमें ना means के कुछ सवाल आते हैं once a mortgage always a mortgage clog on redemption ये भी एक सवाल आता है clog on redemption मतलब अगर इन दोनों के बीच में कोई agreement हुआ है जिसमें दोनोंने agreement में ये बात लिखी है कि भाईया in that circumstance a will lose his right of redemption कोई भी circumstance इन्हों ने लिख ली माल लीजे समय अब धी कोई लेके लिख ली कि इत्ते टाइम में अगर इसने loan repay नहीं किया तो इसका right of redemption खतम हो जाएगा सो कोई भी ऐसा clause अगर agreement में है जो mortgageर के right of redemption को खतम कर रहा हो भले mutual consent से दोनोंने agreement sign किया हो ऐसे case में भी वो जो clause है वो valid नहीं होता उसको क्या बोलते है clog on redemption clog का मतलब समझते है blood clotting उस तरीगे चीज़ मतलब उस पे आपने गठान लगा दी एक ऐसा clause लगा दिया जिसले right of redemption खतम हो रहा है तो यह खुद से भी यह अपनी कर सकता अपना right of redemption अपने अपने सहमती से भी यह काम नहीं कर सकता उसको कहते हैं अपन clog on redemption वैसे तो जैसा मैंने कहा mains का separate सवाल है लमा चोड़ा concept है कभी फुरसत में उसके बारे में बात की जाएगी अभी basic concept समझ लेजे कि इस redemption के अधिकार को अगर आप प्रोहिबिट कर रहे हैं उसको कहते हैं clog on redemption ठीक सो देखो भाई मौटगेजर का क्या अधिकार होगा पैसा दो भाई या लोन के अपनी जमीन जाहदाद वापिस ले लो प्रोफर्टी वापिस ले लो उसको अपन कहते हैं right of redemption किसका अधिकार होगा मौटगेजर का whereas मौटगेजी इसका भी तो कोई अधिकार होगा bank का मान लीजिए समय पे amount due जब होता है mortgage money जब due होती है अगर यह pay नहीं कर पाता अगर यह pay नहीं कर पाता in that case bank का भी तो कोई अधिकार होगा सो बैंक के पास जो अधिकार है वो ये है कि बैंक कोट में जाके एक सूट फाइल करे और कोट से ये order ये decree ले आए कि सहाब इसका right of redemption अब खतम होता है जहां ये order भी ले लेता है कि भाईया ये जो वेक्ति है mod gager अपना right of redemption अब exercise नहीं कर पाएगा इसको हम कहते हैं क्या for closure इसको क्या कहते हैं for closure कहते हैं ये किस के पास right है mod gager के पास for closure की decree लेने का for closure का suit file करने का कि भाईया बात हुई थी इतने समय में loan pay करना है नहीं कर पाया और as security इसने property रखी थी mod gager इसने करी थी तो अब आप एक काम करिए एक order pass करिए court से कहता है bank जाके किसाव एक order pass कर दीजे कि अब ये अपनी property redeem नहीं कर पाएगा क्यों नहीं कर पाएगा क्योंकि हमारा जो 57 करोड रुपए है इससे लेना है अब हम उस property से वसू लेंगे क्योंकि ये दे नहीं पाया इसलिए आप क्या करिए इसके right of redemption को खतम कर दीजे right of redemption को खतम करने को ही कहते हैं foreclosure और foreclosure किसका अधिकार है मौटगे जी का section देख लीजे जरा section 67 देखिए बेरिक में rights and liabilities of मौटगे जी मौटगे जी का कौन सा right है foreclosure का अधिकार है मौटगे जी का बस वही लिखा है उदर 67 right to foreclosure of or sale foreclosure का अधिकार और it will be followed by sale पहले आप क्या करेंगे foreclosure ले लेंगे foreclosure मतलब कि अब ये वक्ती property redeem नहीं कर सकता और फिर हम क्या करेंगे अपना पैसा निकालने के लिए sale भी करमाएंगे अब वो depend करता है modgager के type mortgage किस nature का आपने किया है उस पर depend करता है कि foreclosure की remedy होगी है उस पर अभी अपन बात करेंगे मैं types of mortgage पर अभी आ रहा हूँ वो बहुत important है question भी बनते हैं लेकिन उससे पहले आप कोई समझना जरूरी है कि redemption होता क्या और foreclosure होता क्या है देखिए भाई इदर लिखा है in the absence of a contract to the contrary the mortgage has the mortgage has कब कब होता है foreclosure का अधिकार underline कर लेना the mortgage has at any time after the mortgage money has become due to him जैसे mortgage money due हो गई कहने का मतलब payment का समय आ गया जो भी बात हुई थी कि 15 जन वरी को loan पूरा repay हो जाएगा अगर नहीं हुआ तो mortgage money due हो गई जैसे mortgage money due होगी आपके mortgage का foreclosure का अधिकार arise हो जाएगा वो जा सकता है code के पास so at any time after the mortgage money has become due to him and before a decree has been made for the redemption of the mortgage property और इससे पहले कि mortgager decree ले ले redemption की इस duration में आप क्या ले सकते हैं foreclosure आपकी money due हो गई है लेकिन पैसा आप तक अभी पहुचा नहीं है अब या तो यह क्या करेगा पैसा दे के redemption की decree ले लेगा यह redemption की decree ले उसके पहले आप foreclosure ले सकते हैं so being made for the redemption of the mortgage property और the mortgage money has been paid या तो इसने पैसा दे दिया आप foreclosure नहीं ले पाओगे बात भई थी ना property क्यों गिर भी रखी थी पैसे की security के लिए पैसा मिल गया आपका एका foreclosure कोई मतलब नहीं उसका और deposited as herein after provided a right to obtain from the court a decree that the mortgager that the mortgager shall be absolutely debarred of his right to redeem the property foreclosure में आप court से क्या decree लेते हैं यह decree लेते हैं कि now the mortgager is absolutely debarred from exercising his right of redemption so debarred of his right to redeem the property और a decree that the property be sold या फिर आप कहा लेते हैं कि यह property sold sale हो जाएगी इसी को हम क्या कहते हैं foreclosure basically mortgager का property से अधीकार खतम करना ठीक अब कहा applicable होता है कहा नहीं आगे वो कहानी दी गई है फिलहाल बहुत important नहीं है अपन types of mortgage पड़ते हैं वहां यह बात clarify हो जाएगी कि section 58 में अलग-अलग type के mortgage की बात करी गई है बी से start हो रहा है बी में है simple mortgage c में mortgage by conditional sale है ना इन सबसे भी सवाल आते हैं mortgage देखिए basically mortgage का concept क्या है यह यह कि आपने property गिर्वी रखी immoveable और बदले में loan उठा लिया that is mortgage अब यह अलग-अलग तरीके की होती है तरीके की इससे मतलब कि किस तरीके की understanding किस तरीके का आपके बीच agreement है आप एक बात पहले समझ ले ना कई बार ना unnecessary भी अपन दिमाग लगाते हैं चीजों पर जैसे आप mortgage के differentiation को समझने के लिए कई आप बात समझिएगा concept समझिएगा कि ना भारत में देखो भाई टीपीए के बारे में हमने पढ़ा कि टीपीए क्यों आया consolidate करने के लिए प्रॉपर्टी के transfer से related जितने चीज़ें होती है उन चीजों को उन laws को consolidate करने के लिए अब बहुत सारी चीज़े ना custom पे बेस थी अ भिन्न भिन्न प्रकार के mortgage के arrangements है settlements होते थे कई जगे ऐसा होता था कि भाईया सिर्फ जमीन के कागज रख दो पैसे ले जाओ उसको बोलते हैं mortgage by title deal सिर्फ और कोई प्रॉफ नहीं है सिर्फ जमीन के कागज आपके मेरे पास है आपने पैसा उठा लिया मुझ से ये या फिर mortgage में आपने possession दे दी अपनी property की आपकी एक building है आपने मेरे को उस building की possession दे दी और आपने मुझ से पांच लाग रुपे उधार ले लिए अब जब तक मेरे पास possession रहेगी जब तक आप पैसे नहीं देंगे ये भी हो सकता है या फिर ये भी हम arrangement कर सकते हैं कि भाई building की possession मैंने नहीं लिए और उससे आने वाला interest या profit मान लिए building आपने possession मेरे को दे दी और मुझे अलाव कर दिया कि उसमें से मैं कमा सकता हूं तो मैं उस building को किराये पर चाड़ाता हूं और उससे आपका जो mortgage money है वसूल कर रहा हूं ये भी एक तरीके का mortgage है इसको कहते है यूज फ्रक् प्रापर्टी की क्या ले ली पॉजेशन ले ली और उस प्रापर्टी से कमाना है मुझे उपांच लाग that is a kind of arrangement that is a kind of mortgage इसको कहते है यूजू फ्रक्षरी मॉट गेज इस तरीकी के multiple arrangements चल रहे थे Transfer of Property Act ने कुछ को specify कर दिया एक specific kind of mortgage अलग से बता दिया जो की residue है जिसको हम कहते है एनमोलस mortgage इनमोलस basically mixture है multiple mortgages का जो इदर mention है कोई भी आपका जो mortgage का system या arrangement है अगर वो यहां mentioned पहले जो mentioned है उनमें से किसी एक में fit नहीं हो रहा आपने 2-3 का combination बना के mortgage का arrangement किया तो वो भी valid है बशरते mortgage के जो general principle है वो आपने follow करे हो जो 58 में दिये हैं तो वो भी valid होगा और उसको हम क् है एनमोलस एनमोलस मतलब जो थोड़ा सा mix type का हो जैसे हमारे आना एक Chinese food का vendor है बिस्ता चाइनीज यहां MP नगर जोन टूब हो पाल में अगर आप आज पास coaching watching आप आए हैं कभी तो आपने देखा होगा और जितने भी इस तरीके के vendor होते हैं उनके पास अलग-अलग dishes होती ह में एक होता है वेच चाओ में एक होता है सेजवान नूडल, fried rice और जब सब कुछ बचा हुआ मिला के वो एक बना देता है उसको एक नई डेश बोल देता है कॉमबी उसको उसने बड़ा ही attractive सा नाम दे दिया है क्या कॉमबी अभी एक दिन मैंने खाई हो तो मेरे समझ में इसने कुछ किया नहीं है उसमें जो कुछ थोड़ा सा noodle बचा था थोड़ा सा rice बचा था थोड़ा सा pasta बचा था सब को मिला दिया उसने और क्या बोलके दिया? कॉमबी सबका थोड़ा थोड़ा feature ले लिया आपने किसी को भी strictly follow नहीं किया, mix करके एक नया बना दिया that's anamalus mortgage बाकी के mortgage जो है उनको थोड़ा सा अपन समझते हैं जरा इधर तो देखे सबसे पहले simple mortgage simple mortgage क्या होता है where without delivering position essential mark करते जाना बहुत important है सबसे पहले अपन देख रहे हैं अच्छा इनके clauses से भी question आते हैं बटा कि किस clause में किस तरीके की या कौनसी mortgage की बात करी गई है तो ध्यान रखना A से चालू नहीं हो रहा क्योंकि A में तो mortgage बताया है होता क्या है सो B में बताया है आपको क्या simple कौनसी mortgage simple mortgage simple mortgage में क्या होता है possession आप transfer नहीं करते पहली चीज लेकिन property गिर्वी रखी है यह documented हो जाता है basically कि गिर्वी रखी है property आपने possession नहीं दी दूसरी party को mortgage को आपने बहले मैं खुद अपने घर में रहा हूँ मेरा घर गिर्वी है और मैंने loan ले लिया simple mortgage में बंदा personally liable होता है इस concept को समझ लेना personally liable होने का मतलब क्या है तो आपको आगे na confusion नहीं होगा multiple mortgages में रेके simple में लिखा है where without delivering possession of the mortgage property the mortgager binds himself personally इसको उडरली कर लीजे the mortgager binds himself personally to pay the mortgage money personally bind करता है वो व्यक्ति जिसने loan लिया है खुद को personally bind करता है कि मैं पे करूँगा इसका मतलब अभी मैं आपको समझाता हूँ and agrees expressly or impliedly that in the event of his failing to pay according to his contract the mortgager shall have a right to cause the mortgaged property to be sold and the proceeds of sale to be applied so far as may be necessary in payment of the mortgage money the transaction is called a simple mortgage and the mortgager a simple mortgage देखिये भाई simple mortgage में basically यह होता है possession आप transfer नहीं कर रहा है लेकर आपने अपने expressly or impliedly agree किया है कि आप अपनी property को गिर भी रख रहे है possession भले आपके पास है और आप अपने आपको personally bind करते है personally bind करने का मतलब कि पहले मैं pay करूंगा अगर मैं pay नहीं कर पाया तो आप मेरी property में से अपना पैसा निकालेंगे जैसे मैंने bank के पास अपने एक घर जिसमें में रहता हूँ गिरवी रख दिया और 5 लाख रुपे loan ले लिया bank से अब 5 लाख रुपे मुझे personally भी pay करना है मैंने खुद को personally bound किया personally मतलब मुझे अपने जैब से other assets से pay करना है अगर वो मैं नहीं कर पाया तो bank मेरा घर बिकवाएगा तब वो मेरे gains foreclosure लेगा मेरा घर बिकवाएगा और फिर पैसे वसू लेगा पहले वो personally bound करेगा मुझे simple mortgage में bank के पास जो mortgage है उसके पास दो option होते हैं या तो वो सीधे property पे मेरे आ सकता है foreclosure के लिए या फिर वो मेरे against money decree ले सकता है क्या ले सकता है money decree कि भया क्योंकि simple mortgage में बंदा personally liable करता है कोद को personally मतलब irrespective of the property जो मैंने रखी आप मुझसे personally पैसा भी मांग सकते हैं आप court में मेरे against suit file कर सकते हैं पैसे का भी कि इसने 5 लाग उदार लिया है हमें 5 लाग दिलवाईए अब यह हो सकता है कि जब मेरे against decree आएग एक मैंने आपको बता है usual factory usual factory में बंदा personally bind नहीं करता उसमें क्या करता है building थी मेरे पास एक मैंने एक व्यक्ति को दे दी जिससे मैंने loan लिया मैंने कभी है यह building ले तू और जब तेरा loan पढ़ जाए मैंने तेरो किराय पे देना है जो करवा ना करवा इससे पैसे कमा जैसे तेरे loan का मोन complete हो जाएगा property वापिस possession मैं लिलूँगा that's usual factory यहाँ मैं खुद को personally bind नहीं करता वो 5,00,000 रुपे जो मैंने उधार लिये मुझसे मांगने मताना उसमें तुमको क्या करना है वो जो property उससे कमा लेना 5,00,000 मेरे पास मतांगने मांगने वहाँ मैं personally bind नहीं हूँ खुद को bound नहीं करता लेकिन simple mortgage में मैं खुद को personally bind bound करता हूँ, personally का मतलब मुझसे 5,00,000 मांगे जाएंगे और अगर मैं नहीं दे पाऊंगा तो property मेरी इस्तेमाल होगी for recovering of that debt that is simple mortgage I hope that is clear ठीक, essential स्याद रखिएगा simple mortgage के इसके बाद C देखिए mortgage by conditional sale mortgage by conditional sale देखिए conditional sale में एक बात समझना conditional sale में absolute sale नहीं होती there is an ostensible sale ostensible मतलब जो लगती है sale की तरह but sale actually नहीं होती absolute sale नहीं होती इसमें conditional होती है देखो जैसे हमने transfer पढ़ा ना कि transfer या तो absolute होगा या तो conditional होगा तो यहाँ पे जो sale हो रही है वो absolute नहोंके कौन सी हो रही है conditional क्या conditional sale कि भाई एक property है हमने एक document बना लिया कि अगर मैंने आपसे पांच लाक रुपे उधार लिये और मेरा घर मैंने आपको conditionally sale कर दिया conditionally sale करने का मतलब absolutely sale नहीं किया मैंने conditionally sale कर दिया actual sale अभी नहीं होई है ये लिख दिया गया है कि भाई अगर मान लेजे मैं आपके पैसे नहीं दे पाता हूँ पांच लाक रुपे in that case वो sale क्या होगी absolute हो जाएगी ध्यान रखना conditional sale में क्या होता है पैसे ना देने पे sale क्या होती है absolute होती है अभी वो क्या है conditional है अभी absolute नहीं हुई अगर आपने वो सब समझ लिया है न wasting, divesting तो आपको relate कर पाएंगे जो अभी मैंने आपको समझाया कि subsequent condition और condition precedent condition precedent में क्या है ये condition fulfill होगी तब आपका interest create होगा property में और subsequent में क्या है interest अभी create हो गया है अगर वो condition नहीं किया आपने पाया तो property आपको transfer होगी वो sale absolute होगी अगर मैं पैसा नहीं दे पाया in that case अब क्योंकि इसी की तरह एक है फिलहाल D छोड़ दीजे फिलहाल पढ़ते हैं E क्योंकि ये दोनों confusing है इसलिए C के साथ कौन सा पढ़ेंगे E पढ़ेंगे अपन E है English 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 mortgage में लिखा है where the mortgager binds himself to repay the mortgage money on a certain date अब यहाँ difference create हो रहा है English mortgage में क्या है person खुद को bind कर रहा है कि मैं loan का amount repay करूँगा certain date पे repay करूँगा और लिखा है and transverse the mortgage and transverse underline कर लेना transverse the mortgage property absolutely to the mortgage English mortgage में क्या है already property का absolute transfer हो गया है यहीं पे ना confusion create होता है लोगों को कि यह तो same लग रहे है conditional sale और English same नहीं है यहाँ sale conditional है पैसे ना देने पे absolute होगी English mortgage में आपने already absolute sale कर दी property की मैंने पांच लाख रुपे दिये property transfer कर दी व्यक्ती को with a condition लेकिन उसमें हमने क्या किया English mortgage में हमने क्या किया कि transfer हमने कर दी absolutely transfer कर दी लेकिन उसमें हमने condition यह लगाई है कि अगर मैंने पे कर दी आप मुझे वो प्रॉपर्टी वापिस transfer कर देंगे देखिए आगे लिखा है transfer the mortgage property absolutely to the mortgage but subject to a provisor that he will re-transfer it to the mortgager upon payment of the mortgage money as agreed the transaction is called English तो English mortgage में absolutely transfer होती है property और condition क्या होती है कि अगर पैसे दे दिये by chance तो ये वक्ति क्या करेगा जिससे मैंने पैसा उधार लेके property जिसको transfer कर दी है वो क्या करेगा वो property मुझे re-transfer करेगा इसको कहते हैं English mortgage conditional में क्या है property अभी actually transfer नहीं हुई है absolute interest create नहीं हुआ conditional interest create हुआ है कि अगर पैसे नहीं दे पाया तो तुमारा absolute interest उस property पे हो जाएगा तो वो sale absolute मान ली जाएगी effective मान ली जाएगी that's conditional sale and that's English mortgage I hope you understood the difference तो एक concept और है conditional sale के साथ sale without clause of repurchase उसका भी difference आपको समझा है लेकिन थोड़ा सा और टेकने का लिए फिलाल नहीं जा पाऊंगा जिसे मैंने कहा mod gauge के type पढ़ने में foundation batch में कम से कम 3-4 गंटे में इस पे लग जाते हैं अराम से अगर आपको एक-एक धागा अलफ करके एक-एक चीज बहुत crystal clear चाहिए तो it takes time फिलाल अपन भो नहीं कर पाएंगे इसको तो समझे लिए जित्ते यहां type लिखे हैं प्री में इसी से जनरली सवाल बनते हैं वैसे तो यह concept भी शायद नहीं पूछें प्री में लेकिन पता होता है तो याद easily हो जाता है इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ इसके बाद यूशो फ्रक्षरी देखिए यूशो फ्रक्षरी बिलकुल भाई यह जो मैं आपको बताया यूशो फ्रक्षरी मॉट्गेज में बंदा खुद को पर्सनली बाउंड नहीं करता उसमें सिंपल यह होता है कि भाईया यह प्रॉबर्टी आप enjoyment position ले लिजे और इससे निकाल देना पैसा मॉट्गेज मनी जब निकल जाए तो मेरे को वापिस दे देना टाइम बाउंड नहीं होता जनरली यूशो फ्रक्षरी मॉट्गेज टाइम नहीं होता specified टाइम क्यों नहीं होता क्योंकि मुझे परसनली पैसा प्ये करना ही नहीं है आपको प्रॉपर्टी की position दे दी है आप देख लोस में आप अपने हिसाब से वसूल लोस में से पैसा इसलिए वो टाइम बाउंड नहीं होता यूशो फ्रक्षरी डी में दिया है तो वो देख लिजे डी यूशो फ्रक्षरी इसलिए यूशो फ्रक्षरी कहते हैं क्योंकि उसमें प्रॉपर्टी यूज करता है मॉटगेजी और वहां से पैसा वसूलता है इसके बाद F देखिए मॉटगेज बाई डेपोजट आफ टाइटल डीड F क्या है मॉटगेज बाई डेपोजट आफ टाइटल डीड यह वही है जो मैंने आपको बताया कि सिर्फ प्रॉपर्टी के कागज रख दिये यह बैसिकली टेरिट्री बाउंड है जो बड़े बड़े एरियाज कलकत्ता बॉम्बे इन सब जगाहों पे क्योंकि क्या होता है जो बड़े business houses है industrialist है उनको पैसा चाहिए रहता और उनके पास formality करने का जादा समय नहीं हुआ करता था तो उनको यह एक अधिकार दे दिये था कि तुम तो बस जमीन के कागज प्रापर्टी के कागज ले जाओ वो कागज रखो और पैसा उठा लाओ कोई formality नहीं जमीन के paper रखो पैसा उठाओ that's mortgage by deposit of title deed और इसके बाद आखरी में आता है anomalous that is G जो मैंने आपको बताया it is mixture अब माल लीजे हमने usual fracture करा है लेकिन उसको time bound कर लिया है जबकि generally usual fracture में time bound नहीं होता या माल लीजे हमने simple usual fracture mortgage कर लिया कैसे कर लिया कि मैंने एक property आपको दे दी enjoy करने के लिए possession भी दे दी लेकिन मैंने खुद को personally भी bound कर लिया मैंने कहा भाई पहले मैं दूँगा पैसे पांच लाग रुपे कोशिश करूँगा अगर मैं नहीं दे पाया तो तुम इस property से फिर utilize करना उस property को और पैसे वसूलना अब ये ना तो simple रही ना तो usual factory क्योंकि simple में आप personally bound करते हो property की possession नहीं देते as per this section और usual factory में आप personally bind नहीं करते उसके usage से ही पैसा वसूलना है हमने क्या किया दोनों का combo बना लिया तो वो किस category में जाएगा anomalous mortgage में जाएगा that is G I hope that is clear so ये हैं आपके different kinds of mortgage एक, दो, तीन, चार, पांच ठीक तो ये अलग-अलग तरीके के mortgage यहां बताए गए है ये बहुत जादा important है sorry, 6 तरीके के mortgage यह हो गए आपके anomalous मिलाके 6 तरीके के mortgage यहां हो गए simple हो गया, conditional sale हो गया उसके बाद usual fracture हो गया फिर हो गया आपका English और इसके लावा हो गया title deed और एक हो गया आपका anomalous G G हो गया anomalous तो ये 6 तरीके के mortgage यहां बताए गए है मेरे खाल समझ आ गया है तो याद भी हो जाएगा, कोई problem नहीं होगी clauses याद रखिएगा, साथ में वो भी आते हैं, ठीक है अब देखिए usual factory में किसी ने पूछा है, usual factory में foreclosure नहीं होता ये बात आपको 67 में मिल जाएगी foreclosure से related, जो मैंने आपको अभी provision बताया, 67 आप उसमें देखेंगे जो दो paragraph हमने पड़े, उसके अलावा 67 में ज़रा तीसरा paragraph निकाली है, foreclosure में nothing in this section shall be deemed, क्या लिखा है, to authorize any mortgagee, other than a mortgagee by conditional sale, or a mortgagee under an anomalous mortgage, by the terms of which he is entitled to foreclose, to institute a suit for foreclosure, इनके अलावा कोई और foreclosure का suit file नहीं कर पाएगा, तो अब वो conditions आगे लिखी हैं, एक बार read करना, you'll understand that, तो यूजर फक्चरी में generally आप foreclosure नहीं करते हैं, क्योंकि भईया, property already आपको दे दी गई है, क्या करने के लिए, उसको appropriate करने के लिए, so यह है आपका types of mortgage, यहाँ से simple सवाल आते हैं, कितने तरीके के mortgage की बात करी गई है, और कौन सा mortgage क्या होता है, clause की question आते हैं, यह ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा detail में questions नहीं आते, इसके बाद redemption मैंने आपको समझा दिया, section 60, यह वाला, आप मेरे खेल पूरा समझ गए है, right of redemption, right of foreclosure, जैसा मैंने का है तो बहुत सारी कहानी, clog on redemption, once a mortgage, always a mortgage, बट वो सब समझने का ना तो समय है, ना जरूरत है prelims के लिए, बट clog on redemption समझ में आ गया थोड़ा सा, इत्ते में सवाल बन जाएगा, परीका आता है कई बार, उसके बाद कुछ अगर important provision इदर है, तो 63 मार्क कर लीजे, accession to mortgage property, 63 मार्क कर लीजे, accession मतलब कुछ बढ़ गया, आपने property mortgage करी, उसमें कुछ increment हो गया, बढ़ गया कुछ, तो वो किसको belong करेगा, generally वो belong करेगा, mortgage को, जिसकी property है, उसको बहुत अव्विस सी बात है, मैंने अपना घर, जमीन, अगर किसी के पास गिरवी रखा, उसमें कुछ increase होता है, तो वो इसको belong करेगा, कुछ बढ़ोतरी हो जाती है, पेड़ वे लूप गया उसमें, तो वो सब किसको belong करेंगे, mortgager को belong करेंगे, 63 के साथ section 70 पढ़ लीजिए, accession की ही बात करता है, section 70 भी पढ़ लीजिए साथ में, accession to mortgage property, 70 कहता है, कि भाया, जब वो जो increase हुआ है property में, उस पे ownership तो इसी की रहेगा, entitle तो यही रहेगा, लेकिन for the purpose of recovery of mortgage money, इसका अधिकार होगा, यह कहता है 70, कहने का मतलब, जो भी increment हो गया है, उस property में, उसके लिए भी bank हगदार है, कितना अपनी mortgage money, जो पैसा दिया, 5 करोल और यह वसूलने के लिए, अगर वो increase भी use करना चाहे, तो bank करेगा, यह कहता है 70, देखिए, उसका owner कौन रहेगा, उस पे ownership या title किसका रहेगा, mortgager कही रहेगा, यह हमको बता रहा है 63, लेकिन 70 हमको यह बता रहा है, कि जो भी increase उस property में हुआ है, माली जे, जमीन थी, उस पे फसल उख गई है, तो the bank will use it for utilizing or for recovering his money, इस purpose के लिए उनके पास अधिकार रहेगा, यह अधिकार दिया है section 70 में, so देखिए 70 कहता है, accession to mortgage property, if after the date of mortgage, any accession is made to the mortgage property, the mortgagee, the mortgagee in the absence of a contract to the contrary, shall for the purpose of the security, इसको underline कर लीजिए, shall for the purpose of the security, be entitled to such accession, तो भाया, यह जो confusion होता है, 63 और 70 में, उसको clear कर लीजिए, 63 कहता है कि entitled तो mortgagery होगा, लेकिन जो mortgagy है, वो किस purpose के लिए use कर सकता है, कितना entitlement होगा, for the purpose of security, अपने पैसे को secure करने के लिए, वो property को यह use कर सकता है, यह है accession के दोनों provisions के बीच का अंदर, and I hope that is clear, तो 63 से सवाल आता है, इसके बाद देखो, lease वाले से एक सवाल आता है, प्री में, 65 A mark कर लीजिए, mortgagers power to lease, क्या mortgager ऐसी property, जो उसने lease कर रखी है, जिस पो जो mortgager कर रखी है, जैसे माल लीजिए, A ने property mortgager कर रही, लेकिन possession A के पास है, तो क्या A उस property को lease पे दे सकता है, simple mortgage में जैसे होता है, कि possession तो इसी के पास है, तो क्या वो किराएफ पे दे सकता है, बिल्कुल दे सकता है, उसके कुछ conditions है, जहां से pre-question बनते हैं, 65A में mark कर लेना, कि ये जो lease होगी, इसमें renewal का clause नहीं होगा, 65A में clause C देखिए, no such lease shall contain a covenant for renewal, renewal का covenant नहीं होगा, 6 मिने से जादा time बाद वो effect में नहीं आएगी, आज अगर lease करिए तो 6 मिने में वो effect में आजानी चाहिए, और 3 साल से जादा की lease नहीं होगी, ये कुछ बाते हैं, e-mail लिखिए, c, d, e, 3 मां कर लिजे, pre के लिए बहुत important सवाल हो सकते हैं, इसके बाद important तो थोड़ा बाद 66 भी एक बार पढ़िएगा, 67 अपन ने पढ़ दिया for closure, 68 बात करता है, right to sue for mortgage money, कि ये व्यक्ति कब mortgage money के लिए suit file करेगा, तो simple answer इसका यह है, कि भाईया, जब ये person personally bound है, जैसे simple mortgage में होता है, इसलिए मैं पहले आपको mortgage के kinds बताए, simple mortgage में क्या होता है, बंदा personally liable होता है, कि भाईया, मैं property से वसू लेंगे, एक तो ये, और दूसरा क्या, आप मुझसे पैसे का suit भी कर सकते हैं, वो कब करेंगे, simple, जब मैं personal liable होंगा, वो लिखा है पहली चीज, उसके अलाबा कुछ conditions से एक बार पढ़ेगा, common sense की है, 69 बताता है, sale के लिए, कब आप कर सकते हैं, suit file, तो अगर आपने mortgage के classification को पढ़ लिया, kinds को अगर आपने समझ लिया, तो ये चीज़ें आप बड़े अराम से cover कर सकते हैं, pre में बहुत जादा important नहीं होती है, इसके बाद 78, 79 एक mark कर सकते हैं, आप provision, postponement of prior mortgage, और 79 भी आप mark कर सकते हैं, important जो है that is 81, marshaling securities और 83, contribution, contribution को समझ ये मत भले अभी लेकिन section number याद रखिएगा, कि 82 बात करता है, contribution to mortgage debt, pre में सीधे-सीधे सवाल आता है, contribution के section में दिया है, और marshaling मैं आपको already समझा चुका हूँ, जैसे मैंने आपको marshaling समझाया, 56 में, वो थी marshaling by subsequent purchaser, यहाँ है marshaling securities, securities के marshaling का क्या मतलब है, similar मतलब एक बर समझ लेजे, क्योंकि marshaling subrogation, ये कुछ बहुती important concepts है, transfer of property act के, तो मान लेजे A ने क्या किया, A ने पहले अपनी एक land और एक घर, एक house, ये दोनों गिरवी रखे, इसके पास B के पास, B के पास गिरवी रखे, इससे लोन ले लिया, अब मान लेजे land की value है 5 करोड, घर की value है 3 करोड, और लोन लिया, इसने कितने का, मान लेजे 2 करोड रूपे का लोन लिया है, फिर इसने क्या किया, A ने, एक property, ये घर, ये ये वाला घर इसने क्या किया, ये घर इसने गिरवी रखे, C के पास, क्या गिरवी रखे, house, जिसकी कीमत 3 करोड है, गिरवी रखे, और इससे भी लोन ले लिया, C से, C से कितना लोन लोन ले लिया, इस बंदे ने, मान लीजे, एक करोड leन ले लिया, ये तो, दो अलग अलग जगे, इसने天 गर्सूपे करती, बिल्कुल कर सकते हैं क्योंकि हमेशा मनि उससे जादा की value की property mortgage कराता है, तो क्योंकि land और house इसने mortgage किया था, फिर इसने house mortgage करके 1 करोड और उठा लिया, so, यहाँ पे, जो पहले वाला बंदा है, वो क्या करेगा, दूसरे वाले से कहेगा, तु एक काम कर अपना जो पैसा है, किसी एक particular property में से ले ले, जैसे वहाँ subsequent purchaser कह रहा था न, पहले वाले mortgage को, कि भाई तु एक काम कर क्योंकि एक property में ने purchase कर लिये, तु अपना जो debt है, दूसरे property में से satisfy कर ले, सेम बात यहाँ mortgage करेगा, देखिए, 81 में लिखा है, if the owner of two or more properties, mortgages them to one person, and then mortgages one or more of the properties to another person, the subsequent mortgagee is, the subsequent mortgagee is, in the absence of a contract to the contract, entitled to have the prior mortgage debt satisfied, out of the property or properties not mortgaged to him, so far as the same will extend, but not so as to prejudice the right of the prior mortgagee for any other, अब देखिए, इस बंदे के पास सिरफ house है, mortgage में, इसके पास दोनों है, land और house, तो यह बंदा क्या बोलेगा, कि भाईया, तेरको जो अपना mortgage money satisfy करना है, दो करोड का तू किस से कर ले, इस वाली property से कर ले आए, क्योंकि house इसने मेरे पास भी रखा है, तो मेरा loan भी safe रहेगा, तेरा भी काम बन गया, और loan कितने का है, दो करोड का, property कितने की land, 5 करोड, भला आराम से satisfy होगा, तो ये जो subsequent mortgage है इधर, वहाँ पे subsequent purchaser का अधिकार था, यहाँ पे subsequent mortgage का अधिकार है, ये इससे क्या बोल सकता है, ये इसको क्या गंपिल कर सकता है, कि भाईया, तेरा जो debt है, तू land से satisfy कर ले आर 2 करोड, क्योंकि इसने मेरे से भी ले रखे हैं 1 करोड, और मेरे पास घर गिरवी, अब तू घर में से अगर तू 2 करोड ले जाएगा, तो मैं बीच में फस जाऊँगा, अगला फस जाएगा, मेरा पता नहीं 1 करोड मिलेंगे की नहीं, घर से फिर, है ना, इसलिए क्या कर, तू लैंड से वसूल ले, मैं घर से वसूल लूँगा, लेकिन अगर माल लीजी इसका इंट्रेस्ट वजड़ेज होता है, ऐसा करने से, तो मार्शलिंग नहीं होगी, माल लीजी ये लोन का जो अमाउंट है, ये लोन का अमाउंट, माल लीजी ये छे करोड रुपे है, इसने छे करोड लोन लिया था, अब क्या ये बोल सकता है, कि तू अपना इससे, डेट साटिस्फाइ कर ले, इसको मत बेज, ये रहन दे, नहीं, क्योंकि इसका इंट्रेस्ट इंपक्ट हो जाएगा, यहाँ सब्सिक्वेंट मॉड गेजी कर रहा है, बट मार्शलिंग का कॉंसेप्ट सेम है, दोनों जगा, I hope that's clear, इसके बाद आईए जरा section 91 पे, अब आईए section 91, redemption से related बातें, कौन redeem कर सकता है, बहुत important है भाईसा, प्रिलिम्स के लिए, section 91, कौन कौन प्रोपर्टी रिडीम कर सकता है, अब अगर आप right of redemption समझ गए हैं, तो ज़्यादा दिख्कत आपको नहीं होगी, right of redemption मतलब, पैसे पे करके, लोन का amount पे करके, प्रोपर्टी वापिस लेना, that is redemption, तो यह कौन करेगा, प्राइमेरिली तो मॉट्गेजर करेगा, प्राइमेरिली तो यह काम कौन करेगा, मॉट्गेजर ही करेगा, कि पैसा देके, प्रोपर्टी वापिस लेगा, लेकिन कुछ और लोग भी हैं, जो ऐसा कर सकते हैं, वो 91 में हैं, प्रीमे सवाल आता है, प्राइमेरिली तो मॉट्गेजर के अलावा, कोई ऐसा वेक्ति जिसका प्रोपर्टी में इंट्रेस्ट हो, देखिए, मॉट्गेजर ने घर और जमीन मॉट्गेज करके, पांच करोड का लोन लिया, अब मान लेजिये वो जो घर है, उसमें जो मॉट्गेजर है A, इसके साथ साथ किसका इंट्रेस्ट है, मान लेजिये इसका भाई है, C, या D, D उसका भाई है, He also had some interest in the house, घर में, तो ये वेक्ति जो उस प्रॉपर्टी में interest रखता है, या चार्ज, चार्ज के बारे में बताऊँगा, अगर इसका भी है, तो ये बंदा भी redeem कर सकता है, redeem कैसे करेगा, लोन का amount पे करेगा, और प्रॉपर्टी रिडीम कर लेगा, फिर आपके सामने इसके हो जाएंगे, अगर इसने प्रॉपर्टी रिडीम करी है, इसी फिनॉमेना को हम सब रोगेशन कहते हैं, जो 92 में है, अभी देखते हैं उसको भी, तो एक बात समझे है, कि वो वेक्ति जो की मॉडगेजर है, वो तो रिडीम करेगा, उसके पास तो अधिकार है ही रिडेमशन करने का, कोई भी ऐसा वेक्ति जिसका इंट्रेस्ट और प्रॉपर्टी में वो रिडीम कर सकता है, भी देखिए, एनी शॉरिटी फॉर दी पेमेंट अफ दी मॉडगेज डेट और एनी पार्ट देर अप, शॉरिटी भी कोई हो सकता है, माल लिजे, एने बैंक से लून लिया था, अब कोलेटरल तो रखवाई, सिक्यॉरिटी तो रखवाई, मॉडगेज तो किया ही, साथ में बैंक ने बोला भी एक शॉरिटी भी लेकिया, अगर जिसके पास सारे वो अधिकार आजाते हैं जो बैंक के पास है कोई ऐसा क्रेडिटर कोई भी ऐसा क्रेडिटर और मतलब मॉडगेजर ने बैंक से तो लोन उठाए था और इसके पास प्रोपर्टी मॉडगेज करी थी एक कोई और भी क्रेडिटर था जिसका उधार है एक के उपर और उसने अल्रेडी मॉडगेज प्रोपर्टी का एड्मिनिस्ट्रेशन करने के लिए मतलब बिकवाने का कूर्ट से ओर ले आया है तो अब वो क्या करेगा बिकेगी कैसे ये डेट बैंक के पास भी मॉडगेज ह वाले होता क्या ऐसे में रिडीम हो जाएगी प्रोपर्टी बिकेगी और मैंने आपको गाना प्रोपर्टी हमेशा जादा मॉंट की होती है इसका तो मात्र पांच करोल का लोन है वो प्रोपर्टी हुई कम से कम बारा करोल की तो पांच इसको भी मिलेंगे और वो जो uggum से अलावा कौन कर सकता है कोई ऐसा परसन जिसका प्रोपर्टी में इंट्रस्टों को कोई शॉय अगर है तो वो कर सकता है तीसरा मॉडीज कोई-एम कर सकता है कि उनको प्रेंगे का क्यो एधिकार मिल रहा है सिंप्ल इंट्रेस्स एगा और प्रिंसेपल आप्रिंसेप उने चुकाया, वो सब तो इस से वसू लेगा, यह आगे concept दिया है, subrogation में, 92 पढ़िये, बहुत important है, subrogation, any of the persons referred to in section 91, जितने लोगों की बात 91 में करी गई है, other than the mortgager, mortgager को छोड़ के, कौन-कौन बचा, कोई ऐसा वेक्ति जिसका interest है property में, creditor या surety, अगर उन्होंने property छो 91, and any co-mortgager, shall, on redeeming property, subject to the mortgage, have so far as regards, redemption, foreclosure, or sale of such property, underline कर लेजे, the same rights, as the mortgagee, whose mortgage he redeems, may have, against the mortgager, or any other mortgagee, तो जिस भी वेक्ते ने, 91 में, तीन और लोगों को अधिकार दिया है, कि वो भी redeem कर सकते है property, redeem कैसे करेंगे, जो loan इसने 5 करोड बैंक से लिया है, वो इन यह देंगे, तभी bank property छोड़ेगा, redeem करेगा property, तो इन्होंने on behalf of a property, अगर redeem करा ली है, तो यह पागल तो है नहीं, जैसा मैंने कहा ना कि D का interest है क्योंकि घर में, इसलिए वो छोड़वा रहा है, 5 करोड देखे, लेकर यह क्नों देगा 5 करोड, तो भाईया, इसने अगर 5 करोड दिये हैं, तो अब D के पास पूरा अधिकार है, वैसा ही, जो bank के पास था उस property के respect में, यह अब sale कर सकता है property, फर्क्लोश करा सकता है, इससे अपना 5 करोड वसूलने के लिए, बैसिकली बात यह है, क्योंकि इसने पे कर दिया पैसा, और प्रोपर्टी इसने रिडीम करी है, now this person comes into the shoes of the mortgagee, बैसिकली, this person comes into the shoes of mortgagee, इसके पास सारे वो अधिकार आ जाएंगे, जो इस mortgagee के पास थे, एके अगेंस्ट, and this phenomenon is called subrogation, अब यह subrogation दो तरीके का होता है, legal subrogation और एक होता है, customary subrogation, दो तरीके के subrogation की बात यहां करी गई है, 92 में इस बात को ज़रा समझना, paragraph wise थोड़ा सा देख लेते हैं, बहुत ज़्यादा, उसके detailing में तो मैं नहीं जाओंगा, लेकिन पारग्राफ में लिखा है, जो मैं आपको पढ़के बताया, any of the persons referred to यह अगर पे कर रहे हैं तो उनके पस सेम अधिकार आ जाएंगे, इसके बाद paragraph third अगर आप इसका पढ़ेंगे, second भी पढ़ लेजे, the right conferred by this section is called the right of subrogation, and a person acquiring the same is said to be subrogated to the rights of the mortgagee, whose mortgage he redeems, तो इसी process को या इसी phenomena को हम क्या कहते हैं, subrogation कहते हैं, हाँ, और यह जो subrogation है, अभी जो इसकी बात करी, paragraph one में हमने, उसको कहते हैं legal subrogation, और paragraph three बात करता है, conventional subrogation की, subrogation दो तरीके का है, paragraph one में legal subrogation, क्योंकि इननोंने redeem करी है property, इनके पास right था as per 91, इन तीन लोगों में से किसी इपने redeem क एक subrogation होता है, जिसको कहते हैं, conventional, paragraph three के सामने आप लिख सकते हैं, paragraph three relates to conventional subrogation, conventional में क्या होता है, कि देखो, 91 में तो हमने कुछ person specific कर दिये, कि वो loan repay कर सकते हैं, redeem करा सकते हैं property, अब हम कह रहे हैं, कोई भी stranger x, y, z, भले इसका कोई interest हो property में या ना हो, कोई भी x, y, z person, a.k. बचाव के लिए आ सकता है, वो क्या करेगा, एक य, बहाफ पे, loan pay कर देगा, bank को, कोई भी stranger भी आ सकता है, भले वो 91 में fall नहीं कर रहा, कोई भी व्यक्ति आएगा, और इसका loan repay करके property छुड़ा लेगा, redeem कर वा सकता है, और क्योंकि इसने property छुडवाई है, अब विससी ब mortgage has been redeemed, अगर इसने पैसा दिया है A को ये redeem करने के लिए, पांच करोड जो भी interest था, D ने A को दिया कि जा तू पैसे दे और छुड़ा ले अपनी property, अब इसने क्यों दिये पैसे, छुडवाया क्यों, ये पूरा अधिकार mortgage का अब exercise करेगा property, इसके पास पूरा right आ जाएग इसको कहते हैं, conventional subrogation है भईची, subrogation है, बस दो अलगलग terminology यहां पे use करी जाती है, बस इसके बाद अब देखो एक concept वैसे और आता है, 90A और 94 मिला के concept बनता है, मतब I am not sure you may be knowing it or not, redeem up foreclosure down, एक term use होता है, redeem up foreclosure down, कहां से derive होता है, means का concept है, 91A और 94 को मिला के, अभी उसको discuss तो मैं नहीं कर पाऊंगा, but this is something which you should study, ऐसी थोड़ा सा concept है, means के लिए जाधा important वो होता है, ठीक है, चलिए, so यह हो गया आपका mortgage, अब आ जाते हैं अपन charge पे, sale पढ़ लिया, mortgage पढ़ लिया, अब आ रहे हैं charge, charge बहुत simple सी चीज़ है, 100 मे defined है, समझना, charge में कोई interest create नहीं होता, यह बात एक, आप मेरी ध्यान रखिये, कि charge में कोई interest create नहीं होता, देखिए, क्या होता है, एक तरीके का transfer हमने कौन सा पढ़ा, mortgage वाला transfer हमने पढ़ा, mortgage में क्या होता है, यह जो है, अपनी property में क्या करता है, interest create करता है, दूसरे person का, जो हमने पढ़ा था न, vested interest, contingent, interest create हो रहा है, limited interest है, absolute interest नहीं है, कैसा interest है, है interest, लेकिन limited है, किसका है, bank का, bank का क्या interest create हुआ, mortgage money से related, कि भाईया, मेरा पैसा वसुलने के लिए, मैं इस property का इस्तेमाल करूँगा, इसका actually interest हो गया, ये चाहे तो foreclosure करके property लेके बेचेगा, हाँ, बेचने के बाद ये जरूर है, कि मान लिजे, इनका 5 करोड का loan था, property भी की 10 करोड में, तो 5 ये इसको वापिस भी देंगे, इनका लेकिन interest है, उसमें 5 करोड का property बिखवा सकते हैं, ये उसकाम के लिए, as a security जब रखी जाती है, loan की security की तरह, जब हम property रखते हैं, उसको mortgage करते हैं, क्योंकि उसमें एक interest create होता है, mortgage का, whereas, charge जो है, charge में आपका कोई interest create नहीं होता, ध्यान रखिएगा, no interest is created, कोई interest create नहीं होता, इसमें बस ये होता है, जैसे maintenance का दिकार है, wife का, अब ये decree pass हो गई, maintenance की wife के favor में, husband के against, तो उसमें क्या होता है, कि husband को pay करना है, maintenance, मां लेज़े monthly maintenance देना है, तो उसमें क्या होगा decree में, कि husband monthly एक maintenance का amount pay करेगा, अगर नहीं कर पाता है, तो वो amount कहां से pay होगा, husband की property से, कहां से pay होगा, husband की property से pay होगा, उसमें से जो income आ रही है मानली जो rent आ रहा कुछ आ रहा तो उससे वो amount पे होगा इसको कहते हैं charge It is not a security for debt, कोई legal obligation fulfill करने के लिए उस property से जो income आ रही है वो इस्तेमाल होगी इसको कहते हैं charge, charge operation of law से भी होता है और parties से भी बट यहां as such कोई interest create नहीं होता, जो wife है उसका property में कोई interest नहीं आएगा सिरफ इतना है कि उसके maintenance के लिए यहां से जो income आ रही है property से वो इस्तेमाल करी जा सकती है That's the basic difference between mortgage and charge की mortgage में mortgage का interest create हो जाता है property पे बट चार्ज में सा कुछ नहीं होता है लेकिन हा जो payment है वो इस property से जो पैसा आ रहा है उससे होता है देखिए charge 100 section number याद रखिएगा Where immovable property of one person is by act of parties or operation of law दोनों तरीके से charge create होता है Made security for the payment of money किस लिए है security बनाया गया है payment of money के लिए To another and the transaction does not amount to a mortgage Cleary लिखा है and the transaction does not amount to a mortgage the letter person is set to have a charge on the property and all the provisions here and before contained which apply to a simple mortgage shall so far as may be apply to charge Charge पे वो सारे formalities apply होती है जो simple mortgage पे होती है लेकिन charge is not a kind of mortgage क्योंकि इसमें कोई interest का transfer नहीं होता यह basic difference है बाकि difference तो बहुत कुछ है चार्ज और mortgage में बट फिलाल हमारे लिए important नहीं है Pre में बस ध्यान रखिएगा charge होता कि कौन से section में दिया है बस यह important है इसके आलावा pre का एक question important mark कर लीजे 104 section number पूछा जाता है सीदे सीदे 104 बहुत important है power to make rule high court के पास power TPA में रूल बनाने का यह कई बार problems में पूछा जा चुका सवाल है इसके बाद देखिए chapter 5 lease of immovable property अब lease आप already समझते हैं lease होता क्या है यहां कोई concepts नहीं है जैसे उदर था ना marshaling subrogation, foreclosure, redemption इधर ऐसा कोई concept नहीं है simple simple है lease है और उसके बाद आपका gift है मैं आपको important चीज़े हैं लेकिन बता देता हूं जहां से सवाल बनते हैं so देखिए lease क्या होता है lease एक तरीके का limited interest है जैसे mortgage में भी क्या है limited interest लिमिटेट इंट्रेस बोले दो सिर्फ enjoyment है possession का interest आप absolute owner नहीं होते property आपके नाम पे transfer ऐसे नहीं होती कि आप owner बन जाए है यहां पे कौन सा interest create होता है limited enjoyment और possession का अधिकार बस कि भाईया एक साल के लिए आपने lease पे ली property तो एक साल आप उस property को enjoy करेंगे उसके बाद आपका कोई अधिकार नहीं उस property पे so lease में भी interest transfer होता है but it is for a limited duration ठीक अच्छा sale में mortgage में lease में सब में एक चीज़ जरूर पढ़िएगा कि इसको effect में लाने के लिए क्या जरूरी है जैसे sale में पनने पड़ा ना 100 रुपे से उपर की more property registered instrument के 3 ही होगी ऐसे ही mortgage का भी है तो उसको भी देखिएगा वहाँ पे भी 100 रुपे से ज्यादा की अगर value है उससे ज्यादा की बात है अगर उस mortgage में तो वो भी registered instrument के through होती है बस एक बात ध्यान रखिएगा simple mortgage irrespective of money कितने भी रुपे की हो registered ही होगी simple mortgage कितने भी रुपे की हो तो हमेशा registered instrument से होगी बाकी में value किती है उस पर depend करता है वो question जरूर ध्यान से देखिएगा same is with lease, lease simple है usage और enjoyment के लिए आप interest create करते हैं जो किराय पेपन देते हैं वही है lease, 106 mark कर लीजे, important है duration of certain lease, तो देखिए clearly यहाँ second line में लिखा है agriculture और manufacturing purposes के लिए अगर lease है तो वो कि क्यों होती है year to year, तो agriculture या manufacturing purposes के लिए अगर कोई lease, कोई building किसी factory के लिए दी गई है या खेत दिया गया है किराय पे तो वो year to year ही होता है generally, अगर आपने लिखा है कुछ तो बात लगे, in the absence of contract वो क्या होगा year to year और इसके अलावा जो lease है वो month to month, जैसे मान लिजे residential या commercial purposes क के लिए दिया है, तो वो कैसा माना जाता है, month to month lease माना जाता है, सिर्फ agriculture और manufacture year to year माना जाएगा, बाकि सब month to month, इसमें lease खतम करने के लिए, जो year to year lease है, अगर इसको terminate करना है तो कित्ते दिन का notice, देखिए, simple सी बात समझना, ये तो depend करेगा कि आपने agreement में क्या लिखा, हम बात कर रहे है, agreement में अगर कुछ नहीं लिखा है, in the absence to the contrary, फिर अपन क्या apply करेंगे, तो ऐसे case में इसका termination 6 months, 6 months का notice, और month to month का termination 15 days, 15 दिन का notice, हाँ, agreement में अगर आपने लिखी रहा कि एक महिने का notice चाहिए, टर्मिनेट करने के लिए, तो फिर वो applicable होगा, if there is nothing, 15 days, ये बस important है इसमें, 106 में, बस ये ध्यान रखिएगा, nothing is, इसके बाद 107, lease how made, कैसे lease बनाई जाएगी, तो ध्यान रखिएगा, year to year जतनी भी lease है, ये हमेशा registered document से होगी, ये कैसे होगी, registered instrument से, और इसके अलावा, register भी कर सकते हैं, non register से भी कर सकते हैं, इसलिए आप देखते है जो rent agreement होता है, वो 11 महीन यगा करते हैं, आप चाहे किसी के घर में रह रहे हो, commercial space यूज कर रहे हो, आप generally देखते हैं, जो rent agreement होता है, वो कैसा होता है, 11 महीन यगा, क्यों होता है, क्योंकि अगर वो एक साल यह उससे जादा का, तो फिर वो registered होना जरूरी है, as per the provision, इसलिए वो open क्या करते हैं, stamp पर लिखके बस agreement बना लगते हैं, उसको register नहीं कराते हैं, register office जाके, वो फिर अलग fees लगती है, इसलिए registered lease किदर जरूरी है, year to, एक साल की duration या उससे ज्यादा की अगर होती है, तो registered होना जरूरी है, उससे कम का unregistered चल जाएगा, writing में कर लीजे आप, जैसे आपको करना हो, जितना आपको formality करने हो, आप कर लीजे, कुछ mandatory नहीं है, इसलिए rent agreement ग्यारा महीने का होता है, और जहां साल भर या उसके उपर का है, फिर वो registered document के थ्रू ही होता है, यह ध्यान रखिएगा, rights and liabilities दिये हैं, lesser lessy के, जैसे seller और उनके हैं, बिल्गुल वैसे common sense है, generally premium आता भी नहीं, बट एक बार read कर लेना बस, इसके बाद mark कर लीजे सीधे 111, बहुत important है, 110 भी mark कर लीजे, exclusion of day on which term commences, जिस दिन शुरूर है उसको exclude करते हैं, 111 बहुत important है termination of lease, lease के termination के mode क्या है, कैसे कैसे lease terminate होगी, इनको समझ लीजे तो याद हो जाएंग देखिए, a lease of immovable property, determines, determines मतलब कैसे terminate होगी, खतम कैसे होगी, सबसे पहला by afflux of the time limited, जो समय निर्थारित था, वो complete हो गया, तो lease will come to an end, एक साल की lease थी, एक साल हो गया, the lease will come to an end, 11 महीने का था, 11 महीने खतम होगी, the lease will come to an end, second है, where such time is limited, conditionally on the happening of some event by the happening, अगर मान लीजे ऐस था कि किसी event के happening पे था, तो जब वो event हो जाए, जैसे मान लीजे आपने कमरा किराय पे लिया, ये बोलके, कि भाईसा आप MPCJ का प्री हो रहा है, तब तक के लिए lease पे ले रहे है, अब मान लीजे date decided नहीं है, या मान लीजे postponed हो गए, तो वो किस चीज़ पर depend है, MPCJ का exam हो तक, तो तब तक के लिए lease, जैसे ही वो event हो जाएगा, आपकी lease खतम हो जाएगी, अपरी चाहे 15-14 को हो जाए, या बाद में हो जाए, इसका ये मतलब बिलकुल नहीं है, कि मैं आपको कुछ ऐसा किया रहा हूं कि postpone हो जाएगा, हैला, आप लोगे तो कुछ ज़्यादा ही इन सब चीजों में interested रहते हैं, क्या postpone होगा MPCJ का Prelims Examination, तो मैं भी सोच रहा हूं, ऐसे कुछ संसनी खेज, थंबनेल बनाए जाए, उससे क्या होता, viewership ज़्यादा बड़ी हाती है, ऐसा कुछ बनाने से, ये पढ़ा रहा हूं सिद्दत से, तो उसका उत्ता मतलब नहीं लेकिन ऐसा बनाया जाए तो मज़ा है, तो ऐसा कुछ मैं नहीं कर रहा हूं आपको बताती हूं, बस ये समझाना चाहरा हूं कि if the lease is dependent on the happening of certain event, तो तब तक वो valid रहेगी, जब वो event हो जाएगा, lease will come to an end, इसके बाद देखिए next, where the interest of the lesser in the property terminates on or his power to dispose of the same extents only to the happening of any event by the happening of such event, basically lesser का interest खतम हो जाए property से, मेरा जो घर है, अगर मैंने किसी और को बेच दिया, तो मेरी जो lease है tenant के साथ खतम, क्योंकि अब वो नया landlord हो गया, अगर मेरा lesser, lesser मतलब जिसने property किराये पे दी, मेरा ही interest खतम हो जाए property में से, तो lease will come to an end, that's C, D के सामने लिखे जिए merger, क्या बोलते हैं D को merger, merger का मतलब यह होता है, जहाँ किराये दार ही मकान महलिक बन जाए, जैसे आप किराये से आपने घर लिया, और फिर आपने 6 मेने रहे के वो घर खरीद लिया, आप उनर हो गए, So, जो lesser interest था, वो major interest में जाके मिल रहा है, इसको क्या बोलते हैं, merger बोलते हैं, क्या लिखा एदर, in case the interest of the lessee, lessee का जो interest है, and the lesser in the whole of the property becomes vested at the same time in one person, lesser और lessee दोनों एक ही हो जाए, क्याने का मतलब किराये दार ही मालिक बन जाए, इसको कहते हैं merger, तो lease खतम, जिस जगे आप कि E बात करता है, express surrender, F बात करता है, implied surrender, तो पहले surrender समझ लिजे, surrender का मतलब होता है, जैसे merger का मतलब होता है, कि जिसके पास कम interest था, limited interest, tenant का क्या होता है, limited interest, माकान माले क्या, owner है, उसका wider interest है, तो यहाँ पे क्या हुआ है, कि जो wider interest था, वो छोटे में चला गया, तो merger उसको पन क कहते है, उसको पन क्या कहते है, चोटे वाले ने larger interest acquire कर लिया, that is merger, और यह जो surrender है, surrender का मतलब, छोटा interest बड़े वाले को देखे चला गया, कहने का मतलब, किरायदार ने 11 महीने का agreement किया था, लेकिन 6 मेने में घरगाली करके चला गया, देखो बाई, किरायदार का कितना interest था उस घर की possession का interest, सिर्फ रहना और enjoy करना, यह interest था, वो interest उसने क्या कर दिया, उसने surrender कर दिया, landlord के favor में, agreement किया था 11 महीने का, लेकिन 6 मेने में घर चोड़के चला गया, that is surrender, तो यह implied express दोनों होता है, अगर बोल के किया है, expressly parties के बीच हुआ है, तो express है, court के किसी direction से हुआ है तो वो implied में आता है, जैसे आपने local laws में पढ़ाऊगा, MP accommodation में किरायदार से घर खाली करा सकते है, degree लेके court से, तो भाईया, court ने अगर बोल दिया कि खाली करना है, तो फिर वो खाली करे, that is also a surrender, that is implied, जो operation of law से होता है, वो implied surrender, जो parties के consent से होता है, वो होता है, express surrender ध्यान दिय तो यह है surrender की कहानी, जी बात करता है, forfeature, forfeature मतला, आपसे जबरजस्तिक हाली करवा दिया जाएगा, वो क्या, कब होगा, तीन condition दी है, forfeature में, एक होता है, कि आपने किसी express condition का break कर दिया, देखी, F में लिखा है, by forfeature, that is to say, in case the lessy breaks in express condition, कोई express condition break कर दी है, आपको कहा था कि subletting नहीं करनी, आपने वो कर दी, तो forfeit कर लिया जाएगा, दूसरा है, अगर आप owner के ही title को challenge कर देते हैं, आपने local law में भी पढ़ा होगा, local law में भी आपने पढ़ा होगा, कि अगर tenant, landlord के title को ही challenge कर देता है, that is also a ground of eviction और termination, तो वहाँ भी forfeature के थ्रू खतम होता है, और तीसरा है कि अगर lessy insolvent हो जाए, इसी में लिखा है, तीसरा क्या है, अगर lessy insolvent, अब insolvent होगा, तो आप किराया निद भाओ, इसलिए lease terminate, ठीक, तो ये तीन चीज़ों से forfeature होता है, इसके बाद देखिए, h on the expiration of a notice to determine lease, देखिए, lease determine करने के लिए, मैंने क्या बता है, तो 6 मिने का notice, मंतली में 15 दिन, तो जो भी आपका decide हुआ है कि इतने दिन का notice देना है, expiry, ध्यान रखना, प्री में इदर से na tricky question आता है, option में दिया रहता है, कि कैसे, which of the following is not a mode of termination, और वहां लिखा रहता है, by issuing a notice of eviction, तो notice of eviction देने से terminate नहीं होती, उस notice का time expire होने प इसलिए, H क्या कहता है, on the expiration of a notice, to determine the lease, जिस दिन वो notice expire होगा, उस दिन lease determined होगी, जिस दिन मैंने issue किया या जिस दिन मैंने notice दिया, उस दिन lease खतम नहीं होती, that is H, I hope this is clear, yes, इसके बाद waiver देख लिए, 112-113, कि मान लिए notice दे दिया, और उसके बाद आप continue किराया दे रहे हैं, सामने वाला ले रहा है, तो मान लिए जाएगा कि notice wave off होगा, जैसे मान लिए मैंने मकान मेले को 15 दिन का notice दे दिया, कि भी या 15 दिन बाद खाली करूँगा, लेकिन 15 दिन जैसे माल लेजे, मेरी lease का time over हो गया, 11 महीने हो गया, 11 मेने का agreement था, lease का time over हो गया, 12 मेने मैने ले जाके मकान मालिक को किराया दे दिया, उसने में को रहना अलाओ कर दिया, मेरे से किराया accept कर लिया, तो renew अपने आप हो जाएगी मेरी lease, और कैसे renew होगी, month to month होगी, रिन्यू, अना वो year to year, month to month किस पर depend करेगा, 106 में, अगर manufacturing और agriculture purpose के लिए है, तो year to year renewal होगा, अपने आप, और अगर किसी और purpose के लिए, तो month to month, अगले महीने के लिए renew होगी मानली जाएगी lease, अपने आप, इसको कहते हैं holding over, कि time भले खतम होगया था, लेकिन सामने वाले ने मुझे हटाया नहीं हो, मुझसे किराया, accept कर लिया, 117 भी देख सकते हैं, exemption of lease for agriculture purpose, agriculture purpose के लिए lease है, तो ये provision applicable नहीं होते है, बस इतना ध्यान रखिएगा, exchange अपने पड़े लिया है, इसके बाद आजाईए gift, gift भी एक important chapter है, chapter 7, gift में 2-3 बाते है, important वैसे तो कोई ऐसा ब दोनों पे applicable है, movable और immovable, existing property का, future में जो आप acquire करने वाले है, उस property को आप gift नहीं कर सकते, अगर कोई ऐसा gift आपने दिया है, जिसमें कुछ present में आपके पास है वो, और कुछ आप acquire करने वाले है, दोनों मिला के आपने gift दिया है, तो gift valid किसके लिए होगा, जो आपके पास already है, जिसे space succession, जो आपके पास नहीं है, उसको आप gift नहीं कर सकते, उतना portion gift का invalid होगा, और जो portion आपके पास property का already है, उसके respect में gift आपका valid मान लिया जाएगा, ये 124 में लिखा है, section याद करने इदर, सबसे पहले 122 याद कर लिजएगा, gift को define किया है, ठीक है, एक बहुत important ब पर गया donor, तो gift void हो जाएगा, valid नहीं होगा, ये 122 में आपको मिल जाएगा, 123 में कैसे effect में आता है, वही है, testation वाली बात है, 124, gift of existing and future property मैंने आपको बता दिया, कुछ existing है, कुछ future है, तो valid किसके sense में माना जाएगा, existing के sense में gift valid माना जाएगा, जितनी future property gift करी है, वो invalid पर 125 है, gift to several of whom one does not accept, मान लिजे मैंने अपनी property तीन लोगों को gift में दी, एक ने accept नहीं किया, बाकी दो ने accept कर लिया, तो बाकी दो के respect में वो gift valid माना जाएगा, जिसने accept नहीं किया, उसके respect में invalid, 126 कहता है, when gift में भी suspended और revoked, कब suspended और revoked माना जाएगा, तो मान लिजे conditional gift है मैंने property किसी को gift करी है, मैंने कोई condition अगर लगाई है, तो उस condition के होने या ना होने पे gift revoked हो जाएगा, बस 126 में पूरा job crux देखेंगे वो यह है, कि वो condition मेरे discretion पे नहीं होना चाहिए, जैसे मान लिजे, illustration भी दिया है, मैंने आपको 1,00,000 रुपे gift दिये, इस उस पे कि 10, 10,000 में कभी भी आपसे वापिस ले लूँगा अपने discretion पे, तो वो gift सिर्फ 90,000 के respect में valid माला जाएगा, 10,000 में क्योंकि मैंने ये condition डाली है, कि मैं कभी भी revoked कर सकता हूँ, वो valid नहीं है, हाँ condition अगर मेरे control में नहीं है, donor के control में नहीं है, तो वो valid है, अगर मैंने आपको 1 वापिस मेरे पास आजाएगा, वो property वापिस मेरे पास आजाएगी, बस ये donor के discretion पे नहीं होनी चाहिए, वो condition बाकि conditional gift valid होता है, पढ़ाएंगे illustration समझ आजाएगा, क्योंकि conditional transfer पन अल्रेटी पढ़ चुके है, 127 बहुत important है, onerous gift, बहुत important है, onerous gift का मतलब basically यह होता है, कि जब एक वेक्थी अपनी कोई property दूसरे को दे रहा है, माल लिजे दो properties दे रहा है, एक piece of land दे रहा है, जिस पे कोई liabilities नहीं है, free of incumbrances है, कोई liability नहीं है, और एक घर भी gift कर रहा है by the same transaction एक house, but इस house पे कुछ charge है, चार्ज है समझ रहे हैं कि wife को maintenance जाना है, या mortgage है, कुछ जब आपको ऐसी properties का combination gift किया जा रहा है, तो आप choose नहीं कर सकते यहां, अगर same transaction के through वो हो रहा है, separate transaction नहीं है, तो आप यह नहीं कह सकते कि साब यह वाला gift हम accept कर रहे हैं, डोनी यह नहीं कह सकता कि यह accept कर रहे हैं, यह नहीं करेंगे, क्योंकि इसमें liability है, ऐसा आप नहीं क burdened by an obligation, एक पर obligation है, चार्ज है wife की maintenance, land पर कोई obligation नहीं है, the dony can take nothing by the gift unless he accepts it fully, या तो पूरा gift लो या तो बिल्कुल मतलो, आप अपने benefit की चीज तिरफ नहीं ले सकते, जैसे election में भी पढ़ा था, बिल्कुल बाइचीज है बस, बाकी एक बार पढ़िएगा, you'll understand, 128 बहुत important ह लिए universal dony, universal dony का मतलब होता है, जिस व्यक्ति को एक व्यक्ति ने अपनी पूरी property देती, जैसे मैंने अपनी पूरी property किसी व्यक्ति के नाम कर दी, तो उसको with incumbrances उसको लेना है, जो liabilities है, वो भी उसको लेना है, वो भी liabilities पे करने के लिए भी वो liable होगा, till the value of the gift, जैसे मैंने उसको 5 करोड की, मेरे पास 5 करोड की property थी, पूरी की पूरी property मैंने किसी व्यक्ति वो gift कर दी है, तो वो 5 करोड तक मेरे debt भी satisfy करेगा, debts भी उसको मिलेंगे, सिर्फ benefit नहीं मिलेंगे, liability भी मिलेगी, that's universal dony 128, 139 पहले अपन देख चुके हैं पहली class में, मौमडन law पर यह applicable नहीं होता, वहाँ हिबा करके separate एक rule होता है, Muslim law में, उससे गवान होता है, इसके बाद next chapter है, chapter 8 of transfer of actionable claim, 130 में बस यह ध्यान रखिएगा, कि actionable claim को अगर transfer करना है, तो writing में signed होना चाहिए, actionable claim होता क्या है, वो पहले पढ़ चुके हैं, अगर actionable claim मुझे अपना किसी दूसरे को transfer करना है, तो written agreement जो की signed होगा parties का, उसके through execute होगा, बस यही सवाल आता है धर से, 130 में से prelims में, and that's how we have completed the transfer of property act as well, जो basic concepts थे, वो अगर समझा गए हैं, तो यहाँ ज्यादा problem आपको नहीं होगी, अब एक बार जितने provision मैंने मात कराए हैं, जो समझाया है, उसको एक बार ध हम से ध्यान से पढ़िएगा, believe me, मेरे काल साथ सवाल है MPCJ में, बड़े अराम से बनेंगे आपसे, किसी भी state का TPA आप देने जाएए, prelims का, आपसे बनेंगे, अगर आपने glasses को sincerely attend किया है, और उन बातों को लिख लिया है, जो मैंने आपको अलग से note down कराई है, जो mark कराया है, वो अगर आपने लिखा है, आपसे अराम से बनेगा, ठीक है, जो कुछ provisions मैंने आपसे कहा है, कि आप खुद से एक बार read करिएगा, उनको भी read करिएगा, you will understand, बाकि तो आप जैसा आप जैसा आप जैसा आप जैसा आक्ट में इतनी चीज़ें होती हैं, कि जैसा मैंने आपको बार-बार कहा है कि आप foundation में जब हम पढ़ते हैं, तो अलग नजर से पढ़ते हैं, इसे टीपियो को पढ़ाने में कम से कम मेरे को 30 से 32 classes लगती हैं, दो गंटे की, कम से कम अदब लगब 55 hours के around classes होती हैं, जिसको मैंने मेरे कहल से 9-10 गंटे के आसपस हमने wind up किया है Actually, इसको पढ़ाने में 55 hours मेरे को अराम से लगते हैं, जब हम बहुत तनमेता से एक-एक धागे को खोल के पढ़ते हैं, conceptual clarity के साथ, बट अभी का जो परपस था, वो इससे फुल्फिल हो जाएगा